Chapter 751 Connate dominance body translator CK talon बजना बजना बजना। पूरी तरह से फैला हुआ ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल पुराने मास्टर जिया के हाथों से अवरुद्ध है। गार्जियन से उसे दी गई दिव्य अवतार, उसके से संचित पावर्ड सार ऊर्जा के साथ, सा सी एच एच में भयानक है। राजवीर का इस स्ट्राइक से पुराने मास्टर जिया को खत्म करने का कोई इरादा नहीं है, जैसे ही दो कृपान पागलपन से फिसले, टॉर्च ड्रैगन की मिरा आई ने भी राजवीर की पुतलियों को एक अजीब परिवर्तन से गुजरना पड़ा। बूढ़े मास्टर जिया को देखते ही यह ऐसा था मानो वह आईने में बदल गया हो। हालाँकि, ओल्ड मास्टर जिया अचानक हवा में गायब हो गया। अप्रॉक्स उसी टाइम, वह राजवीर के पीछे आया और उसके सिर पर अपनी हथेली से प्रहार किया। टेलीपोर्टेशन। राजवीर ने तुरंत महसूस किया कि यह सही टेलीपोर्टेशन है, लॉस्ट कंट्री के बराबर ही इसका अफेक्ट पड़ा। बिना पीछे मुड़े या चकमा दिए, राजवीर ने बैम्बू ब्लेड को अपने सिर के ऊपर उठाया और बूढ़े मास्टर जिया की हथेली को अवरुद्ध कर दिया। हालाँकि, हथेली अजीब तरह से पारदर्शी हो गई जैसे कि वह गोस्ट हाथ में बदल गई हो। यह बैम्बू ब्लेड से होकर गुजरा और राजवीर के सिर पर प्रहार करता रहा। राजवीर घबरा गया और उसने अपना सिर एक तरफ़ घुमा लिया। उसने अपने दूसरे हाथ से अपनी पावर इकट्ठी की और ओल्ड मास्टर जिया की हथेली पर वार किया। जब दोनों हथेलियाँ आपस में टकराईं तो राजवीर ने तुरंत महसूस किया कि एक पावर सक्शन बल उसकी हथेली को चूस रहा है, उसके बॉडी में सार ऊर्जा को बूढ़े मास्टर जिया की ओर खींच रहा है। राजवीर पुराने मास्टर जिया का हाथ छुड़ाना चाहता है, लेकिन वह ऐसा नहीं कर सका। उसके दूसरे हाथ में बैम्बू ब्लेड था और वह ओल्ड मास्टर जिया पर गिरा, लेकिन उसे उसके दूसरे हाथ से पकड़ लिया गया। उनकी सार ऊर्जा और भी तेज़ी से चूसी गई। राजवीर को तुरंत प्रॉब्लम का फील हुआ। पुराने मास्टर जिया ने न केवल उन टैलेंटों की सार ऊर्जा को अवशोषित किया है, बल्कि उन्होंने उनसे उनकी रक्त रेखा टैलेंट, लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल को भी लूट लिया है। राजवीर निश्चित था कि पुराने मास्टर जिया के पास निश्चित रूप से कई लाइफ फ्यूचर और लाइफ सोल है, अन्य है, इतने सारे अलग अलग एसेंस एनर्जी स्किल्स का यूज़ करना उनके लिए इम्पॉसिबल है। उस छोटे से क्षण में पुराने मास्टर जिया ने विभिन्न विशेषताओं और श्रेणियों की तीन पावरियों का यूज़ किया है। इसके अलावा उनमें से प्रत्येक एक दुर्लभ कैपेसिटी है। राजवीर की सार ऊर्जा फिनिश हो गई थी क्योंकि उसकी एक्सप्रेशन उग्र हो गई है। उसने अचानक अपनी मिरा आई को सक्रिय किया और ओल्ड मास्टर जिया को देखा। मेरे सामने एक ही चाल का दो बार यूज़ मत करो, बूढ़े मास्टर जिया ने ठंडेपन से कहा। उसने अपनी आई खोली और ऐसा लगा जैसे उसकी पुतलियों में कोई शैतान दहाड़ रहा हो। यह एक आँख प्रकार की लाइफ सोल है। जैसे ही उसने लाइफ सोल को देखा, राजवीर की पलकें अनियंत्रित रूप से बंद हो गईं। चाहे कुछ भी हो जाए, वो उन्हें नहीं खोल सका। इस हरामी ने कितने भयानक लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोलों को लूटा। उसने ऐसा कैसे किया था? राजवीर घबरा गया क्योंकि उसके बॉडी में सार ऊर्जा एक रिवर की तरह बूढ़े मास्टर जिया की ओर बढ़ी। मैं इसे तुम्हारे साथ लड़ूँगा। राजवीर ने बूढ़े मास्टर जिया की पकड़ से बचने की उम्मीद में अपनी पूरी पावर से संघर्ष किया, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
जैसे ही ओल्ड मास्टर जिया कुछ कहने वाले थे, एक बैंगनी काली प्रा इंडिया तलवार अचानक ज़मीन से निकली और ओल्ड मास्टर जिया के क्रॉच पर वार कर दिया। यह हड़ताल बहुत अजीब और भयावह है, इससे पहले कि ओल्ड मास्टर जिया प्रतिक्रिया दे पाता, तलवार उसके बॉडी में घुस चुकी है। बम, मॉन्स्टर तलवार से भेदने के बाद, बूढ़े मास्टर जिया का बॉडी पानी के एक गोले की तरह फट गया, पानी के एक कुंड में बदल गया। उसके असली बॉडी के रूप में यह राजवीर के पीछे दिखाई दिया और उसकी बाहों को मोड़ दिया। उनका एक अवतार लाइफ सोल भी है। यह पुराना बीमार, राजवीर अंदर ही अंदर शापित है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम कितने मज़बूत हो, तुम सिर्फ़ एक हो। इससे पहले कि ओल्ड मास्टर जिया अपना वाक्य पूरा कर पाता, उसके शिष्य संकुचित हो गए। राजवीर का दाहिना हाथ, जिसे उसने पकड़ा है, अचानक गोस्ट की तरह गायब हो गया। यह पुराने मास्टर जिया के संरक्षक आमा और बॉडी से होकर गुजरा और तुरंत तीन बार चमका। राजवीर को अपनी सार ऊर्जा के चूस जाने का डर नहीं है, उनकी स्लॉटर लाइफ सोल ने उन्हें असीमित सार ऊर्जा की अनुमति दी। ओल्ड मास्टर जिया कितना भी आत्मसात कर ले, इससे उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा। राजवीर ने इस मौके के लिए काफ़ी देर तक इंतज़ार किया है, जब ओल्ड मास्टर जिया को लगा कि वह अपनी रस्सी के एंड में है और उसका लास्ट ट्रंप कार्ड विफल हो गया है तो उसने डॉक्टर डार्कनेस के डार्कनेस राइट हैंड का इस्तेमाल किया। बूढ़े मास्टर जिया को कोई मौका दिए बिना राजवीर के डार्कनेस राइट हैंड ने बूढ़े मास्टर जिया के दिल, लीवर और उसकी एक किडनी को निकाल लिया। यहाँ तक गार्जियन आमा भी डार्कनेस राइट हैंड को ब्लॉक नहीं कर सका। राजवीर ने बूढ़े मास्टर जिया के रक्तरंजित अंगों को अपने हाथ में पकड़ रखा है। दिल अभी भी हिंसक रूप से धड़क रहा है। हर बार जब यह धड़कता है तो कटी हुई धमनियों से खून निकलता है। यह बेहद भयानक लग रहा है। बूढ़े मास्टर जिया ने नीचे अपने बॉडी को देखा और उसे कोई चोट नहीं मिली। हालाँकि उसके मुँह और नाक से खून निकल रहा है। जिया लियूचुआन और जिया जुआनयू ने मिश्रित भावनाओं के साथ इस सीन को देखा। काफ़ी टाइम हो गया है, मुझे घायल हुए काफ़ी टाइम हो गया है। आप अप्रॉक्स बीस ईयर में पहले हैं। बूढ़े मास्टर जिया ने राजवीर को घूरते हुए कहा। राजवीर को तुरंत लगा कि कुछ गड़बड़ है। पुराने मास्टर जिया की लाइफ एनर्जी उसके अंगों को हटा दिए जाने के बाद भी कमज़ोर नहीं हुई, बल्कि और मज़बूत हो गया। बूढ़े मास्टर जिया के बॉडी पर एक व्हाइट लॉ जल रही है, यह कोई ज्वाला नहीं है, अपितु अपार लाइफ पावर का संघनन है। राजवीर ने बूढ़े मास्टर जिया को घूरने के लिए अपनी भेदन दृष्टि का यूज़ किया और देखा कि उसके बॉडी से निकाले गए अंग फिर से बढ़ गए थे। कॉन्टेक्ट डोमिनेंस बॉडी, यह कैसे पॉसिबल है? यह इम्पॉसिबल है, जिया जुआनयू ने कहा। कॉन्टेक्ट डोमिनेंस बॉडी क्या है? राजवीर ने झट से पूछा। भारी रूप से घायल जिया लियूचुआन ने आंसर दिया, द कॉन्नेट डोमिनेंस बॉडी एक लाइफ प्रोविडेंस है जो अजय कॉन्नेट डिवाइन आर्ट से हासिल हुई है।
केवल अजय कॉर्नेट दिव्य कला की कल्टिवेशन करके ही एक कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी को संघनित किया जा सकता है। हालाँकि, हर कोई जो अजय कॉर्नेट डिवाइन आर्ट की कल्टिवेशन नहीं करता है, एक कॉन्टेक्ट डोमिनेंस बॉडी को संघनित कर सकता है। यह किसी की अवतार और टैलेंट पर निर्भर करता है। हमारे जिया परिवार ने बहुत पहले अजय कॉर्नेट डिवाइन आर्ट को छोड़ दिया है। रिकॉर्ड में एकमात्र व्यक्ति जो एक कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी को संघनित कर सकता है, वह हमारे जिया परिवार का हीरो था। हालाँकि, वह कई साल पहले मर गया था। उद्धरण चिन्ह। राजवीर ने जिया परिवार के हीरो के बारे में सुना है, जैसा कि ली जुवान ने अजय कॉर्नेट डिवाइन आर्ट में कल्टिवेशन की है और उन्होंने उससे इसके बारे में बहुत कुछ सुना है। हालाँकि, राजवीर की छाप में जिया परिवार के नायक के लाइफ प्रोविडेंस को कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी नहीं कहा जाता है। इसके अलावा, शादी करने और बच्चे पैदा करने के लिए उन्होंने अजय कॉर्नेट डिवाइन आर्ट को रद्द कर दिया है। उसने अपना लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल दोनों खो दिया है। यहाँ तक अगर वह ज़िंदा हो गया तो उसके लिए एक और कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी होना इम्पॉसिबल है। इसका कारण यह भी था कि जिया परिवार का नायक एक डायमेंशन एरिया में मर गया। हालाँकि, जिया लियूचुआन और जिया जुआन्यू असली जिया परिवार के सदस्य थे। वे स्वाभाविक रूप से गलती नहीं करेंगे। ओल्ड मास्टर जिया के पास निश्चित रूप से कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी है। राजवीर ने कहा, ऐसा लगता है कि उसने एक जिया परिवार के सदस्य को एक connate dominance body life providence के साथ अवशोषित कर लिया है। यह इम्पॉसिबल है। जिया परिवार के नायक के अलावा, भले ही कोई अजय कॉर्नेट डिवाइन आर्ट में कल्टिवेशन करता है, किसी ने भी कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी को संघनित नहीं किया है, जिया जुआन्यू ने कहा। तो आप गलत अंडरस्टैंडिंग रहे होंगे। उसके पास कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी नहीं है, लेकिन एक और पावर्ड आत्मा उपचार कैपेसिटी है। राजवीर ने देखा कि पुराने मास्टर जिया का बॉडी पहले ही ठीक हो चुका है और उसके अंगों के ज़िंदा होने के बाद वे उसके पिछले अंगों से अलग नहीं थे। चैप्टर 752 काले बादल ट्रांसलेटर सीके टैलन बूढ़े मास्टर जिया ठीक तरह से उन्हें सुनना कंटिन्यू रखने के मूड में नहीं थे। एक फ्लैश के साथ वह राजवीर के सामने एक शैतान की तरह दिखाई दिया और उस पर झपट पड़ा। उसकी हथेलियों पर आग की लपटें एक धधकते सूरज की तरह थीं जिसने सब कुछ जला दिया। जब राजवीर ने देखा कि आग की लपटें ज़ीरो में भी जल सकती हैं, तो उन्हें तुरंत पता चल गया कि यह कोई सामान्य अग्नि तत्व पाव नहीं है। जैसे ही उसने अपने छह पंख फैलाए और तेजी से पीछे हट गया, उसने इसे सीधे ले जाने की हिम्मत नहीं की। हालाँकि golden winged rock life soul wings की एक जोड़ी ओल्ड मास्टर जिया के पीछे दिखाई दी, जिससे उसकी स्पीड बहुत बढ़ गई। राजवीर उनके बीच की दूरी को खोलने में एबल नहीं है, इसलिए आग की लपटें उसकी छाती पर लगने ही वाली है। राजवीर के पास बूढ़े मास्टर जिया की हथेली पर अपने बाँस के ब्लेड को काटने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। जब बैम्बू ब्लेड आग की लपटों के संपर्क में आया तो लपटें बैम्बू ब्लेड के साथ फैल गईं और तुरंत उसके बॉडी को ढक लिया। बुझने से पहले ही लपटें तेज हो गई। राजवीर की पीठ पर छह पंख गायब हो गए क्योंकि उसका चेहरा पीला पड़ गया है। अगर सिक्स विंग्स लाइफ गार्जियन नहीं होता तो राजवीर की इस हड़ताल से मरे हुए यू हो जाती। हालाँकि इस वजह से सिक्स विंग भी मारा गया, जिससे इसे ज़िंदा करना इम्पॉसिबल हो गया।
यह सोचने के लिए कि आपके पास एक साथी जानवर है जो आपकी जगह मर सकता है। आपका भाग्य निश्चित रूप से अप्राइमरी जीनो है। हालाँकि, आपकी किस्मत यहाँ फिनिश होती है। पुराने मास्टर जिया ने राजवीर को ठंडे दिमाग से देखा, जो हमला कंटिन्यू रखने के लिए तैयार है। अचानक आबराबर में गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई दी, जिसने सभी को झकझोर कर रख दिया। एक टाइम आकाश काले बादलों से भर गया। काले बादलों के बीच बिजली चमकी। झांग चुनकियू, जो बाहर झाँक रहा है, उसकी आँखों में तेज दर्द महसूस हुआ। जैसे ही उसने अपनी स्वर्गीय आँख को जल्दी से वापस लिया, उसकी आँखों से खून के आँसू सिस्ट लगे। उसने फिर से अंदर देखने की हिम्मत नहीं की क्योंकि उसने फॉरबिडन सिटी की सामान्य दिशा को डरावनी दृष्टि से देखा। निषिद्ध सिटी के ऊपर एक तूफ़ान चल रहा है, इंपीरियल कैपिटल का पूरा आबराबर काले बादलों से ढका हुआ है, लेकिन फॉरबिडन सिटी तूफ़ान का केंद्र लग रहा है, यह विशेष रूप से उदास है। अप्रॉक्स उसी टाइम डुगू जी का अपने गु कृमि से संपर्क टूट गया। उन दोनों ने एक दूसरे को देखा और एक दूसरे की आँखों में शौक देखा। अब तक, उन्हें अभी तक यह पता लगाना था कि फॉरबिडन सिटी में क्या हुआ है उन्होंने जो देखा उसके आधार पर उनके पास कुछ विचार थे, लेकिन वे नहीं जानते थे कि वे सही थे या नहीं। हालाँकि, केवल अटकलों ने उन्हें चौंका दिया। क्या आप जानते हैं कि क्या हो रहा है? डुगुजी ने आकाश में काले बादलों की ओर इशारा किया और पूछा। झांग चुनकियू ने अपनी उंगलियों को परमात्मा की ओर खींचा। जितना अधिक उसने ऐसा किया, उतना ही उसने अपना सिर हिलाया। स्वर्गीय रहस्य अराजकता में है। कुछ भी दैवीय नहीं हो सकता। परिणाम हर बार अलग होता है, इसलिए फ्यूचर वाणी करने का कोई मतलब नहीं है। इसे देखकर लग रहा है कि कुछ बड़ा होने वाला है। फंसने से बचने के लिए चलो जल्दी से इस जगह को छोड़ दें। हारने वाले के बारे में क्या? दुगू जी ने पूछा। मैंने पहले उसका भाग्य बताया है। वह मरने के लिए नियत नहीं है। उसे इस आपदा से बचने में एबल होना चाहिए। जैसे ही झांग चुनकियू ने बात की, वह मुड़ा और चला गया, जैसे कि कोई कुत्ता उसका पीछा कर रहा हो। उसे डर था कि अगर वह बहुत धीरे दौड़ेगा तो उसे कुत्ते ने काट लिया। झांग चुनकियू के साथ जाने से पहले डुगुजी ने फॉरबिडन सिटी की दिशा में नज़र डाली। निषिद्ध सिटी में राजवीर ने मशाल ड्रैगन को बुलाया और जिया जुआन्यू और कंपनी से कहा, अब छोड़ दो। वह जानता था कि वह केवल अपनी जान जोखिम में डाल सकता है। अन्य है वह सा सी एच एच में आज फॉरबिडन सिटी छोड़ने में एबल नहीं हो सकता। राजवीर को संदेह था कि उनके सामने पुराने मास्टर जिया छह नायकों में से एक हो सकते हैं, जो जिया परिवार के अजेय नायक हैं। हालाँकि, जिया परिवार के नायक ने लंबे टाइम तक अपना कौमार्य खो दिया है, अन्य है अब जिया परिवार नहीं होता। रुको, क्या होगा अगर वर्तमान जिया परिवार में सच्चे हीरो की वंशावली नहीं है? राजवीर घबरा गया क्योंकि उसे अचानक लगा कि यह बहुत पॉसिबल है।
जैसा कि कहा जाता है, एक शातिर बाघ भी अपने शावकों को नहीं खाएगा। हालाँकि, पुराने मास्टर जिया जिया परिवार के लिए ठंडे खून वाले और हृदयहीन थे। अगर वे किसी प्रकार उसके विरुद्ध गए तो वह उन्हें तुरंत मार डालेगा। यहाँ तक कि जिया जुआन्यू और जिया लियू चुआन जैसे टैलेंटेड लोगों को भी बेरहमी से मारा जा सकता है, यह निश्चित रूप से एक सामान्य व्यक्ति नहीं कर सकता है। हालाँकि, अगर ओल्ड मास्टर जिया सा सी एच एच में जिया परिवार के नायक थे और उन्होंने सा सी एच एच में अपना कौमार्य नहीं खोया है तो यह सब अंडरस्टैंडिंग जा सकता है। ऐसा इसलिए था क्योंकि जिया परिवार के पास नायक का खून नहीं है, इसलिए उसे कोई पारिवारिक चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बेशक, यह सब राजवीर का अनुमान है, शायद पुराने मास्टर जिया का जिया परिवार के नायक से कोई लेना देना नहीं है, उनका स्वभाव बस इतना ही निर्मम है। आह चिंग, लिटिल चुवान और लिटिल यू को वापस ले लो, बूढ़े मास्टर जिया ने राजवीर को घूरते हुए कहा। वह जिया लियूचुआन और जिया जुआनयू को सद्भावना से नहीं मार रहा था, इसके बजाय सरणी के विनाश का मतलब था कि वह बाहरी लोगों को उनकी जासूसी करने से नहीं रोक सकता है, वह दूसरों के सामने जिया लिचुआन और जिया जुआनयू को मारने के लिए तैयार नहीं है। हाँ अह चेंग जिया लियूचुआन और जिया जुआनयू की ओर भागा। राजवीर ने उसे नहीं रोका। जिया लियूचुआन और जिया जुआनयू को ले जाया जाना उनके यहाँ मरने से बेहतर है जब तक वे मरे नहीं थे, अभी भी आशा है। राजवीर जियो, जिया जुआनयू राजवीर पर चिल्लाए जब उसे ले जाया गया। मैं ज़िंदा रहूँगा, राजवीर ने सोचा। बूढ़े मास्टर जिया ने टार्च ड्रैगन पर नज़र डाली और कहा, यह जुओलू मंदिर का टॉर्च ड्रैगन होना चाहिए, है ना? इतनी कम उम्र में आपके पास सा सी एच एच में बहुत सारे पौराणिक साथी जानवर हैं और मार्शल आर्ट में ऐसी उपलब्धियाँ हैं। फेडरेशन पर हावी होने के लिए यह आपके लिए पूरी ट्रहन है। फेडरेशन के इतिहास में ऐसा कोई नहीं है जिसने आपकी उम्र में ऐसी उपलब्धियाँ हासिल की हो। मैं अभी भी तुमसे हीन हूँ, राजवीर ने ईमानदारी से कहा। वह पूरी ट्रहन से मानता था कि वह पूरी ट्रहन रूप से सर्व पावरमान है और सभी प्रकार के संकटों को संभाल सकता है। यहाँ तक अगर वह कुछ पहलुओं में दूसरों से हीन है तो राजवीर ने हमेशा महसूस किया था कि जब वह समग्र लड़ाकू पावर की बात करता था तो वह फेडरेशन में सर्वश्रेष्ठ में से एक है। हालाँकि, पुराने मास्टर जिया उनसे अधिक व्यापक थे। न केवल उनके पास अनेक लाइफ विधान और लाइफ सोले थी, बल्कि वे उनका स्वतंत्र रूप से यूज़ भी कर सकते थे। उनका एक गार्जियन भी है, इससे भी अधिक भयानक बात यह थी कि पौराणिक अवस्था में बने रहने के लिए उन्होंने पूरी तरह से गार्जियन की पावरियों पर निर्भर रहने की योजना नहीं बनाई है। इसके बजाय, वह अपनी पावर से पौराणिक मंच पर आगे बढ़ना चाहता है। उनके पास दिव्य स्किल और अपार पावर है। इसके अलावा, उनके पास निश्चित रूप से पौराणिक साथी जानवर थे जो निश्चित रूप से सामान्य नहीं थे। उनकी पावर को अथाह के रूप में वर्णित किया जा सकता है। बूम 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 एक के बाद एक गड़गड़ाहट के रूप में आकाश में बिजली लगातार बीच बीच में टकराती रही। जिया लियूचुआन और जिया जुआनयू में अब लड़ने की कैपेसिटी नहीं है और उन्हें आचिंग ने ज़बरदस्ती बाहर निकाला। सुप्रीम हार्मनी के विशाल हॉल के सामने केवल राजवीर और ओल्ड मास्टर जिया बचे थे।
आप सा सी एच एच में अब मुझसे हीन हैं, लेकिन अगर हम उसी युग में पैदा हुए होते तो शायद मैं आपका मैच नहीं होता। पौराणिक अवस्था में मेरी उन्नति की लास्ट आधारशिला के रूप में आपके साथ मैं बहुत संतुष्ट हूँ। चिंता मत करो, आज के बाद मैं आपकी टैलेंट, लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल को अपने लिए ले लूँगा और इसे प्रसिद्ध करूँगा। आपको बाद के लाइफ में आराम महसूस करने में एबल होना चाहिए, बूढ़े मास्टर जिया ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा और राजवीर के सामने पहुँचे जैसे कि उन्होंने जीरो में टनल बनाई हो। Rajveer jade crystal spirit armour पहनकर पहले से ही तैयार है। वहीं टॉर्च ड्रैगन ने वर्ल्ड किंग ट्रांसफॉर्मेशन का इस्तेमाल किया। टॉर्च ड्रैगन की आँखें उसके पूरे बॉडी में फैली हुई थीं, जैसे ही वे दर्पण में बदल गईं। यह वर्ल्ड किंग ट्रांसफॉर्मेशन स्टेट में ब्राइट टॉर्च विजन वर्ल्ड है। युक्ति आप चैप्टर चैप्टर 753 अदर्शन हड़ताल translator C K Talon. Bright torch vision world की पावर ने पूरे एरिया को घेर लिया। हालाँकि जिस time bright torch vision world सक्रिय हुआ, ओल्ड मास्टर जिया अचानक गायब हो गया। ट्रुथ लिसनर अपनी सीमा के भीतर अपने प्लेस को महसूस नहीं कर सका, जिससे राजवीर अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे थे। जब ब्राइट टॉर्च विजन वर्ल्ड की पावर बंद हो गई तो उसने देखा कि बूढ़े मास्टर जिया की आकृति उससे बहुत दूर नहीं दिखाई दे रही है, जैसे कि वह कभी चला ही नहीं है। यूनिवर्स प्लेस, यिन और यांग इंटरकनेक्ट। ऐसी बहुत सी एबिलिटी नहीं है जो इस लेवल को हासिल कर सके। मैंने अप्रॉक्स दस ईयर की खोज के बाद ही yin yang universe ring life soul हासिल किया। इस लाइफ सोल का यूज करके मैं अस्थायी रूप से यिन और यांग को उल्टा कर सकता हूँ, किसी भी बल को मुझे घायल करने या देखने से रोक सकता हूँ, बूढ़े मास्टर जिया ने शांति से कहा और अपनी उंगली पर ताइजी प्रतीक के साथ अंगूठी पर हाथ फेरा। तूने कितने लोगों को मारा है और कितनी जीवात्माओं को लूटा है? क्या आपको नहीं लगता कि वे जीव सोले उन लोगों के गोस्ट की तरह हैं जो आपको दिन रात परेशान करते हैं? राजवीर ने टॉर्च ड्रैगन को पुराने मास्टर जिया से मारे जाने से बचाने के लिए उसे हटा दिया। विश्व किंग परिवर्तन के बाद मशाल ड्रैगन एक कमजोर अवस्था में प्रवेश कर गया, जिससे उसकी पावर बहुत कम हो गई। यह अब ऐसी लड़ाई में निर्णायक भूमिका नहीं निभा सकता है। बूढ़े मास्टर जिया ने शांति से कहा, इस युग में अगर मैं अभी भी डिवाइन से डरता हूं, तो मैं कैसे स्वर्ग को चुनौती दे सकता हूं और अपना भाग्य बदल सकता हूं? मैं गोस्ट या देवताओं से नहीं डरता। मुझे डर है कि मैं सभी डायमेंशन प्राणियों को अपने सामने दंडवत नहीं कर पाऊंगा। यह टाइम के बारे में है। कॉर्नेट महान सम्राट सूत्र की नौ मुख्य लाइफ सोलों में से एक के रूप में मुझे पौराणिक मंच पर आगे बढ़ने में मदद करे। ओल्ड मास्टर जिया के बॉडी पर लगे काले जेड आर्मर से एक भयानक काली रोशनी निकल रही है। जैसे ही बूढ़े मास्टर जिया ने एक मुक्का मारा, स्पेस फट गया, एक काला सूरज बन गया। हालांकि सावधानीपूर्वक ऑब्जर्वेशन करने पर काला सूरज एक ब्लैक होल है। इसने एक विशाल सक्शन बल का उत्पादन किया जिसने राजवीर को अंदर खींच लिया। जैसे ही ओल्ड मास्टर जिया ने राजवीर में ब्लैक होल को विस्फोटित किया, राजवीर ने महसूस किया कि सक्शन बल मजबूत हो गया, जैसे कि यह उसकी सोल को अंदर खींचने वाला है। राजवीर के चेहरे पर चमक आ गई और वह अचानक गायब हो गया।
बूढ़े मास्टर जिया ने इधर उधर देखा तो उसकी भौहें तन गईं, लेकिन उसने राजवीर को नहीं पाया। यह ऐसा था जैसे वह पतली हवा में गायब हो गया हो। अप्रॉक्स तुरंत ओल्ड मास्टर जिया ने अपनी हथेली में सूरज जैसी चमक की एक गेंद को संघनित किया। लाइट ने निषिद्ध सिटी को रोशन किया। यह जहाँ भी चमकेगा, गर्म धुआँ निकलेगा। चाहे कोई कहीं भी छिपा हो, वे इस अंधाधुंध हमले से बाहर निकल जाएँगे। हालाँकि, पुराने मास्टर जिया को कुछ भी गलत नहीं लगा, जैसे कि राजवीर सच में हवा में गायब हो गया है। क्या उसके पास यिन यांग यूनिवर्स रिंग जैसी कैपेसिटी है? बूढ़े मास्टर जिया की भौहें तनी है। राजवीर के पास स्वाभाविक रूप से यिन यांग यूनिवर्स रिंग नहीं है, लेकिन उसके पास असीमता का लबादा है। अदृश्यता के लबादे का पहिया ऑफ़ डेस्टिनी सक्रिय होने के साथ उसके पास तीन मिनट की पूर्ण अदृश्यता है। उसके खिलाफ हमले बेकार थे। राजवीर ने असीमता के लबादे का इस्तेमाल करने के बाद मॉन्स्टर नवजात को बुलाया, जो हॉल ऑफ़ सुप्रीम हार्मनी की छत के पीछे छिपा हुआ है और फॉरबिडन सिटी के एंट्री गेट की ओर बढ़ गया। असीम कैपेसिटी केवल तीन मिनट तक रह सकती है। तीन मिनट के बाद वह केवल शारीरिक रूप से असीम रह सका। ऐसे में वह आसानी से पता चल जाएगा। इसलिए राजवीर इस टाइम का यूज़ निश्चित सिटी से बचने के लिए करना चाहता है। हालाँकि जब वह फॉरबिडन सिटी के एंट्री गेट पर पहुँचे तो उन्होंने महसूस किया कि दरवाज़ा पहले ही बंद हो चुका है। हालाँकि असीमता बल ने उन्हें तीन मिनट के टाइम पर असीन और अमूर्त बना दिया। जैसे ही राजवीर सीधे दरवाजे की ओर बढ़ा, वह सीधे मामले में प्रवेश कर सकता है। बम! राजवीर के बॉडी को एक अजीब पावर ने पीछे हटा दिया, जिससे वह बाहर निकलने से रोक सके। ये कैसे हुआ? राजवीर घबरा गया क्योंकि उसे लगा कि कुछ गड़बड़ है। जिस बल ने उसे पीछे हटाया, वो स्वयं द्वार नहीं है, बल्कि एक ऐसा बल था जो बिजली के बराबर है। उसका बॉडी अभी भी सुन्न महसूस कर रहा है। आबराबर में छाए काले बादलों और बिजली ने राजवीर को पहले ही महसूस करा दिया था कि कुछ गड़बड़ है। यह अब और भी अधिक महसूस हुआ। राजवीर ने ऊपर देखा और निषिद्ध सिटी को ध्यान से देखा। उसने महसूस किया कि सिटी की दीवार पर कॉर्नर टॉवर एक फीकी चमक बिखेर रहा है, हालाँकि रोशनी तेज नहीं है। सूरज को ढके काले बादलों के साथ यह विशेष रूप से आंख को पकड़ने वाला है। राजवीर ने हवा में उड़ान भरी और सिटी के अन्य तीन कोने वाले टावरों को देखा। सचमुच वे चमक रहे थे। राजवीर के पास कारण के बारे में सोचने का टाइम नहीं है, उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। उसे भागे हुए अप्रॉक्स 20 सेकंड हो चुके थे। चूँकि वह अब नहीं जा सकता है, राजवीर को बूढ़े मास्टर जिया को मारने का तरीका सोचना पड़ा, नहीं तो वह मरने वाला होगा। कॉर्नेट डोमिनेंस बॉडी शायद ली जुवान के इमॉर्टल देवता के युद्ध के बराबर है। इसको सेल्फ हीलिंग कैपेसिटी और भी मज़बूत है। केवल उसके बॉडी को घायल करके उसे मारना शायद बहुत हार्ड है। मैं उसे कैसे मार सकता हूँ? राजवीर क्षण भर के लिए नुकसान में है, लेकिन वह बेकार नहीं बैठ सकता है।
वह जल्दी से बूढ़े मास्टर जिया की ओर दौड़ा जो अभी भी अपनी जगह पर खड़ा है। उसने राजवीर को खोजने के लिए सभी प्रकार के तरीकों का इस्तेमाल किया, लेकिन यह बहुत काम का नहीं है। उनके पास पहले से ही मौजूद आठ लाइफ प्रावधान और लाइफ सोलें, साथ ही साथ सभी प्रकार के सार ऊर्जा स्किल किसी भी काम के नहीं थे। वह सीन राजवीर को खोजने में असफल रहा। राजवीर ओल्ड मास्टर जिया के सामने आया और उसके मुँह पर इशारा किया। फिर उन्होंने आदिम बीजाणु को बुलवाया और उसे अपने बॉडी में प्रवेश करने दिया। भले ही यह यूज़ था या नहीं, उसे इसे आजमाना है। पुराने मास्टर जिया के बॉडी में आदिम बीजाणु के प्रवेश करने के बाद राजवीर ने ऑर्किड ब्लेड को बाहर निकाला और उसे असीमता से मुक्त कर दिया। उसने इसे ओल्ड मास्टर जिया के मुँह में घोंप दिया। ऑर्किड ब्लेड उसके मुँह में घुस गया और बूढ़े मास्टर जिया के मस्तिष्क में प्रवेश कर गया, लेकिन यह दूसरे छोर से उसकी खोपड़ी में प्रवेश नहीं कर सका। राजवीर ने ऑर्किड ब्लेड को मरोड़ते टाइम परवाह नहीं की। बूढ़े मास्टर जिया की पावर ज्वालामुखी की तरह फूट पड़ी, राजवीर को उड़ते हुए भेजा। वह ऑर्किड ब्लेड को अपने मुँह से बाहर निकालने में भी कामयाब नहीं हुआ। राजवीर का बॉडी हवा में लुढ़क गया और फाइनली वह भयानक पावर को खत्म करने में कामयाब हो गया। हालाँकि, उसने अभी भी एक और खून बहाया। राजवीर को अपनी चोटों की कोई चिंता नहीं है, ऐसी चोटें उसे नहीं मार सकती है, वह बस इतना जानना चाहता था कि क्या इस हड़ताल का कोई फ़ायदा है। बूढ़े मास्टर जिया अपने मुँह में ऑर्किड ब्लेड के साथ वहाँ खड़े थे। राजवीर से उसका मस्तिष्क गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त कर दिया गया है, लेकिन जब राजवीर ने उसकी ओर देखा तो उसने देखा कि बूढ़े मास्टर जिया ने अपनी हथेली को बढ़ाया, ऑर्किड ब्लेड को पकड़ा और उसे अपने मुँह से बाहर निकाला। जहाँ तक चोटों की बात है, वे तेज़ी से ठीक हो रहे थे। वह अभी भी इस तरह आत्मचिकित्सा कैसे कर सकता है? राजवीर का दिल ठंडा हो गया। वह इस तरह का हमला करने के बावजूद भी बूढ़े मास्टर जिया को नहीं मार सका। वह किसी ऐसी पावर के बारे में नहीं सोच सकता था जो उसे मार सके। ओल्ड मास्टर जिया ने ऑर्किड ब्लेड को पकड़ रखा है, लेकिन उनकी आँखों में कोई गुस्सा नहीं है। इसके बजाय कुछ कट्टरता है, आपने सा सी एच एच में मुझे चौंका दिया। हालाँकि मैं पौराणिक अवस्था में आगे नहीं बढ़ा हूँ, एक अभिभावक की वृद्धि के साथ मैं पहले से ही एक पौराणिक एलियम हूँ। इसके अलावा मैं सामान्य पौराणिक प्राणियों से कहीं अधिक पावर्ड हूँ। ऐसी परिस्टेटसियों में तुम अभी भी मुझे चोट पहुँचा सकते हो और सिर्फ़ एक बार नहीं। यह साबित करने के लिए काफ़ी है कि आपका लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल बहुत पावर्ड है। हालाँकि, इसका मतलब यह भी है कि आपकी टैलेंट, लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल को आत्मसात करने के बाद, मैं पौराणिक मंच पर आगे बढ़ने के बाद और मज़बूत हो जाऊँगा। मुझे आपको धन्यवाद देना चाहिए। बूढ़े मास्टर जिया कदम दर कदम राजवीर की ओर बढ़े, उनका मारने का इरादा चरम पर है। चैप्टर 754 महान सम्राट सूत्र को जोड़ना ट्रांसलेटर सीके टैलन।
राजवीर ने खड़े होकर बूढ़े मास्टर जिया को देखा। उन्होंने चुपचाप अपनी सार ऊर्जा कला को सबसे आदिम वध करने वाले के रूप में बदल दिया और किंग की पावर का यूज़ किया। तुरंत एक विस्फोटक पावर ने उसके बॉडी को भर दिया, अप्रॉक्स उसे नष्ट कर दिया। इसके अलावा, बल तेज़ी से मज़बूत हो रहा है। राजवीर को किंग की पावर की आह का इस्तेमाल किए काफ़ी टाइम हो गया है, ऐसा इसलिए था क्योंकि बल बहुत पावर्ड है, यहाँ तक अपने वर्तमान संविधान के साथ भी वह लंबे टाइम तक नहीं टिक सके। अगर टाइम बीतता है तो वह दुश्मन के बिना कुछ भी किए बिना अपनी पावर से विस्फोट कर देगा। लेकिन इस लेवल पर, चाहे जो भी हो, उसे इसका इस्तेमाल करना ही है। राजवीर के सामने आते ही बूढ़े मास्टर जिया का फिगर चमक उठा, जैसे कि उन्होंने टेलीपोर्ट किया हो। उसके हाथ में रखा ऑर्किड ब्लेड राजवीर की आँखों में चुभ गया। पौराणिक अवस्था में भी उसकी स्पीड अत्यंत भयानक है, किसी के लिए प्रतिक्रिया करना अप्रॉक्स इम्पॉसिबल है। बजना। हालाँकि, राजवीर ने टाइम पर प्रतिक्रिया दी। उसका बैम्बू ब्लेड ऑर्किड ब्लेड से टकराया और ओल्ड मास्टर जिया को आधा कदम पीछे हटने के लिए मजबूर कर दिया। इसने बूढ़े मास्टर जिया की आँखों को शौक से भर दिया। गार्जियन की वृद्धि के साथ उनकी स्पीड और पावर पौराणिक अवस्था में है। इसके अलावा वह पौराणिक प्राणियों में एक शीर्ष एग्जिस्टेंस है। राजवीर ने सा सी एच एच में अपनी कृपाण को अवरुद्ध कर दिया था और उसे पीछे हटने के लिए भेज दिया है। यह उन्हें झटका देने के लिए काफ़ी है। फाइनली राजवीर के पास कोई अभिभावक नहीं है। यहाँ तक अगर उसके पास एक पौराणिक साथी जानवर है तो वह उसे सच्चा पौराणिक नहीं बनाता है। हालाँकि राजवीर के पास ज़्यादा सोचने का टाइम नहीं है, उसका बॉडी अनकंफर्टेबल रूप से सूज गया है और उसके फटने में देर नहीं लगेगी। इससे पहले कि उसका बॉडी किंग की पावर की आह का सामना करने में विफल हो जाए, उसे कुछ करना होगा। उसने पुराने मास्टर जिया पर बाँस के ब्लेड से सुनामी की तरह वार किया। पुराने मास्टर जिया ने ऑर्किड ब्लेड उठाया और बाँस ब्लेड से भयानक सार ऊर्जा को अवशोषित कर लिया। हालाँकि, उन्हें यह जानकर शौक हुआ कि बैम्बू ब्लेड से एसेंस एनर्जी अंतहीन लग रही है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसने इसे कैसे अवशोषित किया। बाँस ब्लेड से सार ऊर्जा ने कमज़ोर होने का कोई संकेत नहीं दिखाया। राजवीर ने लगातार कुछ हमले किए जिससे ओल्ड मास्टर जिया को पीछे हटना पड़ा। हर वार के साथ पावर कई गुना बढ़ गई। यह कैसे पॉसिबल है? बूढ़े मास्टर जिया घबरा गए। उनके पास एक गार्जियन की वृद्धि है कॉर्नेट महान सम्राट सूत्र की पावर के साथ, कई ऐसे नहीं थे जो पौराणिक मंच पर भी उनका मुकाबला कर सकें। राजवीर एपिक स्टेज पर थे, लेकिन उन्होंने जो पावर दिखाए, वह उन्हें दबाने में एबल है, इससे वह शौक और खुश हो गया। राजवीर जितना मज़बूत होगा, भाग्य का पहिया उतना ही मज़बूत होगा जब वह नौ लाइफ सोलो की मदद से पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ेगा। मुझे अपनी पावर दिखाओ, यह आपके लाइफ की महिमा का लास्ट क्षण है। मुझे देखने दो कि तुम कितने मज़बूत हो। राजवीर के कृपाण हमलों को चकमा देते हुए बूढ़े मास्टर जिया का फिगर चमक उठा, उनकी आँखों में उत्तेजना तेज हो गई। राजवीर की एक्सप्रेशन नहीं बदली। अब उनका पूरा ध्यान युद्ध पर है, उसके पास कोई और विचार नहीं था क्योंकि उसने अपने बॉडी में मौजूद हिंसक पावर को सीमा तक खदेड़ दिया है।
ब्लेड तेज और तेज हो गया, और बल अधिक से अधिक हिंसक हो गया। राजवीर की कृपान टेक्नोलॉजी के अनुसार वे भी मज़बूत हो गए। ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल सा सी एच एच में एक आंदोलन टेक्नोलॉजी है, कृपान टेक्नोलॉजी नहीं। वर्तमान राजवीर अकेले ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल के साथ पुराने मास्टर जिया को घायल करने में असमर्थ है क्योंकि स्वर्ग छीनने के बाद का रास्ता ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल से कमतर नहीं है। इसलिए राजवीर केवल एक सफलता की तलाश कर सकता है, चूँकि उसकी स्पीड टेक्नोलॉजी पुराने मास्टर जिया को डरा नहीं सकती है, वह केवल अपने हाथ में कृपान को तेज और मज़बूत बना सकता है। राजवीर के पास कई फैंसी चालों का यूज़ करने का टाइम नहीं है, वह केवल तेज स्पीड का पीछा कर रहा है। झटपट झटपट झटपट। राजवीर का लक्ष्य केवल अपनी स्पीड बढ़ाना है, उनके चलने की टेक्नोलॉजी हो या उनके हाथ में ब्लेड, उनके बॉडी में अप्रॉक्स अनंत पावर यो के कारण उनके पास अनंत पॉसिबिलिटी हैं। बम। जब राजवीर को लगा कि उसका बॉडी हिंसक पावर से फटने वाला है, तो वह फाइनली एक ऐसे बिंदु पर पहुँच गया जहाँ पुराने मास्टर जिया भी अपने हमलों को चकमा नहीं दे सके। उसने बूढ़े मास्टर जिया की छाती पर वार किया। हालाँकि ओल्ड मास्टर जिया का बॉडी पानी की तरह फट गया। उसने केवल एक प्रतिरूप को काटा था, बूढ़े मास्टर जिया का बॉडी कहीं और दिखाई दिया है। बहुत दिलचस्प, आपके महाकाव्य बॉडी में सा सी एच एच में इतनी अपार पावर है। हालाँकि आपके बॉडी को इतनी बड़ी पावर का सामना करने में एबल नहीं होना चाहिए, है ना? बूढ़े मास्टर जिया ने राजवीर को एक उत्कट दृष्टि से देखा। वह जानना चाहता था कि अगर उसके पौराणिक बॉडी में ऐसी पावर हो तो वह कितना मज़बूत होगा। पुराने मास्टर जिया ने सावधानीपूर्वक सात टैलेंटेड युवाओं का चयन किया और उनकी टैलेंट, लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल्स को लूट लिया। अपने लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल के साथ वह कॉर्नेट ग्रेट सम्राट सूत्र के लिए नौ की चरम सीमा तक पहुँचने के लिए सिर्फ़ एक लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल से कम है, जिससे उसे अपने भाग्य को बदलने और पौराणिक चरण में आगे बढ़ने की अनुमति मिली। कॉर्नेट ग्रेट एम्परर सूत्र जिया परिवार के ग्रेट सम्राट सूत्र और कॉर्नेट डिवाइन टेंपल से हासिल अजय कॉर्नेट डिवाइन आर्ट को मिलाकर बनाया गया है। उनका मानना कि वह निश्चित रूप से इस सार ऊर्जा कला का यूज पौराणिक मंच पर आगे बढ़ने के लिए कर सकते हैं। हालाँकि नो लाइफ प्रोविडेंस और नो लाइफ सोलो को इकट्ठा करना हार्ड है। विशिष्ट लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल्स, जैसे कि दस हज़ार महाकाव्य तलवारबाज, केवल नो लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल्स के पोषक तत्वों के रूप में मौजूद थे। वे सा सी एच एच में उसके लाइफ विधान और लाइफ सोल नहीं बन पाए। किसी के लिए नौ मुख्य लाइफ फ्यूचर वाणियों और लाइफ सोलो में से एक बनना बहुत दुर्लभ है। अब तक बूढ़े मास्टर जिया में अभी भी एक कमी है। सच में जिया लियूचुआन पूरी तरह से नौवां व्यक्ति था जिसे ओल्ड मास्टर जिया ने जानबूझकर पाला है। हालाँकि किसी कारण से पुराने मास्टर जिया ने फाइनली जिया लियूचुआन को अवशोषित नहीं किया। राजवीर के एक्सप्रेस होने के बाद ही पुराने मास्टर जिया ने राजवीर को अपने नौवें लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल के रूप में यूज करने की योजना बनाई। साथ ही वह दस हज़ार से अधिक लोगों के लाइफ फ्यूचर वाणियों और लाइफ सोलो को पोषक तत्वों के रूप में खुद को पौराणिक मंच पर धकेलने और भाग्य के चक्र को संघनित करने के लिए यूज करेगा।
हालाँकि, राजवीर के प्रदर्शन ने पुराने मास्टर जिया को चिंतित कर दिया। राजवीर उन आठों की तुलना में बहुत अधिक पावर था जिन्हें उसने पहले आत्मसात किया है, यह एक दुर्लभ सीन है। यह सा सी एच एच में वैसा ही था जैसा ओल्ड मास्टर जिया ने कहा है, राजवीर का बॉडी किंग की आह की पावर का सामना नहीं कर सका। उसकी त्वचा पर खून के निशान दिखने से उसका मीट फट गया। खून टपकने से उसकी मीट पेशियाँ फट गई है, उसकी हड्डियों में भी दरारें आ गईं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो वह शायद आत्मदाह कर लेगा। हालाँकि, राजवीर अब भी पहले की तरह शांत है, उसने ध्यान से उन पावर को महसूस किया जो उसके बॉडी को विनाश की ओर धकेल रही है। राजवीर ने कई पावर्ड जीवों को देखा था, टॉर्च ड्रैगन, अत्याचारी behemoth, primordial sword immortal, truth listener और इससे भी मज़बूत अभिभावक। वे सभी बहुत पावर थे, ऐसी पावर जिन्हें दूसरे देखते थे। हालाँकि, यह किसी भी प्रकार की पावर है, इसको तुलना राजवीर के बॉडी की पावर से नहीं की जा सकती है। राजवीर अंडरस्टैंडिंग सकता था कि यह पावर उसके से देखी गई किसी भी पावर से एक एडवांस लेवल की है, यह एडवांस लेवल पर भी हो सकता है। अगर गॉड मेरा विरोध करता है तो मैं गॉड को मार दूँगा। अगर कोई इमॉर्टल मेरा विरोध करता है तो मैं इमॉर्टल को खत्म कर दूँगा। गॉड के साथ कोई आदान प्रदान नहीं, इमॉर्टल के साथ कोई परिचित नहीं। मैं मैं हूँ। राजवीर ने अपने सपने में उस दिलेर और वहशी आवाज़ को याद किया। इससे वह डर के मारे कांपने लगा, लेकिन इससे उसका खून भी खौल उठा। युक्ति, आप चैप्टर के बी चैप्टर 755 एक सेबर स्ट्राइक की पावर। ट्रांसलेटर सीके टैलन उसका मीट फटते ही उसका बॉडी फट गया। खून लगातार बहता रहा, लेकिन राजवीर शांत रही। उसने बाँस के ब्लेड को दोनों हाथों से कसकर पकड़ लिया क्योंकि उसने उसमें अपनी अंतर्दृष्टि केंद्रित की। उसने बाँस के ब्लेड को अपने सिर के ऊपर ऊँचा उठाया। बूढ़े मास्टर जिया का दिल धड़क उठा जैसे उसे खतरे का और सा हो गया हो। जैसे ही उसने राजवीर को गौर से देखा, उसकी एक्सप्रेशन गंभीर हो गई। राजवीर के बॉडी पर घाव टूटते रहे, लेकिन उसके हाव भाव पहले की तरह शांत थे। उसने दोनों हाथों से पावर लगाए और बूढ़े मास्टर जिया को निशाना बनाते हुए नीचे गिरा। इस प्रहार के साथ राजवीर के बॉडी में उन्मादी रूप से प्रस्फुटित होने वाली पावर तुरंत फिनिश हो गई। यह ब्लेड पर इकट्ठा हो गया, जिससे बैम्बू ब्लेड का बॉडी कांपने लगा। ओल्ड मास्टर जिया जब कृपाण उतरा तो उसका प्रक्षेपवक्र नहीं देख सका। वह चौंक गया और उसका बॉडी तुरंत दूर हो गया। बम! बूढ़े मास्टर जिया का बॉडी दो भागों में विभाजित हो गया है जो साफ़ पानी में बदल गया था जो ज़मीन पर बिखरा हुआ है। कहीं और बूढ़े मास्टर जिया का असली बॉडी एक्सप्रेस हुआ। हालाँकि उसके बॉडी पर गार्जियन का आमा बिखर रहा है और उसके हेलमेट से उसके आमा तक एक कृपाण घाव दिखाई दिया। एक असीम कृपाण बल आमा पर दबाता रहा, जिससे वह ऊपर से नीचे तक टूट गया। बूढ़े मास्टर जिया का खून भी बह रहा है। दरार। बूढ़े मास्टर जिया के बॉडी पर लगा गार्डियन आर्मर इस आघात के कारण चकनाचूर हो गया है। यह काले जेट के टुकड़ों में बदल गया जो ज़मीन पर बिखर गया, जिससे ओल्ड मास्टर जिया का असली बॉडी सामने आया।
उसका बॉडी फिर से हट गया और कुछ ही टाइम बाद फिर से एक्सप्रेस हुआ। उन्होंने यिन यांग यूनिवर्स रिंग की कैपेसिटी का इस्तेमाल किया होगा। हालाँकि, जब वह दिखाई दिया, तब भी उसके बॉडी पर कृपाण के निशान फैल रहे थे। यह उसके सिर से उसकी छाती तक और फिर उसके पेट तक गया। खूनी निशान लगातार बढ़ता जा रहा है क्योंकि अधिक से अधिक खून बह रहा है। पुराने मास्टर जिया का approx immortal connate dominance body उसके बॉडी पर कृपाण के निशान को गहरा होने से नहीं रोक सका और न ही उसके घावों को ठीक कर सका। बूढ़े मास्टर जिया ने देखा कि उसके बॉडी पर कृपाण के निशान लगातार फट रहे थे और उसकी खोपड़ी फटने वाली है उसकी एक्सप्रेशन कुछ पागल और अबिलीव में बदल गई। इम्पॉसिबल कोई भी पावर मेरी जान नहीं ले सकती, मेरा महायोग सूत्र सबसे मज़बूत है। राजवीर ने किंग की पावर की आह भरी है, उनकी वध करने वाली लाइफ सोल स्वतः स्थिर हो गई है। स्लैश के टाइम पर स्लॉत्र लाइफ सोल स्वचालित रूप से राजवीर की हड़ताल में शामिल हो गया है। स्लॉत्र, जो राजवीर को केवल निष्क्रिय रूप से बढ़ा रहा है, ने पहली बार सक्रिय रूप से अपना इफ़ेक्ट दिखाया है। गार्जियन आमा को चकनाचूर करने के बाद एक अजीब पावर स्लॉटर लाइफ सोल में शामिल हो गई, लेकिन यह पहले की तरह आगे बढ़ने में विफल रही। राजवीर को यह अजीब नहीं लगा। एडवांस लीव पर लाइफ सोल की उन्नति के साथ शुरुआत करना हार्ड है। पिछली बार जब उसने एक अभिभावक को मार डाला है तो उसने वध करने वाले को एक इवॉल्व बॉडी के लिए आगे बढ़ने की अनुमति दी है। यह स्पष्ट था कि एक पूर्ण बॉडी के लिए आगे बढ़ने के लिए एक संरक्षक को मारना पूरी तरह नहीं है। इस हमले ने राजवीर की युद्धक कैपेसिटी को पहले ही खत्म कर दिया है। विशेष रूप से किंग की आह से उसका बॉडी गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो गया है और उनके लिए खड़ा होना भी मुश्किल हो रहा है। राजवीर ने स्लॉत्र को देखा क्योंकि हड़ताल की पावर ने चमत्कार करना कंटिन्यू रखा। यह बूढ़े मास्टर जिया की हड्डियों को दो भागों में चीरने वाला है। गार्जियन की पावर के बिना ओल्ड मास्टर जिया कितना भी मज़बूत क्यों न हो, वह केवल एपिक स्टेज पर है। राजवीर का मानना कि भयानक कृपाण बल का सामना करना उनके लिए इम्पॉसिबल है। कृपाण बल केवल किंग की आह तक ही सीमित नहीं था, इसमें वध करने वाले की पावर भी निहित है। राजवीर ने महसूस किया कि हमले की पावर तब तक कम नहीं होगी जब तक कि वह अपने प्रतिद्वंद्वी को मार नहीं देता। बूम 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 इस टाइम अचानक बिजली का एक झटका बूढ़े मास्टर जिया के सिर के ऊपर से टकराया। बैंगनी बिजली ने बूढ़े मास्टर जिया के बॉडी को नहला दिया और सा सी एच एच में बूढ़े मास्टर जिया के बॉडी में कृपाण बल को चकनाचूर कर दिया। अजीब बैंगनी बिजली भी उसी टाइम उसके बॉडी में घुस गई, जैसे कि उसके बॉडी पर एक बैंगनी छाया चमक रही हो। जिस क्षण तलवार टूट गई, ओल्ड मास्टर जिया की चोटें तेज़ी से ठीक होने लगी। इससे भी भयानक बात यह थी कि उसका बॉडी तेज़ी से रूपांतरित हो रहा है, ऐसा लग रहा था जैसे वह महाकाव्य मंच से पौराणिक मंच में बदल रहा हो। क्या तुम मुझसे मज़ाक कर रहे हो? मैं तुम्हें यहाँ तक ले गया और बहुत कुछ सहा, लेकिन तुमने सा सी एच एच में उस बूढ़े व्यक्ति की मुझसे निपटने में मदद की। राजवीर को गुस्सा आया। वह ठीक तरह से देख सकता था कि बैंगनी बिजली ज़ीरो से नहीं टकराई है, बल्कि हॉल ऑफ़ सुप्रीम हार्मनी की छत पर लॉक से बाहर निकली है। हाँ हाँ मैं सा सी एच एच में स्वर्ग से धन्य व्यक्ति हूँ। यहाँ तक कि स्वर्ग भी मुझे पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ने में मदद करना चाहता है।
इसने मेरे लिए दूसरी सोल को संघनित करने के लिए दिव्य बिजली का यूज़ किया ताकि मैं पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ सकूँ। दुनिया में कौन मुझे रोक सकता है? मैं, जिया जियुहुआंग, स्वर्ग का सम्राट हूँ। मुझे गॉड बनने से कोई नहीं रोक सकता, बूढ़े मास्टर जिया ने अपना सिर पीछे फेंका और हंसा। उसके बॉडी पर नौ लाइफ सोले बेहोश रूप से दिखाई दे रही थी क्योंकि उसके बॉडी से भयानक पावर निकल रही है, उसका बॉडी तेज़ी से रूपांतरित हो रहा है। मानो पुराने मास्टर जिया को जवाब दे रहा हो, आकाश में गड़गड़ाहट 21 तोपों की सलामी की तरह गड़गड़ाहट हुई। राजवीर कमज़ोर होकर ज़मीन पर बैठ गया। उसके पास लड़ाई कंटिन्यू रखने की पावर नहीं है। अगर ओल्ड मास्टर जिया सा सी एच एच में आगे बढ़ने में कामयाब रहे तो राजवीर के पास उससे लड़ने की पावर नहीं होगी। हालाँकि, जिया जियुआंग नाम ने फाइनली राजवीर को यह बता दिया कि ओल्ड मास्टर जिया कौन है। यह नाम न केवल जिया परिवार के लिए जाना जाता है, बल्कि यह पूरे संघ में भी प्रसिद्ध है। वह उन छह नायकों में से एक थे जिन्होंने फेडरेशन की स्थापना की। जिया परिवार के संस्थापक कथित रूप से मरे हुए का महान नायक, जिया जियुहुआंग। उस टाइम जिया जिहुआंग का और अपने चरम पर पहुँच गया है। उसका बॉडी अप्रॉक्स क्रिस्टलीय जेड बन गया था क्योंकि उसकी सार ऊर्जा ज्वालामुखी विस्फोट की तरह निकली है। नौ प्राणों की पावर और नौ प्राणों की पावर एक के रूप में विलीन हो गई और एक प्रा इंडिया सम्राट शब्द धीरे धीरे उनके माथे पर उभर आया। सम्राट शब्द बैंगनी बिजली से झिलमिला रहा है, मानो यह कोई साउथ बीडीए एग्जिस्टेंस हो। राजवीर स्वाभाविक रूप से अनुमान लगा सकते थे कि बैंगनी शब्द सम्राट पॉसिबल था जिया जियुहुआंग से संघनित व्हील ऑफ़ डेस्टिनी है। एक बार भाग्य का पहिया स्थिर हो जाने के बाद वह सफलतापूर्वक पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ चुका होगा। राजवीर ने मॉन्स्टर नवजात और सत्य श्रोता को बुलाया। इस बिंदु पर वह केवल अपने लाइफ को जोखिम में डाल सकता था और पौराणिक चरण में परिवर्तन को पूरा करने से पहले जिया जियुहुआंग को नश्वर दुनिया में गिरा सकता है। केवल मॉन्स्टर नवजात की पावर ठीक तरह से अब पूरी ट्रहन है। राजवीर केवल ट्रुथ लिसनर को अधिक झुमके तोड़ने देने पर विचार कर सकती है, उसे उनमें से कम से कम तीन को तोड़ने की ज़रूरत है, लेकिन राजवीर परिणाम की फ्यूचर वाणी नहीं कर सका। जैसे ही राजवीर ट्रुथ लिसनर को कान की बालियाँ तोड़ने का ऑर्डर देने वाला है, उसने महसूस किया कि जिया जियोहुआन की हालत में कुछ गड़बड़ है। उसके बॉडी में एक फीकी पावर का स्पंदन हो रहा है, एक लयबद्ध हृदय की धड़कन की तरह। हालाँकि यह पावर पावर्ड नहीं थी और जिया जियू हुआंग के बॉडी का एक हिस्सा लगती है, यह राजवीर को किसी तरह का संदेश भेज रही है। मौलिक बीजाणु। राजवीर को तुरंत पता चल गया कि यह क्या है। यह प्रिमोडियल स्पो था जिसे राजवीर ने पहले जिया जिहान के बॉडी में भेजा है। राजवीर को सुखद शौक हुआ। आमतौर पर प्रिमोडियल स्पो को एक पौराणिक एलियम को परजीवी बनाने में काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन प्रिमोडियल स्पो से भेजी गई जानकारी राजवीर को बता रही थी कि यह पहले से ही पॉइंट हो रहा है। युक्ति चैप्टर 756 तीन तरफा संघर्ष ट्रांसलेटर सी के टैलन।
राजवीर को तुरंत फील हुआ कि प्रॉब्लम क्या है। पहले जिया जियोहुआंग के पास एक संरक्षक था जो उसके साथ जुड़ गया है और उसके बॉडी को पौराणिक मंच पर ले गया है। हालाँकि राजवीर ने गाजियन को मार डाला है एक अभिभावक के बिना। जिया जियोहुआंग जो पौराणिक चरण तक आगे नहीं बढ़ा था, केवल महाकाव्य चरण में है और वह राजवीर के कृपाण हमले से अप्रॉक्स मारा गया है। वह कमज़ोर अवस्था में है, इसलिए प्रिमोडियल स्पो इतने कम टाइम में सफल होने में एबल है। एक बार पर जिंदा सफल हो जाने के बाद यह तेज़ी से पॉइंट हो सकता है। इससे पहले कि जिया जियुहुआंग सा सी एच एच में पौराणिक अवस्था में आगे बढ़े, इसके विपरीत जब इसने पौराणिक प्राणियों को पर जिंदा किया। प्रिमोडियल स्पोर से प्रेषित जानकारी से जिया जिहांग को पूरी तरह से नियंत्रित करने में अधिक टाइम नहीं लगेगा। राजवीर को सुखद शौक हुआ। वह पूरी ट्राहन से मानते थे कि मौत से लड़ने का केवल एक ही तरीका है, लेकिन उन्होंने कभी यह उम्मीद नहीं की थी कि एक मरे हुए अंत तक पहुँचने के बाद एक छोटा प्राइमोडियल स्पोर स्टेटस को बदल देगा। बूम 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 जिया जियुहुआंग के डेवलपमेंट के सबसे इंपॉर्टेंट क्षण में बिजली के बोल्ट काले बादलों से नीचे गिरे और बिजली के झरने की तरह लगातार उस पर वार किए। न केवल बिजली ने जिया जियुहुआंग को घायल नहीं किया, बल्कि उसने बिजली की पावर का यूज उसे इवॉल्व करने में मदद करने के लिए किया, जिससे उसका बॉडी एक पौराणिक अवतार के करीब और करीब हो गया। राजवीर जो जानता था उसके अनुसार सभी पौराणिक प्राणियों के मूल आंकड़े ग्यारह थे। इंसान के लिए उनके मूल आंकड़े एक होने का अनुमान लगाया गया है। यह भी पॉसिबल था कि वे एक तक न पहुंचे। फाइनली इंसान शिशु बहुत कमजोर थे। वे सामान्य पौराणिक प्राणियों से बहुत हीन थे, पौराणिक प्राणियों से बहुत कम। यहाँ तक प्राइमरी जीनो पौराणिक जीव और महाकाव्य जीव भी शायद ही कभी पौराणिक अवस्था में आगे बढ़े हों, इसलिए इंसान के लिए पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ना अप्रॉक्स इम्पॉसिबल है। जिया जियुहुआंग ने नौ साउथ बीडीए लेवल के लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोलो को संघनित किया है। पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ने के लिए उन्हें बड़ी मात्रा में ऊर्जा की भी जरूरत है। पहले से दस हजार महाकाव्य इंसान को इसी उद्देश्य के लिए जिया जियुहुआंग से तैयार किया गया है। हालाँकि इसके स्वरूप से यह अभी भी अपूरी ट्राहन है। स्वर्गीय बिजली की मदद से वह लास्ट कदम उठाने में एबल हो गया क्योंकि उसका बॉडी तेजी से रूपांतरित हो गया। गाजियन के संयोजन के विपरीत जिया जियुहुआंग के पूरे बॉडी ने एक पौराणिक पावर का उत्सर्जन किया। हर कोशिका और बालों की लट में भयानक ऊर्जा होती है। वर्तमान जिया जियुहुआंग में बूढ़े आदमी का कोई लक्षण नहीं दिखा। उनके बॉडी में यौवन का तेज और भयानक विस्फोटक पावर भरी हुई है। यह ऐसा था मानो वह अपनी उंगली के एक आकस्मिक झटकों से पहाड़ों और नदियों को चकनाचूर कर सकता है। जिया जियुहुआंग, जिसके लंबे काले बाल हवा में नाच रहे थे, बिजली में नहाया हुआ है। वह एक जिंदा प्रा इंडिया दानव देवता की तरह लग रहा है। उसके माथे पर सम्राट शब्द एक बैंगनी तारे की तरह चमकीला और चमकीला हो गया। बूम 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 बिजली के लास्ट झटके के साथ जिया जियुहुआंग ने एक इंसान से एक पौराणिक में परिवर्तन को पूरा किया। यह एक अभिभावक की मदद से एक पौराणिक उन्नति नहीं है, बल्कि एक इंसान बॉडी के साथ एक सच्ची उन्नति है। यह पॉसिबल तह इंसान इतिहास में पहला है। फाइनली मैं फाइनली पौराणिक मंच पर पहुँच गया हूँ। जिया जियुहुआंग हवा में तैरने लगा और उसने अपनी हथेली को ऊपर उठाया।
उसने अपने रूपांतरित बॉडी की तारीफ़ की क्योंकि उसकी उत्साहित आवाज़ कांप रही है। इतने सालों तक गुप्त रूप से साजिश रचने के लिए उसने अपना दिमाग खराब कर लिया था और यहाँ तक अपनी मौत का नाटक किया है। अब उन्होंने लास्ट कदम उठाया है। राजवीर नहीं हिला क्योंकि वह अंडरस्टैंडिंग सकता था कि प्रिमोडियल स्पो अपनी सोल पर जिंदा को पूरा करने वाला है। जब तक सोल पर जिंदा सफल रही, तब तक यह बेकार होगा, चाहे जिया जियुहुआन कितना भी मज़बूत क्यों न हो। राजवीर, आपको इंसान मिथक की पावर के तहत मरने वाले पहले व्यक्ति होने पर सम्मानित महसूस करना चाहिए। जिया जियुहुआंग राजवीर का यूज़ यह परीक्षण करने के लिए करना चाहता था कि उसकी पौराणिक पावर या कितनी पावर्ड है। राजवीर पर हमला करने के लिए तैयार होने पर उसके माथे पर सम्राट का चरित्र चमक उठा। हालाँकि जिया जियुहुआंग अचानक चिल्ला उठी। उसने अपना सिर गले लगाया और चिल्लाया। उसकी आवाज़ अत्यंत तीखी है, मानो किसी ने उसके मस्तिष्क में बिजली की ड्रिल से छेद कर दिया हो। बैंगनी सम्राट चरित्र को देखने से पहले राजवीर सबसे पहले अवाक रह गए। वह तुरंत अंडरस्टैंडिंग गया कि क्या हुआ है। लकड़ी का वह भद्दा टुकड़ा जिया जियुहुआंग की बिल्कुल भी मदद नहीं कर रहा है। इसके बजाय यह जिया जियुहुआंग के पौराणिक बॉडी को गुलाम बनाना या यहाँ तक कि कब्जा करना चाहता है। राजवीर ने अपने माथे पर दास शब्द को याद किया और इसे जिया जियुहुआंग के माथे पर सम्राट चरित्र से जोड़ा। हालाँकि शब्द अलग थे, लेकिन रूप शॉकिंग रूप से बराबर है। जिया जियुहुआंग के चिल्लाने को देखते हुए राजवीर को भी प्रिमोडियल स्पो से एक संदेश मिला। यह ऐसा था मानो एक पावर आदिम बीजाणु से जिया जियुहुआंग की सोल के कंट्रोल के लिए होड़ कर रही है। जिया जियुहुआंग चिल्लाती रही। अब उसके बॉडी को पावर यो के बीच पावर संघर्ष माना जा सकता है। जिया जियुहुआंग, प्रिमोडियल स्पो और उसके माथे पर सम्राट। तीनों पक्ष जिया जियुहुआंग के बॉडी को नियंत्रित करना चाहते थे, लेकिन उनकी इच्छा सबसे कमज़ोर है। यहाँ तक प्रिमोडियल स्पो भी पूर्ण प्रॉफिट हासिल करने में विफल रहा। सबसे मज़बूत सम्राट शब्द है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? जिंग डाओक्सियन ने ठीक तरह से कहा कि जब तक मैं नौजीव बॉडी के साथ पौराणिक मंच पर आगे बढ़ सकता हूँ, मेरे पास एक महान सम्राट की नियति होगी। ऐसा क्यों हो रहा है? जिया जियुहुआंग ने दहाड़ते हुए कहा, एक दुखद रोना। वह अपना सिर ज़मीन पर पटकना चाहता है, लेकिन उसके बॉडी ने उसकी एक नहीं सुनी। इसने उसे भयभीत और क्रोधित कर दिया। जिया जियुहुआंग की दहाड़ सुनकर राजवीर थोड़ा अचंभित हो गया। जिंग डाओक्सियन सा सी एच एच में इस मामले में शामिल है। राजवीर को लगा कि उसने यह सीन पहले कहीं देखा है। कुछ देर सोचने के बाद उसे याद आया कि लॉर्ड अल्कोहल ने दीर्घायु फल खाने के बाद भी कुछ ऐसा ही कहा है। जिया जियुहुआंग को देखकर, जो असहनीय दर्द में है, राजवीर ने अचानक महसूस किया कि उसकी रीढ़ में ठंडक दौड़ रही है। उसे बुरा लग रहा है। लॉर्ड अल्कोहल और जिया जियुहुआंग ऐसे लोग थे जो पौराणिक अवस्था को पार करना चाहते थे। इसके अलावा उन्होंने इस मुकाम तक पहुँचने के लिए जिंग डाओक्सियन के शब्दों को सुना है। लोस्ट इमॉर्टल सूत्र के लिए जो राजवीर ने साधना की, वह भी जिंग डाओक्सियन से है। अब राजवीर पौराणिक मंच पर आगे बढ़ना चाहता है। उसने महसूस किया कि वह कुछ हद तक जिया जिहांग और कंपनी के बराबर है।
हालाँकि, राजवीर के पास इसके बारे में ज़्यादा सोचने का टाइम नहीं है। प्रिमोडियल स्पो ऊपरी हाथ हासिल करने में एबल नहीं है। जिया जियुहुआंग के बॉडी पर उसका कंट्रोल कमज़ोर हो रहा है और जिया जियुहुआंग की इच्छा लुप्त होने वाली है। केवल सम्राट शब्द की चमक तेज होती जा रही है। कुछ टाइम पहले ही उसने जिया जियुहुआंग के बॉडी पर कंट्रोल हासिल किया है। इससे पहले कि जिया जियुहुआंग का बॉडी पूरी तरह से नियंत्रित हो जाता, राजवीर ने अपनी कृपान खींची और आगे की ओर खिसक गई। उसी टाइम राजवीर के ऑर्डर के तहत सत्य श्रोता और मॉन्स्टर नवजात ने हमला किया। आदिम बीजाणु से उसे रोके जाने के कारण जिया जियुहुआंग बिल्कुल भी हिल डुल नहीं सकता है। मॉन्स्टर नवजात को एक और चांस खोजने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि उसने अपनी मॉन्स्टर तलवार को बाहर निकाला और आगे की ओर वार किया। राजवीर की चोटें बहुत गंभीर थीं, जिसके कारण वह साई ऑफ़ द किंग का यूज़ करने से रोक रहा है। उसकी पावर बेहद सीमित है, इसलिए जब उसने जिया जियुहुआंग के बॉडी पर वार किया तो न केवल वह उसे घायल करने में विफल रहा, बल्कि उसे जिया जियुहुआंग की पावर से उड़ते हुए भेजा गया। राजवीर ज़मीन पर गिर गया और उसके घाव खुल गए। वह दर्द से कराह उठा। शुक्र है, सत्य श्रोता अधिक पावर्ड है। इसने दो झुमके तोड़ दिए और जिया जियुहुआंग की छाती में अपने पंजों से बेरहमी से वार कर दिया। शैतानी तलवार जिया जियुहुआंग के सिर में इंच दर इंच वार करती गई। सम्राट शब्द झिलमिलाता था क्योंकि उसने मॉन्स्टर तलवार को विस्फोट करने का कोशिश किया है, लेकिन सत्य श्रोता ने हिंसक रूप से जिया जियुहुआंग के माथे पर प्रहार किया, जिससे सम्राट शब्द हिंसक रूप से कांपने लगा। Chapter 757 Scram translator CK Talon primordial स्पो के संयम के कारण सम्राट चरित्र जिया जियुहुआंग के बॉडी को जवाबी हमला करने से रोकने में असमर्थ है। मॉन्स्टर तलवार ने जिया जियुहुआंग के सिर में इंच दर इंच वार किया। उसी टाइम एक काली मॉन्स्टर ऑरा ने जिया जियुहुआंग के बॉडी पर आक्रमण किया, जिससे उसकी लाइफ एनर्जी कमज़ोर हो गई। सम्राट शब्द जिया जियुहुआंग से संघनित व्हील ऑफ़ डेस्टिनी है। इसको नींव जिया जियुहुआंग है। जैसे ही जिया जियुहुआंग की लाइफ एनर्जी कमज़ोर हुई, सम्राट शब्द पर रोशनी कम हो गई, अब पहले जैसी और नहीं रही। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? जैसे ही राजवीर खुशी महसूस कर रहे थे, उन्होंने अचानक हॉल ऑफ़ सुप्रीम हार्मनी के ऊपर से एक ठंडी महिला की आवाज़ सुनी। आवाज़ का स्रोत कोई और नहीं बल्कि वहाँ खड़ा किया गया लट्ठा है। लॉक के अंदर एक महिला है, राजवीर घबरा गया। जैसे ही लॉक से महिला की आवाज़ आई, आकाश में तारे झिलमिला उठे। काले बादलों के बीच से गुजरते हुए और निशित सिटी को रोशन करते हुए तारों का लाइट नीचे गिर गया। राजवीर ने ध्यान से देखा और देखा कि जगमगाते सितारे ठीक तरह से 28 चंद्र भवन थे। 28 लूनर मेंशन के अलावा कोई अन्य स्टारलाइट काले बादलों में नहीं घुस पाया। स्टारलाइट चमक गई, जिससे फॉरबिडन सिटी देदीप्यमान स्टारलाइट का उत्सर्जन करने लगी। विशेष रूप से चार कोने वाले टावरों ने एक दिव्य चमक का उत्सर्जन किया। आकाश में 28 लूनर मेंशन हो या चार कोने वाले टावर, वे सभी लॉक के आसपास केंद्रित थे। लॉक पर तारों का लाइट इकट्ठा हो गया, जिससे लॉक बैंगनी स्टारलाइट उत्सर्जित करने लगा, जैसे कि अंदर अनगिनत तारे घूम रहे हों।
बैंगनी लॉग से उत्सर्जित तारों की रोशनी के तहत राजवीर को अपने माथे में दर्द महसूस हुआ। तुरंत उसे लगा कि कुछ गड़बड़ है। उसने एक शीशा निकाला और बैंगनी रोशनी देखी और उसके माथे पर रेखाएँ दिखाई दी। संघनित किए गए हिस्सों से ऐसा लग रहा था कि वह गुलाम शब्द को फिर से संक्षिप्त करने वाला है। निषिद्ध सिटी का लेआउट बैंगनी निषिद्ध संलग्नक है। पर्पल स्टार को सम्राट स्टार के नाम से भी जाना जाता है। यह एक सम्राट का लाइफ सितारा है। अब जबकि 28 लूनर मेंशन दिखाई दे चुके हैं और चार कोने वाले टावर जमा हो गए हैं, क्या ऐसा हो सकता है कि सम्राट पोलस्टार लॉग में है? राजवीर ने अनुमान लगाया। अगर यह सा सी एच एच में महान सम्राट पोलस्टार है तो राजवीर को लगा कि वह आज बर्बाद हो गया है। सामान्य पौराणिक प्राणियों के विपरीत, सम्राट पोलस्टार एक ऐसा एग्जिस्टेंस था जो सभी इमोर्टल को नियंत्रित करता है। वह एक इमोर्टल सम्राट था और ऐसा कुछ नहीं था जिसकी तुलना सामान्य पौराणिक जीव कर सकते थे। उसके माथे पर दास शब्द अधिक से अधिक स्पष्ट हो गया। राजवीर ने कई लाइफ सोलों को बदल दिया, लेकिन वह दास शब्द के क्रिएशन को रोकने में असमर्थ रहा। अचानक, राजवीर को अपने बॉडी से एक जोरदार उछाल महसूस हुआ। यह किंग की आह की पावर है, हालाँकि, इस बार यह राजवीर के कंट्रोल में नहीं है, लेकिन किंग की आह का एक स्वायत्त कार्य है, यह कुछ कुछ उसके घुटने टेकने के टाइम जैसा ही है। एक पल में, राजवीर के माथे पर अधूरा, गुलाम, शब्द बिखर गया और छिन्न भिन्न हो गया। किंग की आहें की पावर ने उसके बॉडी को ढंक दिया जैसे कि उसे एक गर्म आलिंगन में रखा गया हो। स्क्रैम, राजवीर को अपनी ओर से एक आवाज़ आती हुई महसूस हुई। आवाज़ अगोचर है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसमें साउथ बीडीए पावर है। फॉरबिडन सिटी को ढकने वाले काले बादल तुरंत साफ़ आबराबर और सूरज को एक्सप्रेस करते हुए छट गए। अब कोई बादल नहीं है। 28 लूनर मेंशन की तारों की रोशनी तुरंत मंद हो गई और बिना किसी निशान के गायब हो गई। फॉरबिडन सिटी की स्टारलाइट भी गायब हो गई क्योंकि फोर कॉर्नर टावर्स गिर गए। लॉग ऑफ़ सुप्रीम हार्मनी से गिर गया और ज़मीन में पटक दिया। लट्ठा लगातार कांपता रहा, मानो वह गिरने वाला हो। इसने राजवीर को भयभीत कर दिया। दरार, जिया जियुहुआन का बॉडी फाइनली मॉन्स्टर तलवार की पावर का सामना नहीं कर सका और दो भागों में विभाजित हो गया। उसकी लाश में मॉन्स्टर और फैल गई, मानो वह उसके बॉडी को नष्ट करना चाहती हो। रहस्यमयी फ़ोन अचानक वाइब्रेट हुआ। राजवीर ने अपना फ़ोन निकाला और देखा कि डेड मैन ट्री की गेम स्क्रीन अपने आप चालू हो गई है। जब उसने जिया जियुहुआन की लाश की तस्वीर खींची तो उसे बिना खून की एक बूंद छोड़े चूसा गया। डेड मैन ट्री को सावधानीपूर्वक देखने का टाइम न होने पर राजवीर ने दौड़ने से पहले अपने साथी जानवरों को बुलाया और असीमता का लबादा पहन लिया। हॉल ऑफ़ सुप्रीम हार्मनी के सामने गिरा हुआ लॉग अधिक से अधिक हिंसक रूप से कांपने लगा, जैसे ज्वालामुखी फटने वाला है राजवीर के लिए। किंग की पावर की आह पहले ही कम हो गई है, जिससे वह अनकंफर्टेबल महसूस कर रहा है। वह फॉरबिडन सिटी से भागना चाहता है। शायद काले बादलों और तारों के लाइट की अनूप स्टेटस के कारण राजवीर फॉरबिडन सिटी से सफलतापूर्वक बाहर निकल गए। हालाँकि, जैसे ही वह बाहर निकला, उसने आबराबर में एक बैंगनी किरण को देखा।
फिर, सभी निषिद्ध सिटी ने एक भयानक बैंगनी चमक उत्सर्जित की, जैसे एक इमोर्टल सिटी तारों की रोशनी से सघन हो। राजवीर की आगे देखने की हिम्मत नहीं हुई। वह घूमा और दौड़ा, इस उम्मीद में कि फॉरबिडन सिटी से ज़्यादा से ज़्यादा दूर हो सके। थोड़ी दूर तक दौड़ने के बाद, उसने देखा कि वांग लू चूजे और मृग के साथ फॉरबिडन सिटी को देख रहा है। फॉरबिडन सिटी में चिज ने वांग लू को चिंतित कर दिया। उसने अपनी आई बंद कर ली और अपनी हथेलियों को अपनी छाती के सामने एक साथ दबा लिया जैसे वह कुछ बुदबुदा रही है। भाग्य की देवी, कृपया राजवीर की मदद करें और उसे सुरक्षित वापस आने दें। यह सुनकर राजवीर बहुत अफेक्ट हुआ। उसने मन ही मन सोचा, वांग लू सा सी एच एच में दयालु है। मृग की आई राजवीर को घूर रही है, ज़ाहिर है, असीन ता लबादे की कैपेसिटी इसके खिलाफ अफेक्ट नहीं है। चूजा भी राजवीर की दिशा में घूर रहा है, लेकिन उसकी आय कुछ शौक है, ऐसा लग रहा था कि राजवीर को खोज लिया है, लेकिन उसने उसे नहीं देखा। वांग लू, चलो चलते हैं, राजवीर दिखाई दिया और वांग लू के साथ भाग गया। अब जबकि फॉरबिडन सिटी में एक चीज़ है, कोई नहीं जानता था कि क्या होगा। वे जितने दूर रहें, उतना ही अच्छा है। वांग लू डर के मारे उछल पड़ा। यह देखते हुए कि राजवीर चोटों से ढकी हुई थी और उसके कई घावों से अभी भी खून बह रहा है और उसके कपड़े अभी भी खून से सने हुए थे, वो चिंता किए बिना नहीं रह सकी। क्या तुम ठीक हो? यह ठीक है, मैं अभी नहीं मरूँगा। पहले फॉरबिडन सिटी को छोड़ दें। यह यहाँ बहुत खतरनाक है। राजवीर ने महान पावर वज्र बुल को बुलाया और भागने से पहले वांगलू के साथ कूद गया। जब वह निषिद्ध सिटी से दूर है, राजवीर ने महान पावर वज्रबेल को रोक दिया। तभी उन्हें अपने बॉडी में असहनीय दर्द का एहसास हुआ। वह अत्यधिक सदमे की स्टेटस में था और उसने अपनी चोटों पर कोई ध्यान नहीं दिया है। अब उसके पूरे बॉडी में ऐसा दर्द हो रहा था मानो वह मरने वाला हो। उसकी हर चाल से इतना आहत होता था कि वह माँ के लिए रोना चाहता है। आपकी चोटें गंभीर हैं। मैं अब उनका इलाज करने के लिए आपको वापस ले जाऊँगा। वांग लू ने एक बेल बुलाई जो राजवीर के बॉडी पर चढ़ गई और उसके चारों ओर लिपट गई। उसी टाइम कली उसके घावों में घुस गई और उसकी चोटों के इलाज के लिए एक फीकी चमक निकली। फिर उसने एक पहाड़ को बुलाया और राजवीर को वापस ले आई जैसे वह एक लता की ममी हो। राजवीर की चोटें बहुत गंभीर है, वह नहीं जानता था कि वह कब ठीक होगा, इसलिए उसने वांगलू को उसे वापस ले जाने की अनुमति दी। अब राजवीर कुछ चिंतित है, वह नहीं जानता था कि जिया लियू चुआन और जिया जुआनियू कैसे कर रहे हैं, लेकिन वह घायल हो गया है, उनमें उन्हें बचाने की पाव नहीं है। जिया जियुहा की मरे हुए यू के साथ जिया परिवार में ऐसा कोई नहीं होना चाहिए जो उनकी जान चाहता है है ना? राजवीर ने एक पल के लिए सोचा और महसूस किया कि उन्हें कोई खतरा नहीं होगा। वह बाद में जानकारी इकट्ठा करने में मदद के लिए वांगलू को बुलाएगा। फॉरबिडन सिटी में चिज ने जिया परिवार और विशेष निरीक्षक ब्यूरो को बहुत चिंतित कर दिया। उन्होंने अंदर की स्टेटस पर नज़र रखने के लिए बड़ी अमाउंट में लोगों को खड़ा किया है, लेकिन कोई अंदर नहीं जा सका। उन्हें कुछ पता नहीं था कि क्या हो रहा है। वे सब देख सकते थे कि निषिद्ध सिटी एक इमॉर्टल सिटी की तरह बादलों से घिरा हुआ है, जिससे यह और भी अथाह हो गया।
Chapter 758 immortal word translator CK Talon Rajveer B level पर लेटे हुए ममी की तरह धुंध में लिपटा हुआ है। राजवीर के चारों ओर एक पंखों वाली पिक्सी ने नृत्य किया क्योंकि इसने अपने घायल बॉडी को पोषण देने के लिए हरी बत्ती उगलने की पूरी कोशिश की। जानकारी के अनुसार वांग लू ने हासिल किया है, हालाँकि निषिद्ध सिटी में परिवर्तन तीव्र थे। यह सिटी के आंतरिक भाग तक ही सीमित है, कोई डायमेंशन जीव नहीं निकला। पहले से जो बात अलग थी वही यह थी कि तूफानी दिन न होते हुए भी भीतर से अजीब अजीब आवाज़ें आ रही है। यह गरज के टाइम पर फॉरबिडन सिटी के अंदर होता है। दुर्भाग्य से कोई भी निषिद्ध सिटी में प्रवेश नहीं कर सकता है, इसलिए कोई नहीं जानता था कि अंदर क्या हो रहा है। पुराने मास्टर जिया के लापता होने के कारण जिया परिवार गड़बड़ हो गया है। जिया लियूचुआन और जिया जुआनयू को कुछ नहीं हुआ है। वे पिछले दो दिनों में फॉरबिडन सिटी के पास भी दिखाई दिए थे। राजवीर ने मोटे तौर पर परिणाम का अनुमान लगा लिया है। जिया जिहान के अलावा जिया परिवार के कुछ लोग उन्हें मरवाना चाहते थे। फाइनली वे जिया परिवार की उम्मीद थे। दस हज़ार से अधिक महाकाव्य विशेषज्ञों की मरे हुए यू छह नायक परिवारों में से किसी के लिए भी एक बड़ा झटका है। यह निश्चित रूप से जिया परिवार को बहुत अफेक्ट करेगा। हालाँकि यह उतना गंभीर नहीं था जितना राजवीर ने सोचा है। महाकाव्य के दस हज़ार विशेषज्ञों का पालन पोषण ज़्यादातर खुद जिया जियुहुआंग से किया गया था ताकि पौराणिक मंच पर उनकी उन्नति के लिए बलिदान किया जा सके। इसलिए ये लोग ईस्ट कोर्टयार्ड से थे और जिया परिवार की सामान्य व्यवस्था को अफेक्ट नहीं करते थे। इससे यह देखा जा सकता था कि जिया जियुहुआंग के मन में अभी भी जिया परिवार के लिए कुछ भावनाएँ हैं, अन्य है उसने इन लोगों को जिया परिवार से अलग नहीं किया होता और एक अलग पूर्वी आँगन स्थापित नहीं किया होता। जिया लियूचुआन और जिया जुआनयू भी थे। उनकी टैलेंट, लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोल शीर्ष पायदान पर थे। जिया जियोहुआंग उनमें से एक को अपनी नौवीं लाइफ सोल के रूप में इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन उसने एंड में ऐसा नहीं किया। शायद इसमें कुछ भावनात्मक कारक शामिल थे। चाहे कुछ भी हो, जिया जियुहुआंग और पूर्वी आँगन के विनाश ने जिया परिवार को काफ़ी झटका दिया है, जिससे फेडरेशन में उनका इफ़ेक्ट बहुत कम हो गया है। जिया परिवार और ब्यूरो ओल्ड मास्टर जिया और राजवीर के ठिकाने की तलाश कर रहे थे, लेकिन किसी ने भी राजवीर को निषिद्ध सिटी से बाहर आते नहीं देखा। उन्होंने कल्पना की कि राजवीर ओल्ड मास्टर जिया की तरह उत्परिवर्तित निषिद्ध सिटी में फंस गया है, इसलिए उन्होंने इंपीरियल कैपिटल की खोज नहीं की। राजवीर पिछले दो दिनों से दादी वांग के हाथे में स्वास्थ्य प्रॉफिट कर रही है। यह अजीब है, इतने बड़े प्रांगण में दादी वांग के अलावा केवल कुछ बूढ़ी औरतें और एक रसोईया है। उन्होंने वांग परिवार के किसी भी युवा सदस्य को नहीं देखा। राजवीर ने वांग लू से पूछा और पता चला कि यहीं पर दादी वांग स्वस्थ हुई। वांग परिवार के अन्य सदस्य यहाँ नहीं रहते थे और वांग परिवार का सच निवास पास में नहीं है। राजवीर ने अपने कड़े लिपटे हाथ से अपना फ़ोन पकड़ा और देखा कि डेड मैन ट्री पर पर्पल कलर का फूल उगाया है। यह पॉसिबल तह वह फूल था जिसने जिया जियुहुआंग को अवशोषित कर लिया है। राजवीर कुछ हद तक यह देखने के लिए उत्सुक था कि फूल क्या फल देगा।
जिया जियोहुआंग नौ साउथ बीडीए लेवल के लाइफ प्रोविडेंस और लाइफ सोलो के साथ पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ चुका है। इसके अलावा, उसके बॉडी में लॉक की पावर संघनित है, इसलिए उससे क्रिएट फल निश्चित रूप से बहुत बुरा नहीं होगा। यह मेरे सिक्स विंग के लिए शर्म की बात है। राजवीर ने धीरे से आह भरी। सिक्स विंग इतने लंबे टाइम से उसके साथ है, इसलिए उसे अचानक इसे खोने की आदत नहीं है। बिना कुछ करने के भी लेवल पर लेटे राजवीर ने अपने फ़ोन का इस्तेमाल काल कोठरी को पीसने के लिए किया। उसने पूरी ट्राहन से कल्पना की थी कि वह खुशी से नौ काले ड्रैगन की कल्टिवेशन कर सकता है, लेकिन उसके शौक के लिए उन्होंने प्रतिक्रिया नहीं दी है। अन्य पौराणिक जीव प्रतिदिन जन्म लेते हैं। मुझे ये मत बताओ कि ये नौ ब्लैक ड्रैगन नौ दिनों के बाद फिर से पैदा हुए हैं। राजवीर ने अनुमान लगाया। चूँकि वह ब्लैक ड्रैगन्स की कल्टिवेशन नहीं कर सकता है, राजवीर ने फिर से गार्जियन पर अपनी नज़रें जमाई। जिया जियुहुआन के साथ अपनी लड़ाई के टाइम पर राजवीर ने किंग की आह से पावर की अवधारणा में कुछ अंतर्दृष्टि हासिल की है उन्होंने स्लॉटर लाइफ सोल का यूज़ करने का एक तरीका भी खोज लिया है। उस कदम की पावर बहुत अधिक है, इसलिए यह गार्जियन के लिए खतरा पैदा कर सकता है। राजवीर ने उस कदम को इमोर्टल स्लेइंग कहा। यह पूरी ट्रहन से सिंगल यूज़ अटैक है। अगर वह एक चाल से दुश्मन को नहीं मार पाता तो राजवीर अपंग हो जाएगा। मुख्य कारण यह था कि इमोर्टल हत्या किंग की आह और वध करने वाले लाइफ सोल पर आधारित है। ऐसा नहीं था कि स्लॉटर लाइफ सोल को संचालित नहीं किया जा सकता है, लेकिन इसे चलाने के लिए आवश्यक पावर की मात्रा बहुत अधिक है। नींव के रूप में किंग के आह की भारी पावर के बिना स्लॉटर लाइफ सोल को पावर देना इम्पॉसिबल है। दुर्भाग्य से किंग की आह का यूज़ राजवीर के बॉडी पर एक बड़ा बोझ डाल देगा। इसके अलावा इमोर्टल स्लेइंग से उसकी सारी पावर तुरंत खत्म हो जाएगी, इसलिए राजवीर के पास पूरी ट्रहन से एक स्ट्राइक के बाद कोई मुकाबला करने की पावर नहीं है। इस हमले की पावर कुछ ऐसी थी जिसे गार्डियन आर्मर पहने हुए जिया जियुहुआंग भी झेल नहीं सकता है। उसने एक बार से काले जेड अभिभावक को भी मार डाला है। इन सिटी और युद्ध वैगन में गार्डियन के खिलाफ ऐसी पावर कुछ काम आ सकती है। इमोर्टल स्लेइंग का सच लाइफ में यूज़ करना बहुत खतरनाक है, शायद वह दुश्मन को घायल करने से पहले ही मर जाएगा। हालाँकि खेल में उसके पास इतने गुण नहीं थे, उसे बस करना है। राजवीर की दोनों भुजाओं को एक पट्टी से पकड़ लिया गया है। वह केवल बी लेवल पर लेट सकता था क्योंकि उसने अपनी बाहों को एक ज़ोंबी की तरह सीधा कर दिया है। उसने अपना फ़ोन रखा और जुआ खेलने लगा। इससे पहले कि नौ ब्लैक ड्रैगन्स पैदा होते, वह वैगन समुद्र के तल में रहा। राजवीर सीधे अंडरग्राउंड समुद्र में गया, यह देखने की उम्मीद में कि क्या इमोर्टल स्लेइंग गार्जियन को अंदर मार सकता है। राजवीर के अंडरग्राउंड समुद्र में पहुँचने से पहले उसने खिड़की से एक आवाज़ सुनी। यहाँ की खिड़कियाँ कांच की खिड़कियाँ नहीं थीं, बल्कि वे खिड़कियाँ थीं जो प्रा इंडिया लकड़ी के कागज़ से बनी है। उन्हें लुढ़काकर खोला गया और लकड़ी की छड़ी से सहारा दिया गया। राजवीर ने खिड़की की ओर देखने के लिए अपना सिर घुमाया और देखा कि दो पोनीटेल बाहर निकली हुई है। फिर उसने देखा कि एक छोटी लड़की का सिर धीरे धीरे बाहर निकला हुआ है। वह खिड़की की चौखट पर पड़ी हुई है। राजवीर को अपनी बड़ी निर्मल आँखों से घूर रही थी और वह उसे उत्सुकता से देख रही है। राजवीर ने देखा कि लड़की केवल 11 या 12 साल की है। वो बहुत प्यारी थी और थोड़ी वांगलू जैसी दिखती है।
अरे छोटे, तुम्हारा नाम क्या है? राजवीर ने उससे पूछा। वांग चाँद, छोटी लड़की ने आंसर दिया। जैसे ही राजवीर एक और क्वेश्चंस पूछने वाला है, उसका हाथ अचानक फिसल गया और फ़ोन उसके चेहरे पर जा गिरा। राजवीर की नाक में दर्द होने के कारण उसकी आँखों में चोट लग गई। राजवीर फ़ोन उठाना चाहता है, लेकिन वह अपना हाथ नहीं मोड़ सकता है। मुझे अपनी मदद करने दें, वांग चाँद ने धक्का देकर दरवाज़ा खोला और अंदर भागी। उसने राजवीर के चेहरे पर लगे फ़ोन को लेने के लिए हाथ बढ़ाया और उसे दे दिया। धन्यवाद, लिटिल चाँद। राजवीर ने फ़ोन लेने के लिए हाथ बढ़ाया तो उसने अचानक यार्ड के बाहर किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनी। मिस लिटिल चाँद, तुम कहाँ हो? जल्दी से बाहर आओ। जैसे ही उसने पीछे मुड़कर दरवाजे की ओर देखा, लिटिल चैन डर के मारे उछल पड़ी और राजवीर को फ़ोन सौंप दिया। हालाँकि, राजवीर का हाथ बहुत कठोर है, इससे पहले कि वह फ़ोन पकड़ पाता, वह एक झटके के साथ गिर गया और राजवीर के चेहरे पर जा लगा। वह दर्द से कराह उठा। Chapter 759 Wang Chan translator CK Talon Rajveer रोने ही वाला था जब वांग चान ने उसे बी लेवल के नीचे छिपने से पहले चुप रहने का इशारा किया। जल्द ही एक बूढ़ी औरत अंदर चली गई और कमरे में देखा। उसने वांग चान को नहीं देखा, इसलिए उसने राजवीर से कहा कि उसे दरवाज़ा बंद करने से पहले उसे परेशान करने के लिए खेद है। तभी वांग चान बी लेवल के नीचे से रेंग कर बाहर निकली और अपने बॉडी पर जमी धूल को झटक कर दूर कर दिया। फिर उसने तकिए के पास से फ़ोन उठाया और राजवीर को सौंप दिया। क्षमा करें, आप कौन हैं? तुम यहाँ क्यों पड़े हो? राजवीर ने फ़ोन लिया और कहा, मेरा नाम राजवीर है। मैं वांग लू का क्लासमेट हूँ। ओह, तुम वो नंबर स्कूल वेन हो। मैंने अपनी सिस्टर को पहले आपका ज़िक्र करते सुना है, वांग चान ने आत्मज्ञान में कहा। What number school when? Rajveer थोड़ा अचंभित हुआ, लेकिन वह जानता था कि वांग चान वांग लू की छोटी सिस्टर है। वह अभी नहीं जानता था कि वह उसकी जैविक सिस्टर थी या उसकी चचेरी सिस्टर है। वांग चान ने आंसर नहीं दिया। उसने उत्सुकता से उसे देखा और कहा, तुम इतने गंभीर रूप से घायल क्यों हो? मैं तुम्हें चंगा करने में मदद क्यों नहीं करता? सच में, यह सिर्फ़ एक सतही घाव है। लाइफ पिक्सी के इलाज से मैं कुछ दिनों में ठीक हो जाऊँगा, राजवीर ने कहा। वांग चान ने अपने होठों को सिकोड़ लिया और कहा, लाइफ पिक्सी के उपचार इफ़ेक्ट बहुत खराब है। मेरे पास यहाँ बेहतर साथी जानवर हैं जो आपकी चोटों को जल्दी ठीक कर सकते हैं। चूँकि तुम मेरी सिस्टर की सहेली हो, तुम मेरी सहेली भी हो। यह सही है कि मैं आपकी मदद करता हूँ। आपको समारोह में खड़े होने की ज़रूरत नहीं है। इतना कहकर वांग चान ने एक साथी जानवर को बुलाया। यह बहुत अजीब लग रहा है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि राजवीर ने इसे कैसे देखा, यह पंखों के साथ एक सिरिंज की तरह लग रहा है। हालाँकि सिरिंज में प्यारे छोटे पंख थे और गुलाबी रंग का है क्यूपिड के एरो ऑफ़ लव के बराबर, यह एक सिरिंज है राजवीर, जो बचपन में गंभीर रूप से बीमार थे, अक्सर इंजेक्शन लगाते थे। वह खुद को सिरिंज जैसी किसी चीज़ से प्यार करने के लिए नहीं ला सका। यह इसको कोई ज़रूरत नहीं है, राजवीर वांग चान की दयालुता को एक्सेप्ट नहीं कर सकता है, लेकिन वह इंजेक्शन नहीं लेना चाहता है।
मेरे साथ समारोह में मत खड़े रहो। तुम जल्दी से ठीक हो जाओगी, वांग चाँद ने कहा और उसने सिरिंज को उड़ने का ऑर्डर दिया और राजवीर की बाह में वार कर दिया। सिरिंज में लिक्विड मैटर इंजेक्ट किया गया है। यह सिरिंज कंपेनियन बीस्ट काफ़ी अंडरस्टैंडिंग दार लग रही है। यह सा सी एच एच में अंतःशिरा में सटीक रूप से इंजेक्शन लगाने में एबल है। राजवीर को लगा कि गर्मी उसकी रक्त वाहिकाओं में प्रवेश कर गई है। यह गर्म था और ज़्यादा चोट नहीं लगी। इसके अलावा, जब औषधीय सार उसके खून में फैल गया तो राजवीर ने तुरंत ऊर्जा महसूस की और यहाँ तक अपने खून में उबाल भी महसूस किया। लिटिल चान, तुम कहाँ हो? हम वापस जा रहे हैं। तभी दीवार के बाहर से एक औरत की आवाज़ आई। जब लिटिल चाँद ने आवाज़ सुनी तो उसके भाव थोड़े बदल गए। उसने अपना सिर घुमाया और राजवीर से कहा, मेरी माँ मुझे ढूंढ रही है। मैं कल आऊँगा और तुमसे मिलूँगा। अलविदा, नंबर स्कूल वेन. इतना कहकर राजवीर के जवाब की प्रतीक्षा किए बिना वांग चाँद भाग गया। इतनी कम उम्र में उसके पास पहले से ही एक साथी जानवर है। वांग लू की सिस्टर की टैलेंट खराब नहीं है। वह काफ़ी दयालु है। राजवीर ने अपनी लाइफ एनर्जी में वृद्धि महसूस की क्योंकि उनकी चोटें बहुत तेज़ी से ठीक होती दिख रही है। जैसे ही राजवीर खेलना कंटिन्यू रखने वाला है, उसे कुछ गड़बड़ महसूस हुई। उसने महसूस किया कि उसका बॉडी गर्म हो गया है, जैसे कि उसके बॉडी में कोई भट्टी हो। यह बहुत गर्म है, यह बहुत गर्म है। कुछ ही टाइम बाद राजवीर को लगा कि वह मरने वाला है। उसने अपने बॉडी पर लगी जाली को फाड़ दिया, जिससे उसके बॉडी से गर्मी निकलने लगी। फिर भी, वह अभी भी अनकंफर्टेबल महसूस कर रहा है। यह ऐसा था मानो कोई पावर उसे धक्का दे रही है जिससे वह अनैच्छिक रूप से हिल रहा है। वह पहले दौड़ा, लेकिन उसने महसूस किया कि दौड़ने से बहुत कम गर्मी निकलती है। राजवीर पुश अप्स करने के लिए ज़मीन पर गिर पड़े। यह ऐसा था जैसे उसने एक इलेक्ट्रिक मोटर स्थापित की हो क्योंकि उसका बॉडी तेज़ी से ऊपर उठता था और जब वह गर्म हवा छोड़ता था तो गिर जाता है। राजवीर की चोटों के लिए गर्मी सा सी एच एच में सहायक है, जिससे उसके घावों के उपचार में तेज़ी आई। हालाँकि, राजवीर के पागल व्यायाम ने उसके घावों को फिर से भर दिया। जब राजवीर एंड मी रुके तो उन्होंने महसूस किया कि न केवल उनकी चोटें ठीक नहीं हुई थीं, बल्कि कुछ एरिया जो पहले से ठीक हो चुके थे, फट गए थे। वह कौन सा साथी जानवर है? इसके इफ़ेक्ट इतने दबंग क्यों है? राजवीर कुछ असहाय है। हालाँकि वांग चान के साथी जानवर का उपचार इफ़ेक्ट था और इफ़ेक्ट बहुत अच्छा है, वह गर्मी का सामना नहीं कर सका और पागलपन से व्यायाम किया, जिसके परिणामस्वरूप विपरीत इफ़ेक्ट पड़ा। फिर से बी लेवल पर लेटने के बाद, राजवीर किसी को धुंध में लपेटने के लिए परेशान नहीं हो सकता है। बी लेवल पर जुआ खेलने के टाइम पर उन्हें अपनी चोटों का इलाज करने के लिए लाइफ पिक्सी मिली। खून से रंगे अवतार ने अंडरग्राउंड समुद्र में प्रवेश किया और युद्ध वैगन का दरवाज़ा खोल दिया। उसने देखा कि व्हाइट कोकून ज़ीरो में तैर रहा है। राजवीर ने स्वर्ण अधिपति तलवार धारण की और किंग की आह को सक्रिय किया। उन्होंने वध को सक्रिय करने और इमॉर्टल हत्या के साथ प्रहार करने से पहले एक निश्चित तीव्रता तक पहुँचने के लिए किंग की आह का इंतज़ार किया। खून से रंगे अवतार का बॉडी कांपने लगा क्योंकि किंग की पाव की आह बहुत पावर है। इसने रक्त के रंग के अवतार के बॉडी को तोड़ दिया क्योंकि रक्त बाहर निकल गया।
स्लॉटर को सक्रिय करने के लिए पावर का यह लेवल अभी भी अब पूरी ट्राहन है। जब खून से रंगे अवतार का बॉडी गिरने वाला है तो स्लॉटर फाइनली सक्रिय हो गया। राजवीर ने स्वर्ण अधिपति तलवार को धारण किया और व्हाइट कोकून पर वार करते हुए इमॉर्टल हत्या को सक्रिय कर दिया। ज़ीरो को अलग कर दिया गया था क्योंकि प्लेस पावर या इमॉर्टल हत्या की पावर का सामना करने में असमर्थ है। गार्डियन को अंदर एक्सप्रेस करते हुए व्हाइट कोकून को अप्रॉक्स तुरंत खोल दिया गया है। यह पहली बार था जब राजवीर ने गार्जियन का पूरा रूप देखा है। यह उसकी कल्पना से कुछ भिन्न है। कोकून के अंदर द गार्जियन ड्रैगन नहीं है, यह एक प्रा इंडिया सम्राट की तरह अधिक दिखता है। उसके सिर पर एक मुकुट के साथ एक शाही बागे पहने एक हाथ बढ़ाया। इसको छह अंगुलियाँ थीं और प्रत्येक अंगुली में एक अंगूठी पहनी हुई है। तत्काल छह अंगूठियाँ तीव्र प्लेस उतार चढ़ाव उत्सर्जित करती हैं क्योंकि एक हाथ स्वर्ण अधिपति तलवार की ओर पहुँच गया। दरार, जहाँ भी स्वर्ण अधिपति तलवार गुजरी, अभिभावक का हाथ कट गया। प्लेस पावर के रूप में रक्त के छींटे इमॉर्टल हत्या के प्रक्षेपवक्र को बदलने में विफल रहे। सबसे पहले राजवीर खुश हुआ जब उसने गार्जियन को अपना दूसरा हाथ बढ़ाते देखा। इसको छह अंगुलियाँ भी थीं और छह अंगूठियाँ पहनी है। अपने हाथ की एक चुभन से इसने रक्तरंजित अवतार को नष्ट कर दिया, जो इमॉर्टल वध के बाद कमज़ोर अवस्था में आ गया है। गेम स्क्रीन काली हो गई। ऐसा लगता है कि इमॉर्टल हत्या अभी भी रखवालों के खिलाफ यूज है। हालाँकि अगली बार मुझे सीधे गार्जियन की गर्दन काट देनी चाहिए। राजवीर ने ज़िंदा होने के लिए अपना खून टप अवतार और खेल में फिर से प्रवेश किया। जल्द ही राजवीर ने महसूस किया कि हालाँकि इमॉर्टल स्लेइंग स्ट्राइक गार्जियन के साथ बराबरी कर सकता है, लेकिन उसके पास एक चूक के बाद लड़ने की कैपेसिटी नहीं थी क्योंकि इसने उसकी सारी युद्ध पावर को खत्म कर दिया है। गार्जियन के लिए इसमें बहुत पावर प्लेस पावरियां है, उसे एक बार से मारना ठीक तरह से बहुत हार्ड है। राजवीर ने कई बार कोशिश की, लेकिन वह उसे केवल घायल कर सका, उसे मार नहीं सका। इमॉर्टल हत्या की पावर टाइम के साथ नुकसान पहुंचाती है। अगर मैं गारंटी दे सकता हूं कि जवाबी हमले से खून के रंग का अवतार नहीं मारा जाएगा, अगर मैं थोड़ी देर और इंतजार करता हूं तो गार्जियन मर सकता है। राजवीर ने अपने कोर्सेस कंटिन्यू रखे। उन्होंने महसूस किया कि ऐसा करना भी उतना ही हार्ड है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इमॉर्टल हत्याकांड के बाद रक्तरंजित अवतार का बॉडी अप्रॉक्स अपनी सीमा पर होगा। उसमें युद्ध करने की कैपेसिटी बिल्कुल नहीं है। प्लेस पावर यो में दक्ष एक अभिभावक के सामने उसका बचना इम्पॉसिबल है। मेरा लेवल अभी भी बहुत कम है। अगर मैं भी पौराणिक अवस्था में होता तो इस गार्जियन को एक बार से मारना कोई प्रॉब्लम नहीं होती। राजवीर क्षण भर के लिए नुकसान में है। चैप्टर 760 एक सार ऊर्जा कला कहानी ट्रांसलेटर सीके टैलन। कई कोर्सेस के बाद राजवीर ने महसूस किया कि मारने के लिए कमजोर अभिभावक को ढूंढना बेहतर विकल्प है। उदाहरण के लिए वह ब्लैक जेड गार्जियन जिसे उसने मार डाला था या पिछले छह पंखों वाला सेराफिम। मुझे शौक है कि छह पंखों वाला सेराफिम कहाँ गया। यह अच्छा होगा अगर मैं उसे ढूंढ सकूँ, राजवीर ने मन ही मन सोचा। एंट सिटी में अभिभावक और युद्ध वैगन शायद रखवालों में सबसे मजबूत थे। कम से कम राजवीर ने जितने भी रखवालों को देखा है उनमें से किसी ने भी उनकी तुलना में अधिक पावर का प्रदर्शन नहीं किया है।
अगली सुबह वांग चान शॉकिंग रूप से फिर से आए। राजवीर के बॉडी पर घावों को पहले ही फिर से भर दिया गया है। वांगलू ने कल दोपहर उसे फिर से बाँध दिया है। हालाँकि राजवीर ने वांग चान का उल्लेख नहीं किया। आखिर वांग चान तो बस अच्छा बिहेव कर रहे थे। उसे इस बात का ज़िक्र करने और सिस्टर को दुखी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब वांग चान ने राजवीर की स्टेटस देखी तो उसने शौक से पूछा, क्या आपकी चोटें अभी तक ठीक नहीं हुई हैं? क्या मैंने कल ही तुम्हारा इलाज नहीं कर दिया था? यह अप्रॉक्स ठीक हो गया है। मैं और स्वस्थ होना चाहता हूँ, राजवीर ने कहा। मैं तुम्हें एक और इंजेक्शन क्यों नहीं देता? जैसे ही वांग चान ने बात की, उसने सिरिंज जैसे साथी जानवर को फिर से बुलवाया। कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है, राजवीर ने जल्दी से अपना हाथ हिलाया। मेरी चोटों का इलाज मत करो। मैं बस आलसी होना चाहता हूँ और यहाँ कुछ दिन झूठ बोलना चाहता हूँ। अगर आप मेरी सभी चोटों का इलाज करते हैं तो मुझे काम करना कंटिन्यू रखना होगा। तो आप सिर्फ़ तैरने की कोशिश कर रहे हैं, वांग चान प्रबुद्ध थे। उसने राजवीर की चोटों के इलाज पर ज़ोर नहीं दिया और सिरिंज कंपेनियन बीस्ट को हटा दिया। मैंने सिस्टर से सुना है कि आप एक टैलेंटेड हैं। किसी स्किल को यूँ ही सीखने मात्र से आप बहुत पावर्ड बन सकते हैं। क्या यह सच है? वांग चान ने राजवीर से पूछा। आपकी सिस्टर अतिशयोक्ति कर रही है। मुझे अभ्यास करने के लिए भी गंभीर कोशिश करने होंगे, राजवीर ने कहा। मुझे पता है इस दुनिया में कोई इतना कमाल का कैसे हो सकता है जो इतनी लापरवाही से कुछ सीख सकता है। मैंने पहले ही बहुत कोशिश कर ली है, लेकिन मैं अभी भी चीज़ों का पता नहीं लगा सकता। ऐसा लग रहा था कि वांग चान ने राहत की सांस ली है और उसने एक कुर्सी खींची और उसे बी लेवल के सामने रख दिया। वह कुर्सी के पीछे झुक गई और राजवीर को देखा। क्या आपके पास सीखने की कोई गुप्त तरकीब है? क्या आप मुझे सिखा सकते हैं? यह एक गुप्त चाल नहीं है, लेकिन मेरे पास साझा करने के लिए अभी भी कुछ अनुभव है। आप क्या सीखना चाहते हैं? राजवीर ने सोचा कि चूँकि वांगलू ने उसकी इतनी मदद की है, इसलिए उसके लिए अपनी सिस्टर की मदद करना ही सही है। सार ऊर्जा कला, तलवार टेक्नोलॉजी, आंदोलन टेक्नोलॉजी और इसी तरह सभी को सीखना मुश्किल है। मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ, मैं उनके मानकों पर खरा नहीं उतर सकता। मुझे डांट पड़ती रहती है, वांग चान ने कटु भाव से कहा। आपको यह मुश्किल क्यों लगता है? राजवीर ने वांग चान से पूछा। क्योंकि इसे याद रखना बहुत मुश्किल है। मेरी याददाश्त बहुत अच्छी नहीं है। मैं सामने वाले को याद करता रहता हूँ और पीछे को भूल जाता हूँ। पीठ को याद करने के बाद मैं सामने वाले को भूल जाता हूँ, वांग चान ने कहा। सच में, यह बहुत आसान है। बस मुझे कोई सार ऊर्जा स्किल बताओ जो तुमने सीखा है। मैं आपको बताता हूँ कि इसे आसान तरीके से कैसे याद किया जाए, राजवीर ने कहा।
यह एक सार ऊर्जा कला है जिसे मैं हाल ही में याद कर रहा हूँ। मैं इसे आपको सुनाऊँगा। वांग चाँद ने पाठ करना शुरू किया। राजवीर ने कुछ देर तक सुना, उसके बाद उसकी एक्सप्रेशन धीरे धीरे अजीब होने लगी। वांग चाँद ने जिन सार ऊर्जा कलाओं का पाठ किया, वे सभी अपरिचित और अस्पष्ट प्रा इंडिया ग्रंथ थे। इसके अलावा, वे बहुत लंबे थे। उसने एक ही बार में कुछ हज़ार शब्दों का पाठ किया है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि अभी भी एक लंबा रास्ता फैसला करना बाकी है। राजवीर की याददाश्त के बावजूद, लेख के अर्थ को अंडरस्टैंडिंग बिना सब कुछ याद रखना उनके लिए मुश्किल है। एह, लिटिल चाँद, एक पल के लिए रुक जाओ। इस सार ऊर्जा कला के लिए आपके पास कितने शब्द बचे हैं? राजवीर ने वांग चाँद को रोका और पूछा। कुल एक सौ चौंतीस, चार सौ सड़सठ शब्द हैं। कई दिनों से याद कर रहा हूँ, लेकिन सामने वाले को याद करके अब भी पीछे को भूल जाता हूँ। मैं गलतियाँ करता रहता हूँ, वांग चाँद ने संकट में कहा। राजवीर ने मन में सोचा, यह एक चमत्कार होगा अगर आप उन सभी को याद कर सकें। अगर आप इस तरह के एक अस्पष्ट प्रा इंडिया पाठ का अर्थ नहीं अंडरस्टैंडिंग सकते हैं, केवल शब्दों को सही ढंग से याद करने के लिए अपनी स्मरे हुए पर भरोसा करते हुए, आप एक टैलेंटेड नहीं, बल्कि एक देवता होंगे। यह प्रा इंडिया पाठ सा सी एच एच में एक बाहरी भाषा के बराबर ही है। इसके बारे में सोचते हुए, किसी को कुछ ही दिनों में एक लाख से अधिक बाहरी शब्दों के काम को याद करने और एक भी गलती न करने की ज़रूरत होगी, यह बहुत कठोर होगा। क्या किसी ने आपको इस सार ऊर्जा कला की सामग्री अंडरस्टैंडिंग है? राजवीर ने पूछा। हाँ, लेकिन यह अंडरस्टैंडिंग ने में बहुत हार्ड लगता है और मुझे सा सी एच एच में यह याद नहीं है, वांग चान ने कहा। राजवीर ने एक पल के लिए सोचा और मुस्कराते हुए वांग चान से कहा, तो क्या आपको कहानियाँ पसंद हैं? मुझे वे पसंद हैं। मुझे अपनी सिस्टर को फेडरेशन के छह नायकों के बारे में कहानियाँ सुनाना अच्छा लगता है। वे अज्ञात डायमेंशन एरिया में लड़ते और तलाशते हैं। मुझे यह भी उम्मीद है कि मैं एक दिन उनके जैसा हो सकता हूँ, अज्ञात पावर जीवों से लड़ने के लिए अज्ञात प्लेस पर जा रहा हूँ और जादुई साथी जानवरों को हासिल कर सकता हूँ। वांग चान ने प्रत्याशा की एक नज़र पहनी है। राजवीर ने मुस्कराते हुए वांग चान से कहा, दरअसल आपने जो सार ऊर्जा कला का पाठ किया वह एक नायक के साहसिक कार्य की कहानी है। च, क्या तुम मुझे इस तरह फुसलाने की कोशिश नहीं कर सकते जैसे मैं एक छोटी लड़की हूँ? वांग चान ने अपने होठों पर हाथ फेरा और कहा। राजवीर ने कहा, अगर आप मुझ पर बिलीव नहीं करते हैं तो इसे पढ़ें और मैं आपके लिए इस वीरतापूर्ण साहसिक कहानी का अनुवाद करूँगा। वांग चान ने स्वाभाविक रूप से उस पर बिलीव नहीं किया जब उसने सार ऊर्जा कला का पाठ करना शुरू किया। महान दाव का कोई रूप नहीं है, फिर भी यह स्वर्ग और अर्थ का निर्माण करता है। द ग्रेट डाउ कानून विहीन है, लेकिन यह सन और चंद्रमा पर शासन करता है। महान दाव नामहीन है, लेकिन यह सभी चीज़ों का पोषण करता है।
जैसा कि वांग चान ने कहा, उसने राजवीर को देखा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह इसके बारे में कैसे सोचती है, वह यह नहीं बता सकती थी कि नायक की कहानी के साथ सार ऊर्जा कला का क्या संबंध है। ठीक है, मैं आपके लिए इस वाक्य का अनुवाद करता हूँ, राजवीर ने वांग चान को पाठ बंद करने का इशारा किया। वांग चान ने पढ़ना बंद कर दिया और राजवीर पर आँखें मूंद ली, उन्हें बिलीव नहीं था कि इसे एक कहानी में अनुवादित किया जा सकता है। राजवीर ने यह कहने से पहले एक पल के लिए सोचा, एक सुंदर और मनमोहक लड़की है। वह बेहद टैलेंटेड है। वह तीन साल की उम्र में एक सेलिब्रिटी बन गई, छह साल की उम्र में एक महाकाव्य, और वह नौ साल की उम्र में पौराणिक अवस्था में पहुँच गई। बारह साल की उम्र में वह संघ में पहले से ही अजेय है। इतनी पावर लड़की कैसे हो सकती है? क्या आप बकवास कर रहे हैं? इसके अलावा, इसका एसेंस एनर्जी आर्ट से कोई लेना देना नहीं है है ना? वांग चाँद ने अपने होठों पर हाथ फेरा और कहा, मुझे जो कहना है उसे सुनो। वह युवा नायिका जब बारह ईयर की थी तब अजय है, वह बहुत अकेली थी और हारना चाहती है, लेकिन इस दिन उसकी उम्र के बारे में एक नौजवान सामने आया और उसे चुनौती दी। एंड मी, उसने उसे एक बार से हरा दिया। वांग चाँद ने फिर टोका, आपकी कहानी विरोधाभासी क्यों है? आपने पहले कहा था कि लड़की अजय है, उसे एक बार में कैसे हराया जा सकता है? क्या आप अभी भी कहानी सुनना चाहते हैं? राजवीर ने उसकी ओर देखा। कंटिन्यू रखें, वांग चाँद मुस्कुराया। नौजवान से पराजित होने के बाद लड़की ने नौजवान से पूछा, तुम इतने पावर्ड क्यों हो? नौजवान ने उसे आंसर दिया, क्योंकि मुझे एक रहस्यमय डायमेंशन एरिया में एक खजाना मिला है। वह खजाना स्वर्ग और अर्थ का पोषण कर सकता है और सन और चंद्रमा की स्पीड को नियंत्रित कर सकता है। तब से लड़की ने खजाने को खोजने के लिए अपनी ट्रैवल शुरू कर दी। जैसा कि वांग चान ने सुनाया, राजवीर ने उस सामग्री का अनुवाद किया जो उसने एक नायक की कहानी में सुनाई है। वांग चान धीरे धीरे कहानी की सामग्री से आकर्षित हुए और राजवीर के कथानक के छिद्रों को चुनना भूल गए। चैप्टर 761 असीन रूप से डाउनलोड किया गया एक कालकोठरी। ट्रांसलेटर सीके टैलन ज्ञान के किसी भी हिस्से में अपरिचित पेशेवर शर्तों और विवरणों को याद रखना सबसे हार्ड है, चूँकि इस तरह के शब्दों और विवरणों का आमतौर पर यूज़ नहीं किया जाता है, इसलिए इन शर्तों को किसी की ज्ञान प्रणाली से जोड़ने के कई तरीके नहीं थे। पश्चिम ज़िले के एक व्यक्ति की तरह वह नहीं जानता था कि ताओ क्या है, भले ही आप उसे शास्त्र पढ़ने दें। वह यह भी नहीं जानता था कि अगर आप उसे इचिंग पढ़ने देते हैं तो आठ त्रिकोण क्या होते हैं। विदेशियों के लिए ये शब्द यादें बनाना बहुत मुश्किल है। जब राजवीर ने कहानी सुनाई तो उसने इन गूढ़ शब्दों को कहानी के खजाने में बदल दिया। इसने वांग चान को इन खजानों को नया और दिलचस्प पाया, जिससे वह उन्हें याद रख सके। आपने जो कहानी गढ़ी है वह दिलचस्प है, लेकिन कहानी के खजाने सार ऊर्जा कला के सही अर्थ से अलग है है ना? राजवीर की कहानी सुनने के बाद वांग चान को कुछ असंतुष्ट महसूस हुआ कि यह खत्म हो गया, लेकिन उसे एक प्रॉब्लम का भी फील हुआ।
हालाँकि यह अलग है, इसने आपको उन शब्दों को याद दिलाया जो पूरी तरह से याद रखना मुश्किल है है ना? राजवीर ने मुस्कराते हुए कहा। वांग चाँद ने इसके बारे में सोचा और महसूस किया कि उसने इसे याद कर लिया है। जब उसने उन शब्दों के बारे में सोचा तो उसने उन्हें और अधिक स्पष्ट पाया। फ्यूचर में जब आप उन अस्पष्ट सार ऊर्जा कलाओं और सार ऊर्जा स्किल को सीखते हैं तो उन्हें एक कहानी के रूप में माने। जिन चीज़ों को आप नहीं अंडरस्टैंडिंग ते हैं, उन्हें विभिन्न अज्ञात डायमेंशन प्राणियों के साथ लड़ाई के रूप में अंडरस्टैंडिंग। उन्हें हराने के बाद जो ज्ञान आप हासिल करेंगे वह खजाना होगा, राजवीर ने कहा। मैं तुम्हारी तरह भ्रमित नहीं हूँ, वांग चान ने कहा। अगर आप इसके बारे में सोचने की हिम्मत भी नहीं करते हैं और केवल दूसरों के रास्ते पर चलना सीखते हैं तो ऐसे लाइफ का क्या मतलब है, राजवीर ने कहा। वांग चान ने राजवीर को हक्का बक्का करके देखा। उसके परिवार के सभी विशेषज्ञ जो उसे पढ़ाते थे, उसे बताते थे कि एसेंस एनर्जी आर्ट्स और एसेंस एनर्जी स्किल्स कितनी पावर थी, साथ ही साथ उनकी उत्पत्ति भी। वे इस बारे में बात करेंगे कि अगर वह उन्हें महारत हासिल कर लेती है तो यह कैसा होगा। किसी ने उसे कभी नहीं बताया था कि एसेंस एनर्जी आर्ट्स और एसेंस एनर्जी स्किल्स चाहे कितनी भी पावर क्यों न हो, वे दूसरों से पीछे रह गए हैं। उन्हें पालने से वह कितनी भी मज़बूत क्यों न हो गई, वह फाइनली दूसरों से हीन है। क्या इस तरह कल्पना करना सा सी एच एच में ठीक है? वांग चान ने राजवीर को इस तरह देखा जैसे वह उससे पूछ रही हो, लेकिन खुद से बुदबुदा रही है। बेशक, इस दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके बारे में आप सोच या कर नहीं सकते। जब तक आप इसके बारे में सोचने की हिम्मत करेंगे, आप फाइनली एक समाधान के बारे में सोचेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप इसके बारे में सोचने की हिम्मत करें, राजवीर ने कहा। मैं इसे फ्यूचर में एक कोशिश दूँगा। वांग चान कुछ कहने ही वाली थी कि उसने अपने फोन की घंटी सुनी। यह कोई उसे नहीं बुला रहा है, बल्कि उसने एक अलार्म सेट किया है। मुझे वापस जाने की ज़रूरत है, लेकिन मुझे आपकी कहानी याद रहेगी। मैं भी आपके शब्दों को याद रखूँगा। वांग चान ने एक पल के लिए सोचा और कहा, आप सा सी एच एच में मेरी सिस्टर के कहे अनुसार हैं। आप एक बहुत ही खास व्यक्ति हैं। वांग चान के चले जाने के बाद राजवीर को फाइनली कुछ शांति मिली और पीसना शुरू किया। हालाँकि जब राजवीर बी लेवल पर लेट गया तो उसे अचानक एक दरार की आवाज़ सुनाई दी। लकड़ी का बी लेवल फिर ढह गया। यह एक प्रा इंडिया नक्काशीदार लकड़ी का बी लेवल था जिस पर फूल नक्काशीदार रख है। पूरा बी लेवल अलग हो गया और तुरंत राजवीर ज़मीन पर गिर गया जैसे ही टूटी हुई लकड़ी ने उसे मारा। राजवीर की चोटें ठीक नहीं हुई है, लकड़ी उसे चोट नहीं पहुँचा सकती है, लेकिन जब उसे लगी तो उसके मुँह के कोने दर्द से कांप उठे। क्या चल रहा है? मेरी किस्मत हाल ही में अच्छी नहीं रही है। क्या मैं बी लेवल भी तोड़ सकता हूँ? राजवीर उदास है। आवाज़ सुनकर बटला आया और राजवीर को देखकर घबरा गया। उसने जल्दी से उसे उठाने में मदद की और किसी को नए बी लेवल में बदलने से पहले बी लेवल को साफ करने के लिए मिला। अगले कुछ दिनों में जब राजवीर स्वास्थ्य प्रॉफिट कर रहे थे, वांग चान अक्सर चुपके से उनके साथ खेलने आते थे। हालाँकि किसी कारण से राजवीर हर बार वांग चान के आने पर बहुत बदकिस्मत थे।
एक बार, जब राजवीर खा रहा है, वांग चान भाग गया। जैसे ही राजवीर चावल का कटोरा खत्म करने वाला है, उसने महसूस किया कि उसमें आधा कीड़ा है, इसने उसे अप्रॉक्स सभी चावलों को उल्टी कर दिया जो उसने खाए थे। राजवीर को संदेह था कि उसके दुर्भाग्य का वांग चान से कुछ लेना देना है। ऐसा इसलिए था क्योंकि हर बार जब वह बदकिस्मत होता था तो वांग चान उसके साथ होता है। हालाँकि, उन्होंने एक पल के लिए सोचा और इसे इम्पॉसिबल पाया। वांग लू वांग चान की सिस्टर है, जब वह इतनी भाग्य एड व्यक्ति थी तो उसके आसपास के लोगों के लिए अशुभ होना इम्पॉसिबल है। हालाँकि, कुछ अजीब है, वांग चान हमेशा उसके पास आता था जब आसपास कोई नहीं होता है, यह ऐसा था जैसे वह नहीं चाहती थी कि कोई उसे देखे। राजवीर का केवल यह मानना कि वांग परिवार सख्त था और वे उसकी पढ़ाई पर बहुत ज़ोर देते थे, इसलिए उन्होंने वांग चान को खेलने का टाइम नहीं दिया। इसका परिणाम यह हुआ कि वह चुपके से निकल गई, इसलिए उसने वांग लू और दादी वांग को इस बारे में नहीं बताया। कुछ दिनों के बाद, राजवीर की चोटें काफ़ी हद तक ठीक हो गईं। हालाँकि वह एक गहन लड़ाई में शामिल नहीं हो सकता है, लेकिन सामान्य हरकतें अब कोई प्रॉब्लम नहीं है और उन्होंने वांग परिवार को छोड़ दिया और टहल रहे थे। राजवीर की लुआंग लौटने की योजना नहीं है और उन्हें शाही राजधानी की अपनी ट्रैवल के सबसे इंपॉर्टेंट मामले को सुलझाना अभी बाकी है। राजवीर ने असीनता का लबादा पहन लिया और बिना किसी को देखे सड़कों पर चलने लगा। उन्होंने प्रा इंडिया तलवार मकबरे की ओर प्र प्लेस किया। प्रा इंडिया तलवार का मकबरा जिया परिवार के इंपॉर्टेंट डायमेंशन एरिया में से एक है। कई तलवार प्रकार के साथी जानवर प्रा इंडिया तलवार के मकबरे से हासिल किए गए थे। इसलिए राजवीर ने एक नज़र डालने के लिए प्रा इंडिया तलवार के मकबरे की ओर जाने की योजना बनाई। अगर कोई छोटा हथेली का प्रतीक होता तो वह एक प्रा इंडिया तलवार मकबरे का कालकोठरी डाउनलोड कर सकता है। प्रा इंडिया तलवार मकबरे के अलावा शाही राजधानी में कई डायमेंशन एरिया थे। राजवीर ने उन सभी की ट्रैवल करने की योजना बनाई। प्रा इंडिया तलवार मकबरे पर जिया परिवार के पहरेदारों का पहरा है, लेकिन वे राजवीर के खिलाफ बेकार थे। असीनता के लबादे के साथ गार्ड उसे नहीं देख सके। राजवीर ने गॉडफींड एरा की पावर का इस्तेमाल किया और बिना आवाज़ किए तैर गए। प्रा इंडिया तलवार के मकबरे के बाहर थोड़ी देर तक खोज करने के बाद उसने आसानी से एक छोटा ताड़ का प्रतीक पाया और उसे तोड़ दिया। मेरी किस्मत आज बहुत अच्छी है। राजवीर घूमा और प्रा इंडिया तलवार के मकबरे को खुशी से छोड़ दिया और अगले डायमेंशन एरिया की ओर बढ़ गया। अपने अगले गंतव्य के रास्ते में प्रा इंडिया तलवार का मकबरा डाउनलोड करना फिनिश कर दिया। हालाँकि, असीनता का लबादा पहने हुए फ़ोन का यूज़ करना असुविधा इंग है। अगर वह फ़ोन को खुला छोड़ देते तो राहगीरों को फ़ोन हवा में उड़ता हुआ दिखाई देता। डरपोक लोग शायद डर के मारे अपनी पैंट गीला कर लेते। राजवीर का दूसरा डायमेंशन एरिया तेरह समाधि है। यह एक प्रा इंडिया शाही कब्रिस्तान है। डायमेंशन तूफानों के बाद यह एक डायमेंशन एरिया भी बन गया है। बहुत सी अच्छी चीज़ें उपलब्ध होने के साथ यह अंदर से जादुई है। इसके अलावा ब्यूरो के तहत तेरह समाधि एक डायमेंशन एरिया है। इसने बाहरी लोगों को प्रवेश करने से रोक दिया। राजवीर का ब्यूरो पर बुरा इफ़ेक्ट पड़ा है। अगर यह उनकी गंभीर चोटों के लिए नहीं होता तो वे निश्चित रूप से ब्यूरो के मुख्यालय की ट्रैवल करते।
अब जबकि वह अभी तक अपनी चोटों से उबर नहीं पाया है, वह फ़िलहाल ब्यूरो के मुख्यालय नहीं जा सका। हालाँकि, उनके डायमेंशनल जोन की तस्वीर लेना बुरा विचार नहीं है। आज उनका भाग्य अप्रत्याशित रूप से अच्छा है। राजवीर के तेरह मकबरे पर पहुँचने के बाद, उन्होंने छोटे ताड़ के प्रतीक को पाया और एक अन्य गेम कालकोठरी को सफलतापूर्वक डाउनलोड किया। तेरह मकबरे को छोड़ने के बाद, राजवीर ने अगले डायमेंशन एरिया की ओर बढ़ना कंटिन्यू रखा। इस बार, राजवीर जिस डायमेंशनल जोन में गए थे, वह काफ़ी प्रसिद्ध है, यह पौराणिक महान दीवार है। चैप्टर 762 दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस की देवी ट्रांसलेटर सी के टैलन। न केवल इंपीरियल कैपिटल में, बल्कि कई जगहों पर ग्रेट वॉल डायमेंशनल जोन थे। राजवीर के पास फ़िलहाल कहीं और जाने का मौका नहीं है, उसने पहले प्लेस एक के लिए जाने का फैसला किया, एक खेल कालकोठरी के रूप में इसे डाउनलोड करने के लिए छोटे ताड़ के प्रतीक को खोजने की उम्मीद की। विभिन्न महान दीवार डायमेंशन एरिया ज़्यादातर बराबर थे। उनमें डायमेंशन जीव बैटल सोल्स नामक जीव थे। हालाँकि बैटल सोल्स ज़िले के अनुसार भिन्न थे। यहाँ की सबसे आम बैटल सोल को अनडाइंग बैटल सोल कहा जाता है। यह कहा जाता था कि चाहे किसी भी तरीके का इस्तेमाल किया गया हो, कोई भी यहाँ बैटल सोल्स को नहीं मार सकता है, इसलिए टाइम बीतने के साथ कोई देखने नहीं आया। राजवीर को इन अजीब डायमेंशन जीवों में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट है, इसलिए वह कालकोठरी को अपने फ़ोन में डाउनलोड करना चाहता था और उनका स्टडी करना चाहता है। जैसे ही राजवीर महान दीवार के सामने पहुँचे और इससे पहले कि वह छोटे ताड़ के प्रतीक की खोज शुरू कर पाते, उन्होंने दो लोगों को चलते देखा। उनमें से एक वांग चान थे। लिटिल चान, तुम कहाँ जा रहे हो? वांग चान के पूछने पर एक चांदी के बालों वाला नौजवान उसके पास चला गया। यह मेरी आज़ादी है कि मैं जहाँ चाहूँ जाऊँ। इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, वांग चान ने अपना सिर घुमाए बिना कहा। तुम मेरा व्यवसाय कैसे नहीं हो? तुम्हारे डैड चाहते हैं कि मैं तुम्हारी देखभाल करूँ। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दे सकता। अगर तुम्हें कुछ हो जाता है तो मैं तुम्हारे डैड को कैसे आंसर दूँ? चांदी के बालों वाले नौजवान ने मुस्कराते हुए कहा, आपको उसे अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत नहीं है। जीओसी, मैं अब आपको बता सकता हूँ कि मैं निश्चित रूप से आपके साथ दक्षिण ज़िले में नहीं जाऊँगा। मैं अपनी सिस्टर की तरह बनना चाहती हूँ और पढ़ने के लिए सनसेट कॉलेज में प्रवेश लेना चाहती हूँ, वांग चान ने कहा। जीओसी की एक्सप्रेशन अपरिवर्तित रही क्योंकि वह वांग चान का फॉलो करता रहा। उसने लापरवाही से कहा, लिटिल चाँद, मज़ाक मत करो। आपकी सिस्टर के पास भाग्य की देवी का लाइफ है, इसलिए वह स्वाभाविक रूप से जहाँ चाहे वहाँ जा सकती है। हालाँकि, आपका लाइफ प्रोविडेंस दुर्भाग्य की देवी है। मेरे अलावा, किसके पास दुर्भाग्य बुद्ध बॉडी है और कौन आपके दुर्भाग्य को आशीर्वाद में बदल सकता है? केवल मेरे साथ रहकर ही आप भाग्य को उलट सकते हैं और भाग्य का आनंद ले सकते हैं। स्वर्ग ने मुझे तुम्हारे शेष लाइफ के लिए तुम्हारी रक्षा करने के लिए नियत किया है। मुझे किसी भाग्य की ज़रूरत नहीं है, आपकी सुरक्षा की तो बात ही छोड़िए। ऐसा मत सोचो कि मुझे नहीं पता कि तुम इसका इस्तेमाल मेरे परिवार को अपने परिवार की मदद करने के लिए धमकाने के लिए करना चाहते हो, वांग चान ने कहा।
मुझे आपके परिवार की मदद की ज़रूरत है, लेकिन आपको भी मेरी मदद की ज़रूरत है। क्या यह अच्छा नहीं है? जियो सी ने कहा। नहीं, कदापि नहीं। मैंने इसे पहले कहा है। मुझे आपकी मदद की ज़रूरत नहीं है, न ही मुझे किसी किस्मत की ज़रूरत है, वांग चान ने कहा। आप इसे बंद कर सकते हैं, लेकिन क्या आपने अपने परिवार के बारे में सोचा है? अगर मैं तुम्हारे दुर्भाग्य का निवारण नहीं करता हूँ तो तुम्हारा परिवार इससे अफेक्ट होगा। मुझे मत बताओ कि तुम यह नहीं जानते। आपके वांग परिवार के पास पूरी ट्रैहन से वांग परिवार को आगे बढ़ाने और यहाँ तक जिया परिवार की तुलना में एक एग्जिस्टेंस बनने का एक बड़ा चांस है। हालाँकि, यह आपके जन्म के कारण था कि वांग परिवार विफल हो गया। अगर आपकी सिस्टर की किस्मत अच्छी नहीं होती तो वांग परिवार का तेज़ी से पतन हो सकता है। क्या आप चाहेंगे कि ऐसा दोबारा हो? जियो सी ने धीरे से कहा। वांग चाँद ने अपने होठों पर हाथ फेरा और कहा, मुझे डराने की कोशिश मत करो। मेरी सिस्टर के साथ होने के कारण मेरे दुर्भाग्य का मेरे परिवार पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। इसके अलावा, मैं जल्द ही सनसेट कॉलेज में पढ़ूँगा, इसलिए यह मेरे परिवार को अफेक्ट नहीं करेगा। फिर सनसेट कॉलेज के लोगों का क्या? आपके पास क्लासमेट, दोस्त और लोग होंगे जिन्हें आप पसंद करते हैं, लेकिन उनके साथ आपका रिश्ता जितना बेहतर होगा और आप उनके जितने करीब होंगे, उतना ही वे आपके दुर्भाग्य से अफेक्ट होंगे। वे हमेशा बदकिस्मत रहेंगे और आपकी वजह से उनकी जान भी जा सकती है। क्या आपने सा सी एच एच में मेरी कंपनी के बिना सनसेट कॉलेज में स्टडी करने का निर्णय लिया है? जियोसी ने शांति से कहा। जब वांग चाँद ने जियोसी की बातें सुनी तो वह झिझकी। हालाँकि, उसने फिर भी कहा, मुझे डराने की कोशिश मत करो। माई लाइफ प्रोविडेंस वह भयानक नहीं है। भले ही आप और मेरी सिस्टर आसपास न हो, मेरा लाइफ प्रोविडेंस किसी को नहीं मारेगा। यह केवल थोड़ा दुर्भाग्य लाएगा। असीन राजवीर ने दो चीज़ों को अंडरस्टैंडिंग से पहले काफ़ी देर तक सुना। वांग लू की किस्मत कोई तत्वमी मीट नहीं है, बल्कि इसलिए थी क्योंकि उसके पास लक लाइफ प्रोविडेंस की देवी है। राजवीर ने लंबे टाइम से इसका अनुमान लगाया है। राजवीर के शौक के लिए वांग लू की सिस्टर वांग चान दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस की देवी के बिल्कुल विपरीत है। यह अनबिलीवेबल था कि एक ही मॉम डैड से पैदा हुई सिस्टर के लाइफ में इतने अलग अलग प्रावधान होंगे। हालाँकि, दूसरे विचार पर, जब भी वे वांग चान से मिले तो उन्हें उस दुर्भाग्य का सामना करना पड़ा, जिससे उन्हें यकीन हो गया था कि उनके पास ऐसा लाइफ प्रोविडेंस है। वांग चान को देखते ही जियोसी के चेहरे पर मुस्कान गायब हो गई और कहा, जिस कारण से आप सनसेट कॉलेज में पढ़ना चाहते हैं, वह आपकी सिस्टर की वजह से नहीं है, क्या मैं सही हूँ? इससे तुम्हारा क्या लेना देना? वैसे भी, मैं निश्चित रूप से आपके साथ दक्षिण ज़िले में जियो परिवार में वापस नहीं आऊँगा, वांग चान ने कहा। जियोसी हंसा, यह ठीक है, आप उस व्यक्ति को खोजने की कोशिश कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपके लाइफ प्रोविडेंस का उस पर किस तरह का अफेक्ट पड़ेगा। फिर, निर्णय लेने में देर नहीं होगी। मुझे बिलीव है कि मेरे अलावा दुनिया का कोई भी व्यक्ति आपके से लाए गए दुर्भाग्य का सामना नहीं कर सकता है।
मैं पहले ही कोशिश कर चुका हूँ। कोई प्रॉब्लम नहीं है, वांग चान ने कहा। फिर क्या आप उसे एक डायमेंशन एरिया में ले गए? जियो सी ने पूछा। मुझे एक डायमेंशन एरिया में क्यों जाना चाहिए? वांग चान ने पूछा। अगर आप सा सी एच एच में पढ़ने के लिए सनसेट कॉलेज जाते हैं तो यह अनिवार्य है कि आप अपने होमवर्क मिशन को पूरा करने के लिए एक डायमेंशन एरिया में प्रवेश करेंगे। क्या यह सामान्य नहीं है? या क्या तुम्हें डर है कि तुम्हारे कारण वह अपनी जान से हाथ धो बैठेगा? जियो सी ने मुस्कराते हुए कहा। ऐसा ही होगा। यह कोई बड़ी बात नहीं है, वांग चान आवेश में घूमा और चला गया। जियो सी बिना हिले डुले वहीं खड़ा रहा। वांग चान को जाते हुए देखने के बाद उसने अपना फ़ोन निकाला और एक कॉल की। एक बाहरी व्यक्ति ने वांग चान से संपर्क किया और उसका बिलीव हासिल किया। वह व्यक्ति सनसेट कॉलेज का स्टूडेंट हो सकता है। जानिए कौन है वो शख्स। मैं नहीं चाहता कि वह वांग चान को हमारे जियो परिवार में प्रवेश करने की हमारी योजनाओं को अफेक्ट करे। फ़ोन काटने के बाद जियो सी धीरे धीरे चला गया। राजवीर ने जियोसी को जाते हुए देखा और वांगलू को फ़ोन करने और उससे वांग चान और जियोसी के बारे में पूछने के लिए अपना फ़ोन निकालने से पहले एक पल के लिए सोचा। जब वांग लू ने सुना कि राजवीर पहले ही वांग चान से मिल चुकी है तो उसने आह भरते हुए वांग चान और जियोसी के बारे में एक्सपेंशन से बताया। जब वांग चान जवान है तो उसकी किस्मत थोड़ी खराब है, लेकिन वह अभी भी बहुत टैलेंटेड और मेहनती है, परिवार को उससे काफ़ी उम्मीदें हैं। हालाँकि कुछ महीने पहले वांग चान ने अपने लाइफ प्रोविडेंस की निंदा की। अप्रत्याशित रूप से उसका लाइफ प्रोविडेंस दुर्भाग्य की देवी है, यह वांगलू के लाइफ प्रोविडेंस के विपरीत है। उसके लाइफ प्रोविडेंस ने उसके आसपास के लोगों के लिए काफ़ी परेशानी ला दी। जब वांग लू उसके साथ होगी तभी स्टेटस में सुधार होगा। हालाँकि वांग लू के लिए हमेशा उसके साथ रहना इम्पॉसिबल है, इसलिए वांग परिवार ने हमेशा वांग चान के लाइफ प्रोविडेंस की प्रॉब्लम को हल करने की आशा की है। वे कई समाधान लेकर आए, लेकिन उनमें से कोई भी ठीक से काम नहीं कर पाया। दक्षिण ज़िले के जियो परिवार को किसी तरह इस बात का पता चल गया है। इसने जियो सी को, जिसके पास ट्रेवर्सिंग मिसफॉर्च्यून बुद्ध बॉडी है, वांग परिवार में जाने के लिए मजबूर किया। उसके दुर्भाग्य एड बुद्ध बॉडी के इफ़ेक्ट के तहत न केवल वांग चान के लाइफ प्रोविडेंस ने किसी और दुर्भाग्य को ट्रिगर नहीं किया, बल्कि वह भाग्य एड भी बन गई। इससे वांग चान के मॉम डैड, वांग लू और बाकी सभी बहुत खुश हुए। जियो परिवार ने कोई अत्यधिक अनुरोध नहीं किया। उन्हें केवल उम्मीद थी कि जियोसी वांग परिवार में रह सकता है और वांग चान के साथ अधिक टाइम बिता सकता है। अगर वे दोनों अच्छी तरह से मिल सकते हैं तो वे वांग चान के विवाह की कानूनी उम्र तक पहुँचने पर पति पत्नी बनने में एबल हो सकते हैं। उनके लाइफ प्रावधान एक दूसरे के पूरक थे। अगर वे साथ सी एच एच में पति पत्नी बन सकते हैं तो यह उन दोनों के लिए प्रॉफिट दायक होगा।
हालाँकि वांग परिवार ने महसूस किया कि जियो परिवार जानबूझकर उनके साथ एहसान करने की कोशिश कर रहा था और निश्चित रूप से उनकी मदद की ज़रूरत है। वांग चान के लिए जियोसी का लाइफ प्रोविडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, भले ही वांग परिवार को इसको कीमत चुकानी पड़े। इसलिए उन्होंने जियोसी को वांग चान के साथ वांग परिवार में रहने की अनुमति दी। सबसे पहले, यह दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस की देवी के खतरे को हल कर सकता है और दूसरी बात, वे उन्हें कुछ टाइम एक साथ बिताने दे सकते थे और देख सकते थे कि क्या कुछ खिलता है। राजवीर ने सोचा कि शायद जियो परिवार वांग परिवार की मदद नहीं चाहता है, बल्कि खुद वांग चान चाहता है। हालाँकि, चूँकि उसके पास कोई सबूत नहीं है, वो वांग लू को अपने विचार बताने की जगह नहीं है। चैप्टर 763 प्रा इंडिया तलवार मकबरे में तलवारें खींचना। ट्रांसलेटर सीके टैलन राजवीर ने लंबे टाइम तक महान दीवार की खोज की, लेकिन छोटे ताड़ के प्रतीक को खोजने में असफल रहे। उसने दोपहर को ऐसे ही बर्बाद कर दिया। जब तक वह आँगन में लौटा, तब तक आबराबर में अंधेरा छा चुका है। जब राजवीर ने दरवाज़ा खोला तो उसने महसूस किया कि वांग चान अपने कमरे में एक स्टूल पर स्तब्ध होकर बैठा है। राजवीर को वापस आते देख, वांग चान ने अपना मुँह खोला जैसे वह कुछ कहना चाहती हो, लेकिन एंड में उसने केवल इतना कहा, तुम वापस आ गए। क्या बात है? राजवीर टेबल के पास बैठ गया और उसने अपने लिए एक कप पानी डाला। मैं यह कुछ भी नहीं है। मैं आपसे चैट करना चाहता है, लेकिन पहले ही बहुत देर हो चुकी है। मुझे जाना चाहिए। चलो फिर कभी बात करते हैं। वांग चान एक पल के लिए हिचकिचाए और फाइनली कुछ नहीं बोले। वह उठी और जाने के लिए तैयार हो गई। वह आज एक गहन मनोवैज्ञानिक लड़ाई में उलझी हुई है। हालाँकि वांग चान यह साबित करना चाहता था कि जियोसी और वांग लू उसके पक्ष में नहीं होने पर भी उसके कारण राजवीर को दुर्भाग्य का सामना नहीं करना पड़ेगा। इतने लंबे टाइम तक आंतरिक रूप से संघर्ष करने के बाद भी वांग चान में आत्मा बिलीव की कमी है। वो राजवीर को जोखिम उठाने के लिए तैयार नहीं है। क्या आप कल खाली हैं? राजवीर ने अचानक वांग चान से पूछा। मैं स्वतंत्र हूँ, वांग चान ने अवचेतन रूप से आंसर दिया। मैं कल आसपास के डायमेंशनल जोन का दौरा करना चाहता हूँ, लेकिन मैं सड़कों से परिचित नहीं हूँ। क्या तुम मुझे वहाँ ले जा सकते हो? राजवीर ने मुस्कराते हुए पूछा। एक डायमेंशन एरिया के लिए। वांग चान पहले तो अपनी एक्सप्रेशन के मंद होने से पहले प्रसन्न हुई। उसने अपना सिर हिलाया और कहा, यह सबसे अच्छा है कि आप मेरी सिस्टर को अपने साथ ले जाएँ। तुम्हारी सिस्टर आज़ाद नहीं है। क्या तुम आज़ाद नहीं हो? क्या तुम मेरा साथ नहीं दे सकते? राजवीर ने पूछा। मेरी किस्मत बहुत अच्छी नहीं है। मुझे डर है कि आपके साथ डायमेंशनल जोन में जाने से आपका दुर्भाग्य आएगा, वांग चान ने अपना सिर नीचा करते हुए कहा। क्या संयोग है? मेरी किस्मत भी अच्छी नहीं है। दो नकारात्मक एक सकारात्मक बनाते हैं। शायद मेरी किस्मत में सुधार होगा, राजवीर ने कहा। मेरी किस्मत वाकई खराब है। अगर तुम मेरी तरफ़ होते तो तुम बहुत बदकिस्मत होते और मर सकते थे। मैं गंभीर हूँ। मैं मज़ाक नहीं कर रही हूँ, वांग चान ने अपने होंठ काटते हुए कहा।
राजवीर ने हँसते हुए वांग चान के सामने अपने हाथ में कृपाण उठाई। क्या आप इस ब्लेड का नाम जानते हैं? वांग चान ने पहेली में राजवीर के हाथ में बाँस के ब्लेड को बड़ा कर दिया। थोड़ी देर बाद उसने शौक से कहा, क्या ऐसा हो सकता है कि यह चार सज्जनों के ब्लेड का बाँस ब्लेड है? क्या यह प्रतिकृति है? बिल्कुल नहीं, यह प्रामाणिक बाँस ब्लेड है। इससे पहले इसके मालिक की मौत हो गई है, शायद यह इसलिए है क्योंकि मैं इतना बदकिस्मत हूँ कि यह मेरे साथ संगत होने के कारण फिनिश हो गया। मैं हमेशा सुरक्षित रहा हूँ। चिंता मत करो, मैं कठोर हूँ, इसलिए मैं इन चीजों से नहीं डरता। वापस जाओ और आराम करो। हम कल सुबह महान दीवार की ओर चलेंगे देखने के लिए, राजवीर ने कहा। फिर, ठीक है, वांग चान ने एक पल के लिए सोचा और महसूस किया कि महान दीवार पर जाना सुरक्षित है। ग्रेट वॉल सिटी में इमॉर्टल बैटल सोल्स थे और वे नश्वर अवस्था से लेकर महाकाव्य अवस्था तक थे। हालाँकि इमॉर्टल युद्ध सोलो जैसे डायमेंशन जीव बहुत अजीब थे। वे केवल महान दीवार भटक गए। इंसान उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे और उनमें भी कोई चेतना नहीं प्रतीत होती है। वे केवल महान दीवार पर भटकते थे और इंसान पर हमला नहीं करते थे। सच में, भले ही उन्होंने इंसान पर हमला किया हो, यह बेकार है। जैसे इंसान उन्हें छू नहीं सकते थे, वैसे ही वे भी इंसान को नहीं छू सकते थे। वांग चान ने राहत की सांस ली जब उसने सुना कि राजवीर महान दीवार पर जाना चाहती है। यहाँ तक अगर वहां कुछ दुर्भाग्यपूर्ण होता तो यह बहुत बुरा नहीं होता। वांग चान के लौटने के बाद राजवीर भी लेवल पर लेट गया और अपने नए डाउनलोड किए गए प्रा इंडिया तलवार के मकबरे के तहखाने को लॉन्च किया। प्रा इंडिया तलवार मकबरा कालकोठरी उजाड़ दिखी। एक नज़र में यह लहरदार पहाड़ियों की एक श्रृंखला है। हालाँकि करीब से ऑब्जर्वेशन करने पर किसी को पता चलेगा कि वे पहाड़ी नहीं थे। इसके बजाय वे सभी शेप की कब्रें हैं। कुछ कब्रें एक्सपेक्टेशन कृत छोटी थीं, जैसे छोटे टीले। उनमें से कुछ तो सैकड़ों फुट ऊंचे थे, जैसे लगातार पहाड़ियां। हालाँकि यह प्रा इंडिया इंसान कब्रों से अलग है। कब्रों के सामने कोई मकबरा नहीं है। प्रत्येक कब्र के उच्चतम बिंदु पर एक तलवार है। हर कब्र पर तलवारें अलग है, छोटी तलवारें, लंबी तलवारें, भारी तलवारें, धातु की तलवारें, जेड तलवारें, हड्डियों से बनी तलवारें और मिट्टी से बनी इंडिया मिट्टी की तलवारें हैं। तरह तरह की तलवारें थीं जिनसे आई चौधिया जाती है। हर तलवार को एक कब्र में, एक समाधि के पत्थर में कुछ असामान्य अंदाज में जड़ा गया है। हालाँकि कुछ बाहरी लोगों के पास जिया परिवार के सदस्यों के अलावा प्रा इंडिया तलवार मकबरे में प्रवेश करने का मौका है। यह एक प्रसिद्ध डायमेंशन एरिया है। जिया जियुहुआन का पहला पौराणिक साथी जानवर प्रा इंडिया तलवार के मकबरे से आया है। उस टाइम इंसान के हाथों में केवल मुट्ठी भर पौराणिक पालतू जानवर थे। जिया जियुहुआंग ने अपनी तलवार से दुनिया पर राज किया और फेडरेशन के नागरिकों के लिए लड़ाई लड़ी। छह वीर इंसान के लिए देवता तुल्य थे। बेशक उस टाइम पौराणिक साथी जानवरों के एग्जिस्टेंस के बारे में कोई नहीं जानता है। वे केवल इतना जानते थे कि जिया जियुहुआन की तलवार बहुत पावर्ड है, लेकिन वे नहीं जानते थे कि यह एक पौराणिक साथी जानवर है।
बाद में जिया परिवार तलवार चलाने के लिए प्रसिद्ध हो गया। जडाटर तलवार प्रकार के साथ ही जानवर प्रा इंडिया तलवार के मकबरे से आए थे। कुछ लोगों को यह भी संदेह था कि आदिम तलवार इमोर्टल प्रा इंडिया तलवार मकबरे से आई है, लेकिन जिया परिवार से किसी ने भी इसे एक्सेप्ट नहीं किया है। कुछ और था जिसने राजवीर को शौक कर दिया। किसी कारण से उसने जिया जियोहुआन को एक पौराणिक साथी जानवर का यूज़ करते हुए नहीं देखा था जब उसने उससे लड़ाई की है। जैसे ही वह प्रा इंडिया तलवार के मकबरे में चला, राजवीर ने चारों ओर देखा। उसने केवल एक शेन का उल्लेख सुना था कि जब तक कोई प्रा इंडिया तलवार के मकबरे में तलवार नहीं उठाता, तब तक वे मरे हुए वस्तुएँ बनी रहेंगी। तलवारों ने किसी और या पावर का उत्सर्जन नहीं किया, जिससे उनके लीव को नापना इम्पॉसिबल हो गया। उन्हें बाहर खींचकर ही कोई उनके सच लेवल और पावर को जान सकता है। तलवार खींचना भी एक हुनर है, ऐसा इसलिए था क्योंकि किसी को तलवार के आंकड़े, कैपेसिटी और लेवल का पता नहीं है। अगर किसी में पावर की कमी है तो उच्च लीव तलवार को बाहर निकालने से उसकी मरे हुए यू हो सकती है। हालाँकि अगर कोई मज़बूत है तो उनके ड्रॉ के परिणामस्वरूप निम्न लेवल के डायमेंशन एलियम को मारना बेकार होगा। राजवीर को तलवारों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, न ही उसने किसी एक को चुनने की योजना बनाई है। वो बाहर पहुँचा और उसके बगल में छोटी कब्र में फंसी बेल की तलवार को बाहर निकालने की उम्मीद में पकड़ लिया। ऐसा इसलिए था क्योंकि तलवार की कब्र में एक अजीब बल एरिया था जो कब्र में एम्बेडेड तलवारों की रक्षा करता है। अगर वह यहाँ की तलवारों को नष्ट करना चाहता है तो उसे पहले उन्हें बाहर निकालना है। हालाँकि राजवीर से दो बार अपनी पावर लगाने के बाद ऐसा लगा कि बेल की तलवार जड़ पकड़ चुकी है और राजवीर से खींची नहीं गई है। राजवीर बेल तलवार को सावधानी से शेप देने से खुद को रोक नहीं सका। उसने देखा कि ऐसा लग रहा था जैसे यह भूरे काले प्रा इंडिया लता से तराशा गया हो। ब्लेड थोड़ा मुड़ा हुआ है और यह नुकीला नहीं लग रहा है, इसका बहुत ही अजीब शेप है। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरे पहले ड्रॉ के लिए मेरा सामना किसी बड़े आदमी से हुआ हो? राजवीर ने अपने पैरों को फैलाया और दोनों हाथों से मूठ को पकड़ लिया। फिर उसने अपनी सारी पावर इकट्ठी की और उसे ऊपर की ओर खींचा। हालाँकि बेल की तलवार स्पीडहीन रही, मानो वह छोटी कब्र के साथ एक हो गई हो। राजवीर घबरा गया। एपिक चरण में उनकी पावर को पहले से ही शीर्ष पर माना जाता है, लेकिन वह भी इसे बाहर नहीं निकाल सके। इसका मतलब था कि बेल की तलवार निश्चित रूप से अ प्राइमरी जीनो है, यह एक पौराणिक डायमेंशन एलियम भी हो सकता है। राजवीर ने अत्याचारी बेहेमोथ को बुलाया और उसे बेल की तलवार निकालने के लिए कहा। चैप्टर 764 लाइट छुपा तलवार ट्रांसलेटर सी के टैलन। अत्याचारी बेगेमोथ की अपार पावर असीम है, जैसा कि उसने एक हाथ में बेल की तलवार पकड़ी है, बेल की तलवार उसके हाथ में एक चॉपस्टिक से अलग नहीं दिखाई दे रही है। अत्याचारी बेगेमोथ ने पावर लगाई, लेकिन लता की तलवार निश्चल रही। यह बरकरार रहा। दो बार अपनी पावर लगाने के बाद जालिम बेगेमोथ तलवार को हिलाने में नाकाम रहा। इसने अपना आपा खो दिया और दोनों हाथों से बेल तलवार को पकड़ लिया। यह ऐसा था जैसे वह एक रिवर के पॉइंट को तोड़ रहा हो, क्योंकि वह अपने पैरों को नीचे धकेलता है और अपने हाथों को ऊपर की ओर खींचता है।
राजवीर को यह जानकर शौक हुआ कि अत्याचारी बेहेमोत, जिसने अपनी पूरी पावर का इस्तेमाल किया है, अभी भी बेल की तलवार को बाहर निकालने में असमर्थ है, भले ही उसकी खींच से छोटी कब्र हिल गई, लेकिन बेल की तलवार अविचल रही। क्या चल रहा है? राजवीर घबरा गया। वह जानता था कि वह निश्चित रूप से भाग्य एड था कि उसे एक प्राइमरी जीनो तलवार का सामना करना पड़ा। हालाँकि, जैसा कि वह प्रा इंडिया तलवार के मकबरे के बारे में बहुत कम जानता है, वह नहीं जानता था कि इसका क्या मतलब है। कुछ विचार के बाद, राजवीर ने क्रूर बल के साथ बेल तलवार को बलपूर्वक बाहर निकालने के लिए अत्याचारी बेहेमोत को पूर्ण पावर को सक्रिय करने के लिए कहा। बूम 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 पूर्ण पावर के सक्रिय होने के साथ अत्याचारी बेहेमोत का बॉडी और भी भारी हो गया क्योंकि उसके पैर ज़मीन में धंस गए। अत्याचारी बेगेमोत ने अपनी भुजाओं में बल लगाया और खींच लिया। Boom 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 Rajveer यह जानकर अवाक रह गया कि चारों ओर सभी शेप की तलवारें ज़ोर से कांप रही थीं, जैसे कि कोई भूकंप आया हो। हालाँकि अत्याचारी बेगेमोत के बॉडी पर नसों के बाहर निकलने के बावजूद जब उसने अपनी पूरी पावर से तलवार खींची, बेल की तलवार छोटी कब्र में फंसी रही। यह बाहर नहीं आया जैसे कि यह फंस गया है। अत्याचारी बेगेमोत लगातार पावर लगाता रहा। परम पावर की भयानक और असीम पावर के संचार के तहत आसपास की तलवार की कब्रें अधिक से अधिक हिंसक रूप से हिलने लगी। विभिन्न एम्बेडेड तलवारें तलवार की गुंजन करती हैं। उसी क्षण दस हज़ार तलवारें गूंज उठी और उनकी गुनगुनाहट सर्वत्र गूंज उठी। केवल बेल की तलवार खामोश रही और अभी तक बरकरार है। राजवीर ने देखा कि अत्याचारी बेगेमोत ने अपनी पावर को अपनी सीमा तक बढ़ा दिया है। संपूर्ण प्रा इंडिया तलवार का मकबरा अप्रॉक्स भूकंप से पलटने के कगार पर था, फिर भी बेल की तलवार बरकरार रही। वह जानता था कि इसे बाहर निकालने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है। राजवीर का दिल हिल गया जब उसने अत्याचारी बेगेमोत को बेल की तलवार को त्यागने का ऑर्डर दिया। वह एक तलवार कब्र की ओर भागा और उसमें से मिट्टी का पात्र निकाला। जिस क्षण क्लेमोर दिखाई दिया, भयानक लाल लपटे तलवार से निकली। हालाँकि अत्याचारी बेहेमोत के सामने आग की लपटें कुछ भी नहीं है, वे उसका फर भी नहीं जला सकते थे। अत्याचारी बेगेमोत ने उसे अपने मुँह में भर लिया और निगलने से पहले उसे कई बार चबाया। महाकाव्य एलियम को मार डाला, उग्र क्लेमोर। राजवीर ने खेल की सूचना देखी, लेकिन अत्याचारी बेहेमोथ ने बिना कुछ पीछे छोड़े तलवार को निगल लिया। अत्याचारी बेगेमोत से बेल की तलवार को छोड़े जाने के बाद प्रा इंडिया तलवार के मकबरे का भूकंप रुक गया और प्रा इंडिया तलवारें भनभनाना बंद हो गईं। अत्याचारी बेगेमोत ने दो प्रा इंडिया तलवारें एक साथ निकाली और उन्हें एक साथ तोड़ मरोड़ कर तोड़ डाला। अत्याचारी बेगेमोत ने आगे बढ़कर तलवारें खींची और उन्हें तोड़ डाला। ऐसी कोई तलवार नहीं थी जो उसके एक वार का सामना कर सके।
जल्द ही इसने अप्रॉक्स 40 तलवारें तोड़ दी है। राजवीर गेम के नोटिफिकेशन को देखता रहा। कुछ डायमेंशन क्रिस्टल गिर गए, लेकिन उच्चतम महाकाव्य चरण में है उसने कोई पौराणिक तलवार नहीं रिसर्च। प्रा इंडिया तलवार मकबरे में हज़ारों तलवारें हैं। अत्याचारी बेगेमोत ने एक एक करके बेल तलवार के साथ किसी स्टेटस का सामना किए बिना उन्हें बाहर निकाला। सभी को आसानी से बाहर निकाल लिया गया। राजवीर को अब यकीन हो गया था कि यह गेम में प्रा इंडिया तलवार के मकबरे के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यह कि उसकी लॉटरी लग गई है। पहली तलवार जिसका उसने सामना किया वह सा सी एच एच में एक प्राइमरी जीनो तलवार है। दुर्भाग्य से राजवीर को तलवारों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसने इसे कैसे देखा। बेल की तलवार ब अवतार नहीं है, यह एक मुरझाई हुई बेल की तरह लग रहा है। अप्रॉक्स सौ तलवारें तोड़ने के बाद राजवीर ने अत्याचारी बेगेमोत को घुमाने और बेल की तलवार को फिर से खींचने के लिए कहा, लेकिन परिणाम वही रहा। अत्याचारी बेहेमोथ ने अपनी सारी पावर का यूज़ किया, जिससे प्रा इंडिया तलवार के मकबरे में भूकंप आ गया, लेकिन बेल की तलवार स्पीडहीन रही। राजवीर के पास बेल तलवार को अस्थायी रूप से छोड़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं है और उसने निरंकुश बेगेमोत को दूसरी तलवारों को खींचने के लिए यह देखने के लिए रखा कि क्या वह कुछ हासिल कर सकता है। जैसे ही तलवारें खींची गईं, उनमें से एक भी अत्याचारी बेगेमोत से नहीं तोड़ी गई। तलवार ने एक दिव्य लाइट चम अवतार क्योंकि इसने अत्याचारी बेगेमोत की हथेली को खरोंच दिया और भाग निकली। राजवीर घबरा गया। अत्याचारी बेगेमोत के पास अभी भी पूर्ण पावर सक्रिय थी, फिर भी तलवार अत्याचारी बेगेमोत को घायल करने में सफल रही। हालाँकि इसने केवल सतह को खंगाला है जो इसको तीक्ष्णता को साबित करने के लिए पूरी तरह है। जब तलवार मुक्त होने के लिए संघर्ष करती है तो वह तेज़ी से अत्याचारी बेहेमोत के चारों ओर चक्कर लगाती है और कभी कभी उस पर हमला करने के लिए तलवार की किरणें छोड़ती है। हालाँकि तलवार की कड़ियों को अत्याचारी बेगेमोत ने चकनाचूर कर दिया। वे इसे बिल्कुल भी चोट नहीं पहुँचा सकते थे। राजवीर ने ध्यान से तलवार को देखा। वह केवल तलवार की कड़ियाँ देख सकता है, तलवार का बॉडी नहीं। इससे उन्हें और भी शौक हुआ। जब उन्होंने इसे देखने के लिए सत्य श्रोता की पावर का यूज़ किया तो उन्होंने तुरंत महसूस किया कि तलवार असीन है। तलवार पारदर्शी लग रही है, वह केवल तलवार की किरण देख सकता है, लेकिन वह ब्लेड नहीं देख सकता है। हालाँकि राजवीर निश्चित था कि तलवार का भौतिक बॉडी है, यह सोल का बॉडी नहीं है, न ही यह शुद्ध तलवार का बीम है। एक पारदर्शी तलवार, दिलचस्प। जैसे ही राजवीर तलवार को शेप दे रहा है, उसने अत्याचारी बेगेमोत को गुस्से से दहाड़ते हुए सुना। पारदर्शी तलवार बहुत तेज़ी से उड़ी। अत्याचारी बेहेमोत उसे पकड़ने में असफल रहा, चाहे उसने कितनी भी बार हमला क्यों न किया हो। अपने क्रोध में इसने परम पावर की पूर्ण पावर को एक्सप्रेस किया। ब्लैक होल के सदृश सक्शन बल ने तलवार की स्पीड को तुरंत कम कर दिया।
अत्याचारी बेगेमोत ने आक्रमण किया और पारदर्शी तलवार को पकड़ लिया। पारदर्शी तलवार बेहद तेज थी क्योंकि यह अत्याचारी बेगेमोत की हथेली को काटती है, जिससे उसकी उंगलियों के बीच की जगह से खून टपकने लगा है। हालाँकि अत्याचारी बेहेमोथ ने इसे नजरअंदाज कर दिया। इसने पारदर्शी तलवार को दोनों हाथों से पकड़ लिया और अपनी पूरी पावर लगाकर उसे काट डाला। राजवीर यह नहीं देख सका कि पारदर्शी तलवार कैसी दिखती है, लेकिन वह अत्याचारी बेगेमोथ के हाथों को धीरे धीरे नीचे उतरते हुए देख सकता है। जब दोनों पंजे एक दूसरे को छूने ही वाले थे तो एक फड़फड़ाहट हुई, मानो कोई कठोर स्टील की प्लेट टूट गई हो। अगले सेकंड में राजवीर ने खेल के टाइम पर एक सूचना देखी। पौराणिक एलियम को मार डाला, हल्की गुप्त तलवार। सहयोगी अंडे की खोज की। राजवीर बहुत खुश हुआ। उसने एक पौराणिक तलवार का सामना करने की उम्मीद की है, लेकिन एक साथी अंडे की बूंद ने उसे चौंका दिया। आखिर उसकी किस्मत इतनी अच्छी नहीं है। उसने उस एरिया का नाप लिया जहां लाइट कंसीलमेंट सोर्ड टूटा है, लेकिन उसे कोई साथी अंडे नहीं दिखे। उसे तुरंत इस बात का एहसास हुआ कि शायद लाइट कंसीलमेंट सोर्ड का साथी जानवर भी पारदर्शी और असीन है। उन्होंने जल्दी से सत्य श्रोता के साथ एरिया को भर दिया और तुरंत साथी अंडे की खोज की। यह अत्याचारी बेगेमोत के विशाल पैर के पास है, लेकिन वह इसे अपनी आंखों से नहीं देख सकता है। मेरे पास पहले से ही असीमता का लबादा है और अब मैंने एक हल्की छिपी हुई तलवार हासिल कर ली है। क्या ऐसा हो सकता है कि मैं एक अद्वितीय हत्यारा बन जाऊं? राजवीर ने खुशी से सोचा और उसने light concealment sword companion egg उठाया। चैप्टर 763 प्रा इंडिया तलवार मकबरे में तलवारें खींचना। ट्रांसलेटर सीके टैलन राजवीर ने लंबे टाइम तक महान दीवार की खोज की, लेकिन छोटे ताड़ के प्रतीक को खोजने में असफल रहे। उसने दोपहर को ऐसे ही बर्बाद कर दिया। जब तक वह आंगन में लौटा तब तक आबराबर में अंधेरा छा चुका है। जब राजवीर ने दरवाजा खोला तो उसने महसूस किया कि वांग चान अपने कमरे में एक स्टूल पर स्तब्ध होकर बैठा है। राजवीर को वापस आते देख वांग चान ने अपना मुंह खोला जैसे वह कुछ कहना चाहती हो, लेकिन एंड में उसने केवल इतना कहा, तुम वापस आ गए। क्या बात है? राजवीर टेबल के पास बैठ गया और उसने अपने लिए एक कप पानी डाला। मैं यह कुछ भी नहीं है। मैं आपसे चैट करना चाहता है, लेकिन पहले ही बहुत देर हो चुकी है। मुझे जाना चाहिए। चलो फिर कभी बात करते हैं। वांग चान एक पल के लिए हिचकिचाए और फाइनली कुछ नहीं बोले। वह उठी और जाने के लिए तैयार हो गई। वह आज एक गहन मनोवैज्ञानिक लड़ाई में उलझी हुई है। हालांकि वांग चान यह साबित करना चाहता था कि जियोसी और वांग लू उसके पक्ष में नहीं होने पर भी उसके कारण राजवीर को दुर्भाग्य का सामना नहीं करना पड़ेगा। इतने लंबे टाइम तक आंतरिक रूप से संघर्ष करने के बाद भी वांग चान में आत्मा बिलीव की कमी है। वो राजवीर को जोखिम उठाने के लिए तैयार नहीं है। क्या आप कल खाली हैं? राजवीर ने अचानक वांग चान से पूछा। मैं स्वतंत्र हूं, वांग चान ने अवचेतन रूप से आंसर दिया। मैं कल आसपास के डायमेंशनल जोन का दौरा करना चाहता हूं, लेकिन मैं सड़कों से परिचित नहीं हूं। क्या तुम मुझे वहां ले जा सकते हो? राजवीर ने मुस्कराते हुए पूछा।
एक डायमेंशन एरिया के लिए। वांग चान पहले तो अपनी एक्सप्रेशन के मंद होने से पहले प्रसन्न हुई। उसने अपना सिर हिलाया और कहा, यह सबसे अच्छा है कि आप मेरी सिस्टर को अपने साथ ले जाएँ। तुम्हारी सिस्टर आज़ाद नहीं है। क्या तुम आज़ाद नहीं हो? क्या तुम मेरा साथ नहीं दे सकते? राजवीर ने पूछा। मेरी किस्मत बहुत अच्छी नहीं है। मुझे डर है कि आपके साथ डायमेंशनल जोन में जाने से आपका दुर्भाग्य आएगा, वांग चान ने अपना सिर नीचा करते हुए कहा। क्या संयोग है? मेरी किस्मत भी अच्छी नहीं है। दो नकारात्मक एक सकारात्मक बनाते हैं। शायद मेरी किस्मत में सुधार होगा, राजवीर ने कहा। मेरी किस्मत वाकई खराब है। अगर तुम मेरी तरफ़ होते तो तुम बहुत बदकिस्मत होते और मर सकते थे। मैं गंभीर हूँ। मैं मज़ाक नहीं कर रही हूँ, वांग चान ने अपने होंठ काटते हुए कहा। राजवीर ने हँसते हुए वांग चान के सामने अपने हाथ में कृपाण उठाई। क्या आप इस ब्लेड का नाम जानते हैं? वांग चान ने पहेली में राजवीर के हाथ में बाँस के ब्लेड को बड़ा कर दिया। थोड़ी देर बाद उसने शौक से कहा, क्या ऐसा हो सकता है कि यह चार सज्जनों के ब्लेड का बाँस ब्लेड है? क्या यह प्रतिकृति है? बिल्कुल नहीं, यह प्रामाणिक बाँस ब्लेड है। इससे पहले इसके मालिक की मौत हो गई है, शायद यह इसलिए है क्योंकि मैं इतना बदकिस्मत हूँ कि यह मेरे साथ संगत होने के कारण फिनिश हो गया। मैं हमेशा सुरक्षित रहा हूँ। चिंता मत करो, मैं कठोर हूँ, इसलिए मैं इन चीज़ों से नहीं डरता। वापस जाओ और आराम करो। हम कल सुबह महान दीवार की ओर चले गए देखने के लिए, राजवीर ने कहा। फिर, ठीक है, वांग चान ने एक पल के लिए सोचा और महसूस किया कि महान दीवार पर जाना सुरक्षित है। ग्रेट वॉल सिटी में इमॉर्टल बैटल सोल्स थे और वे नश्वर अवस्था से लेकर महाकाव्य अवस्था तक थे। हालाँकि इमॉर्टल युद्ध सोलो जैसे डायमेंशन जीव बहुत अजीब थे। वे केवल महान दीवार भटक गए। इंसान उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे और उनमें भी कोई चेतना नहीं प्रतीत होती है। वे केवल महान दीवार पर भटकते थे और इंसान पर हमला नहीं करते थे। सच में, भले ही उन्होंने इंसान पर हमला किया हो, यह बेकार है। जैसे इंसान उन्हें छू नहीं सकते थे, वैसे ही वे भी इंसान को नहीं छू सकते थे। वांग चान ने राहत की सांस ली जब उसने सुना कि राजवीर महान दीवार पर जाना चाहती है। यहाँ तक अगर वहाँ कुछ दुर्भाग्यपूर्ण होता तो यह बहुत बुरा नहीं होता। वांग चान के लौटने के बाद राजवीर भी लेवल पर लेट गया और अपने नए डाउनलोड किए गए प्रा इंडिया तलवार के मकबरे के तहखाने को लॉन्च किया। प्रा इंडिया तलवार मकबरा कालकोठरी उजाड़ दिखी। एक नज़र में यह लहरदार पहाड़ियों की एक श्रृंखला है। हालाँकि करीब से ऑब्जर्वेशन करने पर किसी को पता चलेगा कि वे पहाड़ी नहीं थे। इसके बजाय वे सभी शेप की कब्रें हैं। कुछ कब्रें एक्सपेक्टेशन कृत छोटी थीं, जैसे छोटे टीले। उनमें से कुछ तो सैकड़ों फुट ऊँचे थे, जैसे लगातार पहाड़ियाँ।
हालाँकि, यह प्रा इंडिया इंसान कब्रों से अलग है, कब्रों के सामने कोई मकबरा नहीं है, प्रत्येक कब्र के उच्चतम बिंदु पर एक तलवार है। हर कब्र पर तलवारें अलग है, छोटी तलवारें, लंबी तलवारें, भारी तलवारें, धातु की तलवारें, जेद तलवारें, हड्डियों से बनी तलवारें और मिट्टी से बनी इंडिया मिट्टी की तलवारें हैं। तरह तरह की तलवारें थीं जिनसे आई चौंधिया जाती है। हर तलवार को एक कब्र में, एक समाधि के पत्थर में कुछ असामान्य अंदाज में जड़ा गया है। हालाँकि कुछ बाहरी लोगों के पास जिया परिवार के सदस्यों के अलावा प्रा इंडिया तलवार मकबरे में प्रवेश करने का मौका है। यह एक प्रसिद्ध डायमेंशन एरिया है। जिया जियुहुआन का पहला पौराणिक साथी जानवर प्रा इंडिया तलवार के मकबरे से आया है। उस टाइम इंसान के हाथों में केवल मुट्ठी भर पौराणिक पालतू जानवर थे। जिया जियुहुआंग ने अपनी तलवार से दुनिया पर राज किया और फेडरेशन के नागरिकों के लिए लड़ाई लड़ी। छह वीर इंसान के लिए देवता तुल्य थे। बेशक, उस टाइम पौराणिक साथी जानवरों के एग्जिस्टेंस के बारे में कोई नहीं जानता है। वे केवल इतना जानते थे कि जिया जियुहुआन की तलवार बहुत पावर्ड है, लेकिन वे नहीं जानते थे कि यह एक पौराणिक साथी जानवर है। बाद में जिया परिवार तलवार चलाने के लिए प्रसिद्ध हो गया। जडाटर तलवार प्रकार के साथी जानवर प्रा इंडिया तलवार के मकबरे से आए थे। कुछ लोगों को यह भी संदेह था कि आदिम तलवार इमॉर्टल प्रा इंडिया तलवार मकबरे से आई है, लेकिन जिया परिवार से किसी ने भी इसे एक्सेप्ट नहीं किया है। कुछ और था जिसने राजवीर को शौक कर दिया। किसी कारण से उसने जिया जियुहुआन को एक पौराणिक साथी जानवर का यूज करते हुए नहीं देखा था जब उसने उससे लड़ाई की है। जैसे ही वह प्रा इंडिया तलवार के मकबरे में चला, राजवीर ने चारों ओर देखा। उसने केवल एक शेन का उल्लेख सुना था कि जब तक कोई प्रा इंडिया तलवार के मकबरे में तलवार नहीं उठाता, तब तक वे मरे हुए वस्तुएँ बनी रहेंगी। तलवारों ने किसी और या पावर का उत्सर्जन नहीं किया, जिससे उनके लीव को नापना इम्पॉसिबल हो गया। उन्हें बाहर खींचकर ही कोई उनके सच लेवल और पावर को जान सकता है। तलवार खींचना भी एक हुनर है, ऐसा इसलिए था क्योंकि किसी को तलवार के आंकड़े, कैपेसिटी और लेवल का पता नहीं है। अगर किसी में पावर की कमी है तो उच्च लीव तलवार को बाहर निकालने से उसकी मरे हुए यू हो सकती है। हालाँकि अगर कोई मजबूत है तो उनके ड्रॉ के परिणामस्वरूप निम्न लेवल के डायमेंशन एलियम को मारना बेकार होगा। राजवीर को तलवारों के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है, न ही उसने किसी एक को चुनने की योजना बनाई है। वो बाहर पहुँचा और उसके बगल में छोटी कब्र में फंसी बेल की तलवार को बाहर निकालने की उम्मीद में पकड़ लिया। ऐसा इसलिए था क्योंकि तलवार की कब्र में एक अजीब बल एरिया था जो कब्र में एम्बेडेड तलवारों की रक्षा करता है। अगर वह यहाँ की तलवारों को नष्ट करना चाहता है तो उसे पहले उन्हें बाहर निकालना है। हालाँकि राजवीर से दो बार अपनी पावर लगाने के बाद ऐसा लगा कि बेल की तलवार जड़ पकड़ चुकी है और राजवीर से खींची नहीं गई है। राजवीर बेल तलवार को सावधानी से शेप देने से खुद को रोक नहीं सका। उसने देखा कि ऐसा लग रहा था जैसे यह भूरे काले प्रा इंडिया लता से तराशा गया हो। ब्लेड थोड़ा मुड़ा हुआ है और यह नुकीला नहीं लग रहा है, इसका बहुत ही अजीब शेप है। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरे पहले ड्रॉ के लिए मेरा सामना किसी बड़े आदमी से हुआ हो? राजवीर ने अपने पैरों को फैलाया और दोनों हाथों से मूठ को पकड़ लिया। फिर उसने अपनी सारी पावर इकट्ठी की और उसे ऊपर की ओर खींचा।
हालाँकि, बेल की तलवार स्पीडहीन रही, मानो वह छोटी कब्र के साथ एक हो गई हो। राजवीर घबरा गया। एपिक चरण में उनकी पावर को पहले से ही शीर्ष पर माना जाता है, लेकिन वह भी इसे बाहर नहीं निकाल सके। इसका मतलब था कि बेल की तलवार निश्चित रूप से अ प्राइमरी जीनो है, यह एक पौराणिक डायमेंशन एलियम भी हो सकता है। राजवीर ने अत्याचारी बेहेमोथ को बुलाया और उसे बेल की तलवार निकालने के लिए कहा। चैप्टर 763 प्रा इंडिया तलवार मकबरे में तलवारें खींचना। ट्रांसलेटर सीके टैलन राजवीर ने लंबे टाइम तक महान दीवार की खोज की, लेकिन छोटे ताड़ के प्रतीक को खोजने में असफल रहे। उसने दोपहर को ऐसे ही बर्बाद कर दिया। जब तक वह आँगन में लौटा, तब तक आबराबर में अंधेरा छा चुका है। जब राजवीर ने दरवाज़ा खोला तो उसने महसूस किया कि वांग चान अपने कमरे में एक स्टूल पर स्तब्ध होकर बैठा है। राजवीर को वापस आते देख, वांग चान ने अपना मुँह खोला जैसे वह कुछ कहना चाहती हो, लेकिन एंड में उसने केवल इतना कहा, तुम वापस आ गए। क्या बात है? राजवीर टेबल के पास बैठ गया और उसने अपने लिए एक कप पानी डाला। मैं यह कुछ भी नहीं है। मैं आपसे चैट करना चाहता है, लेकिन पहले ही बहुत देर हो चुकी है। मुझे जाना चाहिए। चलो फिर कभी बात करते हैं। वांग चान एक पल के लिए हिचकिचाए और फाइनली कुछ नहीं बोले। वह उठी और जाने के लिए तैयार हो गई। वह आज एक गहन मनोवैज्ञानिक लड़ाई में उलझी हुई है। हालाँकि वांग चान यह साबित करना चाहता था कि जीओसी और वांग लू उसके पक्ष में नहीं होने पर भी उसके कारण राजवीर को दुर्भाग्य का सामना नहीं करना पड़ेगा। इतने लंबे टाइम तक आंतरिक रूप से संघर्ष करने के बाद भी वांग चान में आत्मा बिलीव की कमी है। वो राजवीर को जोखिम उठाने के लिए तैयार नहीं है। क्या आप कल खाली हैं? राजवीर ने अचानक वांग चान से पूछा। मैं स्वतंत्र हूँ, वांग चान ने अवचेतन रूप से आंसर दिया। मैं कल आसपास के डायमेंशनल जोन का दौरा करना चाहता हूँ, लेकिन मैं सड़कों से परिचित नहीं हूँ। क्या तुम मुझे वहाँ ले जा सकते हो? राजवीर ने मुस्कराते हुए पूछा। एक डायमेंशन एरिया के लिए। वांग चान पहले तो अपनी एक्सप्रेशन के मंद होने से पहले प्रसन्न हुई। उसने अपना सिर हिलाया और कहा, यह सबसे अच्छा है कि आप मेरी सिस्टर को अपने साथ ले जाएँ। तुम्हारी सिस्टर आज़ाद नहीं है। क्या तुम आज़ाद नहीं हो? क्या तुम मेरा साथ नहीं दे सकते? राजवीर ने पूछा। मेरी किस्मत बहुत अच्छी नहीं है। मुझे डर है कि आपके साथ डायमेंशनल जोन में जाने से आपका दुर्भाग्य आएगा, वांग चान ने अपना सिर नीचा करते हुए कहा। क्या संयोग है? मेरी किस्मत भी अच्छी नहीं है। दो नकारात्मक एक सकारात्मक बनाते हैं। शायद मेरी किस्मत में सुधार होगा, राजवीर ने कहा। मेरी किस्मत वाकई खराब है। अगर तुम मेरी तरफ़ होते तो तुम बहुत बदकिस्मत होते और मर सकते थे। मैं गंभीर हूँ। मैं मज़ाक नहीं कर रही हूँ, वांग चान ने अपने होंठ काटते हुए कहा।
राजवीर ने हँसते हुए वांग चान के सामने अपने हाथ में कृपाण उठाई। क्या आप इस ब्लेड का नाम जानते हैं? वांग चान ने पहेली में राजवीर के हाथ में बाँस के ब्लेड को बड़ा कर दिया। थोड़ी देर बाद उसने शौक से कहा, क्या ऐसा हो सकता है कि यह चार सज्जनों के ब्लेड का बाँस ब्लेड है? क्या यह प्रतिकृति है? बिल्कुल नहीं, यह प्रामाणिक बाँस ब्लेड है। इससे पहले इसके मालिक की मौत हो गई है। शायद यह इसलिए है क्योंकि मैं इतना बदकिस्मत हूँ कि यह मेरे साथ संगत होने के कारण फिनिश हो गया। मैं हमेशा सुरक्षित रहा हूँ। चिंता मत करो, मैं कठोर हूँ, इसलिए मैं इन चीजों से नहीं डरता। वापस जाओ और आराम करो। हम कल सुबह महान दीवार की ओर चलेंगे देखने के लिए, राजवीर ने कहा। फिर ठीक है, वांग चान ने एक पल के लिए सोचा और महसूस किया कि महान दीवार पर जाना सुरक्षित है। ग्रेट वॉल सिटी में इमॉर्टल बैटल सोल्स थे और वे नश्वर अवस्था से लेकर महाकाव्य अवस्था तक थे। हालाँकि इमॉर्टल युद्ध सोलो जैसे डायमेंशन जीव बहुत अजीब थे। वे केवल महान दीवार भटक गए। इंसान उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे और उनमें भी कोई चेतना नहीं प्रतीत होती है। वे केवल महान दीवार पर भटकते थे और इंसान पर हमला नहीं करते थे। सच में, भले ही उन्होंने इंसान पर हमला किया हो, यह बेकार है। जैसे इंसान उन्हें छू नहीं सकते थे, वैसे ही वे भी इंसान को नहीं छू सकते थे। वांग चान ने राहत की सांस ली जब उसने सुना कि राजवीर महान दीवार पर जाना चाहती है। यहाँ तक अगर वहां कुछ दुर्भाग्यपूर्ण होता तो यह बहुत बुरा नहीं होता। वांग चान के लौटने के बाद राजवीर भी लेवल पर लेट गया और अपने नए डाउनलोड किए गए प्रा इंडिया तलवार के मकबरे के तहखाने को लॉन्च किया। प्रा इंडिया तलवार मकबरा कालकोठरी उजाड़ दिखी। एक नज़र में यह लहरदार पहाड़ियों की एक श्रृंखला है। हालाँकि करीब से ऑब्जर्वेशन करने पर किसी को पता चलेगा कि वे पहाड़ी नहीं थे। इसके बजाय वे सभी शेप की कब्रें हैं। कुछ कब्रें एक्सपेक्टेशन कृत छोटी थीं, जैसे छोटे टीले। उनमें से कुछ तो सैकड़ों फुट ऊंचे थे, जैसे लगातार पहाड़ियां। हालाँकि यह प्रा इंडिया इंसान कब्रों से अलग है। कब्रों के सामने कोई मकबरा नहीं है। प्रत्येक कब्र के उच्चतम बिंदु पर एक तलवार है। हर कब्र पर तलवारें अलग है। छोटी तलवारें, लंबी तलवारें, भारी तलवारें, धातु की तलवारें, जेड तलवारें, हड्डियों से बनी तलवारें और मिट्टी से बनी इंडिया मिट्टी की तलवारें हैं। तरह तरह की तलवारें थीं जिनसे आई चौधिया जाती है। हर तलवार को एक कब्र में, एक समाधि के पत्थर में कुछ असामान्य अंदाज में जड़ा गया है। हालाँकि कुछ बाहरी लोगों के पास जिया परिवार के सदस्यों के अलावा प्रा इंडिया तलवार मकबरे में प्रवेश करने का मौका है। यह एक प्रसिद्ध डायमेंशन एरिया है। जिया जियुहुआन का पहला पौराणिक साथी जानवर प्रा इंडिया तलवार के मकबरे से आया है। उस टाइम इंसान के हाथों में केवल मुट्ठी भर पौराणिक पालतू जानवर थे। जिया जियुहुआंग ने अपनी तलवार से दुनिया पर राज किया और फेडरेशन के नागरिकों के लिए लड़ाई लड़ी। छह वीर इंसान के लिए देवता तुल्य थे। बेशक उस टाइम पौराणिक साथी जानवरों के एग्जिस्टेंस के बारे में कोई नहीं जानता है। वे केवल इतना जानते थे कि जिया जियुहुआंग की तलवार बहुत पावर्ड है, लेकिन वे नहीं जानते थे कि यह एक पौराणिक साथी जानवर है।
बाद में जिया परिवार तलवार चलाने के लिए प्रसिद्ध हो गया। ज़्यादातर तलवार प्रकार के साथी जानवर प्रा इंडिया तलवार के मकबरे से आए थे। कुछ लोगों को यह भी संदेह था कि आदिम तलवार इमोर्टल प्रा इंडिया तलवार मकबरे से आई है, लेकिन जिया परिवार से किसी ने भी इसे एक्सेप्ट नहीं किया है। कुछ और था जिसने राजवीर को शौक कर दिया। किसी कारण से उसने जिया जियोहुआंग को एक पौराणिक साथी जानवर का यूज़ करते हुए नहीं देखा था जब उसने उससे लड़ाई की है। जैसे ही वह प्रा इंडिया तलवार के मकबरे में चला, राजवीर ने चारों ओर देखा। उसने केवल एक शेन का उल्लेख सुना था कि जब तक कोई प्रा इंडिया तलवार के मकबरे में तलवार नहीं उठाता, तब तक वे मरे हुए वस्तुएँ बनी रहेंगी। तलवारों ने किसी और या पावर का उत्सर्जन नहीं किया, जिससे उनके लीव को नापना इम्पॉसिबल हो गया। उन्हें बाहर खींचकर ही कोई उनके सच लेवल और पावर को जान सकता है। तलवार खींचना भी एक हुनर है, ऐसा इसलिए था क्योंकि किसी को तलवार के आंकड़े, कैपेसिटी और लेवल का पता नहीं है। अगर किसी में पावर की कमी है तो उच्च लीव तलवार को बाहर निकालने से उसकी मरे हुए यू हो सकती है। हालाँकि अगर कोई मज़बूत है तो उनके ड्रॉ के परिणामस्वरूप निम्न लेवल के डायमेंशन एलियम को मारना बेकार होगा। राजवीर को तलवारों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, न ही उसने किसी एक को चुनने की योजना बनाई है। वो बाहर पहुँचा और उसके बगल में छोटी कब्र में फंसी बेल की तलवार को बाहर निकालने की उम्मीद में पकड़ लिया। ऐसा इसलिए था क्योंकि तलवार की कब्र में एक अजीब बल एरिया था जो कब्र में एम्बेडेड तलवारों की रक्षा करता है। अगर वह यहाँ की तलवारों को नष्ट करना चाहता है तो उसे पहले उन्हें बाहर निकालना है। हालाँकि राजवीर से दो बार अपनी पावर लगाने के बाद ऐसा लगा कि बेल की तलवार जड़ पकड़ चुकी है और राजवीर से खींची नहीं गई है। राजवीर बेल तलवार को सावधानी से शेप देने से खुद को रोक नहीं सका। उसने देखा कि ऐसा लग रहा था जैसे यह भूरे काले प्रा इंडिया लता से तराशा गया हो। ब्लेड थोड़ा मुड़ा हुआ है और यह नुकीला नहीं लग रहा है, इसका बहुत ही अजीब शेप है। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरे पहले ड्रॉ के लिए मेरा सामना किसी बड़े आदमी से हुआ हो? राजवीर ने अपने पैरों को फैलाया और दोनों हाथों से मूठ को पकड़ लिया। फिर उसने अपनी सारी पावर इकट्ठी की और उसे ऊपर की ओर खींचा। हालाँकि बेल की तलवार स्पीडहीन रही, मानो वह छोटी कब्र के साथ एक हो गई हो। राजवीर घबरा गया। एपिक चरण में उनकी पावर को पहले से ही शीर्ष पर माना जाता है, लेकिन वह भी इसे बाहर नहीं निकाल सके। इसका मतलब था कि बेल की तलवार निश्चित रूप से अ प्राइमरी जीनो है, यह एक पौराणिक डायमेंशन एलियम भी हो सकता है। राजवीर ने अत्याचारी बेहेमोथ को बुलाया और उसे बेल की तलवार निकालने के लिए कहा। चैप्टर 765 प्रा इंडिया काल की तीन तलवारें ट्रांसलेटर सी के टैलन। लाइट छिपाना, पौराणिक लाइफ प्रोविडेंस, असीन तलवार। लाइफ सोल, असीन तलवार और भाग्य का पहिया, हल्का छिपाव। पावर 81 स्पीड 81 संविधान 80 सार ऊर्जा इक्यासी। Talent skill, sword light slash, sword light wheel, sword light rain, integration strike.
सहयोगी रूप, तलवार हालाँकि वह नहीं जानता था कि स्किल या लाइफ प्रोविडेंस कैसे थे, वह पूरी तरह से आंकड़ों से जानता था कि लाइट कंसीलमेंट सोर्ड एक शीर्ष साथी साथी जानवर है। संविधान में एक बिंदु के अंतर के अलावा, इसके सभी आंकड़े पौराणिक अवस्था में शीर्ष पर थे। वे स्वर्ण अधिपति तलवार के आंकड़ों से अधिक पावर्ड थे। इन गेम, उन्होंने लाइट कंसीलमेंट तलवार के स्किल को आजमाया और एक संघनित तलवार की किरण को गिरा दिया। इसको एकल लक्ष्य विनाशकारी पावर अत्यंत पावर्ड है। स्वॉर्ड लाइट व्हील एक बहु डायमेंशन लाइट हमला है, इसे एक छोटा एओई हमला माना गया। स्वॉर्ड लाइट रेन ने एक बड़े एरिया को कवर किया, लेकिन इसको अग्रेसिव पावर एक स्वॉर्ड लाइट स्लैश की तुलना में बहुत कमज़ोर है। हालाँकि, अगर उसने स्वॉर्ड लाइट रेन के पूरक के लिए स्लॉटर की अनंत सार ऊर्जा का यूज़ किया तो यह कुछ हद तक हास्यास्पद होगा। विशिष्ट स्वॉर्ड लाइट रेन का यूज़ केवल एक बार किया जा सकता है, इससे पहले कि कोई उनकी सार ऊर्जा फिनिश हो जाए। यहाँ तक एक पौराणिक जीव के एसेंस एनर्जी स्टोर भी दो या तीन राउंड के खर्च को झेलने में असमर्थ थे। हालाँकि स्लॉटर की अनंत एसेंस एनर्जी रिकवरी ने उसे स्वॉर्ड लाइट रेन को लगातार कास्ट करने की अनुमति दी। यह अनंत गोलियों वाली सबमशीन गन की तरह है। राजवीर ने कुछ टाइम के लिए लास्ट इंटीग्रेशन स्ट्राइक का स्टडी किया, लेकिन वह यह पता लगाने में असफल रहे कि यह स्किल क्या है। यह एक सक्रिय अग्रेसिव स्किल नहीं है, इसलिए राजवीर इसके मुख्य इफ़ेक्ट को नहीं अंडरस्टैंडिंग पाए। असीन तलवार लाइफ प्रोविडेंस लाइट कंसीलमेंट तलवार की असीनता कैपेसिटी है। The invisible sword aura life soul दिलचस्प है। तलवार की किरण के अलावा लाइट कंसीलमेंट तलवार एक असीन तलवार की ऑरा भी उत्सर्जित कर सकती है। अन्य लोग केवल तलवार की किरण देख सकते थे, लेकिन असीन तलवार ऑरा नहीं। अगर कोई केवल तलवार की किरण को अवरुद्ध करता तो वे असीन तलवार ऑरा के आगे झुक जाते। यह एक बहुत ही भयावह लाइफ सोल है। भाग्य के चक्र के इफ़ेक्ट लाइट छिपाना कुछ विचित्र थे। राजवीर को इसका स्टडी कंटिन्यू रखने की ज़रूरत है। इसका यूज़ करने के बाद लाइट कंसीलमेंट स्वॉट की तलवार की किरणें और तलवार की ऑरा एक हो जाती है, जिससे इसको विनाशकारी पावर कम हो जाती है। उसे अभी तक इसका सही यूज़ पता नहीं चल पाया है। संक्षेप में, राजवीर लाइट कंसीलमेंट सोर्ड से बहुत संतुष्ट थे। असीनता के लबादे के साथ मिलकर यह दूसरों को गुप्त रूप से हराने का सबसे अच्छा हथियार है। पास्ट में, अगर राजवीर ने असीनता का लबादा पहने हुए स्वर्ण अधिपति तलवार का इस्तेमाल किया होता तो वह एक विशाल सुनहरी तलवार का पर्दाफाश कर रहा होता। एक अंधा व्यक्ति भी इसे देख सकता है। अब जब उसके पास हल्की गुप्त तलवार है तो देखे जाने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है। लाइट कंसीलमेंट तलवार को तीन प्रा इंडिया तलवारों में से एक के रूप में जाना जाता है। ऊपर से नीचे तक यह चला गया, light concealment sword, shadow containment और नाइट ट्रेनिंग। अगर कोई तीनों प्रा इंडिया तलवारों को इकट्ठा कर सकता है और तीनों के साथ लड़ाई में हमला कर सकता है तो यह कितना अफेक्टेड होगा? राजवीर ने अत्याचारी बेगेमोत को तलवारें खींचने के लिए नियुक्त किया।
चारों ओर इस क्रूर जानवर के साथ, खून के रंग के अवतार को कुछ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। राजवीर ने अपने शानदार पौराणिक पालतू जानवरों की कतार कंटिन्यू की और उन्हें अपने दम पर तलवारें बनाने के लिए कहा। नतीजा उतना अच्छा नहीं रहा। शुरुआत में लाइट कंसीलमेंट स्वॉर्ड हासिल करने के अलावा, गिराए गए साथी अंडे में एक्सपेक्टेशन कृत कम लेवल थे। उनका किसी भी पौराणिक जीव से सामना नहीं हुआ। इसके अलावा, काफ़ी संख्या में तलवारें सार ऊर्जा स्किल गिरा दी गईं। उनमें से ज़्यादातर लेजेंडरी स्टेज पर थे, जबकि तीन एपिक स्टेज पर थे। राजवीर ने सार ऊर्जा के सभी स्किल को आत्मसात कर लिया। यह कुछ नहीं से बेहतर है। अगली सुबह, वांग चाँद ने जागीर छोड़ दी और राजवीर से मिलने के लिए पुराने आँगन में जाने की तैयारी की। हालाँकि, जैसे ही वह वांग मनो से बाहर निकली, उसने जियोसी को चलते हुए देखा। लिटिल चाँद, तुम कहाँ जा रहे हो? जियोसी ने विनम्रता से पूछा। जैसी आपकी इच्छा। एक डायमेंशन एरिया के लिए, वांग चाँद ने ठंडे भाव से कहा। उस मामले में, मैं किसी भी एक्सीडेंट को रोकने के लिए आपका साथ दूँगा, जियोसी ने कहा। वांग चाँद ने अपने होठों पर हाथ फेरा और कहा, कोई ज़रूरत नहीं है। क्या आप यह दावा नहीं करते हैं कि जब कुछ नहीं होता है तो यह आपके दुर्भाग्य एट बुद्ध बॉडी के कारण होता है? चिंता मत करो। My traversing misfortune Buddha body को स्वतंत्र रूप से नियंत्रित किया जा सकता है। मैंने आज ही उसे अस्थायी रूप से सील कर दिया है। यह आपके दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस की देवी को अफेक्ट नहीं करेगा। इसके अलावा, आपके साथ जाने से अगर सच में अत्यधिक अपशकुन है तो मैं इसे टाइम पर रोक सकता हूँ ताकि अनावश्यक हताहतों को रोका जा सके, विशेष रूप से आपके मित्र को, जीओसी ने कहा। आप पर है, वांग चान एक पल के लिए हिचकिचाए और जीओसी को पीछा करने से नहीं रोका। वह सा सी एच एच में डर गई थी कि उसकी वजह से राजवीर को कुछ हो जाएगा। इसके अलावा, जीओसी के आसपास होने के कारण अगर वह सा सी एच एच में यह साबित कर सकती है कि उसकी बुरी किस्मत राजवीर को अफेक्ट नहीं करेगी तो वह जीओसी को भी सच्चाई दिखा सकती है और इस विचार को छोड़ सकती है। चूँकि वह जीओसी को अपने साथ ले जा रही है, वांग चान फिर से पुराने आँगन में नहीं गई। यहीं पर दादी वांग ने विश्राम किया है, बाहरी लोगों का तो उल्लेख ही नहीं, यहाँ तक वांग परिवार के सदस्यों को भी वहाँ बिना किसी कारण के जाने की अनुमति नहीं है। वांग चान स्वाभाविक रूप से जीओसी को अपने साथ नहीं ले जाएगा। महान दीवार पर राजवीर से मिलने के लिए सहमत होने के बाद वांग चान जल्दी से उनके मिलने की जगह की ओर बढ़ गए। जियोसी ने मुख्य रूप से वांग चान का फॉलो किया क्योंकि वह जानना चाहता था कि कौन उसे अफेक्ट कर रहा है। उन्होंने जियो परिवार को पहले ही जाँच के लिए बुला लिया है, लेकिन कम टाइम प्रदान किए जाने के कारण उन्हें कुछ भी पता नहीं चला है। इसके अलावा सनसेट कॉलेज से कोई भी हाल ही में वांग परिवार में नहीं आया है। जब उसने वांग चान को संदेश भेजा, राजवीर को पता था कि वह जियोसी को साथ लाएगी। राजवीर शौक नहीं थे। भले ही वांग चान ने जियोसी को साथ लाने से इनकार कर दिया हो, फिर भी जियोसी शायद गलती से उनसे मिल जाएगा।
जी जाजी, आप यहाँ हैं, राजवीर नियत प्लेस पर पहुँचे। जब वांग चान ने उसे देखा तो वह तुरंत दौड़ पड़ी। हालाँकि, उसके संबोधन के तरीके ने राजवीर को थोड़ा अचंभित कर दिया। हालाँकि, राजवीर तुरंत अंडरस्टैंडिंग गए कि वांग चान ने उनका नाम लिए बिना उन्हें ऐसा क्यों कहा। अब, शेया परिवार और ब्यूरो अभी भी निषिद्ध सिटी में परिवर्तनों की जाँच कर रहे थे। अगर उन्हें पता होता कि राजवीर ने निषिद्ध सिटी छोड़ दिया है तो यह स्वाभाविक रूप से बहुत तकलीफदेह होगा। वांग चान ने जानबूझकर राजवीर को उसके नाम से नहीं बुलाया क्योंकि वह नहीं चाहती थी कि जियोसी को उसकी असली पहचान पता चले ताकि उसे परेशानी पैदा करने से रोका जा सके। इतनी कम उम्र में इस तरह की चीज़ों के बारे में पता होना काफ़ी अफेक्टेड है। राजवीर अंदर से अचंभित है, जब वे वांग चान जितने पुराने थे तब वे इतने सतर्क नहीं थे। लिटिल चान, क्या वह तुम्हारा साला है? राजवीर के वांग चान के संबोधन ने जियोसी को थोड़ा अचंभित कर दिया क्योंकि उसने पहेली में पूछा। मेरी सिस्टर का बॉयफ्रेंड, अगर मैं उन्हें देवर नहीं कहूँ तो और क्या कहूँ? वांग चान ने अपने होठों पर हाथ फेरा और कहा। जियोसी ने राजवीर को देखा और देखा कि उसका चेहरा अभी भी पट्टियों से ढका हुआ था और उसने टोपी पहन रखी है, वह कैसा दिखता है यह बता पाना पॉसिबल नहीं है। मैं चियांग राय से जियो सी हूँ। जियो सी ने अपना परिचय देने की पहल की। वह मुख्य रूप से जानना चाहता था कि यह आदमी कौन है। वांग लू वांग चान से अलग है। वांग लू को वांग परिवार का आंसर कहा जा सकता है। वांग परिवार के लिए उसे बाहरी लोगों से शादी करने देना इम्पॉसिबल है। भाग्य की देवी के लाइफ प्रोविडेंस को बर्बाद करने की अनुमति तो बिल्कुल भी नहीं है। वांग परिवार निश्चित रूप से उन लोगों को सावधानीपूर्वक फ़िल्टर करेगा जो वांग लू के भागीदार बन सकते हैं। अब जब वांग चान ने राजवीर को सिस्टर कहा है, जियोसी क्षण भर के लिए राजवीर की उत्पत्ति के बारे में अनिश्चित है। चैप्टर 766 इमॉर्टल युद्ध सोल ट्रांसलेटर सीके टैलन। We जी, ज़्यादातर लोग मुझे भाई कहते हैं। राजवीर ने अपना हाथ बढ़ाया और जियोसी का हाथ हिलाया। जियोसी को चुपके से यह नाम याद है, लेकिन वह स्वाभाविक रूप से उसे भाई नहीं कहते थे। उन्होंने लौटने के बाद वे जी की पृष्ठभूमि की जाँच करने की योजना बनाई। Imperial capital special inspector bureau के मुख्यालय के एक कार्यालय में चाय पी रहे वे जी को अचानक छींक आ गई। उसने अपनी नाक रगड़ी और खुद से बुदबुदाया, कौन मेरे बारे में सोच रहा है? इसे काट दें। जी जाजी, क्या आप महान दीवार पर नहीं जाना चाहते थे? चलिए चलते हैं। वांग चान ने राजवीर को महान दीवार के एंट्री गेट की सीढ़ियों की ओर खींचा। राजवीर लंबे टाइम से महान दीवार के बाहर खोज रहे थे, लेकिन उन्हें हथेली का छोटा प्रतीक नहीं मिला। हालाँकि वह हार मानने पर अड़ा रहा, वह महान दीवार पर रहते हुए खोज करना चाहता है। फाइनली, इमॉर्टल युद्ध सोलो जैसे डायमेंशन जीवों में बहुत ही दुर्लभ विशेषताएँ हैं, ऐसे डायमेंशन जीव बहुत यूज हो सकते हैं।
वांग चान अभी भी कुछ बेचैन है, उसे डर था कि उसकी दुर्भाग्य की देवी राजवीर को खतरे में डाल देगी। जियो सी ने लगातार उनके चेहरे पर मुस्कान बिखेरते हुए उनका पीछा किया। हालाँकि, वह अंदर ही अंदर उपहास कर रहा है, क्या आपको लगता है कि महान दीवार जैसी जगह पर आने के बाद आप सा सी एच एच में सुरक्षित रहेंगे? कितना भोला। राजवीर कल महान दीवार पर नहीं चढ़ा था और उसने केवल उसके बाहरी हिस्से की खोज की है, इसलिए उन्होंने इमॉर्टल युद्ध सोलो को नहीं देखा है। महान दीवार पर चढ़ने के बाद वह एनमी जानता था कि बैटल सोल्स किस तरह का एग्जिस्टेंस है। प्रा इंडिया सिटी की दीवार पर आर्मर पहने हुए सैनिक लक्ष्यहीन रूप से घूमते थे, जैसे कि उनके पास कोई दिमाग या सोल नहीं है। उनका पहनावा प्रा इंडिया लग रहा है। इसके अलावा ये सैनिक और अस्सी अनुमानों की तरह थे। उनके बॉडी पारभासी थे। जब राजवीर ने एक इमॉर्टल बैटल सोल की बांह को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया तो उसकी हथेली बैटल सोल के बॉडी से होकर गुजरी, जैसे कि यह केवल एक भ्रम था और सच हेलियम नहीं है। राजवीर ने अपनी सार ऊर्जा की निंदा की और इमॉर्टल युद्ध सोलो पर हमला करने का कोशिश किया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। सभी प्रकार के एसेंस एनर्जी स्किल्स ने इमॉर्टल बैटल सोल के बॉडी में प्रवेश किया, जिससे वे अफेक्ट रहे। एक इमॉर्टल युद्ध सोल भटकती रही और राजवीर और कंपनी के माध्यम से आगे बढ़ती रही। ये इमॉर्टल युद्ध सोले काफ़ी दिलचस्प हैं। वे घोस्ट ब्राइड के बराबर दिखती हैं जिनके पास सोल का बॉडी है, लेकिन वे थोड़ी अलग दिखती हैं। राजवीर ने इमॉर्टल युद्ध सोलो को रुचि के साथ शेप दिया। यह ठीक तरह से पहली बार था जब वांग चाँद ने इमॉर्टल युद्ध सोल को देखा है। वह बहुत उत्सुक थी और उसे पकड़ने के लिए बाहर निकली, लेकिन यह स्वाभाविक रूप से टाइम वेस्ट है। मैंने केवल सुना है कि इमॉर्टल युद्ध सोल ए पास्ट में बहुत जादुई है, मैं फाइनली आज इसे देख रहा हूँ। वांग चान बहुत खुश थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि इमॉर्टल बैटल सोल सा सी एच एच में किसी को नुकसान नहीं पहुँचा सकते थे, इसलिए उसे राजवीर के दुर्भाग्य से अफेक्ट होने के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जियो सी ने इमॉर्टल बैटल सोल्स को देखा, उसकी आई एक अजीब, अविवेकी नज़र से चमक रही है। राजवीर ने रास्ते में हथेली के छोटे प्रतीक की खोज की, लेकिन वांग चान ने इसे छुट्टी के रूप में लिया। हालाँकि, महान दीवार के सीन बहुत नीरस थे। सिटी की दीवारों के अलावा जो कुछ भी देखना है वह इमॉर्टल युद्ध सोले है। लंबे टाइम के बाद ऐसा सीन थोड़ा उबाऊ हो गया। चलते चलते उन्हें अचानक अपने सामने काला धुआँ उठता दिखाई दिया। उठते हुए काले धुएँ की दिशा में देखते हुए उन्होंने देखा कि वह एक बीकन टावर से निकल रहा है। तथाकथित बीकन टावर सा सी एच एच में वह प्लेस थे जहाँ प्रा इंडिया काल में सिग्नल प्रसारित किए जाते थे। प्रा इंडिया टाइम में कोई मॉडर्न सिग्नलिंग स्टेशन नहीं थे, न ही कोई रेडियो या प्लैनेट थे जो दूरी पर सिग्नल प्रसारित करते थे। वे केवल धुएँ के उत्पादन पर भरोसा कर सकते थे ताकि दूर के लोगों को सिग्नल देखने की अनुमति मिल सके। इसलिए सूचना को जल्दता से वितरित करने के लिए महान दीवार पर निश्चित दूरी पर एक बीकन टॉवर बनाया जाएगा। यह महान दीवार का मुख्य उद्देश्य भी है। हालाँकि महान दीवार लंबी और राजसी है, लेकिन इसका मुख्य उद्देश्य युद्ध के लिए नहीं है। बीकन टॉवर की सूचना प्रसारित करने की कैपेसिटी के अलावा ग्रेट वॉल का मुख्य उद्देश्य व्यापार और सूचना प्रसारण को रोकना है।
हालाँकि, मॉडर्न टाइम में, महान दीवार पूरी तरह से बेकार है। डायमेंशन तूफानों के बाद, बहुत कम इंसान थे जो महान दीवार तक पहुँच सके, युद्ध की लपटों को बहुत कम प्रज्वलित कर सके। महान दीवार पर बीकन टॉवर से अचानक उठने वाले धुएँ के कारण वांग चान के दिल की धड़कन रुक गई क्योंकि उसे लगा कि कुछ गड़बड़ है। पास के बीकन टॉवर से उठता हुआ धुआँ दूर से आबराबर में उड़ता हुआ एक काला बवंडर जैसा लग रहा है। जो बात और भी अजीब थी वह यह थी कि सोल विहीन बैटल सोल्स अचानक से जाग उठे। बीकन टॉवर की ओर बढ़ते ही उनकी आँखें लाल हो गईं। जी जाजी, कुछ गड़बड़ लग रहा है। चलो जल्दी से चलते हैं। वांग चाँद ने राजवीर को खींच लिया और महान दीवार को छोड़ना चाहता है, वह सा सी एच एच में डर गई थी कि कुछ होगा। हालाँकि, जब वे पीछे हटे तो उन्हें ऐसी कोई सीढ़ियाँ नहीं दिखाई दी जो उन्हें महान दीवार से दूर ले जाती है। महान दीवार पहले ही एक डायमेंशन एरिया में परिवर्तित हो चुकी है। सिटी की दीवार से कूदना इम्पॉसिबल है, हालाँकि कोई भी सिटी की दीवार से बाहर कूद सकता है। डायमेंशनल जोन की पावर इफ़ेक्ट होगी। कोई एक रहस्यमय पावर से बंधा होगा। महान दीवार से जितना दूर है, बल उतना ही अधिक है। यह ऐसा होगा जैसे किसी के पास एक पावर स्प्रिंग जुड़ा हो। एंड मी, उन्हें वापस महान दीवार पर खींच लिया जाएगा। केवल सीढ़ियाँ चढ़कर ही कोई सही मायने में महान दीवार को छोड़ सकता है। नहीं, यह यहाँ कैसे नहीं हो सकता। यह ठीक तरह से यहाँ था। वांग चाँद ने बाएँ और दाएँ देखा, अप्रॉक्स चिंता से रो रहा है। यह ठीक है, चूँकि हम बाहर नहीं निकल सकते, मैं देख सकता हूँ कि बीकन टॉवर पर क्या है, राजवीर ने उसकी ओर बढ़ते हुए कहा। हालाँकि वांग चाँद बहुत चिंतित है, उसके पास बीकन टॉवर तक राजवीर का पीछा करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। जियो सी ने बगल से कहा, मैंने पहले ही कहा है कि केवल मेरा दुर्भाग्य बुद्ध बॉडी ही आपको मन की शांति दे सकता है। कोई और नहीं कर सकता। वांग चाँद ने उसे न सुनने का नाटक किया और जल्दी से राजवीर के पास चली गई। जल्द ही तीनों पास के एक बीकन टावर पर आ गए। उन्होंने देखा कि एक अजीबोगरीब कंटेनर से भारी मात्रा में काला धुआँ निकल रहा है। पास की इमॉर्टल युद्ध सोले खुद को कंटेनर में फेंक रही है। राजवीर को यह जानकर कुछ शौक हुआ कि काला धुआँ इमॉर्टल युद्ध सोलो को जलाने से क्रिएट हुआ है। उसने मुड़कर पास के अन्य बीकन टावरों को देखा, लेकिन उसे उनमें से कोई धुआँ नहीं दिखा। केवल इसी से धुआँ उठ रहा है। उसने सावधानी से बर्तन का नाप लिया। यह दो हाथों वाला बर्तन है, यह पूरी तरह से काला है, लेकिन यह सोने या जेड से नहीं बना है, यह एक लाख के कंटेनर की तरह अधिक दिखता है। बर्तन पर कुछ रहस्यमय पैटर्न उकेरे हुए थे, लेकिन राजवीर उन्हें अंडरस्टैंडिंग नहीं पाए। जैसे जैसे अधिक से अधिक इमॉर्टल युद्ध सोले खुद को बर्तन में फेंकती गईं, वैसे वैसे बर्तन के पैटर्न धीरे धीरे चमकने लगे, जैसे कि उनमें से कोई बुरी औरा बह रही हो। आसपास के सभी इमॉर्टल युद्ध सोलों ने पहले ही खुद को बर्तन में फेंक दिया है। काला धुआँ निकलना बंद हो गया और घड़ा ज़ोर से हिलने लगा। अचानक बर्तन से कुछ निकला। जब वांग चाँद ने देखा कि यह क्या है, तो उसके हाव भाव बदल गए। चैप्टर 767 रजत पंखों वाला यक्ष ट्रांसलेटर सी के टैलन। रजत पंखों वाला यक्ष। महान दीवार पर चांदी के पंखों वाला यक्ष क्यों है? वांग चाँद बुरी तरह चिल्लाया।
बर्तन से निकले जीव को देखते ही राजवीर की भौहें तन गईं। उसने देखा कि वह एक दुष्ट गोश्त था जिसकी पीठ पर पंख थे। उसका पूरा बॉडी चांदी से बना हुआ लग रहा है, लेकिन उसकी रक्त लालाएँ झिलमिला रही है। यह बेहद भयावह और विचित्र लग रहा है। वह निश्चित था कि यह एक डायमेंशन एलियम था, न कि एक साथी जानवर। राजवीर ने सा सी एच एच में चांदी के पंखों वाले यक्ष के बारे में सुना है। डायमेंशन तूफानों के कुछ टाइम बाद कुछ तटीय सिट में चांदी के पंखों वाले कुछ यक्ष एक्सप्रेस हुए थे। चांदी के पंखों वाले यक्ष बेहद रक्तपिपासु थे। वे हर बार एक्सप्रेस होने पर इंसान ता के लिए एक भयानक आपदा लाते थे। कुछ जगहों पर नरसंहार हुआ। हालाँकि पिछले 20 से 30 ईयर में सिल्वर पंख वाले यक्ष शायद ही कभी दिखाई दिए। इंपीरियल कैपिटल जैसी जगह में यह और भी अधिक है। राजवीर ने सिर्फ़ इतना सुना था कि चांदी के पंख वाले यक्ष भयानक थे। यह पॉसिबल था कि यह एक पौराणिक एलियम है, लेकिन उसने ऐसा पहले कभी नहीं देखा है। जी जाजी, भागो, वांग चाँद ने राजवीर को खींचा और भागा। वह अच्छी तरह जानती थी कि चांदी के पंख वाले यक्ष कितने भयानक होते हैं। ऐसा इसलिए था क्योंकि वांग परिवार के पास सिल्वर विंग यक्ष के एक छोटे सिटी के नरसंहार का वीडियो है। चांदी के पंखों वाला यक्ष न केवल एक पौराणिक एलियम है, बल्कि वह अत्यंत तेज भी है। इसको अवतार और पावर बराबर रूप से भयानक है। आमतौर पर ह्यूमन सिर काटे जाने से पहले इसे देख भी नहीं पाएँगे। अब वांग चाँद ने राजवीर को डायमेंशनल जोन में लाने के लिए खेद व्यक्त किया। अगर वे यहाँ नहीं आते तो उन्हें इस तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। मैं पहले ही कह चुका हूँ कि तुम्हें दूसरों के साथ बाहर नहीं आना चाहिए है, केवल मैं ही तुम्हें दुर्भाग्य से उलझने से रोक सकता हूँ, जियोसी ने कहा। उस टाइम जियोसी अपने आप में बहुत प्रसन्न महसूस कर रहा है, चांदी के पंखों वाला यक्ष स्वाभाविक रूप से यहाँ अकारण एक्सप्रेस नहीं हुआ। हालाँकि यह एक साथी जानवर नहीं है, बल्कि एक सच डायमेंशन एलियम है, इसका मतलब यह नहीं था कि कोई भी इसे नियंत्रित नहीं कर सकता है। सच में, जिस व्यक्ति ने रजत पंखों वाले यक्ष को छोड़ा है, वह स्वयं जियोसी है। हालाँकि, सिल्वर विंग यक्ष उनका पालतू नहीं है, वह रजत पंख वाले यक्ष को आज्ञा नहीं दे सकता है, इसलिए उसके एक्सप्रेस होने का कारण दो हत्थे वाला बर्तन है। बर्तन अपने आप में एक जादुई वस्तु है, इसे दक्षिण ज़िले में डेविल स्पॉट का शीर्षक मिला है। यह एक खजाना था जिसे जियो परिवार के हाथों फिनिश होने से पहले दक्षिण ज़िले में एक रहस्यमय डायमेंशन एरिया से हासिल किया गया है। डेविल स्पॉट में कोई सच्चे शैतान नहीं थे, लेकिन वे कुछ प्रकार के डायमेंशन जीवों को अंदर सील कर सकते थे। जियो परिवार ने चांदी के पंख वाले यक्ष को खोजने और उसे शैतान के बर्तन के अंदर रखने के लिए काफ़ी कीमत चुकाई है। हालाँकि वे चांदी के पंख वाले यक्ष को नियंत्रित नहीं कर सके, वे चुनिंदा रूप से इसे छोड़ या सील कर सकते थे। दूसरे शब्दों में, जियोसी से डेविल स्पॉट को नियंत्रित करने के बाद, उसके पास सिल्वर विंग यक्ष को छोड़ने या पुनः हासिल करने की कैपेसिटी है। चांदी के पंखों वाले यक्ष अत्यंत रक्तपिपासु थे। जैसे ही वे रिहा हुए, वे प्रचंड वध में संलग्न हो गए। उनकी एक ही कमज़ोरी थी कि वे दोस्त और दुश्मन में फ़र्क नहीं करते थे। आमतौर पर, वे केवल इंसान और सोलों को ही अपने लक्ष्य के रूप में चुनते हैं।
हालाँकि डेविल स्पॉट डायमेंशनल जोन को क्रैक करने में ज़्यादा मददगार नहीं है, लेकिन ह्यूमन के खिलाफ इस्तेमाल किए जाने पर यह एक बेहतरीन हथियार है। हालाँकि जियोसी ने वांग चान से कहा कि वह अपने लाइफ को नियंत्रित कर सकता है। यह सा सी एच एच में इम्पॉसिबल है, इसलिए जब तक वह उसके साथ है वैंग चान की दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस की देवी का अधिक अफेक्ट नहीं होगा। जियोसी का वांग चान के लाइफ प्रोविडेंस को अफेक्ट होने देने का कोई इरादा नहीं है, वह अनिश्चित कारकों को पसंद नहीं करता था और चाहता था कि सब कुछ उसके कंट्रोल में हो। गर्जन, रजत पंखों वाला यक्ष शैतान के बर्तन से बाहर आने के बाद इसने एक चौंकाने वाली गर्जना की। सैकड़ों मीटर दूर एक भयानक शॉकवेव के रूप में उसके बॉडी से चांदी की रोशनी फूट पड़ी, जिससे वांग चान और जियोसी ज़मीन पर गिर गए। अगले ही पल चांदी के पंखों वाला यक्ष अपने पंख फैलाकर तुरंत सैकड़ों मीटर की दूरी फैसला कर गया। यह राजवीर के सामने आया जो अभी भी वहीं खड़ा है, इसको और अत्यंत हिंसक है, नर्क से आए शैतान की तरह। नहीं, वांग चान को बहुत पछतावा हुआ। राजवीर को बाहर लाने पर उसे पछतावा हुआ। उसे एक प्राइमरी जीनो लड़की की तरह स्कूल में दोस्त बनाने की फालतू उम्मीदों पर पछतावा हुआ। जियो सी ने ज़मीन पर गिरने का नाटक किया, लेकिन उसकी आई मारने के इरादे से भरी हुई है। कोई नहीं जानता कि डेविल स्पॉट और सिल्वर विंग्ड यक्ष हमारे जियो परिवार के हैं। यह व्यक्ति चाहे कोई भी हो, अगर यह रजत पंख वाले यक्ष से मारा जाता है तो कोई भी मुझ पर दोष नहीं लगा पाएगा। उसके बिना सब कुछ सामान्य हो जाएगा। वांग चान फाइनली मेरे जियो परिवार में शामिल हो जाएगा। जैसा कि उन दोनों के विचार अलग अलग थे, उन्होंने अचानक देखा कि राजवीर ने अपनी कमर पर कृपान खींची और चांदी के पंखों वाले यक्ष पर वार किया। जियो सी ने अंदर ही अंदर उपहास किया। सिल्वर पंख वाले यक्ष की तरह एक भयानक एग्जिस्टेंस ने कई इमॉर्टल युद्ध सोलो को निगल लिया है। ह्यूमन की कृपान उसकी बराबरी कैसे कर सकती है? जी जाजी, I am sorry. Wang Chan ज़ोर से चिल्लाया। उसका दिल अफसोस और निराशा से भर गया। उसकी आँखों के कोरों से आँसू गिर पड़े क्योंकि उसने उदास होकर सोचा, मुझे इतनी फालतू उम्मीदें नहीं रखनी चाहिए थी। हालाँकि अगले सेकंड में जियोसी और वांग चान ने झटके से अपनी आई चौड़ी कर ली। चांदी के पंखों वाला यक्ष बाँस के ब्लेड से दो भागों में विभाजित हो गया क्योंकि यह ज़मीन पर पटक दिया गया है। नहीं, इम्पॉसिबल। जियोसी का मुँह खुला का खुला रह गया जब उसने राजवीर और सिल्वर विंग्ड यशा की लाश को अपने पैरों पर बिलीव से देखा। उसे बिलीव नहीं हो रहा था कि पौराणिक रजत पंखों वाला यक्ष ऐसे ही मर गया है। वांग चान भी दंग रह गए। उसका चेहरा अभी भी आंसुओं से ढंका हुआ है, लेकिन उसकी एक्सप्रेशन बेहद विषम हो गई है। उसने अपनी उदास एक्सप्रेशन को पूरी तरह से नियंत्रित नहीं किया है, फिर भी यह एक विस्मयकारी नज़र के साथ मिला हुआ है। क्या कहा आपने? राजवीर ने चांदी के पंखों वाले यक्ष की लाश से एक चांदी के अंडे के शेप की वस्तु उठाए और वांग चाँद से पूछने के लिए मुड़े। एन कुछ नहीं जीजा जी, आप कमाल हैं। क्या यह सिल्वर विंग्ड यक्ष का साथी अंडा है? वांग चान का उदास चेहरा एक मुस्कान में बदल गया और वो ज़मीन से कूद गई और खुशी की नज़र से राजवीर को खींच लिया।
मुझे भी ऐसा ही लगता है। हालाँकि, इस तरह के एक कमज़ोर डायमेंशन एलियम शायद साथी जानवर के रूप में बहुत कमज़ोर है। यह बेकार है। अगर आप इसे पसंद करते हैं तो आप इसे हासिल कर सकते हैं। राजवीर ने लापरवाही से रजत पंखों वाला यक्ष सहयोगी अंडा वांग चाँद की ओर फेंका। जियो सी की आँखों के कोने फड़क उठे। उसकी इच्छा थी कि वह राजवीर को दो बार थप्पड़ मार सके। वह रजत पंखों वाला यक्ष है। जियो परिवार ने सिल्वर विंग्ड यक्ष को इतने लंबे टाइम तक सील कर रखा है, लेकिन वे इसे मारने का कोई तरीका खोजने में विफल रहे थे। उन्होंने कभी भी इस तरह के सौभाग्य की उम्मीद नहीं की थी कि सिल्वर विंग्ड यक्ष अपनी मरे हुए यू के बाद एक साथी अंडे को गिरा देगा। इस तथ्य को नजरअंदाज करते हुए कि राजवीर ने सिल्वर विंग्ड यक्ष को मार डाला था और उसके पास एक साथी अंडे की बूंद है, उसने यह भी शिकायत की कि सिल्वर विंग्ड यक्ष बहुत कमज़ोर है, इससे जियोसी गुस्से में अपने दांत पीस रहा है। हालाँकि, राजवीर जियोसी की एक्सप्रेशन की परवाह करने के मूड में नहीं है, उनकी आकृति दूर हो गई और गायब हो गई। अच्छा नहीं, जियोसी घबरा गया। उसने पहले ही अनुमान लगा लिया था कि राजवीर कहाँ गया है। हालाँकि चांदी के पंखों वाले यक्ष को सील करना मुश्किल है, फिर भी फ्यूचर में दूसरे यक्ष पर मुहर लगाने की पॉसिबिलिटी है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह मर गया, लेकिन अगर राजवीर शैतान का बर्तन ले गया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। जियो सी ने जल्दी से अपने लाइफ सोल को शैतान के बर्तन को पुनः हासिल करने का ऑर्डर दिया। उन्हें अभी भी अपने लाइफ सोल पर बहुत भरोसा है। फाइनली, उसने अपनी लाइफ सोल का यूज़ शैतान के बर्तन को चुपचाप बीकन टॉवर पर रखने के लिए किया है। Chapter 768 Kuman Thong life soul translator C K Talon. Rajveer का ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल बेहद तेज है, जिससे वह तुरंत बीकन टॉवर पर पहुँच गया। दो हैंडल वाला बर्तन अभी भी बीकन टॉवर पर है, लेकिन यह लहरा रहा था जैसे कि गायब होने से पहले इसे किसी चीज़ से हिलाया गया हो। सत्य श्रोता स्पीड की आवाज़ सुन सकता था और यह निर्धारित कर सकता था कि कोई वस्तु कहाँ है, लेकिन यह एक सटीक शेप की रूपरेखा नहीं बना सकता है। राजवीर ने होली हिल लाइफ सोल को सक्रिय किया और होली हिल की आँख खोली। तुरंत उसने एक बच्चे को दो हत्थे वाले डेविल स्पॉट के साथ दौड़ते हुए देखा। बच्चा मॉन्स्टर नवजात से बहुत छोटा है, लेकिन उसके बॉडी पर पाप ज्वाला बहुत समृद्ध है। बच्चे ने राजवीर को देखने के लिए अपना सिर घुमाया, जिससे वह थोड़ा अचंभित रह गया। बच्चे के चेहरे की विशेषताएँ बहुत धुंधली थी, जैसे कि वह बड़ा नहीं हुआ हो। उनकी बॉडी भी बहुत अजीब है, उसका पेट बहुत बड़ा है, लेकिन उसके अंग छोटे थे। वह अवर्णनीय रूप से भयानक और विचित्र है। पवित्र नर्क किंग की आँख को सक्रिय करते हुए, एक बल ने असीन बच्चे को पवित्र नर्क किंग की आँख में निगल लिया। बच्चा शुद्ध पाप ज्वाला से बना हुआ प्रतीत होता है, इसलिए वह सीधे अवशोषित हो गया और जीरोता में परिष्कृत हो गया। राजवीर यह भी महसूस कर सकते थे कि उनकी पवित्र नर्क किंग लाइफ सोल ने इंपॉर्टेंट स्पीड की है, अगर उसके पास इनमें से अधिक लाइफ सोलें हो सकती हैं तो वह एक संपूर्ण बॉडी को सफलतापूर्वक इवॉल्व करने में एबल हो सकता है।
बजना। बच्चे के अवशोषित और परिष्कृत होने के बाद गायब हो गया शैतान का बर्तन तुरंत ज़मीन पर गिर गया। उसी टाइम राजवीर ने एक दुखद रोना सुना। उसने देखा कि जियोसी मुँह से खून उगल रहा है और उसके चेहरे का रंग उतर गया है। यह ऐसा था मानो उसे कोई घातक झटका लगा हो। जियोसी की लाइफ सोल का विनाश स्वाभाविक रूप से उसके लिए एक गंभीर आघात है। वह एपिक स्टेज से लेजेंडरी स्टेज पर गिरा है उसे इंग और क्रोधित कर रहा है। राजवीर ने डेविल स्पॉट को पकड़ लिया और एक फ्लैश के साथ वह वांग चान की तरफ़ लौट आया। उसने जियोसी को देखा, जो भागने ही वाला है और कहा, यह तुम्हारा है है ना? तुम्हारी किस बारे में बोलने की इच्छा थी? वह भद्दा बर्तन मेरा कैसे हो सकता है? जियोसी ने तुरंत अपना सिर हिलाया और कहा, मैं पूरी ट्राहन से आपको जीने का मौका देना चाहता है, चूँकि आप इसको सराहना नहीं कर रहे हैं, इसलिए कुछ और कहने की ज़रूरत नहीं है। राजवीर ने अपने बाँस के ब्लेड को बनाने के लिए तैयार करते हुए कहा, रुकना, आप क्या चाहते हैं? जियोसी घबरा गया है, लेकिन फिर भी उसने शांत होने का नाटक किया। उसने राजवीर को सिल्वर विंग्ड यक्ष को एक ही झटके में मारते देखा था और जानता था कि राजवीर की पावर कितनी भयानक है, जहाँ तक लाइफ सोल की बात है जिस पर जियोसी ने भरोसा किया था और दूसरे नहीं देख सकते थे, उसे राजवीर ने मार डाला है, वह अपना आपा खो बैठा है। मेरे कुछ क्वेश्चंस के जवाब दो। अगर तुम्हारे जवाब मुझे संतुष्ट करते हैं तो मैं तुम्हें जीने देने पर विचार कर सकता हूँ, राजवीर ने कहा। जो कुछ जानना हो पूछो। हालाँकि, उस डेविल स्पॉट का मुझसे कोई लेना देना नहीं है, जियोसी ने दांत पीसते हुए कहा। ठीक है तो इसके पीछे आप ही थे। मुझे लगा कि यह मैं हूँ। वांग चान भी अंडरस्टैंडिंग गया कि क्या हुआ था और उसने जियोसी को गुस्से से देखा। राजवीर ने उसे अपने पीछे खींच लिया और जियोसी को देखा। मुझे परवाह नहीं है अगर इसका आपसे कोई लेना देना है। मुझे इस घड़े की उत्पत्ति बताओ और इसका क्या यूज़ है। इस बर्तन को दक्षिण ज़िले में डेविल स्पॉट नाम दिया गया है। एक बार जब आप आसपास पूछेंगे तो आपको पता चल जाएगा। यह कुछ विशेष डायमेंशन प्राणियों को सील कर सकता है, जैसा कि जीओसी ने आंसर दिया, उसकी उंगलियाँ उसकी आस्तीन में चली गईं। मैं इस बर्तन को कैसे नियंत्रित कर सकता हूँ? राजवीर ने फिर पूछा। यह बहुत सरल है, जीओसी ने डेविल स्पॉट के यूज़ के बारे में बताया। वह बच्चा आपकी लाइफ सोल है है ना? उसका नाम क्या है? उसका क्या यूज़ है? राजवीर ने फिर पूछा। उन्हें जियोसी की लाइफ सोल में बहुत इंटरेस्ट है। एक लाइफ सोल के लिए इतने सारे पाप ज्वालाएँ होना जियोसी के बॉडी पर पाप ज्वालाओं से भी अधिक का कोई मतलब नहीं है। कुमन थोंग, यह चांग राय में एक एक्सपेक्टेशन कृत सामान्य लाइफ सोल है। जब तक कोई कुमन थोंग एसेंस एनर्जी आर्ट की कल्टीवेशन करता है, उसके पास एक कुमन थोंग लाइफ सोल होगा। हालाँकि, उनकी एबिलिटी थोड़ी अलग होंगी, जियोसी ने कहा। यह सुनते ही राजवीर की आँखें चमक उठी। उसने जियोसी को देखा और पूछा, क्या इसका मतलब यह है कि चांग राय में कई लोगों के पास कुमनथोंग लाइफ सोल्स है? यह सिर्फ़ चांग राय नहीं है। आसपास के एरिया में कई महाकाव्य विशेषज्ञों के पास कुमन थोंग लाइफ सोल्स हैं, जियोसी ने तत्परता से आंसर दिया।
एक आखिरी क्वेश्चंस, आप वांग चान को जियो परिवार में क्यों ले जाना चाहते हैं? राजवीर ने जियोसी को देखा और पूछा। निश्चित रूप से मैं हमारे जियो परिवार को बनाने के लिए वांग परिवार की मदद हासिल करना चाहता हूँ। इससे पहले कि जियोसी अपनी सजा पूरी कर पाता, राजवीर ने पहले ही अपने बांस के ब्लेड को खोल दिया। कृपाण किरण चमक उठी। इससे पहले कि जियोसी और वांग चान देख पाते कि क्या हो रहा है, बैम्बू ब्लेड पहले ही अपनी म्यान में लौट आया है। तुम, तुमने कहा था कि तुम मुझे नहीं मारोगे। जियोसी की एक्सप्रेशन में काफी बदलाव आया और उसने जल्दी से अपने हाथ से अपनी गर्दन ढक ली। हालांकि जिस क्षण उसका हाथ उसकी गर्दन को छूता है, उसकी पूरी तरह से सामान्य गर्दन पर एक खूनी निशान दिखाई देता है। फिर खून बह निकला। लाख कोशिश करने के बाद भी वह खून नहीं रोक पा रहा है। मैंने कहा कि अगर मैं तुम्हारे आंसर से संतुष्ट होता तो मैं तुम्हें जिंदा रहने दे सकता है। अब मैं आपके जवाब से बहुत असंतुष्ट हूँ, इसलिए मैं आपको कोई रास्ता देने से इनकार करता हूँ, राजवीर ने तथ्यात्मक रूप से कहा। आप, जियोसी ने अपना मुंह खोला, लेकिन उस टाइम उसका मुंह खून से भर गया है, वह एक शब्द नहीं कह सका। मरने से पहले वह कई बार जमीन पर गिरा और मरोड़ा। राजवीर ने अपनी हथेली को खोलने के लिए शीथेड बैम्बू ब्लेड का इस्तेमाल किया और अपने हाथ में एक अजीब सी पट्टिका देखी। वह काला है लेकिन वह किसी जीव की हड्डी जैसा लग रहा है। पट्टिका में एक रहस्यमय उत्कीर्णन है और पट्टिका से जुड़ा हार कई अजीब सामग्रियों का यूज करके बनाया गया है। वह निश्चित नहीं था कि यह क्या है। यह एक बुद्ध पट्टिका है। वांग चान ने पहचाना कि यह क्या है। बुद्ध पट्टिका क्या है? कोई बुद्ध का सम्मान करता था। राजवीर सच में नहीं जानते थे कि बुद्ध पट्टिका क्या होती है। नहीं, बुद्ध पट्टिका दक्षिण जिले के कुछ महाकाव्य विशेषज्ञों से डायमेंशन सामग्रियों का यूज करके बनाई गई एक डायमेंशन कलाकृति है। आमतौर पर यह बुद्ध पट्टिका के अंदर एक साथी जानवर को बलपूर्वक सील करने से पहले एक डायमेंशन एलियम की हड्डियों से बनाया जाता है। इस तरह बुद्ध पट्टिका में एक साथी जानवर की पाव होगी, लेकिन इसका कोई स्वामी नहीं है। जब तक एक विशेष विधि का यूज किया जाता है, कोई भी बुद्ध पट्टिका के अंदर सहयोगी जानवर की पावर का यूज कर सकता है। यह कुछ नश्वर अवस्था या यहाँ तक सामान्य लोगों को भी अनुमति देगा जिन्होंने कभी साथी जानवर की पावर उधार लेने के लिए साधना नहीं की है, वांग चान ने कहा। सच में ऐसी जादुई टेक्नोलॉजी है। फेडरेशन ने इस तरह की टेक्नोलॉजी को बढ़ावा क्यों नहीं दिया? राजवीर कुछ शौक हुआ। इसने आम लोगों को उच्च लेवल के सहयोगी जानवरों की पावर का यूज करने की अनुमति दी। यह टेक्नोलॉजी बेहद पावर्ड है। बुद्ध पट्टिका में सील किए गए साथी जानवर केवल अपनी पावर के एक हिस्से का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा जब आम लोगों से यूज किया जाता है तो कई वर्जनाएं होंगी। एक भी गलती का परिणाम प्रतिघात होगा। एक साथी जानवर को नियंत्रित करने के लिए औसत व्यक्ति इस तरह की विधि का चयन नहीं करेगा। यह कुमन थोंग लाइफ सोल के बराबर है। कुमन थोंग लाइफ सोल भी एक लाइफ सोल है जो त्वरित क्रिएशन की अनुमति देती है। जब तक सही विधि का यूज किया जाता है, कुमन थोंग लाइफ सोल को संघनित करना बहुत आसान है।
हालाँकि कुमन थोंग को संघनित करने का तरीका बहुत क्रूर है। इसके अलावा, बुद्ध पट्टिका की तरह इसके लिए अपने मालिक को नकारात्मक रूप से अफेक्ट करना आसान है। इसलिए, दक्षिण ज़िले के एक निश्चित एरिया के अलावा, बहुत कम लोग हैं जो कुमन थोंग लाइफ सोल की कल्टीवेशन करते हैं। मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि यह भी तारांकन star, GOC, Kuman Thong life soul की कल्टीवेशन करेगा। इसके अलावा, यह एक बच्चे के रूप में है। लानत है, वांग चाँद ने जीओसी की लाश पर घृणा से लात मारी। चैप्टर 769 चांस का आनंद ले ट्रांसलेटर सी के टैलन। राजवीर ने अपनी तलवार से जीओसी के हाथ में बुद्ध पट्टिका उठा ली। जीओसी के लिए अपनी पावर देखने के बावजूद राजवीर के खिलाफ बुद्ध पट्टिका का यूज़ करने के लिए यह पॉसिबिलिटी थी कि बुद्ध पट्टिका में अ प्राइमरी जीनो पावर है, इसलिए राजवीर बल्कि सावधान थे। डायमेंशन तूफानों के बाद दुनिया में कई रहस्यमय पाव या भी है। राजवीर इतना अहंकारी नहीं था कि उसे लगता था कि वह जय है क्योंकि उसके पास कुछ उपलब्धियाँ हैं। अगर वह सावधान नहीं होता तो बुद्ध की यह छो पट्टिका उसका मरे हुए युपत्र बन सकती है। राजवीर ने ध्यान से बुद्ध पट्टिका का शेप लिया और कुछ भी गलत नहीं देखा। उसे बस इतना ही लगा कि उस पर कोई असीम दुष्ट औरा मंडरा रही है। हालाँकि इस दुष्ट औरा का कोई असर नहीं हुआ। ऐसा इसलिए था क्योंकि बुद्ध पट्टिका को प्रयोग करने के लिए एक विशेष विधि की ज़रूरत है। राजवीर नहीं जानता था कि इसका यूज़ कैसे करना है, न ही वह बुद्ध पट्टिका में साथी जानवर को सक्रिय करने में एबल है। कुछ देर तक उसके साथ खिलवाड़ करने के बाद और यह देखकर कि वह बेकार है, उसने उसे दूर रख दिया। उसने फिर से जीओसी के बॉडी की तलाशी ली। कुछ बुद्ध पट्टिकाओं के जेड से ज़्यादा और कुछ भी मूल्यवान नहीं है। राजवीर ने बुद्ध पट्टिकाओं को हटा दिया और जीओसी की लाश को जलाकर राख करने के लिए फायर फर्नेस क्वीन को बुलाया। चलो वापस। राजवीर वांग चान को वापस वांग परिवार के आँगन में ले गए और दादी वांग को देखने गए। उन्होंने पूरी प्रक्रिया को एक्सपेंशन से बताया, लेकिन उन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं बताया। दादी वांग ने बिना एक शब्द कहे ध्यान से सुना। सुनने के बाद उसने राजवीर और वांग चान से कुछ क्वेश्चंस पूछे। छोटे झो, तुमने अच्छा किया है। आपने हमारे वांग परिवार की काफ़ी मदद की है और लिटिल चाँद को बचाया है। मैं इसे छोटा रखूँगा। हमारी प्रतिक्रिया पर चर्चा करने के लिए मुझे वांग परिवार के प्रमुख सदस्यों को इकट्ठा करने की ज़रूरत है। हालाँकि जियो परिवार की सेनाएँ हमारे वांग परिवार से तुलनीय नहीं हैं और दक्षिण ज़िले में बहुत दूर हैं, उनके साथी जानवर और विभिन्न स्किल कुछ खास हैं। हमें उनसे सावधान रहना होगा। साथ ही इस मामले के बारे में किसी को न बताएँ। बस इसका इलाज करें जैसे कि ऐसा कभी नहीं हुआ। सब कुछ हमारे वांग परिवार पर छोड़ दें, दादी वांग ने कुछ सोचने के बाद राजवीर से कहा। मैंने उसे मार दिया। अगर आपको मेरी कोई ज़रूरत है तो बस मुझे बता देना, राजवीर ने कहा। अच्छा बच्चा, चूँकि तुम मुझे दादी कहते हो, मैं तुम्हारे साथ समारोह में खड़ा नहीं होऊँगा। मैं तुम्हारे बारे में सोचूँगा जब मुझे तुम्हारी ज़रूरत होगी। लिटिल चाँद के साथ अभी वापस जाओ। आपको जो करना है वह करें और दिखावा करें कि कुछ नहीं हुआ है, दादी वांग ने कहा।
राजवीर और वांग चाँद ने हॉल छोड़ दिया। वांग चाँद ने राजवीर को प्रसन्नता से देखा और कहा, राजवीर, धन्यवाद। अगर यह आपके लिए नहीं होता तो मैं उस घृणित साथी से मूर्ख बन जाता। अब, मैं फाइनली आराम से हो सकता हूँ। राजवीर ने अपना सिर हिलाया और कहा, तुम्हारी सिस्टर ने मेरी बहुत मदद की। इसको तुलना में मैंने जो किया वह कुछ भी नहीं है, आपको इसे दिल पर लेने की ज़रूरत नहीं है। यह कहते हुए राजवीर मुड़ा और अपने कमरे में लौट आया। चूँकि वांग परिवार पहले से ही वांग चान के प्रति जियो परिवार के इरादों के बारे में जानता है, इसलिए वे फ्यूचर में स्वाभाविक रूप से सावधान रहेंगे। राजवीर को हस्तक्षेप कंटिन्यू रखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही वांग चान ने राजवीर को कमरे में प्रवेश करते हुए देखा, उसने सिल्वर विंग्ड यक्ष साथी अंडे को हाथ में पकड़ रखा है, वह उसे रोकना चाहती है, लेकिन जब उसने अपना मुँह खोला तो उसने फिर से बंद कर लिया। हम दीदी सही कह रही है। यह नंबस्कुल वेन बहुत अच्छा है, लेकिन वह शब्दों से अच्छा नहीं है। वांग चान ने सिल्वर विंग्ड यक्ष साथी अंडे को वापस अपनी जेब में रख लिया। वह पूरी ट्रहन से इसे राजवीर को लौटाना चाहती है। फाइनली, उसके पास इस तरह के पौराणिक सहयोगी अंडे को सेने का कोई तरीका नहीं है, लिया तो भी बेकार है। इसके अलावा, वह कोई ऐसी नहीं थी जो दूसरों से चीज़ें लेती हो। अगर वह सा सी एच एच में एक पौराणिक सहयोगी अंडा चाहती है तो उसके लिए वांगलू जैसी बड़ी सिस्टर के साथ रहना मुश्किल नहीं होगा। इसके बावजूद, वांग चान ने अपना विचार बदल दिया और राजवीर को साथी अंडा वापस नहीं किया। इसके बजाय, वह इसे लेकर वांग परिवार के पास लौट आई। वांग लू पहले से ही जानता था कि क्या हुआ है। वांग चान के लौटने के बाद, उसने अकेले में उससे पूछा, लिटिल चान, क्या तुम ठीक हो? मैं ठीक हूँ। शुक्र है, राजवीर वहाँ है, अन्य है, मैं उस भी तारांकन स्टार जियोसी से मूर्ख बनाया गया होता। अब, मैं एंड में जानता हूँ कि मेरा दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस ज़रूरी नहीं कि हर किसी के लिए दुर्भाग्य लाए। कम से कम, राजवीर मेरे दुर्भाग्य से अफेक्ट नहीं है, वांग चान ने कहा। वांग लू मुस्कुराया और कहा, यह अच्छा है कि तुम ऐसा सोचते हो। आपका लाइफ प्रोविडेंस ज़्यादा कुछ नहीं है। वैसे, दीदी, क्या आपको वह नंबस्कुल वेन पसंद है? वांग चान ने पूछा। वह कैसे हो सकता है? हम सिर्फ़ एक बेहतर रिश्ते वाले क्लासमेट हैं, वांग लू ने झट से कहा। अच्छा ऐसा है। फिर, सिस्टर, तुम्हें इस चांस को संजोना होगा, वांग चान ने कहा। आपका क्या मतलब है चांस का आनंद ले? ऐसा बोरिंग आदमी कोई नहीं चाहता। अगर उसकी कोई गर्लफ्रेंड होती तो अजीब होता, वांग लू ने अपने होठों को फड़फड़ाते हुए कहा। ऐसा हो सकता है। मुझे लगता है कि नंबर स्कूल वेन खराब नहीं है। अगर आप उसे नहीं चाहते हैं तो मैं बड़ा होकर उसकी प्रेमिका बनूँगी, इतना कहकर वांग चान साथी के अंडे को वापस अपने कमरे में ले गई। वांग लू अवाक रह गया। उसे उम्मीद नहीं थी कि वांग चान ऐसा कहेगी। राजवीर के अपने कमरे में लौटने के बाद उसने प्रा इंडिया तलवार के मकबरे को पीसना कंटिन्यू रखा। वह अभी भी छाया कंट्रोल तलवार और रात्रि ट्रेनिंग तलवार के बारे में सोच रहा है।
हालाँकि, प्रा इंडिया तलवार का मकबरा बहुत बड़ा है, ज़्यादातर प्रा इंडिया तलवारें नश्वर और पौराणिक अवस्था में है, एक महाकाव्य को खोजना आसान नहीं है, एक पौराणिक कथा तो बिल्कुल भी नहीं। कुछ घंटों तक पीसने के बाद, नष्ट की गई प्रा इंडिया तलवारों में से कोई भी पौराणिक अवस्था में नहीं है। दूसरी ओर बेल की तलवार अभी भी वही है। राजवीर ने तलवार निकालने के लिए हर तरह के तरीके आजमाए थे, लेकिन नतीजा वही रहा। चाहे कुछ भी हो जाए, वह इसे बाहर नहीं निकाल सका। राजवीर ने बुद्ध पट्टिकाओं का स्टडी करने के लिए उन्हें नहीं निकाला क्योंकि उन्हें डर था कि उन पर विशेष सेटिंग्स है, यह अच्छा नहीं होगा अगर जियो परिवार ने उसका सुराग ढूंढ लिया। उन्हें अव्यवस्थित प्लेस में रखना उनके किसी अन्य प्लेस पर होने के बराबर है। इसने बाहरी दुनिया से सारे संबंध तोड़ लिए। जियो परिवार कितना भी पावर्ड क्यों ना हो, उनके लिए उन बुद्ध पट्टिकाओं को खोजना इम्पॉसिबल है। राजवीर ने शाही राजधानी छोड़ने के बाद बुद्ध पट्टिकाओं का स्टडी करने की योजना बनाई। इंपीरियल कैपिटल में आने का उसका एकमात्र अफसोस यह था कि वह ग्रेट वॉल इंस्टेंस कालकोठरी को डाउनलोड नहीं कर सका। हालाँकि, राजवीर पहले से ही मोटे तौर पर जानते थे कि इमॉर्टल युद्ध सोल एक सोल प्रकार का एलियम है, ऐसा नहीं था कि वह उसे मार नहीं सकता है, लेकिन उसे कुछ विशेष पावरियों की ज़रूरत है। फॉरबिडन सिटी में चिच कंटिन्यू रही क्योंकि आकाश से बिजली गिरना कंटिन्यू रही, फॉरबिडन सिटी को बिजली के सिटी में बदल दिया। हालाँकि, बिजली सिटी तक ही सीमित है, इसलिए इसने इंपीरियल कैपिटल को ज़्यादा अफेक्ट नहीं किया। कुछ लोगों ने पहले से ही अंदर की स्टेटस का पता लगाने के लिए फॉरबिडन सिटी में प्रवेश करने का कोशिश किया है, लेकिन इसका परिणाम भयानक है। साथ ही जानवर हो या ह्यूमन, फॉरबिडन सिटी में प्रवेश करने पर लोगों ने तुरंत उनसे संपर्क खो दिया। अब तक कोई नहीं बचा है। उस लॉक के अंदर महिला सा सी एच एच में क्या है? मृग से उसका क्या संबंध है? यह मुझे उसे फॉरबिडन सिटी में क्यों ले जाने देगा? राजवीर ने काफ़ी देर तक सोचा, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। उसने मृग से पूछा, लेकिन वह अजीब भाव से उसकी ओर देखता रहा। वह नहीं बता सका कि इसका क्या मतलब है। यह दया, खेद, अवमानना ग्लानी के संकेत की तरह थोड़ा सा लग रहा है। संक्षेप में, हर बार राजवीर के रोंगटे खड़े हो जाते थे, लेकिन मृग ने उसे कोई जवाब नहीं दिया। चैप्टर 770 अर्थ मंदिर के सामने ट्रांसलेटर सी के टैलन। अगले कुछ दिनों में राजवीर इंपीरियल कैपिटल में कुछ डायमेंशनल जोन में गया, लेकिन उसे कुछ हासिल नहीं हुआ। उसने हथेली के छोटे चिन्हों की खोज नहीं की। जियो परिवार के संबंध में वांग परिवार ने पहले ही मामले को सुलझा लिया है, हालाँकि उन्होंने जियो परिवार को अस्थायी रूप से खुश कर दिया है। यह फाइनली एक छिपा हुआ खतरा है। वांग चान में जियो परिवार की इंटरेस्ट शायद जियो सी की मौत के कारण नहीं रुकेगी। वांग परिवार भी इस मामले का कारण जानना चाहता है, अगर पॉसिबल हो तो वे सीधे जियो परिवार को भी खत्म करना चाहते थे और फ्यूचर की इस परेशानी को खत्म करना चाहते थे। हालाँकि जियो परिवार कमज़ोर नहीं है, इसके अलावा वे दक्षिण ज़िले में बहुत दूर थे। वांग परिवार का अफेक्ट अभी तक नहीं पहुँच सका है। केवल डुगू परिवार, दक्षिण ज़िले का शासक, जियो परिवार जैसे प्लेस धनी परिवार को आसानी से नष्ट कर सकता है। वांग परिवार केवल धीरे धीरे गुप्त रूप से यह पता लगाने की साजिश रचने से पहले कि वे वांग चान को क्यों चाहते हैं, जियो परिवार को शांत कर सके।
इंपीरियल कैपिटल में मामले पूरी तरह से फिनिश हो गए थे। राजवीर ने लुओआंग लौटने की योजना बनाई। उनके जाने से पहले दादी वांग ने उन्हें वांग लू और वांग चान के साथ विदा किया। उसने उससे फ्यूचर में अक्सर उससे मिलने का आ प्लानट भी किया। राजवीर ने शाही राजधानी को छोड़ दिया और एक परित्यक्त गाँव में पहुँचे। उसने देखा कि एक शेंग पेड़ की जड़ पर बैठा उसका इंतज़ार कर रहा है। यंग मास्टर वेन, बूढ़े मास्टर जिया कैसे हैं? एक शेंग यहाँ इतने टाइम से है, हालाँकि उसने खुद शाही राजधानी में प्रवेश नहीं किया है, लेकिन वह शाही राजधानी के अंदर की स्टेटस को अपने हाथ के पिछले हिस्से की तरह जानता है और उसने राजवीर से पहले ही संपर्क कर लिया है, लेकिन सुरक्षा के लिए उसने कुछ जानकारी नहीं मांगी। वह फ्यूचर में फिर से एक्सप्रेस नहीं होगा, राजवीर ने जिया जियुहुआंग के साथ हुई घटना के बारे में बताया, जिससे एन शेंग शौक रह गया। बूढ़े मास्टर जिया जिया जियुहुआंग है। इसके अलावा, उनकी अजय कौन दिव्य कला बरकरार है। उस स्टेटस में जिया परिवार सा सी एच एच में उसका खून नहीं है। एक शेंग ने तुरंत वही सोचा जो राजवीर ने किया है। कौन जाने, सिद्धांत रूप में अगर अजय कौन दिव्य कला बरकरार रहती है तो यह पॉसिबिलिटी नहीं है कि जिया जियुहुआंग का कोई वंशज है। हालाँकि उनकी अजय कौन दिव्य कला पहले से ही महान सम्राट सूत्र के साथ महान सम्राट सूत्र में शामिल हो गई है। शायद उसके वंशज हो सकते हैं। अब जबकि वह मर चुका है, मुझे डर है कि कोई भी इस रहस्य को कभी नहीं जान पाएगा, राजवीर ने कहा। अब निषिद्ध सिटी कैसा है? एक शेंग ने एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा। मैं भी नहीं जानता, आपको यह पूछना होगा। राजवीर ने सुनसान मृग को देखा। एक शेंग ठीक तरह से जानता था कि उसके लिए मृग से आंसर हासिल करना इम्पॉसिबल है, इसलिए उसने विषय बदल दिया। ली जुवान दक्षिण ज़िले में गया। वह अचानक दक्षिण ज़िले में क्यों गया? राजवीर दंग रह गया। ली जुवान ने उन्हें इस बारे में सूचित नहीं किया है। क्या ली मोबाई ने उसे जाने के लिए कहा? राजवीर ने अचानक कुछ सोचा और उसकी एक्सप्रेशन में भारी बदलाव आया। नहीं, वह वम डुगू के साथ गया है। वम डुगू उसे एक शिष्य के रूप में लेना चाहता है, लेकिन ली हुआन सहमत नहीं हुआ। ली हुआन को प्लेस करने के लिए वम डुगू ने उसे कुछ रहस्य बताए, इसलिए ली हुआन दक्षिण ज़िले में अपनी किस्मत आजमाना चाहता है। वह डर गया था कि आप चिंतित होंगे, इसलिए उसने मुझे आपको बताने नहीं दिया। एक शेंग ने पूरा मामला बताया। राजवीर सच में चिंतित है। ली जुबान ऊपर से बेफिक्र लग सकता है, लेकिन सा सी एच एच में वह कोई ऐसा व्यक्ति था जो भावनाओं से आसानी से अफेक्ट हो जाता है। यह ली हुआन की कमजोरी और उसकी पावर है। राजवीर सच में डर गया था कि उसके साथ दक्षिण ज़िले में कुछ हो जाएगा। दक्षिण ज़िले में कई अजीब चीजें हैं, गू कीड़े, कुमन थोंग, काला जादू आदि। भले ही ली जुवान के पास एक अविनाशी बॉडी है, यह ऐसी जगह में बिल्कुल सुरक्षित नहीं है। इसके अलावा ली हुआन अविनाशी दायरे में नहीं पहुँचा है। अब कुछ भी कहने में बहुत देर हो चुकी है। राजवीर को केवल उम्मीद थी कि ली हुआन सुरक्षित वापस आ जाएगा।
आगे एक बहुत प्रसिद्ध अर्थ मंदिर है। क्या आप देखना चाहते हैं? एक शेंग ने राजवीर से पूछा कि वे एक छोटे सिटी में कब पहुँचे। अर्थ मंदिर आने में कोई बुराई नहीं है। राजवीर को अभी भी याद था कि जब वह अर्थ मंदिर गया था तो उसने खजाने का नक्शा हासिल किया है, हालाँकि उन्होंने कोई खजाना खोदने का प्रबंधन नहीं किया। एक बच्चे जैसे डायमेंशन एलियम ने उसे एक धातु का अखरोट दिया है और धातु के अखरोट के अंदर ताई सुई है। पूर्वी ज़िले के सभी अर्थ मंदिरों के बराबर कार्य थे। अगर कोई मूल निवासी अर्थ गॉड का सम्मान करता है तो वे खजाने का नक्शा हासिल कर सकते हैं। हालाँकि, अगर कोई मूल निवासी नहीं है तो अर्थ गॉड, दुर्भाग्य से, उनकी उपेक्षा करेंगे, भले ही उन्होंने अपना सिर झुका लिया हो। एक शेंग राजवीर को पास के अर्थ मंदिर में ले गया। यहाँ अर्थ मंदिर सा सी एच एच में राजवीर से पहले देखे गए मंदिर से बहुत बड़ा है। इसके अलावा, इस मंदिर का मुख्य देवता भूमि है। यह अन्य देवताओं के साथ मंदिरों और अगरबत्तियों को साझा नहीं करता है। खजाने के नक्शे बिक्री के लिए। वे प्रामाणिक प्लेस लोगों से हासिल खजाने के नक्शे हैं। बस एक लेजेंडरी कंपेनियन एग। नवनिर्मित खजाने के नक्शे केवल दो पौराणिक पावर क्रिस्टल के लिए। उन्हें बस छह से ऊपर होना चाहिए। एक पैतृक खजाने का नक्शा, अर्थ मंदिर के सामने बहुत चहल पहल थी जैसे कि यह कोई बाज़ार हो। कई स्टॉल खजाने के नक्शे बेच रहे थे और कुछ क्रिस्टल और साथ ही अंडे बेच रहे थे। ये प्लेस लोग खुद खजाने की खुदाई क्यों नहीं कर रहे हैं? राजवीर को यह अजीब लगा। एक शेंग ने मुस्कराते हुए कहा, क्या आप सा सी एच एच में मानते हैं कि ये लोग खजाने के नक्शे बेच रहे हैं? डायमेंशन तूफानों को सेंचुरीज बीत चुके हैं। प्लेस लोगों ने लंबे टाइम तक नमन किया है। केवल नवजात शिशुओं को ही खजाना नक्शा हासिल करने के लिए अर्थ गॉड से प्रार्थना करने का अधिकार है। हर साल कितने बच्चे पैदा होते हैं? राजवीर तुरंत अंडरस्टैंडिंग गए कि खजाने के नक्शे बेचने वाले ये लोग उन लोगों के बराबर थे जो एक मंदिर के एंट्री गेट पर प्रा इंडिया वस्तुएँ और बुद्ध की मूर्तियाँ बेचते थे। ज़्यादातर लोग जानते थे कि वे नकली थे, लेकिन फिर भी उन्हें उम्मीद थी कि वे भाग्य ऐड हो सकते हैं। दुर्भाग्य से, हम प्लेस नहीं हैं। अगर हम प्रणाम करें तो भी यह बेकार है। अन्य है अपनी किस्मत आजमाने के लिए खजाने का नक्शा हासिल करना बुरा नहीं होगा, एन शेंग ने कहा। हो सकता है कि ऐसा न हो। हालाँकि हम प्लेस नहीं है, इसको बहुत पॉसिबिलिटी है कि अगर अर्थ गॉड हमारे अच्छे चरित्र की सराहना करते हैं तो वे हमें खजाने का नक्शा देंगे, राजवीर ने मुस्कराते हुए कहा। बालक, आप निश्चित रूप से आशावादी हैं। इस तरह के असच सपने देखने के बजाय, तुम अपनी किस्मत आजमाने के लिए मुझसे दो खजाने के नक्शे क्यों नहीं खरीद लेते? खजाने के नक्शे बेचने वाले एक बूढ़े व्यक्ति ने मुस्कराते हुए कहा, आपसे एक खजाना नक्शा खरीदना, हम अर्थ गॉड को भी प्रणाम कर सकते हैं। राजवीर ने अपना सिर हिलाया और अर्थ मंदिर की ओर चल दिया। लड़का, फिर से देख लो। शायद मेरा खजाना नक्शा अर्थ गॉड की तुलना में सा सी एच एच में अधिक यूज़ है, ज्येष्ठ ने हार नहीं मानी और राजवीर को वापस पकड़ लिया।
ज्येष्ठ को देखते ही राजवीर की एक्सप्रेशन थोड़ी बदल गई। उनकी प्रतिक्रिया बेहद तेज है, यहाँ तक एक पौराणिक एलियम भी राजवीर को छूने में एबल नहीं होगा, एक बुज़ुर्ग की बात तो दूर। राजवीर को प्रतिक्रिया करने से रोकते हुए बुज़ुर्ग के प्रतीत होने वाले आकस्मिक रसाक्षी ने उसकी बांह पकड़ ली है, यह निश्चित ही असामान्य है। हालाँकि राजवीर को बड़े के बारे में कुछ खास नहीं लगा। खतरे को भांपने की उनकी कैपेसिटी, जिसे उन्होंने टाइम के साथ सुधार लिया है, काम नहीं आई। जितना अधिक राजवीर ने बड़े को देखा, उतना ही उसे लगा जैसे उसने उसे पहले कहीं देखा है, हालाँकि उनके रूप अलग थे, लेकिन उनकी आई बहुत परिचित है। ये आँखें ये आँखें, जिंग डाओक्सियन, इसमें कोई गलती नहीं है, ये जिंग डाओक्सियन की आँखें हैं। राजवीर अप्रॉक्स रो पड़े। चैप्टर 771 जिंग डॉक्सियन से दोबारा मिलना ट्रांसलेटर सी के टैलन। ऐसा लग रहा था कि राजवीर के रोंगटे खड़े हो गए थे और वह बुरे आदमी की पकड़ से बचने के लिए अपनी पावर बटोरने की कोशिश कर रहा है। एक शिंग को भी फील हुआ कि कुछ गड़बड़ है क्योंकि वह किसी भी टाइम हमला करने के लिए तैयार बुरे व्यक्ति को गौर से देख रहा है। राजवीर के शौक के लिए बुज़ुर्ग ने अपना हाथ छुड़ाया और लकड़ी की पट्टिका के शेप में एक खजाने का नक्शा उठाया। उसने इसे राजवीर को सौंप दिया और मुस्कराते हुए कहा, लाड, यह खजाना नक्शा घर पर है। इसे खोदो और देखो। अगर आप खजाना खोद सकते हैं तो मुझसे खजाने के नक्शे खरीदने में देर नहीं लगेगी। राजवीर ने बूढ़े आदमी को देखा और उसे नाप लिया, लेकिन उसकी आँखों के अलावा बूढ़े आदमी के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं था जो जिंग डाओक्सियन जैसा दिखता हो। वह एसेंस एनर्जी के उतार चढ़ाव और विपुल लाइफ एनर्जी को महसूस भी नहीं कर सकता था जो एक कल्टीवेटर के पास होनी चाहिए। अगर बूढ़े व्यक्ति ने उसे नहीं पकड़ा होता तो राजवीर ने कल्पना की होती कि वह एक प्राइमरी जीनो व्यक्ति है। मेरे जैसे बूढ़े व्यक्ति के साथ समारोह में खड़े होने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको खुदाई करें। कौन जानता है, आप एक इमॉर्टल खजाना खोदने में एबल हो सकते हैं। हालाँकि, हर कोई इस इमॉर्टल खजाने को नहीं ले सकता। लॉस्ट इमोर्टल आर्ट के बिना, मुझे डर है कि तुम वापस नहीं लौट पाओगे, बूढ़े आदमी ने राजवीर के हाथ में खजाने का नक्शा थमा दिया। जब राजवीर ने यह सुना तो उसने महसूस किया कि उसके सामने बूढ़ा आदमी जिंग डॉक्सियन है अन्य है, वह लॉस्ट इमोर्टल शब्द क्यों कहता। यंग मास्टर वेन, एक शेंग राजवीर की तरफ़ चला गया, लेकिन उसकी आई अभी भी स्टाल के पीछे बैठे बूढ़े आदमी को घूर रही है। राजवीर पूरी तरह से खजाने का नक्शा नहीं लेना चाहते थे, लेकिन वह इससे बचने में असफल रहे। खजाने का नक्शा उसके हाथ में भरा हुआ था क्योंकि उसने इसे बंद कर दिया है। राजवीर की एसेंस एनर्जी किसी भी क्षण प्रस्फुटित होने के लिए तैयार है। बूढ़े ने धीरे से अपना सामान पैक किया और स्टॉल पर रखा सब कुछ एक बैग में रख दिया। फिर वह उठा और चला गया। चलते चलते उसने अपना सिर हिलाया और आह भरी। इस दुनिया में ज़िंदा रहना हार्ड और हार्ड होता जा रहा है। यंग मास्टर वेन, क्या आप उस बूढ़े व्यक्ति को जानते हैं?
एक शेंग मदद नहीं कर सका, लेकिन उसने पूछा कि जब उसने देखा कि राजवीर अभी भी बूढ़े व्यक्ति की पीठ को घूर रहा है जबकि वह आधी गली चल चुका है। मुझे संदेह है कि वह जिंग डाओक्सियन है, राजवीर फुसफुसाया। यह सुनते ही शेंग का बॉडी कांपने लगा। उन्होंने अबिलीव में कहा, आप जिंग डाओक्सियन को जानते हैं। मैं उनसे एक बार मिल चुका हूँ। हालाँकि वह उस टाइम अलग दिखते थे, मुझे लगता है कि यह उन्हें होना चाहिए। राजवीर कुछ हिचकिचा रहा है, अनिश्चित था कि क्या उसे उसका पीछा करना चाहिए। राजवीर सच में लॉस्ट इमोर्टल सूत्र का पता लगाना चाहते थे, लेकिन उनके सामने जो व्यक्ति था वह फेडरेशन के इतिहास में सबसे प्रसिद्ध शैतान है। फेडरेशन के स्टार्टिंग दौर में कई शैतान सामने आए थे और बाद में सभी तरह के शैतान सामने आए थे, जैसे कि जैक एंड कंपनी। हालाँकि हो सकता है कि उन्होंने जिंग डाओक्सियन से अधिक लोगों को मार डाला हो, लेकिन उनमें से कोई भी जिंग डाओक्सियन जितना प्रसिद्ध नहीं है। राजवीर अच्छी तरह से जानता था कि जिंग डाओक्सियन कितना भयानक है। लॉर्ड अल्कोहल और जिया जियुहुआंग चतुर बूढ़े थे, लेकिन उन्हें जिंग डाओक्सियन ने खिलवाड़ किया है। भले ही राजवीर के पास अफेक्टेड उपलब्धियाँ थीं, लेकिन उन्होंने ऐसे व्यक्ति को कम आंकने की हिम्मत नहीं की। इससे पहले राजवीर ने जिंग डाओक्सियन की गुप्त रूप से जाँच की है, लेकिन उसे जो जानकारी मिली वह बहुत सीमित है। वह केवल इतना जानता था कि जिंग डाओक्सियन डायमेंशनल जोन में गंभीर रूप से घायल हो गया था और अप्रॉक्स अपंग हो गया है, इसलिए ब्यूरो ने उसका पीछा करने का चांस लिया है। फिर भी विशेष निरीक्षक ब्यूरो का पीछा विफल रहा। वे अपंग जिंग डाओक्सियन को पकड़ने में विफल रहे। राजवीर ने उस टाइम के टाइम पर जिंग डाओक्सियन का सामना किया था और लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र हासिल किया है। दांत पीसते हुए राजवीर उठा और उसका पीछा करने लगा। हालाँकि जिंग डाओक्सियन भयानक है, लेकिन उससे बचना कोई विकल्प नहीं है। कुछ बातों का जवाब केवल जिंग डाओक्सियन ही दे सकते थे। एक शेंग ने राजवीर का पीछा किया, लेकिन जब उन्होंने उस मोड़ को लिया जो बूढ़े ने लिया है तो उन्होंने महसूस किया कि बूढ़े का कोई निशान नहीं है। यह ऐसा था जैसे वह पतली हवा में गायब हो गया हो। राजवीर ने बूढ़े व्यक्ति की निगरानी के लिए ट्रुथ लिसनर का यूज करना कंटिन्यू रखा, लेकिन वह यह पता लगाने में असफल रहा कि वह कैसे गायब हो गया। यह ऐसा था जैसे उसने टेलीपोर्ट किया हो। अपने आसपास खोजने और बूढ़े आदमी का कोई निशान नहीं मिलने के बाद राजवीर का दिल हिल गया जब उसने अपने हाथ में खजाने का नक्शा देखा। उसने देखा कि खजाने का नक्शा एक लकड़ी की पट्टिका है। लकड़ी की पट्टिका के सामने एक प्राइमरी जीनो नक्शा है और उसके पीछे एक टाइम है। यह स्पष्ट था कि यह अभी लिखा गया है। ऐसा लगता है कि यह सा सी एच एच में जिंग डाओक्सियन हो सकता है। यंग मास्टर वेन, क्या आप जा रहे हैं? खजाने के नक्शे पर टाइम देखते हुए एक शेंग ने पूछा। मेरे कुछ क्वेश्चंस हैं जिनका जवाब केवल जिंग डॉक्सियन ही दे सकते हैं। राजवीर ने खजाने का नक्शायन शेंग को सौंप दिया। मुझे देखने में मदद करें। इस मानचित्र पर प्लेस कहाँ पॉइंट है? यह अर्थ मंदिर के सामने है। टाइम को प्लेस सामान्य टाइम में परिवर्तित करते हुए यह सुबह के साढ़े तीन बजे होना चाहिए, एक शेंग ने कुछ देर देखने के बाद कहा।
ठीक है, चलो रात तक इंतज़ार करते हैं, राजवीर ने कहा। यंग मास्टर वेन, पहले आराम करने के लिए जगह ढूंढो। मैं कुछ तैयारी करूँगा, एन शेंग ने कहा। राजवीर अर्थ गॉड को सम्मान देने के लिए अर्थ मंदिर जाने के मूड में नहीं थे। उसे सिटी में एक सराय मिली और वह रात होने की प्रतीक्षा में वहाँ ठहर गया। एक शेंग सुबह तीन बजे तक वापस नहीं आया। जब वे वापस लौटे तो उन्होंने राजवीर से कहा, टाइम बहुत कम है, मैंने कुछ तैयारी करने की पूरी कोशिश की। हालाँकि, अगर दूसरी पार्टी सा सी एच एच में जिंग डाउक्सियन है तो मेरी तैयारी बहुत काम की नहीं हो सकती है। यंग मास्टर, आपको सावधान रहना होगा। राजवीर ने सिर हिलाया और एक शब्द भी नहीं कहा। यह देखते हुए कि अब टाइम आ गया है, राजवीर एनशेंग के साथ अर्थ मंदिर की ओर चल पड़ा। अर्थ मंदिर के सामने स्वाभाविक रूप से दिन की तरह जिनाई की एबिलिटी नहीं है, आसपास कोई नहीं है, लेकिन उसी जगह पर बुज़ुर्ग ने अपना ठेला लगा रखा है। मैंने जो सर्विलांस कंपेनियन बीस्ट स्थापित किया है, वह काम नहीं कर रहा है। जब उसने अर्थ मंदिर में प्रवेश किया तो मैंने ध्यान भी नहीं दिया, एक शेंग ने राजवीर से फुसफुसाया। यह ठीक है, राजवीर ने बड़े की ओर चलने से पहले अपना सिर थोड़ा हिलाया। जैसे ही वह बड़े की ओर चला, राजवीर ने स्लॉथरल लाइफ सोल को भी सक्रिय कर दिया। उसी टाइम उसने अपने साथी जानवरों को बुलाने की तैयारी की। जब तक कुछ भी गलत होता, वो तुरंत अपनी पूरी पावर से हमला कर देता। आखिर तुम आए, बुज़ुर्ग ने मुस्कराते हुए कहा। जब से तुम मुझे ढूँढने आए हो, छिपाने की क्या बात है, राजवीर ने बड़े की ओर चलते हुए कहा। बड़े ने कोई टिप्पणी नहीं की जैसे वह किसी खजाने की तारीफ़ कर रहा हो। उसने राजवीर का शेप लिया और कहा, मैंने पूरी ट्रहन से सोचा था कि तुम मर जाओगे। यहाँ तक अगर तुम मर नहीं गए तो तुम्हें अब पागल होना चाहिए। हालाँकि, न केवल आप मरे हुए या पागल नहीं हैं, बल्कि आप बहुत अच्छी तरह से जी रहे हैं। खोया हुआ इमॉर्टल सूत्र के कारण, राजवीर ने पूछा। यही वह प्रॉब्लम थी जिसका वह पता लगाना चाहते थे। उन्हें लॉस्ट इमोर्टल सूत्र की उत्पत्ति के बारे में नहीं पता है। अब, वह पूरी ट्रहन से निश्चित था कि उसके सामने बड़ा जिंग डाओक्सियन है। सही बात है, जिंग डाओक्सियन ने सिर हिलाया और कहा, उस टाइम मैंने तुम्हें अपनी आँखों को भाता हुआ पाया। मैं पूरी ट्रहन से आपको स्काईफाइन ट्रीटीज देना चाहता है जिस पर मैंने मज़े के लिए शोध किया है, लेकिन मेरे शौक के लिए आपने सा सी एच एच में मुझे एक्सेप्ट करने का साहस किया। इस दुनिया में कोई भी मुझे एक्सेप्ट नहीं कर सकता। अगर वे करते भी हैं तो उन्हें इसको कीमत चुकानी पड़ेगी। इसलिए मैंने आपको खोया इमॉर्टल सूत्र दिया। सच में, खोया हुआ इमॉर्टल सूत्र आपसे पहले कई बार मालिकों को बदल चुका है, हर मालिक या तो मर गया या पागल हो गया। यहाँ तक मुझे भी इसके से प्रताड़ित किया गया। अगर यह सूत्र नहीं होता तो मुझे डायमेंशनल जोन में भारी नुकसान नहीं उठाना पड़ता।
चैप्टर 772 आपका लाइफ मेरा है ट्रांसलेटर सीके टैलन। राजवीर का जिंग डॉक्सियन को बाधित करने का कोई इरादा नहीं था क्योंकि वह लगातार सुन रहा है। उस टाइम मैं बहुत अधिक घायल हो गया था और मेरे जेडाटर साथी जानवर मर गए थे। मैं लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र की पावर से भी अफेक्ट है, अगर यह कंटिन्यू रहता तो शायद मैं सा सी एच एच में लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र से पागल हो गया होता। उस टाइम मेरा आपसे सामना हुआ और आपने मुझे बुरे मूड में छोड़ दिया। इसलिए मैंने खोया हुआ इमॉर्टल सूत्र आप तक पहुँचाने के लिए एक विधि का यूज़ किया। यह आपको खत्म कर सकता है और मेरा बोझ कम कर सकता है। यह एक तीर से दो हंट कर रहा है। इसके साथ ही जिंग डॉक्सियन ने राजवीर को देखा और पूछा, मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि तुम लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र में महारत हासिल करोगे। लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र के कई मालिक रहे हैं और हालाँकि वे सभी अद्वितीय कुलीन वर्ग नहीं हैं, वे सभी अपनी अद्भुत विशेषताओं के साथ उत्कृष्ट लोग हैं। हालाँकि आप इतने सारे लोगों के एबल न होने के बावजूद लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र में महारत हासिल करने में कामयाब रहे। मैं सा सी एच एच में जानना चाहता हूँ कि आप उनसे कैसे बेहतर हैं और आप मुझसे कैसे बेहतर हैं। अगर एक सामान्य सत्रह ईयर स्टूडेंट जिंग डॉक्सियन के शब्दों को सुनता तो वे निश्चित रूप से प्रसन्न होते। यहाँ तक जिंग डाउक्सियन जैसे शैतान ने भी एक्सेप्ट किया कि वह उससे कमतर है, वह कितना गौरवैद था। दुर्भाग्य से राजवीर ने ऐसा नहीं सोचा। उसने लॉर्ड अल्कोहल की मौत देखी थी और जानता था कि जिया जियुहुआंग इतना पागल है, इसका कारण जिंग डॉक्सियन है। राजवीर को संदेह था कि जिंग डाउक्सियन ने उसे उसी कारण से लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र दिया है। मुझे नहीं लगता कि लॉस्ट इमॉर्टल सूत्र के बारे में कुछ खास है। मैंने केवल इसको कल्टिवेशन करके इसमें महारत हासिल की, राजवीर ने ठीक तरह से आंसर दिया। यह आंसर ठीक तरह से जिंग डाउक्सियन को संतुष्ट करने के लिए पूरी तरह नहीं है, वह हड़बड़ी में नहीं था और उसने धीरे से कहा, हम सौदा क्यों नहीं करते? एक क्वेश्चन का आंसर दो और मैं एक का आंसर दूँगा। तुम क्या सोचते हो? मेरे पास आपके लिए कोई क्वेश्चंस नहीं है, राजवीर ने कहा। क्या तुम नहीं जानना चाहते कि दुनिया ऐसी क्यों हो गई है? दूसरा डायमेंशन किस प्रकार का प्लेस है? आपकी टीचर वांग मिंग रुपीज कैसी है? खोया हुआ इमॉर्टल सूत्र कहाँ से आया? जिंग डाउक्सियन ने कुछ क्वेश्चंस पेश किए जो राजवीर जानना चाहते थे। मैं तुम्हें हराने के बाद स्वाभाविक रूप से इन क्वेश्चंस का जवाब जान लूँगा, राजवीर ने अचानक कुछ सोचा। इस बात की परवाह किए बिना कि लॉस्ट इमोर्टल सूत्र जानबूझकर उन्हें जिंग डाउक्सियन से दिया गया है, वे कम से कम एक बात की पुष्टि कर सकते थे। जिंग डाउक्सियन अपनी साधना की प्रक्रिया या परिणाम जानना चाहते थे। लॉर्ड अल्कोहल और जिया जियुहुआंग की तरह जिंग डॉक्सियन ने शायद उन्हें एक प्रायोगिक विषय के रूप में माना होगा। चूँकि वह एक प्रायोगिक विषय है, इस बात की परवाह किए बिना कि प्रयोग सफल हुआ या असफल, जिंग डॉक्सियन शायद प्रयोग फिनिश होने से पहले उसे मरना नहीं चाहेगा। चूँकि जिंग डॉक्सियन नहीं चाहता था कि उसकी मरे हुए यू हो तो उसे इतनी हिचक क्यों होनी चाहिए? राजवीर यह भी जानना चाहते थे कि पौराणिक शैतान के पास अभी भी कितनी पावर है।
ऐसा लग रहा था कि जिंग डाओक्सियन राजवीर के विचारों को अंडरस्टैंडिंग रहे थे और उन्होंने उदासीनता से कहा, क्या आपको लगता है कि आप मेरे सामने सिर्फ़ इसलिए गुस्ताखी कर सकते हैं क्योंकि मैं आपको मारना नहीं चाहता? यही तो मुझे लगता है, राजवीर ने अपने विचार नहीं छिपाए। हाँ हाँ तुम सही हो। मैं सा सी एच एच में अब तुम्हें मारना नहीं चाहता क्योंकि तुमने मुझे कुछ दिलचस्प पॉसिबिलिटी दिखाई है। तुम्हें मारने की तुलना में, मैं आंसर देखने के लिए अधिक इच्छुक हूँ। अप्रत्याशित रूप से, जिंग डॉक्सियन ने एक्सेप्ट किया था कि वह राजवीर को नहीं मारेगा। हालाँकि, जिंग डॉक्सियन ने विषय बदल दिया और ठंडेपन से कहा, हालाँकि मैं तुम्हें नहीं मारूँगा, मैं तुम्हें बंद कर सकता हूँ और धीरे धीरे तुम्हारा स्टडी कर सकता हूँ। अच्छा यही होगा कि आप कोई भी कदम उठाने से पहले सावधानी से विचार कर लें। मैंने इसके माध्यम से सोचा है। इससे पहले मैं तुम्हें टुकड़े टुकड़े कर दूँगा, राजवीर ने अपनी कृपान खींचते हुए और उसे काटते हुए कहा। ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल अनबिलीवेबल रूप से तेज है, लेकिन यह राजवीर का तुरुप का इक्का नहीं है। उसी टाइम उसने हमला किया, महान पावर वज्रबेल और बेहेमोथ उसके बगल में दिखाई दिए। एक ने सोल सेपरेशन बेल का इस्तेमाल किया, जबकि दूसरे ने एब्सोल्यूट स्ट्रेंथ का इस्तेमाल किया। और यह अभी भी राजवीर का संयम का रूप है। असली ट्रंप कार्ड उनके शिष्यों में है। टॉर्च ड्रैगन का आईना जगमगा उठा जब वह ब्राइट टॉर्च विजन वर्ल्ड को सक्रिय करने के लिए तैयार हो गया। हम फिर मिलेंगे। याद रखें, आपका लाइफ मेरा है। जिंग डाओक्सियन ने राजवीर को अपनी आँखों में एक अजीब नज़र से देखा क्योंकि उसकी आकृति अचानक अंडरग्राउंड हो गई है। यहाँ तक ज़मीन पर मौजूद चीज़ें भी उसके साथ अंडरग्राउंड हो गईं और तुरंत गायब हो गईं। अर्थ पलायन। जैसे ही राजवीर की भौहें तन गईं, जैसे ही उसका कृपाण बीम ज़मीन से टकराया, एक गहरी खड्ड छोड़ गया। हालाँकि उसे जिंग डाओक्सियन का कोई संकेत नहीं दिखाई दिया। सत्य श्रोता को उसकी सीमा तक धकेलते हुए उसे जिंग डाओक्सियन का कोई संकेत नहीं मिला। यंग मास्टर वेन, शायद मैं उसे ट्रैक कर सकता हूँ। दिन के टाइम पर मैं पहले से ही ज़मीन पर एक विशेष गंध के साथ मिश्रित पानी बिखेर चुका हूँ। पानी सूख गया है, लेकिन ज़मीन में गंध बनी हुई है। जिंग डाओक्सियन पहले से ही इस गंध से दागदार है। मैं कोशिश कर सकता हूँ और देख सकता हूँ कि क्या मैं उसे ट्रैक कर सकता हूँ, एनशिंग ने कहा। तो जल्दी से कोशिश करो, राजवीर बहुत खुश हुआ। उन्हें संदेह था कि जिंग डाओक्सियन की चोटें पूरी तरह से ठीक नहीं हुई हैं। शायद अब मौका है। एक शेंग ने एक अजीब सा जानवर बुलाया। यह चूहे जैसा दिखता है, लेकिन यह चूहे से कहीं ज़्यादा मोटा है। वह गेंद की तरह मोटा था और उसकी आँखें नहीं है। हालाँकि इसको नाक पर कई मीट एंटीना थे। प्राइमरी एलियन गंध को सूंघ नहीं सकते। गंध की अत्यंत इवॉल्व भावना वाले केवल साथी जानवर ही इसका पता लगा सकते हैं। जैसे ही एन शिंग ने बात की, उसने कंपेनियन बीस्ट को अर्थ मंदिर छोड़ने और आसपास के एरिया की खोज करने के लिए कहा, इस उम्मीद में कि जिंग डाओक्सियन पीछे छोड़ गया है। हालाँकि पूरे सिटी और उसके आसपास की खोज के बाद वह कुछ भी नहीं मिला। यह अज्ञात था कि क्या जिंग डाओक्सियन का अर्थ एस्केप बहुत पावर्ड है जिससे वह 50 किलोमीटर से अधिक दूर भागने की अनुमति देता है या अगर उसने ज़मीन में मौजूद गंध को नहीं छुआ है।
फेडरेशन में नंबर एक शैतान की एक्सपेक्टेशन के हिसाब से। यह कोई शौक नहीं है कि फेडरेशन से इतने लंबे टाइम तक पीछा किए जाने के बावजूद वह अभी भी लापरवाह हो सकता है। मैंने टाइम से पहले बहुत सारी तैयारियाँ की हैं, लेकिन उनमें से कोई भी काम नहीं आई। यंग मास्टर वेन, आपको अब विशेष रूप से सावधान रहना होगा कि आप ऐसे व्यक्ति से लक्षित हैं, एन शेंग ने भारी एक्सप्रेशन के साथ कहा। राजवीर ने सिर हिलाया। मैं सावधान रहूँगा। राजवीर और एन शेंग अब सिटी में रहने की हिम्मत नहीं कर रहे थे और सीधे लुआंग के लिए रवाना हो गए। वे बिल्कुल नहीं रुके। हालाँकि, उस घटना के बाद जिंग डाओक्सियन फिर से एक्सप्रेस नहीं हुए। ट्रैवल बहुत सुचारू रूप से निकली। लुआंग लौटने के बाद एन शेंग की तनावग्रस्त नसों में थोड़ा आराम आया। यंग मास्टर वेन, यह सबसे अच्छा है कि तुम स्कूल नहीं लौटो। मैं तुम्हारे रहने की व्यवस्था कर दूँगा। यह अर्थ एस्केप के ज़रिए किसी भी एंट्री को ब्लॉक कर सकता है। राजवीर ने अपना सिर हिलाया और कहा, मेरे लिए हमेशा के लिए छिपना इम्पॉसिबल है। इसके अलावा, जिंग डाओक्सियन शायद मुझे छूने में एबल न हो। एन शेंग के नेक इरादों को खारिज करने के बाद राजवीर स्कूल लौट आया। मृग और चूजा उस इमारत में लौट आए जिसमें वे रहने के अभ्यस्त थे, बहुत सहज दिखाई दे रहे थे। मृग और चूजे के ऊपर नज़र रखने के साथ जिंग डॉक्सियन के लिए चुपके से कार्रवाई करना आसान नहीं होगा। कैंपस में लौटने के तीन दिन बाद जिंग डॉक्सियन का कोई निशान नहीं है। इसके बजाय ली मोबाई फिर से उसकी तलाश में आए, यह उम्मीद करते हुए कि राजवीर एक गार्जियन को अनुबंधित करने का कोशिश करने के लिए उसके साथ दक्षिण ज़िले की ट्रैवल कर सकते हैं। क्या आपको यकीन है कि गार्जियन अभी भी वहाँ है? राजवीर ने ली मोबाई से पूछा। ऐसा इसलिए था क्योंकि उन्हें हमेशा संदेह था कि गार्जियन ली मोबाई का उल्लेख जिया लिचुआन का ब्लैक जेड गार्जियन है। Chapter 773 Fool River Translator CK Talon तुमने क्यों पूछा? ली मोबाई एक बुद्धिमान व्यक्ति थे। राजवीर का क्वेश्चन सुनकर उसके मन में तुरंत कुछ अशुभ विचार आए। मैंने सुना है कि डुगुजी, झांग चुनकियू और कंपनी ने दक्षिण ज़िले में कहीं गार्जियन कोकून की खोज की है। इसके अलावा उन्होंने इसे सफलतापूर्वक अनुबंधित कर लिया है, राजवीर ने आधा सच कहा। यह सुनकर ली मोबाई ने राहत की सांस ली। मुझे पता है कि आपने अभी क्या उल्लेख किया है। दोनों एक जगह नहीं है। अब तक किसी ने भी उस प्लेस पर प्रवेश नहीं किया है जिसे मैंने खोजा है। यह बेहद खतरनाक डायमेंशनल जोन से घिरा हुआ है। सबसे प्रसिद्ध डायमेंशनल जोन को नो रिटर्न की घाटी कहा जाता है। यहाँ तक डुगू परिवार भी इसमें घुसने की हिम्मत नहीं करता। उसके बाद मैं केवल संयोग से गार्जियन के कोकून को देखने में कामयाब रहा। दूसरों के इसे देखने की पॉसिबिलिटी बेहद कम है। सच कहूँ तो राजवीर कुछ ललचा गया है, बहुत कम अभिभावक थे और जिन दो अभिभावकों के संपर्क में वह आ सकता है वे बहुत पावर थे। वह उनके लिए बहुत कुछ नहीं कर सकता है। अगर राजवीर के धीरे धीरे इवॉल्व होने का टाइम है तो उन्हें मारने से पहले यह केवल कुछ टाइम की बात है। हालाँकि अब जब जिंग डाओक्सियन उसके दरवाजे पर दस्तक देने आया है, राजवीर ने दबाव महसूस किया।
जैसा कि जिया जियुहुआंग ने कहा है, अगर कोई पौराणिक अवस्था में प्रवेश नहीं करता है तो वे फाइनली नश्वर थे। चूँकि उनकी नींव बहुत कमज़ोर है, इसलिए पौराणिक प्रतिद्वंद्वी का सामना करते टाइम उन्हें आसानी से कमज़ोरी माना जा सकता है, भले ही उनके पास पौराणिक साथी जानवर हो, यह बेकार है। अंडरस्टैंडिंग के अनुसार, अगर आप एक अभिभावक को अनुबंधित नहीं कर सकते हैं तो अभिभावक मेरा होगा, है ना? राजवीर ने ली मोबाई से कहा। बेशक, खुश सहयोग। ली मोबाई मुस्कुराए और अपना हाथ बढ़ाया। राजवीर ने अपना हाथ बढ़ाया और एक अंडरस्टैंडिंग पर पहुंचकर ली मोबाई से हाथ मिलाया। इस तरह के अंडरस्टैंडिंग को काले और व्हाइट रंग में लिखना बेकार है, इसलिए अनुबंध पर ऑटोग्राफ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप कब सेट कर सकते हैं? ली मोबाई ने राजवीर से पूछा। कभी भी, राजवीर ने आंसर दिया। अपना सामान बाँध लो, हम आज रात रवाना होंगे। दक्षिण ज़िले में पहुँचने के बाद हमें मोंग हसत की ट्रैवल करनी होगी और मदद के लिए गु नाम के एक मित्र को ढूंढना होगा। उसके नेतृत्व में हम सुरक्षित रूप से नो रिटर्न की घाटी तक पहुँच सकते हैं, ली मोबाई ने कहा। क्या कोई परेशानी है जिसे हम रास्ते में हल नहीं कर सकते? राजवीर ने भौहें चढ़ाकर पूछा। ली मोबाई ने कहा, दक्षिण जिला अन्य जिलों से बहुत अलग है। अन्य ज़िले ज़्यादातर बड़े और मज़बूत का सम्मान करते हैं। हालाँकि दक्षिण ज़िले में कई लघु और दुष्ट डायमेंशन जीव हैं। यहाँ तक कुछ प्लेस ऐसे भी हैं जहाँ छोटे किंग हैं। एक डायमेंशन एलियम जितना छोटा होता है, उसकी विनाशकारी पावर उतनी ही अधिक होती है। रैंकिंग पर फेरी अंडरिंग गू की तरह। यह केवल एक चींटी के शेप का है, लेकिन इसको विनाशकारी पावर रैंकिंग के किसी भी डायमेंशन एलियम से कमज़ोर नहीं है। दक्षिण ज़िले में कई दुष्ट और सूक्ष्म शेप के जीव हैं। अगर कोई प्ले स्टेटस से परिचित नहीं है तो वे यह भी नहीं जान पाएँगे कि उनकी मरे हुए यू कैसे हुई। हालाँकि मैं इसके बारे में थोड़ा बहुत जानता हूँ, मैं फाइनली प्लेस नहीं हूँ। प्लेस गाइड का होना ज़्यादा सुरक्षित है। ठीक है, राजवीर ने सिर हिलाया और पूछा, क्या आप जानते हैं कि ली हुआन दक्षिण ज़िले में गए थे? इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह कहाँ जाता है, यह कहकर ली मोबाइल चली गई। राजवीर तैयारी करने के लिए वापस गया और अपने दोस्तों को सूचित किया कि वह दक्षिण ज़िले की ओर जा रहा है। शाम को राजवीर ली मोबाई के साथ मुंग हसत के लिए रवाना हुआ। ली मोबाई अपने साथ दो और लोगों को लेकर आए। उनमें से एक तितली थी जिसे राजवीर ने पहले देखा है, दूसरा गूँगा है, उसका नाम मूक है। वे दोनों ली मोबाई के भोजन और रास्ते में रहने के लिए जिम्मेदार थे, जैसे कि वे नौकर हों। राजवीर अभी भी ली मोबाई से सावधान है, रास्ते में उसने पहरेदारी की, लेकिन कुछ नहीं हुआ। चूँकि मोंग हसत के लिए उड़ानें अब पॉसिबल नहीं थी, इसलिए आगे बढ़ना आसान नहीं है। डायमेंशन तूफानों के बाद तो सफ़र और भी मुश्किल हो गया है।
शुक्र है, म्यूट, जो जंगल के रास्ते से बहुत परिचित थे, ने रास्ता दिखाया। रास्ते में वे पहाड़ों पर चढ़े और चोटियों को पार किया। यह सब उसके आगे स्काउट करने के लिए धन्यवाद था कि वे ज़्यादातर खतरों से बचने में एबल थे। कभी कभी वे ब्रेक आउट प्राणियों का सामना करते थे जो आसानी से भेजे जाते थे। मोन हसत इन दिनों भूमि पर एक अकेले द्वीप के बराबर है, इस प्लेस पर बहुत कम लोग पहुँच पाते थे। केवल आसपास के मूल निवासी और गु परिवार जैसे लोग जो मोन हसत में खुद को इवॉल्व करना चाहते थे, वे यहाँ रहना कंटिन्यू रखेंगे। सड़कों पर साधु के वेश धारण किए अनेक स्त्री पुरुष थे। पुरुषों के वस्त्र बैंगनी लाल थे, जबकि महिलाओं के गुलाबी थे। प्लेस लोग पूरी तरह से बौद्ध धर्म को मानते थे। डायमेंशन तूफानों के बाद बिलीव और भी इंपॉर्टेंट हो गया। चाहे वह स्वदेशी या बाहरी परिवार हो, जब तक वे लोग थे जो मोन हसत में बस गए थे, वे बौद्ध धर्म को मानते थे। अन्य है उनके लिए प्लेस सोसाइटी में एकीकृत होना मुश्किल होगा। ली मोबाई जिस दोस्त की तलाश कर रहे थे, उसका नाम गु शानशुई है, हालाँकि वह एक भिक्षु नहीं है, वह एक बौद्ध है। हालाँकि राजवीर ने देखा कि उसने कई जंजीरें पहन रखी है, वे मोन हसत से कुछ नहीं दिखते थे। इसके बजाय वे शाओ सी से हासिल बुद्ध पट्टिकाओं की तरह लग रहे थे। बुद्ध पट्टिकाओं के अलावा गु शानशुई के बॉडी पर कई टैटू थे। टैटू ठीक तरह से साथी जानवरों से नहीं बनाए गए थे, बल्कि इंसान निर्मित थे। ली, मेरे दोस्त, मुझे डर है कि नो रिटर्न की घाटी में जाने का कोई और रास्ता नहीं है, गु शानशुई ने कहा। मास्टर गु, क्या हुआ? ली मोबाई को पता था कि अवश्य ही कुछ हुआ होगा। अन्य है गु शानशुई के व्यक्तित्व के साथ, जब तक वह सहमत थे, नो रिटर्न की घाटी की ट्रैवल कितनी भी खतरनाक क्यों न हो, वह अभी भी ट्रैवल करेंगे। नो रिटर्न की घाटी में जाने का एक ही रास्ता है, फ्लावर रिवर। हालाँकि वहाँ एक बड़े पैमाने पर ब्रेकआउट है। पहले से ही बहुत से लोग हैं जो फ्लावर रिवर का यूज करके मोन हसत और चांग राय के बीच ट्रैवल करना चाहते हैं। फूल रिवर में प्रवेश करने के बाद उन्हें दोबारा नहीं देखा गया। उनमें महाकाव्य विशेषज्ञों की कोई कमी नहीं है, गु शानशुई ने स्टेटस के बारे में एक्सपेंशन से बताया। फ्लावर रिवर सच में एक सच रिवर नहीं है, इसके बजाय डायमेंशन तूफानों के बाद चांग राय और मोन हसत के बीच एक बड़े एरिया में एक प्रकार का फूल दिखाई दिया। यह फूल बड़ी अमाउंट में बढ़ता है जिससे एक अंतहीन रिवर बन जाती है, इसलिए प्लेस लोगों से इसे फ्लावर रिवर कहा जाता है। डायमेंशन एरिया के कारण मोन हसत और चांग राय के बीच परिवहन पूरी तरह से काट दिया गया है, केवल फ्लावर रिवर के माध्यम से चलकर ही सभी डायमेंशन एरिया से बचा जा सकता है। हालाँकि पिछले डेढ़ महीने में फ्लावर रिवर में एक चीज आ गई है, फ्लावर रिवर में प्रवेश करने वाले कई लोग गायब हो गए। किसी की दोबारा फ्लावर रिवर में प्रवेश करने की हिम्मत नहीं हुई। पहले गो परिवार के एक महाकाव्य विशेषज्ञ ने लोगों को फ्लावर रिवर में लाया है, लेकिन उनकी कोई खबर नहीं है। गु परिवार से जांच के लिए भेजे गए लोग लापता हो गए थे, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिला। क्या हमें नो रिटर्न की घाटी में जाने के लिए फूल रिवर को लेना होगा? ली मोबाई ने कुछ विचार करने के बाद पूछा। वहां एक खिंचाव है जिसके लिए हमें फ्लावर रिवर का यूज करने की जरूरत है। हमें फ्लावर रिवर में कम से कम 25 किलोमीटर की ट्रैवल करनी है, गो शानशुई ने कहा।
चैप्टर 774 जेलीफिश कवक ट्रांसलेटर सीके टैलन राजवीर और ली मोबाई ने एक दूसरे को देखा। अगर वे नो रिटर्न की घाटी में जाना चाहते थे तो उन्हें फ्लावर रिवर को पार करना पड़ता है। हालाँकि, फ्लावर रिवर की स्टेटस का पता लगाने से पहले, अगर वे जल्दबाजी में प्रवेश करते हैं तो उनके मरने की पॉसिबिलिटी बहुत अधिक है। मास्टर गु, क्या आप हमें फ्लावर रिवर के किनारे देखने के लिए ले जा सकते हैं? ली मोबाई ने पूछा। कोई बात नहीं, पर मुझे माफ़ कर दो। मैं तुम्हें फ्लावर रिवर में नहीं ले जा सकता, गु शानशुई ने खुद को स्पष्ट किया। यहाँ तक अगर वे फूल रिवर तक पहुँचे तो वह निश्चित रूप से प्रवेश नहीं करेगा। ली मोबाई केवल उन्हें फ्लावर रिवर के तट पर ले जाने के लिए तैयार हो गए। वह पहले फ्लावर रिवर को देखना चाहता है। राजवीर भी फ्लावर रिवर की स्टेटस पर एक नज़र डालना चाहते थे। उसके लिए यह ट्रैवल फैसला करना आसान नहीं है, इसलिए वह खाली हाथ लौटने को तैयार नहीं है। गु शानशुई उन्हें फ्लावर रिवर तक ले गए। रास्ते में वे जंगल की पगडंडियों से गुजरे। सड़कें बिल्कुल नहीं है। गु शानशुई ने गु परिवार के दो युवा यंग को एक रास्ता खोलने के लिए आगे बढ़ाया, जबकि राजवीर और ली मोबाई ने पीछे किया। राजवीर सत्य श्रोता की कैपेसिटी का यूज़ आसपास की हर चीज़ पर नज़र रखने के लिए कर रहा है। इसके अलावा, उसने ताइसुई को चूजे में बदलने के लिए उसकी नकल करने की कैपेसिटी का यूज़ किया। ताइसुई के रूपांतरित होने के बाद, यह चूजे के बराबर दिखती है, लेकिन यह व्हाइट है। यह चूजे की तरह राजवीर के कंधे पर खड़ा है। राजवीर को डर था कि अगर मृग बाहर आया तो फिर से मुसीबत खड़ी कर देगा। इसलिए वह इस बार इसे बाहर नहीं लाया। स्कूल में परेशानी पैदा करने से रोकने के लिए उसने पहले से ही किसी शेंग से संपर्क कर लिया था ताकि वह किसी को भोजन वितरित कर सके। वम डुगू के अनुसार चूजे का रक्त फीनिक्स जैसा होना चाहिए। गो कृमियों पर इसका बहुत अच्छा निरोधक इफ़ेक्ट पड़ा। ताइसुई का भी सूक्ष्म डायमेंशन जीवों पर एक मज़बूत निरोधक इफ़ेक्ट है। यही कारण था कि राजवीर ने दक्षिण ज़िले में आने का साहस किया है। अपने गैस मास्क पर रखो, गु शानशुई ने रोका और उन्हें गैस मास्क थमा दिया। राजवीर एंड कंपनी ने गैस मास्क पहन लिए। गु शानशुई ने राजवीर के कंधे पर दो पक्षियों को देखा और कहा, अपने साथी जानवरों को दूर करो। राजवीर ने उन्हें बुलाने के बजाय उन्हें अपने बैग में रख लिया। सबसे पहले, चूजा एक साथी जानवर नहीं था जिसे वह हटा सकता है। दूसरे, ताई सुई को यह सुनिश्चित करने के लिए बाहर रहने की ज़रूरत थी कि राजवीर पर सूक्ष्म सहयोगी जानवरों से हमला नहीं किया जाएगा, इसलिए यह स्वाभाविक रूप से अस्मित नहीं किया जा सकता है। गु शानशुई ने स्वाभाविक रूप से इस सीन को देखा, लेकिन उन्होंने एक शब्द भी नहीं कहा। इसके बजाय, गु परिवार के दो नौजवान ने अपने होठों को मोड़ लिया जैसे कि वे राजवीर के कार्यों को तिरस्कार से देखते हों, लेकिन उन्होंने एक शब्द भी नहीं कहा। सब आगे बढ़ते रहे। राजवीर को जल्द ही फील हुआ कि गु शानशुई उन्हें गैस मास्क क्यों पहनना चाहते थे। यहाँ बहुत सारी फफूंद है और हर जगह इतने तैरते हुए बीजाणु थे कि यह कोहरे की तरह दिखाई देता है। ये बैक्टीरिया पूरी तरह से अर्थ के जीव थे। वे डायमेंशन तूफानों के कारण उत्परिवर्तित हो गए थे। हालाँकि वे डायमेंशन प्राणियों के लेवल तक नहीं पहुँचे थे, लेकिन अगर वे श्वसन पथ में प्रवेश कर गए तो उनके से उत्सर्जित बीजाणु इंसान बॉडी को बहुत नुकसान पहुंचाएँगे।
मुख्य प्रॉब्लम यह थी कि जब वे बॉडी के अंदर होते थे तो उनका इलाज करना मुश्किल होता है। ताइसुई स्वाभाविक रूप से इन बीजाणुओं से डरती नहीं है, इसको उन्हें ज़्यादा भूख भी नहीं है, शायद इन बीजाणुओं की ऊर्जा इतनी कम थी कि वे ताइसुई की नज़र में नहीं आए। चूजा इन बीजाणुओं से भी नहीं डरता है, कोई भी बाहरी सूक्ष्म जीव जो उसके बॉडी में प्रवेश करता है, उसके बॉडी में फीनिक्स की लपटों से परिष्कृत किया जाएगा। अन्य है फीनिक्स गू का दुश्मन नहीं होता। राजवीर ने उन दोनों को अपने बैग में रखा और बाहर नहीं आने दिया। जैसे ही समूह जंगल से गुजरा, उनके बॉडी जल्दी से धूल की परत में ढक गए। वे सा सी एच एच में बड़ी अमाउंट में बीजाणु थे। ज़मीन और मुरझाए पेड़ों पर हर जगह तरह तरह की फफूंद देखी जा सकती है। यहाँ के कई पेड़ पहले से ही मुरझा गए थे और कवक के डेवलपमेंट के लिए स्वर्ग बन गए थे। शुक्र है, यहाँ के बीजाणु ड्रैगन गेट ग्रोटो में परजीवी बीजाणुओं से कुछ अलग थे। परजीवी बीजाणु स्वतंत्र डायमेंशन जीव थे और ये बीजाणु मूल बॉडी का केवल एक हिस्सा थे। फिर भी, अगर एक अप्रस्तुत व्यक्ति इस एरिया में प्रवेश करता है और बड़ी मात्रा में बीजाणुओं को सांस में लेता है तो उनके फेफड़े और श्वसन प्रणाली बर्बाद हो जाएगी। अचानक राजवीर को फील हुआ कि उसके सामने ज़मीन पर एक लाश पड़ी है। देखने से लग रहा था कि यह प्लेस नहीं है, उसकी लाश पहले ही सड़ चुकी थी और उस पर एक अजीबोगरीब फफूंद पैदा हो रही है। लाश पर कुछ बढ़ रहा था जो अंडे के शेप की जेलीफिश जैसा दिखता है। यह पारभासी और रंगीन है, हालाँकि मशरूम सुंदर लग रहा है, इसने किसी के रोंगटे खड़े कर दिए। हिलना मत गुल्लू, एक बार देख लो, गु शानशुई ने एक नौजवान से कहा। नौजवान ने जवाब दिया और एक हथेली के शेप के काले बिच्छू साथी जानवर को बुलाया। उसने इसे धीरे धीरे लाश के पास पहुँचाया और जेलीफिश जैसे मशरूम तक रेंगने लगा। जेलीफिश जैसे मशरूम को अपनी पूंछ से मारने के लिए काले बिच्छू को ऑर्डर देने से पहले गुल्लू को गु शानशुई का सकारात्मक नोड मिला। बम चुभने के बाद मशरूम पानी से भरी गेंद की तरह फट गया। हालाँकि जो विस्फोट हुआ वह पानी नहीं है बल्कि अनगिनत पारदर्शी बीजाणु थे। वापसी, गु शानशुई ने गुल्लू और गु हे नाम के एक अन्य नौजवान को पकड़ लिया और उन्हें अपने पीछे फेंक दिया। उसने एक कदम आगे बढ़ाया और बीजाणुओं पर आग लगा दी। जब आग की लपटों ने बीजाणुओं का सामना किया तो वे फैल गए जैसे कि उन्होंने गैसोलीन का सामना किया हो। ज़्यादातर बीजाणु तुरंत नष्ट हो गए, लेकिन कुछ बीजाणु अभी भी फैल गए। गु लू और गु हे ने अपने जाल से निकलने वाले बीजाणुओं को जलाने के लिए अग्नि मूल साथी बीस्ट्स का भी इस्तेमाल किया। हालाँकि काले बिच्छू साथी जानवर पर पहले ही बीजाणुओं ने आक्रमण कर दिया है। इसने गुल्लू के ऑर्डर की अवहेलना की और अन्य जेलीफिश मशरूमों की ओर पागलों की तरह रेंगते हुए उन्हें चुभने की उम्मीद में। गो शानशुई ने बिच्छू साथी जानवर के साथ लाश को भस्म करते हुए आग उगल दी। जेलीफिश मशरूम बीजाणुओं के साथ आग की लपटों में फट गए। यह पुष्टि करने के बाद कि कोई भी नहीं बचा है, गु शानशुई ने भारी एक्सप्रेशन के साथ ली मोबाइल से कहा, ली, कुछ गड़बड़ है। वह व्यक्ति ठीक तरह से कवक डायमेंशन जीवों के बीजाणुओं से संक्रमित होने से मर गया।
आसपास कवक डायमेंशन प्राणियों का मॉम डैड होना चाहिए। इसके अलावा, इसका लेवल कम नहीं है। यह कम से कम एपिक स्टेज पर है। यह पास्ट में कभी नहीं खोजा गया है। क्या आप अभी भी फ्लावर रिवर जा रहे हैं? ली मोबाई ने राजवीर को देखा और पूछा, तुम क्या सोचते हो? आगे है, राजवीर लाश पर जेलीफिश मशरूम और बीजाणुओं को देख रहे थे। ये चीज़ें उसके लिए ज़्यादा खतरा नहीं है। यहाँ तक अगर ताई सुई ने कार्रवाई नहीं की तो वे खुद उनसे निपट सकते थे। स्वाभाविक रूप से उसे पीछे हटने की कोई ज़रूरत नहीं है। मास्टर गु, कृपया आगे बढ़ना कंटिन्यू रखें। अगर आपको लगता है कि आप कंटिन्यू नहीं रख सकते हैं तो कृपया मुझे टाइम से पहले बताएँ, ली मोबाई ने गु शानशुई से कहा। ठीक है, मास्टर गु ने और कुछ नहीं कहा और गुलू और गु हे का नेतृत्व करना कंटिन्यू रखा। उनके लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला साधन एक अग्नि तत्वीय साथी जानवर है, लेकिन यह अग्नि तत्वीय साथी जानवर बहुत अजीब है। इससे निकलने वाली लपटें नीले सफ़ेद रंग की थी, जिनका कवक और जहरीले कीड़ों पर एक मज़बूत निरोधक इफ़ेक्ट है। कुछ दूर चलने के बाद राजवीर ने अचानक कहा, रुको, ऐसा इसलिए था क्योंकि उन्होंने ट्रुथ लिसनर के साथ पहले ही पता लगा लिया था कि आगे कई लाशें पड़ी हैं। प्रत्येक लाश जेलीफिश मशरूम में ढकी हुई है। चैप्टर 775 चिकी आग उगलती है ट्रांसलेटर सी के टैलन। राजवीर, तुमने क्या खोजा? सामने के लोग रुक गए और ली मोबाई ने राजवीर को देखा। आगे कुछ गड़बड़ है, राजवीर ने आगे इशारा करते हुए कहा। गु शानशुई ने आगे देखा, लेकिन उसे कुछ नज़र नहीं आया। हालाँकि, उसने जल्दी से एक साथी जानवर को बुलाया। साथी जानवर एक दर्पण आँख में बदल गया जो उसकी बाईं आँख में दिखाई दिया, जिससे ऐसा लग रहा था कि उसकी बाईं आँख पर पूरी तरह से परितारिका का कब्जा है। गु शानशुई ने कुछ देर आगे देखने के लिए अपनी बाईं आँख का यूज़ करते हुए कहा, सा सी एच एच में आगे एक प्रॉब्लम है। यहीं रहो और हिलो मत। मैं जाकर देखता हूँ। जैसे ही गु शानशुई ने बात की, वो आगे बढ़ गया। जल्द ही वह वापस लौटा और ली मोबाई से कहा, जो सही कह रहा है। आगे ज़रूर कुछ गड़बड़ है। जेलीफिश कवक के साथ कई लाशें हैं जो उन पर बढ़ रही हैं। उनमें से बहुत सारे हैं। हम उनसे निपट नहीं सकते। तितली ने कहा, हमारे पास अग्नि मूल साथी जानवर भी हैं। हम उन्हें साफ़ करने में आपकी मदद कर सकते हैं। गु शानशुई ने अपना सिर हिलाया और कहा, तुम्हें यहाँ अग्नि मूल साथी जानवरों का यूज़ नहीं करना चाहिए। नहीं तो परेशानी हो सकती है। हालाँकि हम जिन अग्नि मूल साथी जानवरों का यूज़ करते हैं, वे एडवांस लेवल के नहीं हैं, उनके अग्नि मूल गुण बहुत खास हैं। इसे शवअग्नि कहते हैं। यह एक प्रकार की यिन आग है जो सड़ती हुई लाशों पर परजीवी कवक के खिलाफ सबसे इफ़ेक्ट है। मास्टर गु, क्या कोई और रास्ता है? ली मोबाई ने पूछा।
हम केवल एक चक्कर लगा सकते हैं। अगर हम एक चक्कर लगाते हैं तो हमें 30 से 40 किलोमीटर जेड से ज़्यादा लगेंगे। इसके अलावा, हमें सोल अवशोषण घाटी के रूप में ज्ञात एक डायमेंशन एरिया से गुजरना पड़ सकता है। हमारी स्पीड तेज नहीं होगी। हमें एक्सपेक्टेशन से कम से कम 10 घंटे अधिक चलना होगा। इसके अलावा, सोल अवशोषण घाटी कुछ हद तक खतरनाक है। अगर हम बदकिस्मत हैं तो हमें फिर से पीछे हटना पड़ सकता है, गु शानशुई ने कुछ हिसाब लगाने के बाद कहा। क्या कोई और रास्ता नहीं है? सोल अवशोषण घाटी बहुत खतरनाक है। इसके अलावा, हम उस तक पहुँचने में एबल नहीं हो सकते हैं। ली मोबाई ने प्रसिद्ध सोल अवशोषण घाटी के बारे में सुना था और वह वहाँ नहीं जाना चाहती है। अगर हम चक्कर नहीं लगाते हैं तो हमें जेलीफिश कवक से छुटकारा पाना होगा। हालाँकि, हम केवल परिधि से ही धीरे धीरे उनसे निपट सकते हैं। रास्ते में सभी जेलीफिश कवक को साफ़ करने में पॉसिबल तह दो दिन लगेंगे। इसके अलावा, हम नहीं जानते कि क्या और भी है, गु शानशुई ने कहा। ली मोबाई ने एक पल के लिए सोचा और कहा, फिर जेलीफिश कवक को साफ़ करते हैं। सोल अवशोषण घाटी में न जाना ही बेहतर है। मेरे यहाँ एक अग्नि मूल पालतू जानवर है। मास्टर गु, क्या आप मुझे यह देखने में मदद कर सकते हैं कि क्या इससे कोई मदद मिल सकती है? राजवीर ने अपने बैग से चूजे को छुड़ाया। ताई सुई के पौराणिक चरण में आगे बढ़ने के बाद ऐसा प्रतीत होता है कि उसमें प्राइमरी जीनो रोगाणुओं के लिए अधिक भूख नहीं है इन जेलीफिश कवक के लिए। वे केवल मूल कवक के बॉडी से निकलने वाले बीजाणुओं से उगाए गए थे, न कि डायमेंशन जीवों के बॉडी से। ताई सुई की इंटरेस्ट तो और भी कम है। ताई सुई, पौराणिक development shield life providence, clashing Tai Sui. Life soul, बारह ताई सुई देवता भाग्य का पहिया, दीर्घायु बीज। पावर 81 स्पीड 81 संविधान इक्यासी सार ऊर्जा, इक्यासी। टैलेंट स्किल, अर्थ एस्केप सहयोगी रूप, मिमिक्री। राजवीर ने ताई सुई के व्हील ऑफ़ डेस्टिनी की कोशिश की है, लेकिन उन्होंने कोई विशेष इफ़ेक्ट नहीं खोजा है, जैसे कि यह बेकार है। ताई सुई के बॉडी में कोई बदलाव नहीं आया, जिससे राजवीर उदास हो गया। क्या मास्टर गु ने नहीं कहा था कि प्राइमरी जीनो अग्नि तत्व वाले जीवों का यहाँ यूज़ नहीं किया जा सकता है? क्या तुमने उसे अभी नहीं सुना? गु लू ने नाखुश होकर कहा। राजवीर ने चूजे और ताइसुई को दूर रखने के लिए गु शानशुई की बात नहीं सुनी है। ऐसा लगता है कि उन्हें उन पर भरोसा नहीं है, इससे गुलू को राजवीर के बारे में बुरा लगा। अब जब राजवीर ने एक अग्नि मूल पालतू जानवर को बाहर निकाल लिया है, गुल्लू को और भी चिढ़ महसूस हुई। हालाँकि गु शानशुई के विचार बराबर नहीं थे। राजवीर ने टाइम से पहले जेलीफिश कवक की खोज की है, जिससे उसे लगा कि यह नौजवान सरल नहीं है। इसके अलावा, ली मोबाई जैसे लोग राजवीर का सम्मान करते दिखे, जिससे गो शानशुई को उन्हें कम आंकने का डर और भी बढ़ गया।
गो शानशुई ने गुलू को रोका और चूजे को देखा। क्या आपके पालतू जानवर की लो इन अग्नि प्रकार की है? मैं इसके बारे में निश्चित नहीं हूँ, लेकिन इसको लपटों को मुक्त किया जा सकता है और स्वतंत्र रूप से वापस लिया जा सकता है। यह कुछ काम का होना चाहिए, राजवीर ने कहा। स्वतंत्र रूप से रिहा करने और वापस लेने का क्या मतलब है? किसके साथी जानवर की कैपेसिटी ऐसा नहीं कर सकती? क्या आपके पास कोई सामान्य ज्ञान नहीं है? यहाँ बहुत सारे बीजाणु हैं। एक साथ इकट्ठा होने पर वे पाउडर की तरह होते हैं। प्राइमरी जीनो लपटों का यूज़ करने से धूल का विस्फोट आसानी से हो सकता है। धूल विस्फोट के बिना भी बीजाणुओं के एक बड़े एरिया को प्रज्वलित करने से जंगल में आग लग जाएगी। जंगल में डायमेंशन जीवों को सचेत करना बहुत आसान है, गुलू ने कहा। गुलू, मेहमानों के साथ असभ्य मत बनो, गो शानशुई की भौहें तन गईं। गो शानशुई के शब्दों को सुनकर गुल्लू केवल चुप हो सकता था और एक शब्द भी नहीं कह सकता है। हालाँकि उसके हाव भाव से यह साफ़ था कि वह आश्वस्त नहीं है। गो शानशुई ने राजवीर को प्रणाम किया और कहा, झो, गुल्लो युवा और असंवेदनशील है। कृपया उनकी कटु बातों को दिल पर न लें। हालाँकि उन्होंने जो कहा वह सही है। विशिष्ट लपटे सा सी एच एच में कई प्रॉब्लमें पैदा करेगी। अगर आप आश्वस्त हैं तो आप इसे आजमाने के लिए अपने पालतू जानवरों को हासिल कर सकते हैं। अगर आप आश्वस्त नहीं हैं तो आइए हम सफ़ाई का जिम्मा संभालें। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हम अधिक टाइम व्यतीत करते हैं। मास्टर गु, मैं आग की लपटों के यूज़ की वर्जनाओं के बारे में थोड़ा बहुत जानता हूँ। क्या मैंने अभी यह नहीं कहा कि मेरा पालतू बिना किसी विस्फोट या आग के आग की लपटों को नियंत्रित कर सकता है? राजवीर ने पहले चूजे की लपटें देखी थी, इसलिए वह स्वाभाविक रूप से जानता था कि उसमें ऐसी कैपेसिटी है। तो चलिए इसे आजमाते हैं। इसे कुछ आग उगलने दो, गो शानशुई ने कहा। राजवीर ने चूजे को उसकी लपटें उगलने का इशारा किया, लेकिन चूजे का स्वभाव राजवीर जितना अच्छा नहीं है, इसको बुद्धि इंसान से कम नहीं है, हालाँकि यह इंसान भाषा नहीं बोलता है, यह उन्हें अंडरस्टैंडिंग सकता है। गुलू के शब्दों ने इसे अप्रसन्न कर दिया। जैसा कि राजवीर ने इशारा किया, चूजे ने अपने पंख फड़फड़ाए और गु शानशुई को सत्यापित करने के लिए कोई आग नहीं उगली। यह सीधे लाशों के पास उड़ गया और सुनहरी लपटों की एक झड़ी लगा दी। अच्छा नहीं, गु शानशुई, गुलू और गु हे सभी शौक थे। वहाँ करीब सौ लाशें पड़ी हैं, उन पर विभिन्न शेप के अनगिनत जेलीफिश कवक इवॉल्व हुए। एक बार जब वे आग की लपटों से जल गए तो बड़ी अमाउंट में जेलीफिश कवक फट गए। यहाँ तक अगर वे धूल विस्फोट नहीं करते हैं तो बड़ी अमाउंट में बीजाणु फैल जाएँगे। हालाँकि इसके बाद जो हुआ उसने उन्हें दंग कर दिया। जेलीफिश कवक के साथ लाशों को प्रज्वलित करते हुए चूजे की सुनहरी लपटें लाशों पर उतरी। शॉकिंग रूप से जले हुए जेलीफिश कवक में विस्फोट नहीं हुआ। सुनहरी लपटों के बीच वे जल्दी से राख हो गए। जेलीफिश कवक के साथ अप्रॉक्स सौ लाशें तुरंत राख में बदल गईं। कुछ भी पीछे नहीं रह गया है। इसके अलावा सुनहरी लपटों ने केवल लाशों और जेलीफिश कवक को जला दिया।
आसपास के जीवों पर उनका कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ा। यहाँ तक हवा में अन्य बीजाणु भी प्रज्वलित नहीं हुए थे। गु लू और गु ही दंग रह गए। यहाँ तक उनके से यूज़ की जाने वाली लाश की आग का भी इतना अच्छा इफ़ेक्ट नहीं है, इतनी जल्दी सभी जेलीफिश कवक और लाशों को हटाने में एबल होने की बात तो दूर है। गु शानशुई ने लड़की को देखा और उसकी एक्सप्रेशन अजीब हो गई। कुछ देर उसे घूरने के बाद वह अचानक राजवीर की ओर मुड़ा और झुक गया। श्री झो, अगर मैं तुम्हें फूल रिवर के माध्यम से नो रिटर्न की घाटी में प्रवेश करने के लिए भेजने को तैयार हूँ तो क्या तुम मुझ पर एक एहसान कर सकते हो? गु लू और गु हे चिंतित थे। बाहरी उस धनुष को नहीं जानते थे जो गु शानशुई दे रहे थे, लेकिन वे अच्छी तरह जानते थे कि यह बहुत एडवांस लेवल का शिष्टाचार है। आमतौर पर इस तरह के धनुष का यूज़ केवल महान योग्यता वाले सिद्ध भिक्षुओं के लिए किया जाएगा। युक्ति, let me game in peace chapter 776 life का फूल। चैप्टर 776 लाइफ का फूल ट्रांसलेटर सीके टैलन ली मोबाइल एंड कंपनी ने गु शानशुई को शौक से देखा। वे नहीं जानते थे कि उसने अचानक अपना मन क्यों बदल लिया और फ्लावर रिवर को पार करने में उनकी मदद करने के लिए बड़ा जोखिम उठाने को तैयार है। मुझे शौक है कि मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूँ, मास्टर गु। राजवीर आसानी से सहमत नहीं हुए। गु शानशुई ने ठीक तरह से चिकमे से कुछ देखा है। गु शानशुई ने कहा, ईमानदारी से कहूँ तो हमारा गु परिवार भी गु का पालन पोषण करने और उन्हें वश में करने में अच्छा है। मैंने कहीं एक पौराणिक डायमेंशन एलियम की खोज की और उसे एक गु में वश में करना चाहता है, लेकिन मैं असफल रहा क्योंकि वह बहुत पावर्ड है। अगर आप मेरी मदद करने को तैयार हैं मिस्टर झो, तो आप निश्चित रूप से इसे वश में कर पाएँगे। जैसे ही गु शानशुई ने बात की, उसने चूजे की तरफ़ देखा। ज़ाहिर है उसका असली लक्ष्य चूजे की मदद लेना है। अगर यह हमारी कैपेसिटियों के भीतर है तो हमारे लिए एक दूसरे की मदद करना ही सही है। हालाँकि हम नो रिटर्न की घाटी की ओर जाने की जल्दी में हैं। मुझे डर लग रहा है। इससे पहले कि राजवीर अपना वाक्य पूरा कर पाता, गो शानशुई ने कहा, मी झो, चिंता मत करो। मैं पहले नो रिटर्न की घाटी में जाने में आपकी मदद करूँगा। हमारे लौटने के बाद तुम्हें मेरी सहायता करने में देर नहीं लगेगी। मास्टर गु, मुझे अभी भी पूछना है कि आप किस तरह के पौराणिक एलियम को वश में करना चाहते हैं? इसमें किस तरह की एबिलिटी है? तुम मुझसे क्या करवाना चाहते हो? राजवीर ने गंभीरता से पूछा। राजवीर एक अंडरस्टैंडिंग पर वापस जाने के लिए तैयार नहीं थे, इसलिए उन्हें पहले पूछना पड़ा। श्री झो, क्या मैं आपसे अकेले में बात कर सकता हूँ? गो शानशुई ठीक तरह से नहीं चाहते थे कि दूसरे इस डायमेंशन एलियम के बारे में जाने। गो शानशुई के कहने से पहले राजवीर और गो शानशुई एक तरफ़ चले गए। मैं जिस बड़े शेप के एलियम को वश में करना चाहता हूँ वह एक लाश रेशम कीट है। यह अत्यधिक यिन डायमेंशन एरिया में है। यह आम लोगों के लिए बेहद खतरनाक है, लेकिन मिस्टर झो, आपके पास एक फीनिक्स दिव्य पक्षी है।
उसके लिए लाश रेशम कीट को वश में करना मुश्किल नहीं होगा। मैं मदद करने के लिए सहमत हो सकता हूँ, लेकिन टाइम आने पर मैं केवल अपना सर्वश्रेष्ठ करने में एबल हूँ। मैं गारंटी नहीं दे सकता कि यह सफल होगा। फाइनली, राजवीर ने रेशम कीट की लाश को पहले कभी नहीं देखा है। वह नहीं जानता था कि यह कितना पावर्ड है, इसलिए वह बहुत रूढ़िवादी हो रहा है। वह बहुत है, गु शानशुई बहुत खुले विचारों वाले थे। बातचीत खत्म करने के बाद दोनों वापस चले गए। उनमें से कुछ फिर से सेट हो गए। गु शानशुई ने गुलू और गुहे को आगे का रास्ता खोलने के लिए इंस्पायर किया। रास्ते में उन्होंने जेलीफिश कवक के साथ कुछ लाशों की खोज की। गु शानशुई की एक्सप्रेशन गंभीर हो गई। रास्ते में गुलू और गुहे चुपके से टाइम टाइम पर चूजे को शेप देते थे। यहाँ तक कि ली मोबाइल और कंपनी ने भी इस पर कुछ और नजर डाली। ठीक तरह से वे जानते थे कि गु शानशुई ने जो कार्रवाई की है उसका चूजे से कुछ लेना देना है। चूजा राजवीर के कंधे पर खड़ा हो गया और चारों ओर तस्करी से देखा। राजवीर जेलीफिश कवक के मूल बॉडी को खोजने की उम्मीद में अपने परिवेश का ऑब्जर्वेशन करने के लिए ट्रुथ लिसनर का यूज करता रहा। हालाँकि उन्हें मां नहीं मिली। उसने केवल परजीवीकृत लाशें देखी। अचानक ताइसुई अपने बैग से बाहर निकली। उसने अपने पंख फड़फड़ाए और पास के पत्तों की ओर उड़ गया। क्या हुआ? ली मोबाइल एंड कंपनी ने राजवीर को देखा। यह ठीक है। मेरा साथी जानवर बहुत लंबे टाइम से मेरे बैग में है। यह टहलना चाहता है, राजवीर ने लापरवाही से कहा। वह लापरवाह नहीं होना चाहता है, लेकिन वह भी नहीं जानता था कि ताइसुई क्या करना चाहती है। इसे ठीक तरह से अंडरस्टैंडिंग का कोई तरीका नहीं है। ताइसुई जिस दिशा में उड़ी है उसका ऑब्जर्वेशन करने के लिए राजवीर ट्रुथ लिसनर का यूज करता रहा, लेकिन वहां कुछ भी नहीं है। ताइसुई जमीन में गोता लगाने और गायब होने से पहले अप्रॉक्स एक किलोमीटर उड़ गई। ताइसुई अर्थ एस्केप को जानती है, इसलिए राजवीर सुन नहीं पाई कि वह कहाँ गई। थोड़ी देर बाद उसने ताइसुई को जमीन से बाहर निकलते देखा और तेजी से वापस उड़ गया। हालांकि इसका पेट ठीक तरह से उभरा हुआ है, राजवीर को नहीं पता था कि उसने क्या खाया है। जब उन्होंने राजवीर के साथी जानवर को वापस आते देखा तो सभी फिर से चल पड़े। रास्ते में हालांकि उन्हें कुछ लाशें मिली, लेकिन उन्हें उन पर जेलीफिश कवक नहीं मिला। जब राजवीर ने यह देखा तो उसने अनुमान लगाया कि ताइसुई जमीन में दब गई थी और जेलीफिश कवक के मूल बॉडी को खा गई है। राजवीर को थोड़ा अफसोस हुआ। ताइसुई से खाए जाने से पहले उसे यह देखने को भी नहीं मिला कि मूल बॉडी कैसा दिखता है। जेलीफिश कवक के हस्तक्षेप के बिना हर कोई बहुत तेजी से आगे बढ़ा। राजवीर ने कुछ ज्ञान हासिल किया है। यहाँ के कई विचित्र एलियम ऐसी चीजें थीं जिन्हें उसने पहले कभी नहीं देखा या सुना नहीं है। शुक्र है, गो शानशुई और कंपनी के नेतृत्व के साथ वे डायमेंशनल जोन से बचते रहे। अन्य है अगर वे एक डायमेंशन एरिया में प्रवेश करते हैं तो कोई नहीं जानता कि वे कितने भयानक अज्ञात प्राणियों का सामना करेंगे।
राजवीर ने दूर फूलों का एक समुद्र देखा। व्हाइट पंखुड़ियाँ और लाल पुकेसर दूर से खून से लथपथ एक व्हाइट रिवर की तरह लग रहे थे। वह फूलों की रिवर है, गु शानशुई ने दूर से घुमावदार रिवर जैसे फूलों की ओर इशारा करते हुए कहा। सबकी निगाहें पहले से ही फूल रिवर पर टिकी है। राजवीर भी फ्लावर रिवर की खोज के लिए ट्रुथ लिसनर का यूज़ कर रहे थे, लेकिन फूलों के अलावा कोई ज़िंदा एलियम नहीं थे। प्लेस लोग इन फूलों को लाइफ का फूल कहते हैं। जहाँ भी लाइफ का फूल एक्सप्रेस हुआ, वहाँ अन्य प्राणियों के रहने के लिए कोई प्लेस नहीं है, वहाँ जंगली घास भी नहीं उगती। पास्ट में फ्लावर रिवर में प्रवेश करना इंसान के लिए बहुत सुरक्षित है, चूँकि वहाँ कोई अन्य एलियम नहीं थे। बहुत कम डायमेंशन जीव, फ्लावर रिवर एक इंपॉर्टेंट डायरेक्शन बन गई जो आसपास के सिट को जोड़ती है। हालाँकि कुछ हफ़्ते पहले से फ्लावर रिवर में प्रवेश करने वाले लोगों में से कोई भी ज़िंदा नहीं निकला है, वे सभी लापता हो गए थे और यह डायरेक्शन कट गया है। राजवीर ने सावधानीपूर्वक लाइफ के फूलों को शेप दिया। फूल बड़े नहीं थे और आड़ू के फूलों के बराबर दिखते थे। वे खूबसूरत थे। ये लाइफ के फूल डायमेंशन प्राणियों की तरह नहीं दिखते, मोबाई ने लाइफ के दूर के फूलों को शेप देते हुए कहा। गो शानशुई ने सिर हिलाया और कहा, लाइफ के फूल शेप के तूफानों से पहले मौजूद थे। यह एक प्रकार का जहरीला फूल होता है। डायमेंशन तूफानों के बाद जहरीला फूल उत्परिवर्तित हो गया। इसके अलावा फूलों की रिवर बनाने संख्या में वृद्धि हुई। हालाँकि किसी कारण से लाइफ के उत्परिवर्तित फूल में कोई जहर नहीं होता है। बहुत से लोगों ने लाइफ के फूल के साथ प्रयोग किया है। इसमें अब कोई जहर नहीं है। अगर इसे खाया भी जाए तो यह ह्यूमन को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हालाँकि यह अब अलग हो सकता है। सभी कृपया एक क्षण प्रतीक्षा करें, मुझे कुछ प्रयोग करने हैं। राजवीर एंड कंपनी रुक गई और प्रयोग करने के लिए गो शानशुई का इंतज़ार करने लगी। जैसा कि कोई नहीं जानता था कि फ्लावर रिवर में क्या खतरा है, वे केवल फ्लावर्स ऑफ़ लाइफ का एनालाइज करके शुरू कर सकते हैं। राजवीर ने जो कल्पना की है उसके विपरीत गो शानशुई ने एक बाँस की नली खोली और रेशम के कीड़ों की तरह दिखने वाला एक कीड़ा छोड़ा। यह गोरा और मोटा है। कीड़ा फूल रिवर की ओर रेंगता हुआ आया और फूल को चबाने से पहले लाइफ के फूल की पत्तियों और जड़ों को चबाया। ऐसा नहीं लगता था कि कोई प्रॉब्लम है। यह व्हाइट रेशम कीट है। यह जहर के प्रति बहुत संवेदनशील है। अगर यह जहर सोखता है तो इसका बॉडी अलग अलग रंग दिखाएगा, गो शानशुई ने अंडरस्टैंडिंग। अब जबकि व्हाइट रेशम कीट का रंग नहीं बदला है, तो क्या इसका मतलब यह है कि लाइफ का फूल जहरीला नहीं है? तितली ने उत्सुकता से पूछा। जैसा कि उसने कहा है, उसने अचानक देखा कि व्हाइट रेशम का कीड़ा अपने बॉडी को सीधा करता है और फूल से गिरता है। वह मर गया, लेकिन उसका बॉडी बिना किसी बदलाव के व्हाइट बना रहा। You chapter 777 Phool river में प्रवेश करना ट्रांसलेटर सीके टैलन। मास्टर गु, अब क्या स्टेटस है? ली मोबाई ने गु शानशुई से पूछा। गु शानशुई ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने केवल एक तितली साथी जानवर को बुलवाया और व्हाइट रेशम कीट की लाश को वापस लाया।
फिर गो शानशुई ने व्हाइट रेशम कीट की लाश का एक हिस्सा काटकर दूसरी मकड़ी को खिला दिया। रेशम के कीड़े की लाश खाकर मकड़ी ठीक हो गई। गो शानशुई ने अपनी विभिन्न बुद्ध पट्टिकाओं में से एक अजीब बुद्ध पट्टिका निकाली। यह एक पारदर्शी कांच की बोतल की तरह दिखती थी जिसके अंदर पीला लिक्विड है। लिक्विड के अंदर एक बच्चे जैसी मूर्ति है। गो शानशुई ने कांच की बोतल खोली और शेष व्हाइट रेशम कीट की लाश पर कुछ पीला लिक्विड डाला। जब लिक्विड ने व्हाइट रेशम कीट की लाश को छुआ तो वह तुरंत अंदर रिस गया। गो शानशुई ने बुद्ध पट्टिका को पकड़ा और कुछ बुदबुदाया और उसमें अपनी सार ऊर्जा का इंजेक्शन लगाया। हालाँकि कुछ देर बाद व्हाइट रेशम के कीड़ों के शव से कुछ नहीं निकला। गो शानशुई ने अपनी बुद्ध पट्टिका को हटा दिया और उस मकड़ी को देखा जिसने व्हाइट रेशम कीट की लाश का एक हिस्सा खा लिया है। उसने भारी एक्सप्रेशन के साथ कहा, व्हाइट रेशम कीट की लाश में कोई जहर नहीं है। यह जहर से नहीं मरा। मैंने व्हाइट रेशम कीट में बची हुई आध्यात्मिक चेतना को संघनित करने के लिए सोल कंट्रोल का यूज़ करने की कोशिश की, लेकिन मैं असफल रहा। जब ली मोबाई ने यह सुना तो वे अंडरस्टैंडिंग गए कि गु शानशुई का क्या मतलब है। दूसरे शब्दों में, लाइफ का फूल जहरीला नहीं है। क्या व्हाइट रेशम कीट मर गया क्योंकि उसने अपनी सोल खो दी? शायद यही बात है। हालाँकि, आध्यात्मिक चेतना पूरी तरह से सोल के बराबर नहीं है, गु शानशुई ने कहा। क्या आप पता लगा सकते हैं कि व्हाइट रेशम कीट की आध्यात्मिक चेतना को क्या चूस गया? ली मोबाई ने पूछा। कोई अन्य जीव नहीं खोजा गया है। सबसे बड़ी पॉसिबिलिटी यह है कि लाइफ के फूलों ने उसकी आध्यात्मिक चेतना को चूस लिया है। हालाँकि, यह केवल एक अनुमान है, गो शानशुई ने कहा। इससे ली मोबाई और राजवीर का दिल डूब गया। अगर लाइफ के फूल सा सी एच एच में किसी काम के नहीं है तो उनके लिए फूलों की रिवर को पार करना बहुत खतरनाक होगा। अगर वे सावधान नहीं होते तो उनकी आध्यात्मिक चेतना चूस ली जा सकती है। यह स्पिरिट एब्जॉर्बिंग वैली के स्पिरिट एब्जॉर्बिंग वर्म्स के बराबर प्रतीत होता है। क्या वे संबंधित हो सकते हैं? ली मोबाई ने पूछा। अभी मैं पूरी तरह से आश्वस्त नहीं हूँ। मुझे इसका और स्टडी करने की ज़रूरत है। गो शानशुई ने कई एवियन साथी जानवरों को बुलाया और उन्हें फ्लावर रिवर के पार और दूर तक उड़ने को कहा। साथी जानवरों ने बिना किसी प्रॉब्लम के कुछ बार फ्लावर रिवर के ऊपर से उड़ान भरी। इससे राजवीर और कंपनी को अच्छा महसूस हुआ। अगर वे उड़कर फ्लावर रिवर को पार कर सके तो इससे उन्हें काफ़ी परेशानी से बचाया जा सकता है। अपने साथी जानवरों को बुलाने के बाद गु शानशुई ने गुलू और गुहे को उनकी पीठ पर बाँस के पिंजरों को खोलने के लिए कहा। बाँस के पिंजरों के अंदर एक छत्ता था जिसमें अनगिनत ततैया प्रवेश करती और बाहर निकलती है। राजवीर ने उत्सुकता से छत्ते का नाप लिया। उसने पहले इस पर ध्यान नहीं दिया है, लेकिन उसने कभी भी उम्मीद नहीं की थी कि गुलू और गुहे इस तरह की वस्तु ले जा रहे होंगे। अंदर के ततैया ठीक तरह से साथी जानवर नहीं थे, न ही उन्हें डायमेंशन एलियम माना जा सकता है, वे पॉसिबल तहत से उत्परिवर्तित ततैया थे।
गु लू और गु हे से संचालित ततया छत्ते से निकलकर फ्लावर रिवर के ऊपर आकाश में उड़ गई। हालाँकि, उनके उड़ने के कुछ ही टाइम बाद, वे आबराबर से गिरे जैसे कि वे नशे में हों और फूलों में गिर गए हों। कोई ततिया नहीं बची, वे सबके सब फूल के खेत में गिर गए। सबके हृदयों पर छाया छाई हुई है, साथ ही जानवर ठीक थे, लेकिन ततये मर गए। यह पॉसिबिलिटी थी कि अगर वे प्रवेश करते हैं तो लोग ततया की तरह फिनिश हो जाएँगे। गो शानशुई ने कुछ और प्रयोग किए। उस पर कई अजीब चीज़ें थीं जो आँखों को चकाचौंध कर देती है। गो शानशुई के रुकने के बाद, ली मोबाई ने पूछा, मास्टर गो, क्या फ्लावर रिवर को पार करने का कोई रास्ता है? एक रास्ता है, लेकिन हम केवल अपनी आध्यात्मिक चेतना को चूसे जाने से रोक सकते हैं। हमें नहीं पता कि अंदर और भी खतरे हैं या नहीं, गो शानशुई ने कुछ सोचने के बाद कहा। हम पहले ही इतनी दूर आ चुके हैं। लौटने का कोई कारण नहीं है, ली मोबाई ने कहा। गो शानशुई ने सिर हिलाया और अपनी जेब से कुछ बुद्ध पट्टिकाएँ निकाली और राजवीर को सौंप दी। इन बुद्ध पट्टिकाओं को अपने गले में लटकाओ। वे स्वाभाविक रूप से आपकी आध्यात्मिक चेतना को चूसे जाने से बचाएँगे। हालाँकि कुछ वर्जनाएँ हैं जिनका आपको पालन करने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो इन्हें पहनने के बाद लापरवाही से न उतारें। जब हम स्पष्ट होंगे तब मैं उन्हें हटाने में आपकी मदद करूँगा। दूसरे, आपको हर दिन बुद्ध पट्टिका पर खून की एक बूंद टपकाने की ज़रूरत है। तीसरा, आप मीट नहीं खा सकते। तुम्हें इन तीन नियमों का पालन करना होगा, नहीं तो तुम संकट में पड़ जाओगे। ली मोबाई को बुद्ध पट्टिका मिलने के बाद उन्होंने उसे अपने गले में डाल लिया। फिर उसने अपनी उंगली चुभाई और उस पर खून की एक बूंद टपका दी। अजीब तरह से खून की बूंद तुरंत बुद्ध पट्टिका में रिस गई। इस बुद्ध पट्टिका में किस साथी जानवर को सील किया गया है? राजवीर ने बुद्ध पट्टिका को पकड़ा और उत्सुकता से पूछा। यह बुद्ध पट्टिका गु शानशुई से यूज़ की गई पट्टिका के बराबर है। इसे तीन लीव में विभाजित किया गया है। एक परत पारदर्शी क्रिस्टल की है, जबकि दूसरी परत पीले लिक्विड की है। ठीक बीच में एक काले बच्चे की मूर्ति है। बुद्ध पट्टिकाएँ जो साथी जानवरों को मुहर लगाती हैं, अब रूढ़िवादी बुद्ध पट्टिकाएँ कहलाती हैं। मैंने इसे खुद बनाया है। जो अंदर सील है वह एक साथी जानवर नहीं है, बल्कि एक गु है। हालाँकि यह थोड़ा अजीब है, जब तक आप नियमों का पालन करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। याद रखें, आपको नियमों का पालन करना होगा। अन्य है तुम बड़ी मुसीबत में पड़ जाओगे, गु शानशुई ने उन्हें बार बार चेतावनी दी। ली मोबाई ने कहा, मास्टर गु का परिवार गु का पालन पोषण करता है। बाद में गु परिवार चांग राय के आसपास चला गया और प्लेस टेक्नोलॉजी को सीखा। उन्हें बुद्ध पट्टिकाओं और कुमान थोंग की गहरी अंडरस्टैंडिंग है। अब जबकि उन्होंने अपनी शैली बना ली है, चियांग राय में बहुत से लोग नहीं हैं जो मास्टर गु से तुलना कर सकते हैं। राजवीर ने गु शानशुई के निर्देशों का पालन किया और बुद्ध पट्टिका को अपने गले में लटकाने से पहले रक्त की एक बूंद पिलाई। सभी ने बुद्ध पट्टिकाओं को अपने गले में लटका लिया और गु शानशुई के डायरेक्शन दर्शन में फ्लावर रिवर में प्रवेश कर गए।
जैसा कि गु शानशुई ने कहा है, बुद्ध पट्टिकाओं के साथ उन्हें अपनी आध्यात्मिक चेतना को अवशोषित करने की प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ा। समूह ने फ्लावर रिवर को पार किया और फूलों के समुद्र के अलावा कुछ नहीं देखा। हालाँकि वे सुंदर दिखती थीं, लेकिन उनमें अकेलेपन की भावना भी झलकती है। राजवीर पूरी तरह से गु शानशुई को यह देखने में मदद करना चाहते थे कि उन्होंने जियोसी से हासिल बुद्ध पट्टिकाओं का क्या यूज़ किया है, लेकिन कुछ विचार के बाद उन्होंने इसके खिलाफ फैसला किया। यह जगह चांग राय से ज़्यादा दूर नहीं है। अगर जियो परिवार को पता था कि जियोसी की बुद्ध पट्टिका उसके हाथों में आ गई है तो यह अनिवार्य रूप से परेशानी का कारण होगा। चंद्रमा के आकाश में उदय होते ही आकाश में धीरे धीरे अंधेरा छा गया। चांदनी के नीचे फूल रिवर एक रहस्यमय घूंघट में ढकी हुई लग रही है। यह सुंदर और भयानक लग रहा है। आह! झाड़ियों में गिरते ही गुलू ने अचानक एक दुखद चीख निकाली। उसके बॉडी के हिंसक रूप से ऐंठने के कारण उसकी आई वाइट हो गई। उसके मुँह से वाइट झाग निकल रहा है, मानो उसे मिर्गी का रोग हो गया हो। सब घबरा गए। गु शानशुई ने सबसे तेज प्रतिक्रिया दी। उसने गुलू का मुँह पकड़ लिया और ज़ोर से खोल दिया। फिर उसने एक छोटी बोतल निकाली और उसकी सामग्री गुलू के मुँह में डाल दी। राजवीर ने पूरी ट्राहन से कल्पना की थी कि बोतल में दवा है, लेकिन उसके शौक के लिए उसने देखा कि एक कनखजूरा जैसा कीड़ा बोतल से रेंग कर गुलू के मुँह में चला गया। Chapter 778 Nether butterfly translator CK Talon. गुलो के पेट में सूजन आ गई और उसने उल्टी की। राजवीर ने देखा कि गुलू ने कई व्हाइट वस्तुओं को उल्टी की है। एक सावधान नज़र ने उसे अप्रॉक्स उल्टी भी कर दी। गुलू ने ज़मीन पर पड़े कीड़ों को उल्टी कर दी है। गुलू अधिक से अधिक कीड़ों को उल्टी करता रहा। उनमें से कुछ ने अपनी खोपड़ी में झुनझुनी महसूस की, चिंतित थे कि वे गुलू की तरह खत्म हो जाएँगे। थोड़ी देर उल्टी करने के बाद गुलू ने कनखजूरे जैसे कीड़े को भी थूक दिया। उसका सूजा हुआ पेट सिकुड़ गया और वह काफ़ी बेहतर दिखने लगा। उसका चेहरा भयानक पीला रह गया। मास्टर गु, गुलू के साथ क्या प्रॉब्लम है? ली मोबाई ने पूछा। उन्होंने अभी अभी अपने परिवेश पर ध्यान दिया था और उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं मिली है। गुल्लू के साथ अचानक हुई घटना ने उन्हें भी उतना ही बेचैन कर दिया। चिंता मत करो, यह लाइफ के फूल के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसे एक गु ने जहर दे दिया था और मैंने उसे मार डाला। गु शानशुई ने अपना हाथ बढ़ाया और कनखजूरा जैसा कीड़ा उसके हाथ में उड़ गया। उसके पंजों से कुछ गिरा। वह चावल के दाने के शेप का कीड़ा है। प्राइमरी जीनो लोग यह नहीं बता सकते थे कि यह एक कीड़ा है। यह एक एक्सपेक्टेशन कृत आम चावल गु है। हालाँकि यह केवल लेजेंडरी स्टेज पर है, लेकिन चावल के दानों के साथ मिलाने पर इसे गलती से खाना आसान हो जाता है। बॉडी में प्रवेश करने के बाद यह जल्दी से प्रजनन कर सकता है और बॉडी को अंदर से नष्ट कर सकता है। बाहरी लोगों के लिए इसे अंडरस्टैंडिंग ना बहुत मुश्किल है। गु शानशुई कंटिन्यू रखने से पहले एक पल के लिए रुका। द राइस गु तेज नहीं है और इसको अग्रेसिव पावर बहुत मज़बूत नहीं है। इसका सीधे बॉडी में प्रवेश करना बहुत मुश्किल होता है। इसे गु लू से लाए गए बाँस के चावल में मिला दिया जाता। उसके खाने के बाद ही राइस गु ने उसके बॉडी पर आक्रमण किया।
इसके साथ ही, गु शानशुई ने गुलू और गुहे को उन चीज़ों की जाँच करने के लिए कहा जो वे लाए थे। दरअसल, उनके बाँस के चावल में उन्हें कुछ चावल गु मिले। उन्हें एक गु भी मिला जो केतली में बालों के एक लट से भी पतला है। गु शानशुई ने उन्हें बताया कि यह बोन ड्रिलिंग वर्म नाम का एक पौराणिक गु भी है। जब यह उनके बॉडी पर आक्रमण करता है तो यह आसानी से किसी की जान ले सकता है। यह हड्डी की गुहाओं में घुस गया और बड़ी अमाउंट में पुनरुत्पादित हुआ। यह हड्डियों को तब तक कुतरता रहेगा जब तक कि सारी हड्डियाँ खा नहीं जाती। राजवीर ने राहत की सांस ली। उनमें से कुछ ने बाँस के चावल नहीं खाए थे और न ही पानी पिया है अब उनकी खाने पीने की इच्छा और भी कम हो गई है। उनमें से कुछ ने ऑब्जर्वेशन के लिए अपनी चीज़ें गु शानशुई को सौंप दी। शुक्र है कि उनका खाना और पानी ठीक है। ऐसा लगता है कि हमारे जाने से पहले किसी ने ऐसा किया है, मास्टर गु, क्या आप जानते हैं कि यह किसने किया? ली मोबाई ने पूछा। गु शानशुई ने अपना सिर हिलाया और कहा, हमारे गु परिवार के सदस्य शायद ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि वे जानते हैं कि ये गु मेरे खिलाफ सफल नहीं होंगे। ली मोबाई गहरी सोच में पड़ गई। अगर यह गु परिवार का कोई व्यक्ति नहीं है तो यह पॉसिबल था कि इसे गु शानशुई एंड कंपनी पर लक्षित नहीं किया गया है। असंख्य पॉसिबिलिटी थी, जिससे अनुमान लगाना मुश्किल हो गया। मास्टर गु, क्या इन गु से बचने का कोई तरीका है? तितली ने पूछा। आखिर वह एक महिला है, जब उसने गुल्लू को कीड़ों की उल्टी करते देखा तो उसे बहुत बुरा लगा। वह उल्टी करने के बजाय मर जाना पसंद करेगी। दक्षिण ज़िले में अनगिनत गु हैं। एक या कुछ के खिलाफ बचाव करना आसान है, लेकिन उन सभी के खिलाफ बचाव करने के लिए केवल अपने अनुभव और निर्णय पर भरोसा किया जा सकता है। हालाँकि, अगर आपके पास एक पौराणिक दिव्य वस्तु है जो सभी गु को रोक सकती है तो कोई भी गु आपके पास आने की हिम्मत नहीं करेगा। जैसे ही गु शानशुई ने बात की, उसने राजवीर के कंधे पर बैठे बच्चे को देखा। वह किस प्रकार की दिव्य वस्तु है? तितली ने पूछा। सबसे प्रसिद्ध पौराणिक बर्फ़ रेशम कीट गु है। अगर आपके पास एक बर्फ़ रेशम कीट गु है तो पूरी ट्रैहन से कोई गु आपके पास आने की हिम्मत नहीं करेगा। यहाँ तक अगर वे आपसे संपर्क करने की हिम्मत करते हैं तो वे बर्फ़ रेशम कीट गु से खोजे जाएँगे और सीधे मारे जाएँगे। जडाटर पौराणिक गु के बराबर इफ़ेक्ट होते हैं, लेकिन यह बशर्ते कि आप उन्हें वश में कर सकें, गु शानशुई ने कहा। क्या हम इसे मार नहीं सकते हैं और क्या यह एक साथी जानवर को गिरा सकता है? तितली ने कहा। यह कुछ के लिए काम करता है, लेकिन सभी के लिए नहीं, गु शानशुई ने अठीक तरह से कहा। क्यों? तितली शौक है, ऐसा इसलिए है क्योंकि जिंदा गु ने कई लड़ाइयों का अनुभव किया है। उनके पास बहुत मज़बूत प्रवृत्ति, अनुभव और एक निश्चित लेवल की बुद्धि है। उनके पास एरिया जागरूकता भी है। हालाँकि, जब साथी जानवरों की बात आती है तो उनकी बुद्धि मानक तक नहीं हो सकती है। उनके पास युद्ध का अनुभव या एरिया जागरूकता भी नहीं है। उनमें से जडाटर को अपनी पावर दिखाने के लिए अपने मालिकों को नियंत्रित करने की ज़रूरत है। जब सावधानी बरतने की बात आती है तो वे बहुत कमज़ोर होते हैं। इसके अलावा, मिथिकल गु कंपेनियन बीस्ट्स को नहीं छोड़ सकता है। उन्हें वश में करने की पॉसिबिलिटी अधिक होती है, गु शानशुई ने कहा।
मास्टर गु, क्या आपके पास एक पौराणिक गु है? हमारे लिमिट को व्यापक बनाने के लिए इसे बाहर आने दें, तितली ने कहा। अगर मेरे पास एक होता तो मुझे लाश बग को पकड़ने में मदद करने के लिए श्री झो से अनुरोध करने की ज़रूरत नहीं होती। साउथ डिस्ट्रिक्ट में गु को पालने वाले कई लोग हैं, लेकिन मिथिकल गु रखने वाले बहुत कम हैं। इसके अलावा, उनमें से ज़्यादातर डुगो परिवार में होने चाहिए। गो शानशुई एक अच्छे मूड में लग रहे थे और उन्होंने आगे कहा, अगर मिस्टर झो इस बार लाश को पकड़ने में मेरी मदद कर सकते हैं तो मेरे पास एक पौराणिक गु होगा। फ्यूचर में गु परिवार को दक्षिण ज़िले में एक शीर्ष गुट माना जाएगा। गु शानशुई से सभी के सामान की जाँच करने के बाद भी वे आगे बढ़ते रहे और उन्हें कोई और गु नहीं मिला। चाँद के नीचे फूलों की रिवर इतनी खूबसूरत थी कि दिल को दहला देती है। एक हवा चली और फूल एक रिवर में लहरों की तरह बह गए। गो शानशुई ने ज़ोर से सूंघा और अचानक रुक गया। उसने दूर फूल रिवर को देखने से पहले सभी को रुकने का इशारा किया। राजवीर और कंपनी रुक गई और उसकी निगाह की दिशा में देखा। उन्होंने आगे फूलों का एक विशाल समुद्र देखा, लेकिन उन्हें कुछ पता नहीं चला। हालाँकि, हवा तेज हो गई। कुछ ही देर बाद, उन्होंने दूर फ्लावर रिवर के ऊपर कुछ रोशनी को नाचते हुए देखा। राजवीर का सत्य श्रोता अत्यंत पावर्ड है, इसलिए उसने जल्दी से देखा कि यह क्या है। यह बिल्कुल भी रोशनी नहीं है, बल्कि क्रिस्टल जैसी तितली है। तितली का बॉडी पारदर्शी था और उसके पंखों पर कई तरह के पैटर्न बने हुए थे। पैटर्न से एक बर्फीली नीली ठंडी चमक निकलती है, जिससे यह और भी चमकदार दिखता है। जब बर्फीली नीली तितली ने अपने पंख फड़फड़ाए तो उसने एक तेज हवा चलाई जिससे फ्लावर रिवर में लहरें उठने लगी। यही नीदर बटरफ्लाई। जब गुल्लू ने देखा कि यह एक तितली है तो उसका पूरी ट्राहन से पीला चेहरा किसी भी रंग का हो गया है। गो वह कोई बेहतर नहीं है और उनकी एक्सप्रेशन बदसूरत है। कोई शौक नहीं कि फ्लावर रिवर में प्रवेश करने वाले लोगों में से कोई भी ज़िंदा नहीं बचा। यहाँ सा सी एच एच में एक नीदरलैंड की तितली है, गो शानशुई ने भारी एक्सप्रेशन के साथ कहा। हालाँकि राजवीर को नहीं पता था कि नेदर बटरफ्लाई क्या है, लेकिन वह इसके एसेंस एनर्जी के उतार चढ़ाव से बता सकता था कि यह निश्चित रूप से एक पौराणिक डायमेंशन एलियम है। पौराणिक नीदरलैंड दूत, नीदरलैंड तितली जो अंडरवर्ल्ड में सोलो का डायरेक्शन दर्शन करती है। ली मोबाई ने ठीक तरह से नीचे की तितली के बारे में सुना था क्योंकि वह तितली को घूर रहा था और भौहें चढ़ा रहा है। गो शानशुई ने फुसफुसाया, पास्ट में मैंने केवल लोगों को नीचे की तितली से मिलते हुए सुना है। हालाँकि यह एक रहस्यमयी डायमेंशनल जोन में है, जहाँ तक मैं इंसान अप्रॉक्स असमर्थ है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि फ्लावर रिवर में एक नेदर बटरफ्लाई होगी। हम निश्चित रूप से अपनी किस्मत के नीचे हैं। युक्ति आपा चैप्टर 779 डेवलपमेंट फिर से ट्रांसलेटर सी के टैलन। नीचे की तितली उड़ गई। बड़ी अमाउंट में लाइफ के फूल लाइट के कण क्रिएट करते हैं जो नीचे की तितली के बॉडी पर एकत्रित होते हैं।
जल्द ही पूरी फ्लावर रिवर एक फ्लोरोसेंट रिवर बन गई। हर कोने से चमक उठ रही है। राजवीर और कंपनी पहले से ही पीछे हट रहे थे, लेकिन उनके बॉडी उसी प्रक्रिया से गुजर रहे थे जैसे लाइफ के फूल। उन्होंने लाइट के कण उत्सर्जित किए और उनके बॉडी से निकलने वाले लाइट के प्रत्येक कण ने उनके मन को कमज़ोर कर दिया। वे थके हुए महसूस कर रहे थे और सोने के लिए ज़मीन पर गिरना चाहते थे। उन्होंने अपने बॉडी से चमक को सिस्टर से रोकने की कोशिश की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जल्दी, चलो चलते हैं। हम रुक नहीं सकते। अगर हम रुक गए तो मौत हमारा इंतज़ार कर रही है। गो शानशुई ने फ्लावर रिवर के माध्यम से दौड़ते हुए डायरेक्शन का नेतृत्व किया। उसके बॉडी पर बुद्ध की कुछ पट्टिकाएँ एक अजीब रोशनी से झिलमिला रही थीं, जिससे वह बहुत स्लो स्पीड से चमक का उत्सर्जन कर रहा है। हालाँकि, यह केवल स्लो हो गया। उसने चमक को निकलने से नहीं रोका। बम बम, राजवीर एंड कंपनी पर बुद्ध की पट्टिका पीले लिक्विड के छींटे पड़ने से फट गई। बच्चे की मूर्ति बिखर गई क्योंकि यह बिखरी हुई रोशनी के कणों में बदल गई। गो शानशुई के बॉडी पर कई बुद्ध पट्टिकाएँ भी फट गईं। राजवीर ने स्वर्ण अधिपति तलवार को बुलाया और नीचे की तितली पर वार किया। नीचे की तितली की उड़ने की स्पीड अत्यंत तेज है, यहाँ तक अगर राजवीर बच सकते थे तो दूसरे निश्चित रूप से नहीं बच सकते थे। हालाँकि, जब गोल्डन स्वॉर्ड और नेदर बटरफ्लाई पर गिरा तो यह बिना किसी नुकसान के उसके पारदर्शी बॉडी में घुस गया। नीदरलैंड तितली नीदरलैंड वर्ल्ड एलियम है। यह सच और नीदरलैंड वर्ल्ड के बीच ट्रैवल कर सकता है। विशिष्ट सार ऊर्जा हमले इसके खिलाफ बेकार हैं। जैसे ही ली मोबाई ने बात की, उसने एक साथी जानवर को बुलवाया। साथी जानवर एक काले कागज़ की छतरी पकड़े हुए एक व्हाइट कॉस्ट्यूम वाली लड़की है, लेकिन व्हाइट कॉस्ट्यूम वाली लड़की के चेहरे की कोई विशेषता नहीं है, वह बेहद अजीब लग रही है। हालाँकि, जैसे ही लड़की बाहर आई, काले कागज़ का छाता खुल गया और उसने ली मोबाई के सिर को अवरुद्ध कर दिया। ली मोबाई ने तुरंत लाइट उत्सर्जित करना बंद कर दिया। दुर्भाग्य से, ब्लैक पेपर छाता बहुत छोटा है, इसने केवल दो के लिए आश्रय की अनुमति दी और सभी को कवर करने में असमर्थ है। राजवीर, नेदर बटरफ्लाई को मारने की कोशिश करो, ली मोबाई ने व्हाइट कपड़े वाली लड़की को काली छतरी के साथ राजवीर की ओर तैरने का ऑर्डर देते हुए कहा। व्हाइट कॉस्ट्यूम वाली लड़की गोस्ट की तरह राजवीर की तरफ़ तैरने लगी और उसे आश्रय देने के लिए काले कागज़ की छतरी का इस्तेमाल किया, जिससे वह और अधिक चमक नहीं छोड़ सका। राजवीर ने तुरंत बेहतर महसूस किया और अब थकान महसूस नहीं की। बिना किसी हिचकिचाहट के, राजवीर ने गोल्डन ओवरलॉर्ड तलवार को पकड़ लिया और नेदर बटरफ्लाई पर हमला करने के लिए मुड़ गया। रुकना, गु शानशुई ने राजवीर को रोका और अपना हाथ बढ़ाया। उसके सामने एक सुनहरा बच्चा एक्सप्रेस हुआ। सुनहरा बच्चा कुछ हद तक जियोसी के कुमान थॉन के बराबर है, लेकिन उसमें इतनी भयानक दुष्ट ऑरा नहीं है।
मेरी जान ले लो सोल और तुम्हारी तलवार नीचे की तितली को छूने में एबल होगी। आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। माई लाइफ सोल ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट ही चल सकता है। जैसे ही गु शानशुई ने बात की, सुनहरा बच्चा लाइट की एक सुनहरी किरण में बदल गया जो स्वर्ण अधिपति तलवार में विलीन हो गया। इसमें एक सुनहरी छवि जोड़ी गई थी जो स्वर्ण अधिपति तलवार पर एक बच्चे या बुद्ध के बराबर है। तलवार के ऊपर से सुनहरी और भी प्रबल हो गई। राजवीर ने एक कदम आगे बढ़ाया और ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल को सक्रिय कर दिया। उसके हाथ में सुनहरी अधिपति तलवार ने एक सुनहरी तलवार की किरण को काट दिया जो तुरंत ही नीचे की तितली के सामने एक्सप्रेस हो गई। अजीब तरह से काली छतरी वाली व्हाइट कॉस्ट्यूम वाली लड़की राजवीर से चिपकी हुई लग रही है। राजवीर चाहे कितनी भी तेज क्यों न हो, वह उसके करीब रही और उसके सिर को ढकने के लिए काले कागज़ की छतरी का इस्तेमाल किया। नेदर बटरफ्लाई को लग रहा था कि इस स्ट्राइक में कुछ गड़बड़ है। अपने पंखों के फड़फड़ाने के साथ ऐसा प्रतीत होता था कि उसकी आकृति नीदरलैंड में प्रवेश कर गई और गायब हो गई। जब वह फिर से एक्सप्रेस हुआ तो वह पहले से ही फ्लावर रिवर के दूसरी ओर है। राजवीर के हाथ में सुनहरी अधिपति तलवार एक के बाद एक तलवार की किरणों को काटती हुई, सुनहरी बिजली की तरह हवा में आड़ी तिरछी नज़र आ रही है। हालाँकि, नीचे की तितली का चित्र टिमटी मोम हुआ गायब हो गया और कहीं और दिखाई दिया। राजवीर की तलवार फाइनली उसके बॉडी से टकराने में विफल रही। राजवीर के पास काले कागज़ की छतरी थी जो उसकी रक्षा कर रही है, इसलिए वह ठीक है। हालाँकि, ली मोबाई और कंपनी पहले ही थक चुके थे और उनके पास बचने की कोई पावर नहीं है, वे सभी ज़मीन पर गिर गए। गु लू और गु हे, जो कमज़ोर थे, सो जाने वाले थे। फिर भी, ली मोबाई ने अपने साथी जानवर को नहीं बुलाया, न ही गु शानशुई ने उसकी लाइफ सोल को दूर किया। उन्होंने राजवीर को बढ़ाना कंटिन्यू रखा। चूँकि राजवीर बार बार कोशिश करने के बाद भी उसे नहीं मार सका, वह जानता था कि वह शायद अकेले अपनी स्पीड से नीचे की तितली को नहीं मार सकता। उन्होंने तुरंत अपनी सार ऊर्जा कला को बदल दिया और पवित्र नरक किंग लाइफ सोल एक्सप्रेस हुई। उनके ग्लेबेला में पवित्र नरक किंग की आँख भी खुल गई। राजवीर पूरी तरह से यह देखना चाहते थे कि क्या eye of the holy hell उन्हें अंडरवर्ल्ड के माध्यम से नीदरलैंड की तितली को देखने की अनुमति दे सकता है, लेकिन उसके शौक के लिए जिस क्षण यह खुला, फूलों के लाइफ से निकलने वाली रोशनी ने दिशाओं को बदल दिया। यह अब नीचे की तितली की ओर नहीं उड़ी और इसके बजाय पवित्र नर्क के किंग की ओर बढ़ गई। इससे भी अधिक भयानक बात यह थी कि नीचे की तितली के बॉडी पर लाइट भी बिखरा और पवित्र नर्क किंग की आँख की ओर उड़ गया। एक ही पल में नीचे की तितली का बॉडी बर्फ़ नीले मंत्रों के रूप में चमकने लगा। मंत्रों ने लाइट को उसके बॉडी से बिखरने से रोका। बूम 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 जैसे ही पंख फड़फड़ाए, राजवीर से प्लेस लहरों की तरह एक भयानक बर्फीली नीली रोशनी की लहर फैल गई। राजवीर की आँखें केंद्रित थीं और वह बिना किसी झिझक के अपने हाथ में गोल्डन ओवरलॉर्ड तलवार लेकर बाहर निकल गया। यह एक सुनहरी तलवार की किरण में तब्दील हो गया, जो बर्फ़ नीली किरण से अलग हो गई। नीदरलैंड की तितली फिर से नीदरलैंड की दुनिया में भाग गई, लेकिन पवित्र नर्क के किंग की आँखों के नीचे, राजवीर नीचे की तितली को देख सकती है। दुर्भाग्य से, वह इसे छू नहीं सका।
जिस क्षण इसने नीदरलैंड को छोड़ा, स्वर्ण अधिपति तलवार उसके बॉडी पर कट गई। अदम्य तलवार की किरण ने नीचे की तितली को मार डाला और उसके बॉडी को दो भागों में फाड़ दिया। डिंग, एक डायमेंशन क्रिस्टल गिरा। यह भीतर की तितली की छाया के साथ एक नीलम जैसा दिखता है, यह एक सार ऊर्जा स्किल क्रिस्टल है। एक बार जब नीचे की तितली मर गई तो उसका बॉडी तुरंत लाइट की अनगिनत किरणों में परिवर्तित हो गया, जो पवित्र नर्क किंग की आँख की ओर बढ़ी। उसी टाइम पवित्र नर्क किंग की आँख ने लाइफ के फूलों से लाइट को चूसा। ली मोबाई एंड कंपनी ने केवल उस लाइट को देखा जिसने सभी दिशाओं से राजवीर के ग्लेबेला की ओर आबराबर को भर दिया, लेकिन वे eye of the holy hail को नहीं देख सके। यहाँ तक व्हाइट कॉस्ट्यूम वाली लड़की और सुनहरे बच्चे भी कोई अपवाद नहीं थे। उनके बॉडी से एक चमक निकल रही थी जो राजवीर के ग्लेबेला की ओर बढ़ रही है। हालाँकि, ली मोबाई और कंपनी ने अब कोई चमक नहीं छोड़ी। ली मोबाई और गु शानशुई ने जल्दी से व्हाइट कॉस्ट्यूम वाली लड़की और सुनहरी बच्ची को भगा दिया। तभी उन्होंने अपने बॉडी को चमक लीक होने से रोका। जैसे ही बड़ी मात्रा में पवित्र नर्क किंग की आँख में लाइट डाला गया, राजवीर ने ठीक तरह से महसूस किया कि पवित्र नर्क किंग लाइफ सोल फिर से इवॉल्व होने वाली है, वह प्रसन्न हुए बिना नहीं रह सका। जब पवित्र नर्क किंग फिर से इवॉल्व हुआ तो वह पूर्ण बॉडी तक पहुँच गया। यह राजवीर की दूसरी लाइफ सोल होगी जो पूर्ण बॉडी तक पहुंचेगी। पूरी तरह से लाइफ के खूबसूरत फूलों ने अपनी चमक खो दी क्योंकि एक बड़ा एरिया मुरझा गया। पूरी तरह से सुंदर फूलों की रिवर तुरंत मौत की मुरझाई हुई भूमि में बदल गई। जब राजवीर से सभी लाइट को अवशोषित कर लिया गया, पवित्र नर्क किंग लाइफ सोल अप्रॉक्स एक साथ इवॉल्व हुई। युक्ति, आप चैप्टर के बीच ब्राउज करने के लिए बाएँ, दाएँ और डी कीबोर्ड कुंजियों का यूज़ कर सकते हैं। रेडनोवल फल कॉम लाइट उपन्यास, वेब उपन्यास, चैप्टर 780, साउथ बीडीए नर्क किंग। ट्रांसलेटर सीके टैलन पवित्र नरक किंग की आँखों में पाप की लपटें कमल के फूल की तरह खिल गईं। राजवीर के बॉडी को ढकने वाली पंखुड़ियों की परतों की तरह सीन सिनफ्लेम बाहर निकल आए। अन्य लोग केवल राजवीर को मध्य हवा में उड़ते हुए देख सकते थे और उसके बॉडी पर असीन पाप की लपटों को नहीं देख सकते थे, लेकिन वे महसूस कर सकते थे कि उसकी ऑरा लगातार बढ़ रही है। जब उसकी ऑरा अपने चरम पर पहुँची, राजवीर के बॉडी में एक ज़बरदस्त बदलाव आया। The holy hell life soul ने पाप की लपटों के बीच अपना लास्ट डेवलपमेंट पूरा किया। तुरंत राजवीर ने महसूस किया कि उसका पूरा बॉडी एक उच्च डायमेंशन में प्रवेश कर गया है, जो खुद को सच से अलग कर रहा है। उसकी आँखों में हकीकत किसी कबाड़खाने की तरह बेहद मैली हो गई है और ऐसे माहौल में रहते हुए भी उनका बॉडी बेदाग रहा। जैसे ही पवित्र नरक किंग की आँख में पाप की लपटें भस्म हो गईं, पवित्र नरक किंग की आँख धीरे धीरे बंद हो गई और गायब हो गई। जब बुद्ध अपनी आई बंद कर लेते हैं तो दुनिया का हर इंच पवित्रता से अलग हो जाएगा। कलंकित दुनिया में सारा लाइफ बुद्ध से त्याग दिया जाएगा और लास्ट शुद्धि अवतरित होगी।
गंदी दुनिया को देखते हुए राजवीर को कुछ अंतर्दृष्टि मिली। यद्यपि पवित्र नर्क किंग की आँख बंद है, उसकी आई खुली रही। उन्होंने अपने को यथार्थ से पूरी तरह अलग नहीं किया। इसके बजाय उसने खुद को दुनिया में लौटने की इजाज़त दी। एक लाइफ सोल का संक्षेपण न केवल टैलेंट, रक्तरेखा और सार ऊर्जा कला से संबंधित है, बल्कि यह एक व्यक्ति की अवधारणाओं और अंतर्दृष्टि के साथ भी करना है। किन्हीं भी दो लोगों की लाइफ सोलें एक जैसी नहीं होती। ऐसा इसलिए था क्योंकि सभी के विचार अलग अलग थे। पूरी तरह एक जैसा होना इम्पॉसिबल है। अगर राजवीर इस गंदी दुनिया को छोड़ने पर तुला हुआ होता तो पवित्र नरक किंग लाइफ सोल एक संत की दिशा में इवॉल्व होती, फाइनली बुद्ध या देवता बन जाती। हालाँकि राजवीर के पास आगे बढ़ने का कोई विचार नहीं है, वह गंदी दुनिया में रहा। इसलिए पवित्र नरक किंग लाइफ सोल दूसरी दिशा में इवॉल्व हुई। ली मोबाइल एंड कंपनी ने राजवीर को हवा में देखा। उन्होंने पूरी ट्राहन से महसूस किया कि राजवीर के बॉडी ने एक पवित्र दबाव उत्सर्जित किया, जैसे कि वह बुद्ध का पुनर्जन्म है। हालाँकि पलक झपकते ही राजवीर का पूरा बॉडी मंद पड़ गया। यह ऐसा था मानो एक सच्चे इमॉर्टल को नश्वर दुनिया में गिरा दिया गया हो, नश्वर को कम कर दिया गया हो। वे अब उससे पारलौकिक ऑरा को महसूस नहीं कर सकते थे, जैसे कि वह एक अत्यंत प्राइमरी जीनो नौजवान है। राजवीर ज़मीन पर गिरे और अपनी पीठ को फैलाया। उन्होंने एसेंस एनर्जी स्किल क्रिस्टल को उठाया जिसे नेदर बटरफ्लाई ने गिरा दिया था और ली मोबाइल और कंपनी को देखा। केवल एक ही क्रिस्टल है। हम इसे कैसे विभाजित करते हैं? मैं केवल गार्जियन के कोकून के लिए यहाँ हूँ। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, ली मोबाई ने कहा। गु शानशुई ने अपना सिर हिलाया और कहा, मुझे उम्मीद है कि इस मामले के सुलझने के बाद आप मुझे लाश के कीड़े को पकड़ने में मदद कर सकते हैं। ये चीज़ें मेरे लिए बेकार हैं। उस मामले में मैं इसे ले जाऊँगा। राजवीर क्रिस्टल लेने के टाइम पर समारोह में खड़ा नहीं हुआ। सब फिर चल पड़े। फूल रिवर के लाइफ के फूल पहले ही मुरझा चुके थे। पूरी ट्रहन से सुंदर फूल रिवर बंजर भूमि में बदल गई है, कोई जीव नहीं बचा है जिससे वे बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सके। रास्ते में राजवीर ने देखने के लिए अपना फोन निकाला। दरअसल उन्होंने पाया कि पवित्र नर्क किंग लाइफ सोल फिर से इवॉल्व हो गया है, एक संपूर्ण बॉडी बन गया। हालाँकि राजवीर की निराशा के लिए पवित्र नर्क किंग लाइफ सोल के हिसाब से संविधान 40 बिंदुओं पर बना रहा। यह 41 पॉइंट तक नहीं बढ़ा। यह साउथ बीडीए बुज़ुर्ग के स्वर्ग उद्घाटन धर्मरथ की उन्नति के बराबर है। एसेंस एनर्जी एट्रीब्यूट जो इसके हिसाब से है 41 पॉइंट तक नहीं बढ़ा और 40 पर बना रहा। माई लाइफ सोल एक संपूर्ण बॉडी में उन्नत हो गया है, लेकिन मेरे आंकड़े 41 तक नहीं पहुँचे हैं। मैं अपने आंकड़े कैसे आगे बढ़ा सकता हूँ? राजवीर कुछ परेशान है। वह इतने लंबे टाइम से इसका इंतज़ार कर रहे थे। उनकी लाइफ सोल एक संपूर्ण बॉडी में उन्नत हो गई है, लेकिन उनके आंकड़े नहीं बढ़े थे। इसका मतलब यह था कि उनके पौराणिक मंच पर आगे बढ़ने की पॉसिबिलिटी अभी भी बहुत कम है। हालाँकि दूसरे विचार पर जिया जियुहुआंग ने नौ लाइफ फ्यूचर वाणियों और लाइफ सोलो की पावर का यूज किया है, साथ ही दस हज़ार से अधिक महाकाव्य विशेषज्ञों के लाइफ सार को अवशोषित किया है। बिजली की मदद से वह एक इंसान के रूप में पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ा।
केवल चार सिद्ध लाइफ सोलों के साथ पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ना उसके लिए उचित नहीं लगता है। इसे ध्यान में रखते हुए राजवीर का दिल अचानक से हिल गया। शिया जियुहांग ने पौराणिक अवस्था में आगे बढ़ने के लिए नो लाइफ फ्यूचर और लाइफ सोलो का यूज़ किया। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि लाइफ सोल ए और लाइफ प्रोविडेंस पौराणिक अवस्था को आगे बढ़ाने में सहायक है? मैंने गलत रास्ता नहीं अपनाया। क्या यह केवल इसलिए है क्योंकि एक जीव सोल गुणों की लिमिट्स को तोड़ने के लिए पूरी तरह नहीं है? राजवीर ने अपने दाव सूत्र और फ़र्स्ट ऑर्डर ऑफ़ कैस के बारे में सोचा। वे बहुत बराबर थे और उनकी सार ऊर्जा को मज़बूत किया है। अगर मैं कैस एग लाइफ सोल को आगे बढ़ाऊं, जो एसेंस एनर्जी को भी एक संपूर्ण बॉडी में बढ़ाता है तो क्या दो लाइफ सोल्स मेरे एसेंस एनर्जी स्टेट को 41 पॉइंट तक बढ़ा देंगे? इसे ध्यान में रखते हुए राजवीर को आशा की एक किरण महसूस हुई। जैसे ही उन्होंने अपने नए उन्नत परफेक्ट बॉडी लाइफ सोल को ध्यान से देखा तो उनके मूड में काफ़ी सुधार हुआ। Supreme hell king perfect body नरक में साउथ बीडी एग्जिस्टेंस, पाप के स्रोत का last believe. Rajveer supreme hell king और होली हेल के बीच के अंतर को अंडरस्टैंडिंग सकते थे। उसके पास अब पवित्र नर्क किंग की नज़र नहीं थी और उसके पास पवित्र नर्क किंग जैसा ऊँचा अधिकार नहीं है। अब supreme hell king life soul ने राजवीर को महसूस कराया कि वह सा सी एच एच में नरक से संबंधित है। वह अपने बॉडी के साथ इसमें प्रवेश कर सकता है, न केवल eye of the holy hell का यूज़ करके एक संबंध स्थापित कर सकता है। हालाँकि, राजवीर ने यह देखने की कोशिश नहीं की थी कि क्या होगा अगर वह सा सी एच एच में नर्क में प्रवेश करने के लिए साउथ बीडीए नर्क किंग लाइफ सोल का यूज़ करता है। राजवीर ने इसे खेल में आजमाने का चांस खोजने की योजना बनाई। इसे हकीकत में न आजमाना ही अच्छा है। भले ही उसने नर्क में प्रवेश नहीं किया हो, साउथ बीडीए नर्क किंग की अपनी इंद्रियों का संवर्धन कुछ ऐसा नहीं था जो पवित्र नर्क के किंग से मेल खा सके। जब supreme hell king life soul ने उसे बढ़ाया, राजवीर की इंद्रियाँ भयानक रूप से पावर्ड हो गईं। हालाँकि, इसमें कुछ गड़बड़ है इतनी पैनी इंद्रियों के तहत, उसने चाहे जो भी देखा हो, उसे सब कुछ गंदा लगा। ऐसा लग रहा था जैसे वह किसी कूड़ेदान में पड़ा हो। यह असहनीय है। अगर यह आवश्यक नहीं है तो Rajveer supreme hell king life soul को सक्रिय करने के लिए तैयार नहीं थे। जल्द ही, समूह फ्लावर रिवर से गुजरा और नो रिटर्न की प्रसिद्ध घाटी के पास पहुँचा। गाजियन कोकून जिसका ली मोबाई ने उल्लेख किया है, नो रिटर्न की घाटी में नहीं है, लेकिन उन्हें इससे गुजरना है। Evil king Gu life soul पर महारत हासिल करने के लिए ली मोबाई गलती से नो रिटर्न की घाटी में एक पत्थर की गुफा में गिर गए थे, जब वह एक गु किंग का पीछा कर रहे थे। वह पत्थर की गुफा से गुजरा और नो रिटर्न की घाटी के पीछे एक अंडरग्राउंड गुफा में पहुँचा। यहीं पर उन्होंने गाजियन कोकून की खोज की। अब ली मोबाई ने फिर से अंडरग्राउंड टनल के माध्यम से राजवीर और कंपनी का नेतृत्व किया। वे नो रिटर्न की घाटी के चारों ओर चक्कर लगाते थे, जिसके उल्लेख पर दक्षिण ज़िले में हर कोई पीला पड़ जाता है और एक अंडरग्राउंड गुफा में पहुँचे। उन्होंने गाजियन कोकून देखा। यह भूरे रंग का था और एक दुष्ट और उत्सर्जित करता है। यह किसी भी संरक्षक राजवीर से अलग था जिसे पहले राजवीर ने देखा है।
हम और आगे नहीं जा सकते। इसको रखवाली करने वाला एक भयानक पौराणिक एलियम है। ली मोबाई ने ग्रे कोकून की तरफ़ इशारा किया। राजवीर और कंपनी ने देखा और वहाँ एक कैलाश बेल उग रही है। युक्ति, आप चैप्टर के बीच ब्राउज करने के लिए बाएँ, दाएँ और डी कीबोर्ड कुंजियों का यूज़ कर सकते हैं। रेडनोवल फल कॉम लाइट उपन्यास, वेब उपन्यास, कोरियाई उपन्यास और इंडिया उपन्यास मुफ़्त में ऑनलाइन पढ़ें। आप सैकड़ों अंग्रेज़ी अनुवादित लाइट उपन्यास, वेब उपन्यास, कोरियाई उपन्यास और इंडिया उपन्यास पा सकते हैं जो डेली अद्यतन होते हैं। ऑनलाइन उपन्यास पढ़ें, ऑनलाइन हल्का उपन्यास पढ़ें, ऑनलाइन मुफ़्त पढ़ें, मुफ़्त लाइट उपन्यास ऑनलाइन पढ़ें। संपर्क toss site map chapter 781 Gu pool translator C K Talon. Kailash bell बहुत अजीब है, इसको जड़ें और पत्तियाँ चूने के पत्थर के रंग की थी, रॉक्स के रंग की। यह एक ज़िंदा एलियम की तरह नहीं दिखता है, बल्कि पत्थर से उकेरी गई किसी चीज़ की तरह दिखता है। कैलाश की बेल के ऊपर जो 20 से 30 मीटर लंबी है, कुल मिलाकर एक कैलाश है, वह भी भूरे हरे रंग का है। क्या वह पौधे प्रकार का डायमेंशन एलियम है? राजवीर ने पूछा। ली मोबाई ने अपना सिर हिलाया और कहा, मुझे अभी तक यकीन नहीं है। यह एक पौधे की तरह दिखता है, लेकिन यह कैलाश के अंदर से एक गुकिंग को उगलने में एबल हो सकता है। मैं निश्चित नहीं हो सकता कि यह पौधा है या जानवर। ली मोबाई ने कैलाश बेल की अपनी अंडरस्टैंडिंग को एक्सपेंशन से अंडरस्टैंडिंग ताकि हर कोई तैयार हो सके। वापस जब ली मोबाई ने एक गू किंग का पीछा करते हुए गलती से इस गुफा में प्रवेश किया तो गू किंग को कैलाश में खींच लिया गया है जैसे ही वह उसे पकड़ने वाला है। ली मोबाई को लगा कि कैलाश बेल में कुछ गड़बड़ है, इसलिए वह जल्दी नहीं आया। इसके बजाय, उन्होंने जाँच करने के लिए एक साथी जानवर का इस्तेमाल किया। हालाँकि, जैसे ही साथी जानवर तेज़ी से आगे बढ़ा, गू किंग जो कैलाश में प्रवेश कर गया है, वह फिर से रेंग कर बाहर आ गया। गू किंग खून चूसने वाले गू का किंग है, यह महाकाव्य चरण में है। अगर Li Mobai evil king Gu life soul की ओर बढ़ना चाहते थे तो उन्हें ऐसे गू किंग का हंट करने की ज़रूरत है। उस टाइम ली मोबाई के पास evil king Gu life soul है, यह कहा जा सकता है कि पौराणिक गु के अलावा वह सभी गु के लिए अजेय है। खून चूसने वाले गु किंग से निपटना मुश्किल नहीं है। हालाँकि उसके शौक के लिए ब्लडसुकिंग गु किंग के कैलाश से बाहर आने के बाद यह बेहद क्रूर हो गया। इसको पावर में भारी बदलाव आया, जैसे कि यह पौराणिक चरण में आगे बढ़ गया है और ली मोबाई के साथी जानवर को आसानी से मार डाला। अगर ली मोबाई ने देखा कि स्टेटस अच्छी नहीं दिख रही है तो वह जल्दी से नहीं भागा होता तो उसकी मौत हो जाती। बाद में ली मोबाई कुछ और बार आए, लेकिन वे खाली हाथ लौट आए। ब्लडसुकिंग गू किंग के लिए उसका कोई मुकाबला नहीं है। ली मोबाई को संदेह था कि कैलाश बेल विषम है, वह इसे हटाना चाहता था और कैलाश बेल को जलाने के लिए एक अग्नि तत्वीय साथी जानवर हासिल करने से पहले रक्त चूसने वाले गू किंग को लुभाने का एक तरीका सोचना चाहता है। हालाँकि उनके शौक के लिए इससे पहले कि अग्नि मूल सहयोगी जानवर कैलाश बेल तक पहुँच पाता, एक गो किंग फिर से कैलाश से बाहर निकल आया और ली मोबाई के अग्नि मूल सहयोगी जानवर को मार डाला।
बाद में, ली मोबाई ने कई तरीके आजमाए, लेकिन वे सभी बेकार थे। यहाँ तक जब उसका evil king Gu life soul संपूर्ण बॉडी तक पहुँच गया, तब भी वह कैलाश बेल से निपटने में विफल रहा। जॉन ने राजवीर से लड़ने के लिए छह पंखों वाले सेराफिम का इस्तेमाल करने के बाद, ली मोबाई ने बहुत सारी जाँच की और अभिभावकों के बारे में सीखा। तभी उसे फील हुआ कि सासी एच एच में कीमती चीज़ कैलाश की बेल नहीं है, बल्कि वह ग्रे कोकून था जिसकी उसने रक्षा की है। दुर्भाग्य से, उसके पास कैलाश बेल से निपटने की कैपेसिटी नहीं है, हालाँकि वह जानता था कि वहाँ एक अभिभावक है, वह इसे अनुबंधित नहीं कर सका। वह जो कर सकता है, वह राजवीर के साथ सहयोग कर सकता है। ली मोबाई का एक्सप्लेनेशन सुनने के बाद गु शानशुई घबरा गया। आपका मतलब है कि उस कैलाश में एक पौराणिक गु है, और यह सिर्फ़ एक नहीं है। यही तो मुझे लगता है, ली मोबाई ने राजवीर को देखा और कहा, क्या आप चाहते हैं कि मैं अपने साथी जानवर का यूज़ अंदर के गू किंग को लुभाने के लिए करूँ? ठीक है, राजवीर ने सिर हिलाया और डॉक्टर डार्कनेस को अपने सोल रूप में उसके साथ फ्यूज करने के लिए बुलाया। प्रा इंडिया युद्ध हो या मॉडर्न युद्ध, बुद्धि सबसे इंपॉर्टेंट कारकों में से एक है इसलिए, जब ली मोबाई ने अपने साथी जानवर को बुलाया और कैलाश बेल पर आरोप लगाया, राजवीर ने चूना पत्थर कैलाश को देखने के लिए डॉक्टर डार्कनेस की आँखों के प्रवेश का इस्तेमाल किया। शुक्र है, हुक्म असली पत्थर नहीं है प्रवेश की अपनी आँखों के माध्यम से, उन्होंने इसके माध्यम से देखा और तुरंत चिंतित हो गए। कैलाश के अंदर दस से अधिक अलग अलग दिखने वाले गू थे। उनकी शक्ल अजीब थी और वे खौफनाक लग रहे थे। जो बात और भी अजीब थी वह यह थी कि लौकी में मौजूद गू सा सी एच एच में आपस में लड़ रहे थे। जब साथी जानवर ली मोबाई बुलाए गए कैलाश के पास पहुँचे तो एक बल ने गू में से एक को नियंत्रित किया और उसे थूक दिया। गो एक बिच्छू की तरह दिखता है, लेकिन उसकी पीठ पर व्याध पतंगे जैसे पंख थे। इसके मुँह में महीन दांत थे, जिससे यह भयानक दिखाई देता है। सहयोगी जानवर ली मोबाइल कंटिन्यू किया गया एक महाकाव्य काला बाघ है, लेकिन जब यह गू के करीब उड़ गया तो गू की पूंछ उसके बॉडी में फंस गई और वह तुरंत मर गया। लक्ष्य को मारने के बाद गू को कैलाश में वापस चूसा गया। मैंने अपने सभी प्रयोगों में तीन अलग अलग गू किंग्स देखे हैं। यह उनमें से एक है, ली मोबाई ने कहा। अनोखा गु शानशुई ने भौहें चढ़ाई और कहा, वह गु एक सांप बिच्छू गु की तरह दिखता है, लेकिन इसमें कई विशेषताएँ हैं जो सांप बिच्छू गु में नहीं है। इसके अलावा, इसको पावर स्नैक स्कॉर्पियन गु से कहीं अधिक मज़बूत है। यह सा सी एच एच में पौराणिक अवस्था में पहुँच गया है। यही तो मैं भी शौक हूँ। अगर गो केवल बाद में कैलाश में प्रवेश करता है तो उसके अंदर कुछ प्रॉफिट होने चाहिए जो उनकी पावर में काफ़ी सुधार कर सकते हैं। ब्लडसुकिंग गू किंग के प्रवेश करने के बाद, इसको पावर बहुत बढ़ गई और इसके बॉडी में एक बड़ा बदलाव आया, ली मोबाई ने कहा।
मुझे संदेह है कि कैलाश पॉसिबल तह एक नेचुरल फू पूल है, गु शानशुई ने गंभीर एक्सप्रेशन के साथ कहा। एक तथाकथित गु पूल को कई गु को अंदर रखना था और उन्हें एक दूसरे से लड़ने देना है। एंड मी, आखिरी ज़िंदा व्यक्ति सबसे मज़बूत गु होगा। और न केवल वह गु सबसे मज़बूत है, बल्कि यह युद्ध में अन्य गु की कैपेसिटियों और पावर को भी अवशोषित करेगा। इसको पावर प्राइमरी जीनो गु से कहीं अधिक है। हालाँकि यह केवल एक अनुमान है, राजवीर इसे ठीक तरह से देख सकता है, अंदर के गु सा सी एच एच में आपस में लड़ रहे थे। इसके अलावा ऐसा लग रहा था कि उनमें से कई के पास पौराणिक पावर है। हालाँकि अन्य गु पौराणिक अवस्था तक नहीं पहुँचे थे, उन्हें महाकाव्य अवस्था में अत्यंत पावर्ड एग्जिस्टेंस माना जाता है। यह व्यवहारिक रूप से एक सुपर गुजरात पूल है। अगर अंदर का गु अंत तक लड़ता है और एक गु किंग पैदा करता है, तो मुझे शौक है कि यह कितना पावर्ड होगा। यह शायद एक शीर्ष पौराणिक एलियम के बराबर होगा, है ना? राजवीर खुद को लुभाए बिना नहीं रह सका। अगर वह इस कैलाश को हासिल कर सकता है तो यह गु को पालने के लिए उत्कृष्ट होगा। अफसोस की बात यह थी कि राजवीर को नहीं पता था कि गु को कैसे उठाना है। यहाँ तक अगर एक पावर्ड गु किंग सच में दिखाई दिया तो राजवीर केवल यह देखने के लिए उसे मार सकता था कि क्या एक साथी अंडा गिरा। राजवीर, तुम क्या सोचते हो? ली मोबाई ने राजवीर से पूछा। मुझे लगता है कि मास्टर गु सही कह रहे हैं। वह कैलाश पॉसिबल तह एक नेचुरल गु पूल है। अंदर एक से अधिक पौराणिक गु हो सकते हैं, लेकिन ये गु कहाँ से आए? राजवीर ने कहा। नो रिटर्न की घाटी में हर जगह गु है। पौराणिक अवस्था में कई हैं। मुझे लगता है कि नो रिटर्न की घाटी से गु यहाँ रेंग कर आए थे और कैलाश से चूसे गए थे, गु शानशुई ने कहा। आपकी क्या योजना है? राजवीर ने ली मोबाई से पूछा। कोई विशेष समाधान नहीं है। हम केवल अंदर के गु किंग्स को लुभा सकते हैं और उन्हें एक एक करके मार सकते हैं। हमें आपकी पावर पर भरोसा करना होगा, ली मोबाई ने कहा। राजवीर ने एक पल के लिए सोचा और महसूस किया कि अंदर के सभी गो किंग्स को लुभाना और उन्हें मारना बेकार होगा। चैप्टर 782 एक चीज दूसरे को वश में करती है। ट्रांसलेटर सी के टैलन। ऐसा लगता है कि यह एकमात्र तरीका है, हालाँकि उन्हें यह अफसोस की बात लगी, राजवीर को नहीं पता था कि गु का पालन पोषण कैसे किया जाए। रखा तो भी बेकार है। ली मोबाई की एक योजना है, मूक और तितली प्रत्येक ने एक साथी जानवर को बुलाया। ली मोबाई के अपने साथी जानवर के साथ तीन साथी जानवर एक जैसे दिखते थे। वे तीन कांस्य पुरुष थे। तीन कांस्य पुरुष एपिक कंपेनियन बीस्ट्स थे। हालाँकि वे धीरे धीरे आगे बढ़े, लेकिन उनका बचाव बेहद मज़बूत है। इसके अलावा वे उस जहर से नहीं डरते थे जिसमें गु अच्छे थे, न ही वे अपने बॉडी पर आक्रमण करने से डरते थे। पौराणिक गु को मारने के लिए उनका यूज करना इम्पॉसिबल है, लेकिन चारा के रूप में उनका यूज करना एक आदर्श विकल्प है। क्या ये संस्थापक सम्राट मकबरे में कांस्य पुरुष हो सकते हैं? राजवीर ने शौक से पूछा। ली मोबाई ने सिर हिलाया और कहा, हाँ, वे संस्थापक सम्राट के मकबरे में कांस्य पुरुष हैं। इन तीन साथी अंडों को हासिल करने के लिए मैंने उन्हें झांक परिवार से खरीदने के लिए बहुत पैसा खर्च किया।
राजवीर संस्थापक सम्राट के मकबरे से अपरिचित नहीं थे क्योंकि यह बहुत प्रसिद्ध है। वह लंबे टाइम से देखना चाहता था कि क्या वहाँ कोई छोटा हथेली का प्रतीक है, लेकिन उसके पास जाने का मौका नहीं है। संस्थापक सम्राट के मकबरे में कई बुरी पाव या होने के कारण आम लोग प्रवेश नहीं कर सकते थे। केवल झांग परिवार, जो इस एरिया के विशेषज्ञ थे, डायमेंशन जीवों का हंट करने के लिए प्रवेश कर सकते थे। इसलिए संस्थापक सम्राट के मकबरे से बहुत कम साथी जानवर क्रिएट हुए। इसके अलावा, वे बराबर लेवल पर साथी अंडे की तुलना में बहुत अधिक महँगे थे। हालाँकि, संस्थापक सम्राट मकबरे में सहयोगी जानवर सा सी एच एच में अद्वितीय थे। उदाहरण के लिए, एक ब्रॉन्ज मैन एसेंस एनर्जी के खिलाफ बहुत प्रतिरोधी था और उसके पास एक मज़बूत बॉडी है, वह विभिन्न विषाक्त मैटर और सूक्ष्मजीवों से नहीं डरता है, वे एक आदर्श स्काउट थे। हालाँकि, कम उत्पादन के कारण तीन कांस्य पुरुष हासिल करना आसान नहीं है, यह स्पष्ट था कि ली मोबाई उन्हें हासिल करने के लिए दृढ़ है। तीन कांस्य पुरुषों के कलाबाश बेल के पास जाने के बाद अंदर का गुस्सा सी एच एच में बाहर निकल गया। हालाँकि, जो इस बार सामने आया वह पहले वाला नहीं है, बल्कि एक मच्छर जैसा गु है जिसके बॉडी की रक्षा करने वाला कैरपेस है। ली मोबाई ने राजवीर को बताया कि यह वही खून चूसने वाला गू किंग था जिसका उसने पहले पीछा किया है। हालाँकि, पहले का खून चूसने वाला गू किंग इतना पावर्ड नहीं है। अब, खून चूसने वाले गू किंग के साथ यह ज़रूरी था कि उसे कोई चोट न लगे। जब तक कोई घाव है, भले ही वह बहुत छोटा घाव ही क्यों न हो, ब्लडसुकिंग गू किंग घाव को बड़ा करने में एबल होगा, जिससे व्यक्ति के मरने तक खून बहता रहेगा। दुर्भाग्य से कांस्य पुरुषों के पास रक्त नहीं है, इसलिए रक्त चूसने वाले गू किंग की रक्त चूसने की कैपेसिटी उनके खिलाफ बेकार है। हालाँकि खून चूसने वाले गू किंग के पास न केवल खून चूसने की कैपेसिटी है। ब्लडसुकिंग गू किंग ने अपने पंख फड़फड़ाए और तेज़ी से उड़ गया। कांस्य पुरुष इसके साथ नहीं रह सके और उनमें से एक को इसके सूंड से सिर में वार कर दिया गया। अगर यह एक प्राइमरी जीनो सहयोगी जानवर होता तो निश्चित रूप से इस हड़ताल से गंभीर रूप से घायल हो जाता। हालाँकि ब्रॉन्ज मैन डरे नहीं थे। यह उसके सिर पर सिर्फ़ एक छेद था जो उसे बिल्कुल इफ़ेक्ट नहीं करता है। खून चूसने वाला गूकिंग ब्रॉन्ज मैन के सिर में घुस गया और दूसरी तरफ़ से बाहर आ गया। हालाँकि इसने केवल ब्रॉन्ज मैन को घायल किया और घातक नहीं है। जैसे ही राजवीर कार्रवाई करने वाला है, उसके कंधे पर बैठा चूजा अचानक अपने पंख फड़फड़ाया और उड़ गया। पावर ब्लडसुकिंग गूकिंग एक चूहे की तरह था जो एक बिल्ली को देख रहा था जब उसने चूजे को देखा। उसका बॉडी ऐसा शिथिल हो गया था मानो उसमें विरोध करने की ताकत ही न हो। हालाँकि चूजा पावर्ड है, फिर भी वह बढ़ रहा है ब्लडसुकिंग गो किंग के लिए यह पहले से ही पौराणिक है। अगर वह अपनी पूरी पावर से चूजे से लड़ता है तो चूजा ज़्यादा फ़ायदा नहीं उठा पाएगा। हालाँकि इस दुनिया में हर चीज़ में एक कमज़ोरी होती है। गो के खिलाफ चिक का प्रतिरोध बहुत मज़बूत है। खून चूसने वाले गो किंग के पैर नर्म हो गए। इसने भागने की हिम्मत भी नहीं की, लड़ाई तो दूर। चूजे ने उड़कर खून चूसने वाले गो किंग को चोंच मारी। ब्लडसुकिंग गो किंग का खोल सख्त है, इसलिए चूजे को इसे फाड़कर खाने से पहले इसे कुछ बार चोंच मारने की ज़रूरत है।
शुरू से अंत तक पौराणिक खून चूसने वाले गू किंग ने बहुत अधिक प्रतिरोध नहीं किया। एक पौराणिक गू को ऐसे ही खाया गया। ली मोबाई और कंपनी अवाक रह गए। गु शानशुई के अलावा जो चूजे के बारे में जानता है, बाकी सभी लोग शौक से देख रहे थे कि चूजे ने अपनी पावर का प्रदर्शन किया। हालाँकि वे जानते थे कि जेलीफिश कवक को मारने के लिए आग की लपटों को उगलने पर यह बहुत पावर्ड है, उन्होंने कभी भी इसके इतने पावर्ड होने की उम्मीद नहीं की है। पौराणिक खून चूसने वाले गू किंग में विरोध करने की हिम्मत भी नहीं है, यह कुछ ऐसा नहीं था जिसे पावर्ड के रूप में वर्णित किया जा सके। यह व्यवहारिक रूप से एक पूरी तरह से अलग विमान पर हमला है। जब चूजे ने ब्लडसुकिंग गू किंग को खाना फिनिश कर दिया तो यह असंतुष्ट लग रहा था क्योंकि यह कैलाश की ओर उड़ गया, वह कैलाश को खोलना चाहता था और अंदर गु को खाना चाहता है। हालाँकि कुछ बार चोंच मारने के बाद कैलाश इफ़ेक्ट रहा। यहाँ तक कि उससे निकली सुनहरी लपटें भी खजाने को जलाने में असफल रहीं। कैलाश को लग रहा था कि चूजा कितना पावर्ड है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि चूजे ने उसे बाहर से कितना प्रताड़ित किया, उसने गो को अंदर से थूकने की हिम्मत नहीं की। राजवीर ने चिक को वापस लाने के लिए ली मोबाइल और कंपनी को कांस्य पुरुषों को लुभाने के लिए कंटिन्यू किया, लेकिन यह बेकार है, कैलाश ने गु को बाहर थूकने से मना कर दिया चाहे कुछ भी हो। राजवीर ने सुनहरी अधिपति तलवार को पकड़ रखा था और कैलाश में एक सुनहरी तलवार और को काट दिया। गोल्डन स्वॉर्ड ऑरा का एवर विक्टोरियस और अनस्टॉपेबल काम कर गया, जिससे कैलाश पर दरार आ गई। हालाँकि स्वर्ण तलवार और उस क्षण गायब हो गई जब उसने कैलाश में प्रवेश किया। दरार अपने आप ठीक हो जाती है और जल्दी से गायब हो जाती है। अगर मुझे पता होता कि आपको आमंत्रित करने से मुझे इतनी परेशानी से बचाया जा सकता है तो मैं आपको बहुत पहले ही आमंत्रित कर चुका होता, भले ही मैं दिवालिया हो गया होता। ली मोबाइल एंड कंपनी चल बसी। हालाँकि वह कैलाश को काटने या अंदर के सभी गो को मारने में एबल नहीं है, कैलाश ने कोई असामान्य कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं की। ली मोबाई ने अपना लक्ष्य हासिल कर लिया है और उस कैलाश को नजरअंदाज करते हुए जो उखड़ गया है वह गार्जियन के ग्रे कोकून की ओर चल पड़ा। यह देखते हुए कि कैलाश कितना जादुई है, राजवीर इसे हटाना चाहता है, लेकिन कुछ बार काटने के बाद उसके सभी प्रहार अवशोषित हो गए। वह कैलाश को काटने में असफल रहा। बाघ की तरह अपने हंट पर नज़र गड़ाए चूजे के साथ किसी भी टाइम बाहर आने वाले गो को खाने के लिए तैयार, कैलाश ने कुछ भी असामान्य करने की हिम्मत नहीं की। इसने कोई असामान्य हरकत नहीं की और स्थिर रहा। ली मोबाई पहले ही गार्जियन कोकून के सामने चल चुके थे। बिना किसी झिझक के उसने अपनी उंगली काट ली और अपना खून कोकून पर टपकने दिया। गार्जियन कोकून पर टपक रहे खून को सभी ने देखा। यहाँ तक राजवीर ने अस्थायी रूप से कैलाश पर हमला करना बंद कर दिया और उसकी ओर देखा। राजवीर स्वाभाविक रूप से ली मोबाई के सफल होने की कामना नहीं करते थे। अगर ली मोबाई सफल हो जाते हैं तो उनके लिए कुछ भी नहीं होगा। गार्जियन के कोकून में खून धीरे धीरे सिस्ट लगा, लेकिन इसने ली मोबाई को बहुत निराश किया। रक्त की बूंद गार्जियन के कोकून से नीचे गिर गई और ज़मीन पर गिर गई, इसे भेदने में असमर्थ रही।
मास्टर, तितली ने निराशा की एक नज़र डाली। वह ली मोबाई को सांत्वना देना चाहती है, लेकिन उसे नहीं पता था कि क्या कहना है। एक भी असफलता कोई बड़ी बात नहीं है। अगर इस बार काम नहीं हुआ तो अगली बार होगा। चूँकि यह रास्ता काम नहीं करता है, आइए रास्ते बदलते हैं। जब तक हम चलते रहेंगे, हमेशा एक रास्ता होगा जो हमें हमारी मंजिल तक ले जाता है। ली मोबाई बहुत निराश नहीं दिखे। उसने अपनी भावनाओं को सुलझाया और राजवीर से कहा, राजवीर, हमारे पिछले अंडरस्टैंडिंग के अनुसार अब तुम्हारी बारी है। अगर आप सफल नहीं होते हैं तो मुझे आशा है कि आप उन्हें एक मौका दे सकते हैं। चैप्टर 783 फीनिक्स हो सकता है ट्रांसलेटर सीके टैलन। जरूर, राजवीर ने सहमति में सिर हिलाया। अगर वह गार्जियन को नहीं मार सकता है तो दूसरों को इसे आजमाने देने में कोई हर्ज नहीं है। हालाँकि राजवीर ने तुरंत कोई कार्रवाई नहीं की। उन्हें इस बात का एहसास था कि कैलाश एक छिपा हुआ खतरा है। अब जब चूजा उसे दबा रहा है तो कैलाश की उतावलेपन की हिम्मत नहीं है। हालाँकि अगर वह गार्जियन से लड़ने के लिए थे तो यह परेशानी होगी अगर कैलाश ने गु को अंदर छोड़ दिया। एक पल इंतजार करें, मैं इस कैलाश को तोड़ने का एक तरीका सोचूंगा, राजवीर ने ली मोबाइल और कंपनी से कहा। तितली ने मजाक किया, कोकून पर थोड़ा खून टपका दो, कैलाश आपको बाधा नहीं देगा। इतनी परेशानी से गुजरने की जरूरत नहीं है, है ना? क्या आपको गार्जियन की मान्यता हासिल नहीं होने का डर है? राजवीर ने उसे कोई जवाब नहीं दिया और वह अपने सामने कैलाश का स्टडी करता रहा। यह कैलाश सा सी एच एच में कुछ अच्छा है, यह मिथिकल गु को भी नियंत्रित कर सकता है। इसके अलावा यह उन्हें एक दूसरे से लड़वा सकता है और दूसरों को खाकर इवॉल्व हो सकता है। यह सा सी एच एच में फोन के कंपेनियन बीस्ट फ्यूजन फंक्शन के बराबर है। हालाँकि यह अधिक आदिम और अपरिष्कृत संस्करण है, यह फोन के फ्यूजन फंक्शन जितना मॉडर्न नहीं है। राजवीर ने मन ही मन सोचा, अगर मैं इस कैलाश को हासिल कर सकता हूं तो मेरे पास एक एक्सप्लेनेशन होगा अगर मैं फ्यूचर में कुछ अजीब सम्लन वाले पालतू जानवरों को बाहर निकालूं। लेकिन मैं इसे कैसे हासिल कर सकता हूं? क्या यह चीज एक डायमेंशन एलियम के रूप में गिना जाता है? अगर मैं कैलाश को काट दूं तो क्या यह एक साथ ही अंडे को छोड़ देगा? चूजे ने हुक्के को चोंच मारी और खरोचा, लेकिन यह अफेक्ट नहीं है और उसकी सुनहरी लपटों का भी कैलाश पर अधिक इफेक्ट नहीं पड़ा। राजवीर गोल्डन अधिपति तलवार से कुछ बार गिरा। यद्यपि वह कैलाश को विभाजित कर सकता है, कैलाश में प्लेस प्लेस एक्सपेंशन की विशेषता प्रतीत होता है। तलवार की किरण अंदर आती है और धीरे धीरे फैल जाती है, जिससे बहुत कम नुकसान होता है। इसके अलावा हुक्म तेजी से ठीक हो सकता है। चूंकि मैं हुक्म को अलग नहीं कर सकता, इसलिए मैं इसे इसको जड़ों से मिटा दूंगा। राजवीर ने कैलाश बेल की जड़ों पर नजर डाली और वहां से हमला करने की योजना बनाई। स्वर्ण अधिपति तलवार एक अविनाशी तलवार की किरण से नीचे गिर गई। इससे पहले कि तलवार की किरण कैलाश बेल की जड़ों पर वार कर पाती, कैलाश ने अचानक दस गु से अधिक उगल दिया।
एक के बाद एक अजीबोगरीब गु ने राजवीर पर आरोप लगाए। कुछ तिल के बीज जितने छोटे थे, जबकि अन्य क्रूर जानवरों जितने बड़े थे। इसके अलावा, उनकी एबिलिटी अलग है। सभी को धम अवतार गया। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि कैलाश के अंदर इतने सारे गु होंगे। गु शानशुई और ली मोबाई ठीक तरह से युद्ध करने के लिए तैयार थे। एक चिड़िया की आवाज़ सुनाई दी, वह चूजा है गु जो राजवीर पर हमला कर रहे थे, तुरंत ही डर से लंगड़ा हो गए और आबराबर से गिर गए। राजवीर पर केवल कुछ पौराणिक गु ने चार्ज करना कंटिन्यू रखा। हालाँकि, उनके कांपते बोट से यह स्पष्ट था कि वे बेहद डरे हुए थे। कैलाश के कंट्रोल के कारण उनके पास भागने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। यह देखकर कि वे अभी भी हमला करने की हिम्मत कर रहे हैं, चूजा तुरंत गुस्से में उड़ गया। इसने अपने पंख फड़फड़ाए और ऊपर छलांग लगा दी, तेज़ी से गु को चोंच मारने के लिए। चिक की पावर मिथिकल गु जितनी मज़बूत नहीं है, लेकिन किसी कारण से मिथिकल गु ने विरोध करने की हिम्मत नहीं की। चूजे से उन्हें तब तक चोंच मारी जाती रही जब तक कि खून नहीं निकल गया, और एक छोटा सा पौराणिक गु चूजे से निगल लिया गया। चूजा अपने बॉडी पर गु के परजीवीकरण से नहीं डरता है तुरंत, यह पावर्ड लग रहा है, एक सम्राट जैसा दिखता था जो हिजड़ों के एक समूह से निपट रहा है, किन्नरों ने वापस लड़ने की हिम्मत नहीं की। इसमें कोई शौक की बात नहीं है कि वम डुगू ने कहा कि फीनिक्स गु की दास्ता है। चूजे को देखने के बाद गु शानशुई ने भी उसके साथ श्रद्धा से पेश आया। इस फीनिक्स की गु को नियंत्रित करने की कैपेसिटी बहुत मज़बूत है। राजवीर ने पूरी तरह से कल्पना की थी कि एक डेंजरस लड़ाई होगी, लेकिन ऐसा लगता है कि चूजा उसके बिना कुछ भी करने की ज़रूरत के सभी गु को खत्म कर सकता है। ली मोबाई ने विस्मयकारी चूजे को देखा और ऐसा लगा कि वह सोच में है। ऐसा लग रहा था कि उसने चूजे की उत्पत्ति का अनुमान लगा लिया है। इसमें कोई शौक की बात नहीं है कि राजवीर ने दक्षिण ज़िले में आने का जोखिम उठाने का साहस किया। तो उनके पास ऐसी दिव्य वस्तु है। ली मोबाई प्रबुद्ध थे। वह जानता था कि ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि उसने राजवीर को प्लेस कर दिया है, बल्कि इसलिए कि राजवीर को अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने का बिलीव था कि वह नो रिटर्न की घाटी तक उसका पीछा कर रहा है। चूजे ने अपनी पूरी पावर झोंक दी और कुछ ही देर में दस फू से ज़्यादा निगल गया। उसका बॉडी ठीक तरह से फूल गया और उसका पेट गोल हो गया। राजवीर को अचानक याद आया कि मृग चूजे को माउंट लाओजुन की सुनहरी चोटी पर ले गया है। लौटने के बाद चूजे का वज़न अचानक कम हो गया है। उस टाइम राजवीर शौक थी कि चूजे का वज़न अचानक कम क्यों हो गया। अब जब उसने इसके बारे में सोचा तो चूजे को माउंट लाओजुन की सुनहरी चोटी से प्रॉफिट हुआ होगा और उसने अपने बॉडी में संचित ऊर्जा को पचा लिया होगा। इसमें कोई शौक की बात नहीं है कि मुझे लगा कि उस टाइम के बाद चूजा काफ़ी बड़ा हो गया है, यह टाइम के कारण नहीं है, बल्कि इसलिए है क्योंकि इससे कुछ प्रॉफिट हुआ। राजवीर अब अंडरस्टैंडिंग गया था कि फीनिक्स ने उसे चूजा क्यों दिया है। इस चीज़ ने कई मिथिकल गु और अप्रॉक्स दस एपिक गु खाए थे, लेकिन यह केवल एक गेंद जितना मोटा था और तुरंत बड़ा नहीं हुआ।
अगर वह इसे यंगता तक बढ़ाना चाहता है तो उसे नहीं पता कि उसे कितने संसाधन खर्च करने होंगे। उसने अनुमान लगाया कि फीनिक्स इतने सारे फीनिक्स बच्चों को पालने का जोखिम नहीं उठा सकता है, इसलिए वह चूजे को रहने के लिए एक अच्छा परिवार चुनने में मदद करना चाहता था, एक ऐसी जगह जहाँ वह मुफ़्त में खा और सो सके। हालाँकि, किसी कारण से इसने उसे चुना है। सारे गु को खोने के बाद कैलाश कांप उठा। हालाँकि, यह सब के बाद केवल एक हुक्म है, यह पशु प्रकार के डायमेंशन एलियम की तरह नहीं बच सकता है। राजवीर समारोह में खड़ा नहीं हुआ क्योंकि उसने अपनी तलवार निकाली और काट दिया। कुछ ही प्रहारों से उसने कैलाश की बेल की जड़ें काट डाली। जब कैलाश की जड़ें टूट गईं, तो कैलाश की बेल तुरंत सूख गई। भूरे नीले पत्ते भी सिकुड़ कर गिर गए। कैलाश का रंग भी धीरे धीरे हल्का हो गया। मूल भूरा नीला रंग धीरे धीरे भूरा व्हाइट हो गया। राजवीर ने भूरी सफ़ेद कैलाश बेल को काटकर राख कर दिया। केवल हुक्म बरकरार रहा। राजवीर ने अपना हाथ बढ़ाया और कैलाश को अपने हाथ में ले लिया। उन्होंने इसे चुटकी में लिया और महसूस किया कि कैलाश अभी भी पहले की तरह सख्त है, यह लताओं या पत्तियों की तरह पाउडर में नहीं बदला। हालाँकि कैलाश बना रहा, लेकिन उसमें कोई लाइफ एनर्जी नहीं बची है। राजवीर को नहीं पता था कि क्या यह अभी भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उसने इसे दूर करने का फैसला किया। चूजा इतना भरा हुआ था कि चलते चलते लड़खड़ा रहा है, ऐसा लग रहा था कि यह ज़मीन पर गिर जाएगी और किसी भी क्षण लुढ़क जाएगी। अभी के लिए दूर रहो। मैं हमला करने जा रहा हूँ, राजवीर ने ली मोबाइल और कंपनी से कहा। संरक्षक आमतौर पर बहुत मज़बूत थे। यहाँ तक अगर राजवीर गार्डियन को अंदर ही मार सकता है तो यह निश्चित रूप से एक बड़ी लड़ाई का परिणाम होगा। उन्हें फंसाने से बचने के लिए उसने उन्हें बहुत दूर चलने को कहा ताकि अगर चीज़ें दक्षिण की ओर जाती हैं तो उन्हें बचने का मौका मिल सके। यह सिर्फ़ खून की एक बूंद है। इतनी परेशानी से गुजरने की कोई ज़रूरत नहीं है है ना? तितली ने कहा। चलिए चलते हैं, ऐसा लग रहा था कि ली मोबाई ने कुछ नोटिस किया जब उसने बटरफ्लाई और म्यूट को उसके साथ दूर पीछे हटने का निर्देश दिया। हालाँकि गु शानशुई को यह नहीं पता था कि राजवीर उन्हें पीछे हटना क्यों चाहता है, वह गुल्लू और गुहे के साथ पीछे हट गया। चैप्टर 784 अभिभावक की हत्या, मुझे मत बताओ, राजवीर पतली चमड़ी वाला है और असफल होने पर हमारे से उपहास किए जाने से डरता है, चलते चलते तितली ने कहा। मुझे डर है कि यह इतना आसान नहीं है, ली मोबाई की अपनी अटकलें थीं, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि राजवीर क्या करने वाला है। उनके दृष्टिकोण से राजवीर एक अनुबंध के लिए खून की एक बूंद टपकाने जैसा सरल काम नहीं करने जा रहे थे। इस बात की बहुत पॉसिबिलिटी थी कि वह अनुबंध की सफलता दर को बढ़ाने के लिए किसी विधि का यूज़ करेगा। सच में, ली मोबाई ने पहले इसी तरह की एक विधि के बारे में सोचा है, लेकिन क्योंकि उसने evil king Gu life soul को ली हुआन में प्लेस कर दिया है, उसकी अवतार अब बहुत कमज़ोर है, उसने पास्ट में इस्तेमाल किए जा सकने वाले किसी भी तरीके का इस्तेमाल करने की हिम्मत नहीं की। ली मोबाई को इस बात में बहुत इंटरेस्ट थी कि राजवीर किस तरीके का इस्तेमाल करना चाहता है।
उन्होंने आशा व्यक्त की कि राजवीर सफल होंगे। इस तरह, वह एक संदर्भ के रूप में राजवीर की पद्धति का यूज़ कर सकता था और फ्यूचर में भी उसके पास एक मौका है। राजवीर ने उनके जाने से पहले काफ़ी दूर तक इंतज़ार किया। हालाँकि, वह गार्जियन कोकून की ओर नहीं चला। उन्होंने इससे दूरी भी बना ली है। हालाँकि, दूरी बनाए रखते हुए, उसने अत्याचारी बेगेमोत को बुलाया। बूम बूम बूम, अत्याचारी बेहेमोत तीन मीटर से अधिक लंबा है, लेकिन उसका बॉडी स्टील से भारी है। जब यह गुफा में उतरा तो पूरी गुफा कांप उठी। यही अत्याचारी बेहेमोत अत्याचारी बेहेमोत जो चौथे प्लेस पर है, यह सा सी एच एच में राजवीर का साथी जानवर है। जब उसने अत्याचारी बेहेमोत को देखा तो तितली शौक से चिल्लाई। गुलू और उनके साथी भी चिंतित थे क्योंकि उनकी आँखें अप्रॉक्स बाहर निकल आई है। अत्याचारी बेगेमोत का नाम शायद सभी जानते थे। फेडरेशन के कई विशेषज्ञ अत्याचारी बेहेमोथ के मालिक के बारे में पूछ रहे थे, लेकिन उन्होंने कभी यह उम्मीद नहीं की थी कि यह राजवीर का साथी जानवर होगा। पहले गुलू ने सोचा था कि राजवीर युवा और तुच्छ है, लेकिन अब अपने भयानक पालतू जानवरों के साथ वह शायद डुगू परिवार के शीर्ष विशेषज्ञों से कमज़ोर नहीं है और उसे सा सी एच एच में तुच्छ होने का अधिकार है। वह अत्याचारी बेगेमोत को बुलाकर क्या करने की कोशिश कर रहा है? ली मोबाई ने राजवीर को शौक से देखा। उसे लगा कि कुछ गड़बड़ है। राजवीर गार्जियन को अनुबंधित करने के लिए एक चाल का यूज़ नहीं कर रहे थे। सच में, हर किसी की भयानक निगाहों के नीचे अत्याचारी बेहेमोत दहाड़ता है और गार्जियन कोकून पर एक मुक्का फेंकता है। वह गार्जियन को मारना चाहता है, अनुबंध नहीं। तितली की आय बिलीव से फैल गई। यह उसकी कल्पना से परे है। बूम बूम बूम, अत्याचारी बेहेमोथ ने ग्रे कोकून को एक मुक्के से चकनाचूर कर दिया, जिससे गार्जियन अंदर एक्सप्रेस हो गया। जहाँ तक राजवीर की बात है तो उसने खुद को छिपाने के लिए पहले से ही असीमता के लबादे का इस्तेमाल कर लिया है। उसी टाइम उसने मॉन्स्टर नवजात को बुलाया और उसे अपनी बाहों में जकड़ लिया, उसे ढकने के लिए असीमता के लबादे का यूज़ किया। फाइनली, सच कोई खेल नहीं है, मर गया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। इसलिए राजवीर सामान्य से कहीं अधिक सावधान है। अगर उसे कोई गार्जियन मिल जाता तो वह खेल में मार सकता है तो उसने सा सी एच एच में जोखिम नहीं उठाया होता। अपनी असीन अवस्था में भी राजवीर का गार्जियन से संपर्क करने का कोई इरादा नहीं है। वह यह पता लगाना चाहता था कि गार्जियन के पास क्या कैपेसिटी है। गार्जियन ग्रे कोकून में काले कैरपेस में ढका हुआ है। इसके सिर पर चींटी जैसे एंटीना, पीठ पर सिकाडा जैसे पंख, सांप जैसी आँखें और पीठ पर बिच्छू जैसी चार पूंछ है। यह गार्जियन एक ह्यूमनॉइड गू की तरह दिखता है। इसका बॉडी एक दुष्ट ऑरा से भरा हुआ है। जिस तरह अत्याचारी बेगेमोत की मुट्ठी गार्जियन को मारने वाली है, गार्जियन का फिगर अचानक धुंधला गया। अत्याचारी बेगेमोत की मुट्ठी ने केवल एक भ्रम मारा। ऊपर देखने पर उसने देखा कि गार्डियन गुफा के शीर्ष पर एक चमगादड़ की तरह उल्टा खड़ा है। उसकी सांप जैसी आय अत्याचारी बेगेमोत को घूर रही है। उसके हाथों की दस उंगलियाँ मकड़ी के जाले की तरह तिरछे रेशम के पतले ब्लेड की तरह खुली हुई हैं, जो नीचे अत्याचारी बेहेमोत को ढंक रहा है। अत्याचारी बेगेमोत ने अपने पैरों से बल का प्रयोग किया, रॉक्स को तोड़ डाला।
इसका बॉडी हवा में उठ गया क्योंकि उसने अपनी मुट्ठी उठाई और हवा में मकड़ी के जाले पर मुक्का मारा, जिससे मकड़ी के जाले और अभिभावक को मौत के घाट उतारने की उम्मीद है। हालाँकि, जब इसको मुट्ठी मकड़ी के जाले जैसे पतले ब्लेड से टकराई तो पतला ब्लेड बल का सामना करने में एबल हो गया। यह ऐसा था मानो उसने हवा में मुक्का मारा हो। जहाँ तक रेशम की जाली के ब्लेड की बात है, यह पीछे हट गया और अत्याचारी बेहेमोत के बॉडी को ढंक दिया। अत्याचारी बेगेमोत एक बड़ी मछली की तरह था जो मछली पकड़ने के जाल में गिर गई है। जितना अधिक यह संघर्ष करता, रेशम के ब्लेड उसके चारों ओर लिपटे हुए उतने ही सख्त होते। इसके अलावा, रेशम के ब्लेड में बहुत मज़बूत लोच होती है। अत्याचारी बेगेमोत ने रेशम के पतले ब्लेड को तोड़ने के कोशिश में अपनी पावर का इस्तेमाल किया, लेकिन वह केवल जाल को थोड़ा बढ़ा सकता है। जब अत्याचारी बेगेमोत ने आराम किया तो रेशम के पतले जाल के ब्लेड कड़े हो गए। गार्डियन, जो गुफा के शीर्ष पर उल्टा खड़ा है, चमक उठा और अत्याचारी बेहेमोत के पीछे दिखाई दिया, जैसे कि उसने टेलीपोर्ट किया हो। इसको कांटेदार हथेली और पैर अत्याचारी बेहेमोत की पीठ पर टिके हुए हैं। उसी टाइम उसने अपना मुँह खोला और अपनी जीभ को खून के रंग के तीर की तरह अत्याचारी बेगेमोत की गर्दन में घोंप दिया। गर्जन। अत्याचारी बेहेमोथ ने सीधे तौर पर एब्सोल्यूट स्ट्रेंथ को सक्रिय किया, लेकिन पावर्ड बल वेब ब्लेड को अलग करने में मदद करने में विफल रहा। भले ही इसने जाले के ब्लेड को अपने बॉडी से दूर कर दिया, लेकिन यह जाले को अलग करने में असमर्थ है। संरक्षक सा सी एच एच में पौराणिक प्राणियों की तुलना में अधिक मज़बूत है। अत्याचारी बेहेमोत जैसा एक पौराणिक साथी जानवर पूरी तरह से पौराणिक प्राणियों का शिखर है, लेकिन अभिभावकों से लड़ते टाइम यह अभी भी हीन है। राजवीर शायद इस बार बहुत पीड़ित होंगे। मास्टर, चलो जल्दी से पीछे हटें, तितली ने ली मोबाई से कहा। ली मोबाई ने जवाब नहीं दिया। उसने इधर उधर देखा और उसे अपना निशाना नहीं लग रहा है। वह भौचक्का रह गया और पूछा, राजवीर कहाँ गए? हर कोई दंग रह गया। उनकी निगाहें अत्याचारी बेहेमोथ और गार्जियन से आकर्षित की गईं। वे लड़ाई देख रहे थे और ध्यान नहीं दिया कि राजवीर कहाँ गया है। उन्होंने चारों ओर देखा, लेकिन उन्होंने राजवीर को नहीं देखा। उन्होंने जो कुछ देखा वह दूर नहीं, एक पत्थर पर एक सुनहरा और व्हाइट पक्षी है। वे अत्याचारी बेगेमोत और गार्जियन की लड़ाई देख रहे थे। उस टाइम राजवीर ने असीमता का लबादा पहन रखा था और किंग की आह को सक्रिय कर दिया है। लंबे टाइम के बाद नहीं, उसकी पावर स्लॉटर को सक्रिय करने के लेवल तक पहुँच गई। बिना किसी हिचकिचाहट के उन्होंने असीमता के लबादे के भाग्य के पहिए को सक्रिय किया और गुप्त रूप से मॉन्स्टर नवजात शिशु के साथ अभिभावक के पास पहुँचे। अदृश्यता लबादे की अदृश्यता कैपेसिटी बस इतनी ही यूज है। गार्जियन असीन राजवीर की खोज करने में विफल रहा। यह अत्याचारी बेगेमोत की पीठ पर लेटा हुआ था और अपनी जीभ का यूज अत्याचारी बेगेमोत के बॉडी में ऊर्जा को भस्म करने के लिए कर रहा है। राजवीर पहले ही उसकी पीठ पर पहुँच गया है, लेकिन वह अभी भी उसे नोटिस करने में असफल रहा।
बिना किसी हिचकिचाहट के, राजवीर ने लाइट कंसीलमेंट तलवार को बुलाया और इमोर्टल हत्या के साथ गार्जियन की गर्दन पर वार कर दिया। अप्रॉक्स उसी टाइम मॉन्स्टर नवजात ने अपनी बाहों में अपनी दानव तलवार को खोल दिया और गार्जियन की गर्दन पर वार कर दिया। दोनों तलवारें कैंची की तरह नीचे गिर गईं। इतनी नजदीकी दूरी पर गार्जियन के पास प्रतिक्रिया करने का टाइम नहीं है। ली मोबाई एंड कंपनी को राजवीर का कोई निशान नहीं मिला, लेकिन उन्होंने अचानक एक दुखद चीख सुनी। जब उन्होंने अपना सिर घुमाया तो उन्होंने महसूस किया कि राजवीर हवा में तैर रही है। गार्डियन का सिर धड़ से अलग कर दिया गया था और उसका सिर ज़मीन पर गिर गया है। प्लॉप। गार्जियन की बिना सिर वाली लाश आबराबर से गिरी और ज़मीन पर गिर गई। अत्याचारी बेगेमोत के बॉडी पर लगा महीन जाला ब्लेड भी गायब हो गया। राजवीर सावधानी से हवा में तैरने लगा और उसने अपनी हथेली को ऐसे हिलाया जैसे वह खून को बहा रहा हो। बटरफ्लाई, गू लू और कंपनी पहले से ही अवाक रह गए थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि वे असीन लाइट छुपाने वाली तलवार को नहीं देख सकते थे। उन्होंने कल्पना की कि राजवीर ने एक हथेली से गार्जियन का सिर काट दिया है। युक्ति, आप चैप्टर के बीच ब्राउज करने के लिए बाएँ, दाएँ और डी कीबोर्ड कुंजियों का यूज़ कर सकते हैं। रेडनोवल फल कॉम लाइट उपन्यास, वेब उपन्यास, कोरियाई उपन्यास और इंडिया उपन्यास मुफ़्त में ऑनलाइन पढ़ें। आप सैकड़ों अंग्रेज़ी अनुवादित लाइट उपन्यास, वेब उपन्यास, कोरियाई उपन्यास और इंडिया उपन्यास पा सकते हैं जो डेली अद्यतन होते हैं। ऑनलाइन उपन्यास पढ़ें, ऑनलाइन हल्का उपन्यास पढ़ें, ऑनलाइन मुफ़्त पढ़ें, मुफ़्त लाइट उपन्यास ऑनलाइन पढ़ें। संपर्क toss site map chapter 785 no return की घाटी। क्या यह व्यक्ति शैतान है? बटरफ्लाई ने राजवीर को देखा और महसूस किया कि उसकी रीढ़ में एक ठंडक दौड़ रही है। वे गार्जियन के साथ एक अनुबंध पर ऑटोग्राफ करने और अधिक पावर हासिल करने के लिए श्रमसाध्य रूप से यहाँ आए थे। राजवीर के लिए उसने एक हथेली से गार्जियन का सिर काट दिया है। हालाँकि वे जानते थे कि यह व्यक्ति दुश्मन नहीं है, फिर भी पावर में अंतर ने उन्हें निराशा में छोड़ दिया। यहाँ तक वे तन मन से कांपने लगे। ली मोबाई ने ऐसा नहीं सोचा है। राजवीर को गौर से घूरते हुए उसकी आय जल उठी जैसे कि उसने नई भूमि खोज ली हो। तो क्या यह एक संभावित डायरेक्शन है? ली मोबाई को लगा जैसे उसके बॉडी में आग का गोला जल रहा हो। राजवीर के बॉडी में कोई आग नहीं है, लेकिन जैसे ही गार्जियन का बॉडी विघटित हुआ और गायब हो गया, ऊर्जा उसके बॉडी में बढ़ गई, जिससे स्लॉटर लाइफ सोल अपने आप बदल गई। ऊर्जा को अवशोषित करने के बाद यह और मज़बूत हो गया। राजवीर की निराशा के लिए, हालाँकि स्लॉटर मज़बूत हो गया, यह ऊर्जा पूरी तरह से अवशोषित होने के बाद भी एक संपूर्ण बॉडी के लिए आगे नहीं बढ़ा। वध करने वाले को संपूर्ण बॉडी की ओर अग्रसर करने के लिए मुझे कितने अभिभावकों को मारना होगा? राजवीर ने अंदर की ओर आह भरी। ली मोबाई, गु शानशुई और कंपनी पहले ही लौट चुके थे। राजवीर ने कहा, आप लोगों को कोशिश न करने के लिए क्षमा करें। ली मोबाई ने मुस्कराते हुए कहा, यह ठीक है। यह इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर यह सुविधा है तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपने गार्जियन को क्यों मारा? आपने उसके साथ अनुबंध पर ऑटोग्राफ क्यों नहीं किया? अनुबंध की कोई ज़रूरत नहीं है, राजवीर बहुत ज़्यादा व्याख्या नहीं कर सका।
सही बात है। आपको सा सी एच एच में अब इसको ज़रूरत नहीं है, ली मोबाई ने कहा। बटरफ्लाई, गुलू और कंपनी ने महसूस किया कि राजवीर के शब्द बहुत घमंडी थे, लेकिन जब उन्होंने गार्जियन के सिर गिरने के सीन को याद किया तो उन्होंने उसका खंडन करने में पावहीन महसूस किया। चूँकि हम पहले से ही यहाँ हैं तो हम नो रिटर्न की घाटी के एंट्री गेट पर एक नज़र क्यों नहीं डालते? राजवीर अभी भी सोच रहा था कि क्या उसे वहाँ हथेली का छोटा चिन्ह मिल सकता है। नो रिटर्न की घाटी के साथ, उसके पास फ्यूचर में गू टाइप कंपेनियन बीस्ट्स के लिए पीसने की जगह होगी। ठीक है, आपके साथ होने से नो रिटर्न की घाटी हमारे लिए बहुत कुछ नहीं कर पाएगी। हमारे लिमिट को व्यापक बनाना अच्छा है, ली मोबाई ने मुस्कराते हुए कहा। मैं अभी बाहर देख रहा हूँ। मैं प्रवेश करने की योजना नहीं बना रहा हूँ। राजवीर ने सिर हिलाया। हालाँकि उसके पास वह चूजा था जो गू को दबा सकता है। चूजा अभी बड़ा नहीं हुआ है, अगर बहुत सारे गू होते तो यह उन सभी से निपटने में एबल नहीं होता। या शायद गू थे जो चूजे से नहीं डरते थे। अगर वे मारपीट पर उतर आते तो चूजा शायद एक पौराणिक गु को हराने में एबल नहीं होता। राजवीर बहुत शौक था कि चूजा उन पौराणिक गु को मार सकता है। वह नहीं जानता था कि चिक का नोबल फीनिक्स ब्लडलाइन काम कर रहा है या उसमें कोई विशेष पावर है। इसके अलावा इमोर्टल स्लेइंग देने के बाद राजवीर की पावर खत्म हो गई है, उसका बॉडी अभी भी कमज़ोर अवस्था में है, हालाँकि वह उतना दयनीय नहीं था जितना कि जब उसने पास में इमोर्टल हत्या स्किल का इस्तेमाल किया है, तब उसकी युद्ध पावर बहुत अफेक्ट हुई है। राजवीर ऐसे टाइम में जोखिम नहीं उठाना चाहते थे। समूह ने अंडरग्राउंड गुफा को छोड़ दिया और नो रिटर्न की घाटी की परिधि में आ गया। राजवीर ने देखा कि घाटी परत दर परत ढेर हो गई है, एक घाटी में एक घाटी है, लेकिन वह नहीं जानता था कि जगह कितनी बड़ी है। हालाँकि, उन्होंने गु शानशुई जैसे प्लेस लोगों से सुना था कि नो रिटर्न की घाटी में प्रवेश करने वाले ज़्यादातर लोग कभी वापस नहीं आए। यह वह था जिसने इसे अपना नाम दिया। हालाँकि, ऐसा नहीं था कि कोई ज़िंदा नहीं लौटा। अभी भी अपवाद थे। हालाँकि, वे लोग घाटी में गहराई तक नहीं गए थे। उनमें से ज़्यादातर बाहर आने से पहले केवल घाटी के एंट्री गेट के चारों ओर चक्कर लगाते थे। राजवीर केवल हथेली के छोटे प्रतीक को खोजने के लिए घाटी के एंट्री गेट के चारों ओर चक्कर लगाना चाहता है, लेकिन उसका प्रवेश करने का कोई इरादा नहीं है। उनका भाग्य शॉकिंग रूप से अच्छा लग रहा है। कुछ देर तक घाटी का चक्कर लगाने के बाद उन्हें एक पहाड़ की दीवार पर एक अत्यंत अस्पष्ट ताड़ का चिन्ह मिला। ताड़ का छोटा प्रतीक घनी घास से ढका हुआ था और काई से ढका हुआ है। अगर राजवीर के पास सत्य श्रोता की कैपेसिटी नहीं होती तो वह इसको खोज नहीं कर पाता। उसने अपने रहस्यमय फोन से एक तस्वीर ली और उसे डाउनलोड होते देखा। राजवीर ने राहत की सांस ली। मैंने इस बार काफी कुछ हासिल किया है। मैंने valley of no return instance कालकोठरी डाउनलोड की और एक गार्जियन को मार डाला।
मैंने चूजे को काफ़ी गू भी खिला दिया। मुझे लगता है कि यह उन्हें पचाने के बाद थोड़ा बढ़ने में एबल होना चाहिए, है ना? राजवीर ने महसूस किया कि ट्रैवल काफ़ी यूज़ रही। हालाँकि, ली मोबाइल टाइम वेस्ट ही आए थे। उसे कोई प्रॉफिट नहीं मिला है। चूँकि गु शानशुई शव बग को पकड़ने के लिए चांग राय जाना चाहते थे, राजवीर के पास चांग राय के साथ जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। ली मोबाई ने एक पल के लिए सोचा और कहा, मास्टर गु, अगर आपको कोई आपत्ति नहीं है तो चलिए देखते हैं। ली, यह बहुत अच्छा है कि आप हमारे साथ जा सकते हैं, गु शानशुई ने सहर्ष एक्सेप्ट कर लिया। हर कोई फूल रिवर के किनारे चांग राय की ओर चल पड़ा। दो से तीन सौ किलोमीटर चलने के बाद उन्होंने लाइफ के फूल देखे जो मुरझाए नहीं थे। राजवीर ने टीम के पीछे ग्रेट माइट वज्र बुल की सवारी की और अपने फ़ोन से खेला। नो रिटर्न की घाटी में कालकोठरी को डाउनलोड कर लिया गया है, इसलिए राजवीर खुद को पर्यावरण से परिचित कराने के लिए अंदर गया। नो रिटर्न की घाटी सा सी एच एच में चारों तरफ़ से पहाड़ों से घिरी हुई है, केवल एक ओपनिंग अनुमत प्रविष्टि के एक स्लाइवर। दोनों तरफ़ पहाड़ की दीवारें बहुत करीब थीं, जिससे केवल एक व्यक्ति बगल में से गुजर सकता है। खून के रंग का अवतार तिरछा चला गया क्योंकि सत्य श्रोता की कैपेसिटी लगातार सक्रिय है उसी टाइम इसने अपनी सार ऊर्जा कला को प्रज्ञा की लघु पूर्णता में बदल दिया। आठ सिद्धियों की वृद्धि के साथ लाइफ प्रोविडेंस और नरक किंग लाइफ सोल, राजवीर की इंद्रियाँ बेहद तेज हो गईं। सत्य श्रोता के बिना भी वे अपने आसपास की हर चीज़ को स्पष्ट देख सकते थे। थोड़ी देर चलने के बाद राजवीर को एक प्रॉब्लम का पता चला। दोनों तरफ़ की दीवारों में कई छोटे छोटे छेद थे। जैसा कि वे इतने छोटे थे, कोई कल्पना कर सकता था कि वे केवल पत्थर की दीवारों की बनावट है। हालाँकि, राजवीर बता सकता था कि यह पत्थर की बनावट नहीं है, इसके बजाय, यह छोटे छेदों की एक श्रृंखला है और उन छोटे छोटे छिद्रों में अत्यंत छोटे छोटे कीड़े मकोड़े थे जो कभी कभी अपना सिर पीछे कर लेते थे। चूँकि वे बहुत छोटे थे, अगर एक सामान्य व्यक्ति सावधान नहीं होता तो वे अपने छिद्रों के माध्यम से इन प्राणियों को अपने बॉडी में रेंगते हुए फिनिश कर देते। चूँकि चूजे को खेल में नहीं लाया जा सकता है, राजवीर के पास कीड़ों को नियंत्रित करने का अच्छा तरीका नहीं है, वह केवल ताइसुई को बुला सकता था और देख सकता था कि क्या वह कीड़े खा सकती है। हालाँकि ताइसुई को इन कीड़ों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, फिर भी राजवीर के ऑर्डर पर उसने उन्हें खा लिया। गेम स्क्रीन पर बड़ी अमाउंट में सूचनाएँ दिखाई दी। वे सभी उसके नश्वर जीवों को मारने के संकेत थे। कभी कभी पौराणिक प्राणियों को मारने के बारे में एक अधिसूचना होगी। बहुत कम वस्तुएँ थीं जो गिरी थीं, और जो गिरी वह पूरी ट्रैहन से बेकार है। ताइसुई की मदद से राजवीर दरार से गुजरा और घाटी में आ गया। चूँकि यह एक घाटी में एक घाटी है, राजवीर एक गोलाकार घाटी देख सकता था जो बहुत बड़ी नहीं है, अंदर हरा भरा दिखने वाला घास का मैदान है। हालाँकि अगर किसी के पास प्राइमरी जीनो दृष्टि है तो उन्हें पता चलेगा कि घास के मैदान में कई हरी कैटरपिलर हैं। वे घास के मैदान के साथ अप्रॉक्स एक थे, जिससे उन्हें भेदना मुश्किल हो गया। राजवीर ने फायर फनेस क्वीन को बुलाया और घास के मैदान को आग के समुद्र में बदल दिया। इसने केवल पौराणिक ग्रीन हेड गू को मारने के बारे में लगातार सूचनाएँ देने का काम किया।
लगता है काफ़ी संख्या में गु है। पीसने के लिए यह एक अच्छी जगह है। मुझे शौक है कि क्या एपिक गु के समूह अंदर होंगे। चैप्टर 786 प्रा इंडिया टेडापोल ट्रांसलेटर सीके टैलन। हरे बालों वाले गु के बड़े दल मारे गए। दस से अधिक हरे बालों वाले गु साथी अंडे और काफ़ी संख्या में डायमेंशन क्रिस्टल गिर गए। जैसे ही वह और आगे बढ़ा, घाटी फिर से संकरी हो गई। आगे एक और छो घाटी थी जो घोड़े के खुर के शेप की है, यह आगे की घाटी से भी छोटा है। घाटी का भूभाग बहुत नीचे था और ज़मीन साफ़ से ढकी हुई है, पानी का लेवल बहुत उथला है, केवल राजवीर के बछड़े तक पहुँच रहा है, वह एक नज़र में नीचे देख सकता है। वहाँ बहुत से पानी के पौधे उगे हुए थे, जिससे यह बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहा है, यह एक स्वच्छ स्वर्ग जैसा है। हालाँकि, राजवीर की नज़र में इतनी सुंदर और साफ़ जगह उतनी महान नहीं है, रॉक्स पर कई जोक जैसे गु और तल पर पानी के पौधे थे। अगर वह जल्दबाजी में प्रवेश करता तो शायद उसका खून सूख जाता। राजवीर ने एक वाटर स्नैक साथी बीस्ट को बुलाया जो उसने पास्ट में हासिल किया है। यह एक जल प्राथमिक सांप था जिसे उसने उस द्वीप से हासिल किया था जहाँ सिक्स विंग गार्डियन ड्रैगन रहता है। इसका बॉडी पानी से संघनित है, इसलिए यह स्वाभाविक रूप से जहर या रक्त चूसने की कैपेसिटियों से डरता नहीं है। पानी में प्रवेश करने के बाद इसने सीधे जोकों को निगल लिया। जब जोंक उसके बॉडी में प्रवेश करते हैं तो उन्हें तुरंत सुखाकर चूसा जाता है, जो सूखे मीट के छोटे छोटे टुकड़ों में बदल जाता है। लीजेंडरी लीच गू को मार डाला। सूचनाएँ ऑन स्क्रीन पॉप अप करती रहीं। पानी का सांप तेज़ी से पानी में तैर गया। जहाँ भी यह गुजरता, लीच गू चूसा जाता। यह कोई शौक नहीं है कि नो रिटर्न की घाटी में इतने सारे लोगों के प्रवेश करने के बावजूद इतने कम लोग ज़िंदा निकल पाते हैं। यहाँ न केवल कई डायमेंशन जीव हैं, बल्कि उनकी एबिलिटी भी बेहद भयावह है। अगर कोई सावधान नहीं है तो वे इसके हंट हो जाएँगे। ज़िंदा छोड़ना आसान नहीं है। राजवीर लीचगू को लेकर उत्साहित नहीं थे। उसने पानी के सांप को मारना कंटिन्यू नहीं रहने दिया क्योंकि वह हवा में उड़ गया और अगली घाटी की ओर बढ़ गया। आगे घाटी में विभाजित सड़कें हैं, एक रास्ता बाईं ओर जाता है जबकि दूसरा दाईं ओर जाता है। राजवीर ने बायां रास्ता चुना और अगली घाटी में प्रवेश किया। यह घाटी पिछली घाटी की तुलना में ठीक तरह से बहुत बड़ी है। पहले से घाटी में पानी यहाँ से बहता है और उसे झरना बहता हुआ दिखाई दे रहा है। पानी में अभी भी कई लीच गू थे, लेकिन उसने एक प्रकार का काला टेडपोल तैरते हुए भी देखा। पानी में हर जगह टेडपोल के समूह देखे जा सकते थे। हालाँकि ये टेडपोल बहुत बड़े थे, इतने बड़े कि एक टेडपोल को उठाने के लिए दोनों हाथों की ज़रूरत होती है। राजवीर गो के टेडपोल के बारे में कुछ उत्सुक है, इसलिए उसने पानी के सांप को उन पर हमला करने के लिए मंगवाया। पहले की तरह पानी का सांप उनके बॉडी में पानी को सुखाने के लिए टेडपोल को निगलने के लिए आगे बढ़ा। हालाँकि टेडपोल के खाए जाने के बाद उनके बॉडी में तुरंत विस्फोट हो गया, जिससे पानी का सांप अलग हो गया। विस्फोट के बाद टेडपोल नहीं मरे। इसके बजाय वे टेडपोल के एक समूह में बदल गए जो पानी में तैरते रहे।
जल सांप का बॉडी पूरी तरह से पानी से संघनित है, विस्फोट से अलग होने के बाद, यह जल्दी से फिर से संघनित हो गया और बड़ी अमाउंट में टेडपोल को एक बार फिर निगल गया। टेडपोल फिर से फटे, पानी के सांप के बॉडी में एक बार फिर विस्फोट हो गया। उसी टाइम जैसे जैसे उनका शेप घटता गया, उनकी संख्या बढ़ती गई। फिर भी, मरे हुए यू का कोई संकेत नहीं है। बार बार के कोशिश के बाद, टेडपोल पहले ही तिल के शेप के हो गए थे। ऐसा लग रहा था कि वे विस्फोट और विभाजन कंटिन्यू रख सकते हैं। यह डायमेंशन एलियम बल्कि दिलचस्प है। यह सा सी एच एच में विस्फोट कर सकता है और असीम रूप से विभाजित हो सकता है। मुझे शौक है कि यह कितना छोटा हो सकता है, राजवीर ने पानी के सांप को टेडपोल को खाना कंटिन्यू रखने के लिए कहा, यह देखने के लिए कि उनकी सीमाएँ क्या है। एंड मी, उन्होंने महसूस किया कि जब टैडपोल एक सुई के छेद के शेप के हो गए तो विस्फोट के बाद उनके बॉडी अलग अलग नहीं रहेंगे। वे कुल मिलाकर पाँच बार विभाजित और आत्मविनाश करते हैं। दुर्भाग्य से आत्मविनाश की पावर थोड़ी कमज़ोर है। राजवीर ने चुपचाप गणना की। पौराणिक एलियम प्रा इंडिया टेडपोल को मार डाला खेल में एक अधिसूचना दिखाई दी। हालाँकि स्किल बहुत अच्छा है, राजवीर की इंटरेस्ट नहीं थी क्योंकि इसका लेवल थोड़ा कम था और इसका आत्मा विनाश पूरी ट्राहन पावर्ड नहीं है। हालाँकि जल्द ही एक विशेष प्रा इंडिया टेडपोल ने राजवीर का ध्यान आकर्षित किया। प्रा इंडिया टेडपोल के समूह में एक गहरे सोने का टेडपोल था जो ठीक तरह से दूसरों से अलग है। राजवीर ने पानी के सांप को दौड़कर प्रा इंडिया टेडपोल को खाने के लिए कहा, लेकिन एक उफान के साथ पानी से एक बड़ी लहर उठी। जल सर्प का बॉडी फटकर अलग हो गया, साथ ही उसके बॉडी में जलमूल कोर भी। यह वैसे ही मर गया। यह आत्मा विनाश काफ़ी पावर्ड है। राजवीर कुछ शौक था जब उसने गहरे सोने के टेडपोल को देखा जो पानी में अलग हो गया है, उसने एक और साथी जानवर को बुलवाया। यह एपिक इलेक्ट्रिक ईल थी जिसे राजवीर ने अंडरग्राउंड पूल सिटी में हासिल किया है। इलेक्ट्रिक ईल के चार्ज होने के बाद इसने एक इलेक्ट्रिक प्रवाह क्रिएट किया। काले सोने का टेडपोल तुरंत अलग हो गया और एक बार फिर से फट गया। इलेक्ट्रिक ईल बहुत तेज है, यह जल्दी से पानी में भाग गया और गहरे सोने के टेडपोल की विस्फोटक पावर को चकमा दे गया। इसने और भी छोटे काले सोने के टेडपोल पर एक और इलेक्ट्रिक फ्लो प्रवाहित की। ज़ाहिर है, dark gold tadpole epic stage पर है, इसको विस्फोटक पावर अत्यंत पावर्ड है जो बराबर लेवल के ज़्यादातर महाकाव्य प्राणियों को मारने के लिए पूरी तरह है। इसके अलावा, राजवीर के प्रयोगों के बाद उन्होंने महसूस किया कि ये गहरे सोने के टेडपोल प्रा इंडिया टेडपोल की तुलना में अधिक बार फटे थे। वे कुल सात बार विस्फोट कर सकते थे। डिंग, डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टेडपोल को मार डाला। सहयोगी अंडे की खोज की। राजवीर ने महसूस किया कि पानी में गहरे सोने का साथी अंडा है। जब उसने उसे उठाया और उसमें से निकला तो वह बहुत खुश हुआ।
जल्द ही कंपेनियन बीस्ट कॉलम में एक प्रा इंडिया डार्क गोल्ड टैडपोल है। गहरा सोना प्रा इंडिया टैडपोल, महाकाव्य life providence, split. Life soul, गठबंधन पावर 34 स्पीड 31 संविधान 31 सार ऊर्जा 36 टैलेंट स्किल, आत्मा विस्फोट। सहयोगी रूप, ग्रेनेड यह बात वाकई खास है। राजवीर ने गेम में डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टैडपोल को तलब किया और उसके हाथ में एक डार्क गोल्ड ग्रेनेड दिखाई दिया। राजवीर ने इसे बाहर फेंक दिया। जब डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टैडपोल पानी में उतरा तो यह डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टैडपोल ग्रेनेड के एक समूह में विभाजित होकर तुरंत फट गया। जहाँ तक छोटे काले सुनहरे टैडपोल की बात है, वे दबाव उठाने पर विस्फोट करना कंटिन्यू रखते थे। हालाँकि, पौराणिक प्रा इंडिया टैडपोल से अंतर यह था कि डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टैडपोल के आत्मा विनाश के बाद, वे स्वचालित रूप से एक साथ इकट्ठा हो जाते थे जब तक कि वे टाइम की अवधि के लिए बाहरी पावर से दबाए नहीं जाते थे। वे फिर से बड़े डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टैडपोल बन जाएँगे और संभावित विभाजनों की संख्या सामान्य हो जाएगी। जब तक यह सात बार आत्मा विनाश नहीं करता, तब तक प्रा इंडिया डार्क गोल्ड टैडपोल धीरे धीरे ठीक हो जाएगा और मरेगा नहीं। यह अच्छी चीज़ है। अगर कई डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टैडपोल एक ही टाइम में आत्मा विनाश करते हैं तो पावर काफ़ी अफेक्टेड होगी। राजवीर ने फिर से घाटी की खोज की और महसूस किया कि प्रा इंडिया टैडपोल के हर समूह में एक डार्क गोल्ड प्रा इंडिया टैडपोल है। राजवीर ने विशेष रूप से गहरे सोने के प्रा इंडिया टैडपोल को लक्षित किया ताकि अधिक साथी अंडे गिरें, लेकिन उनमें से दस से अधिक को मारने के बाद कोई भी साथी अंडा नहीं गिरा। राजवीर पहले ही झरने के पास आ चुका था और खोज कंटिन्यू रखने वाला था जब उसे पता चला कि झरने के नीचे पूल में एक विशेष रूप से विशाल प्रा इंडिया टैडपोल है। चैप्टर 787 पौराणिक tadpole two translator C K talon. Tadpole एक मीटर से अधिक लंबा है और उसके सिर का व्यास दर्जनों सेंटीमीटर है। जब उसने अपनी पूंछ हिलाई तो उसने पानी को हिलाया, जिससे छोटे छोटे भंवर बन गए। इसका रंग एक्सपेक्टेशन कृत हल्का था और पौराणिक प्रा इंडिया टैडपोल की तरह काला नहीं है, न ही यह डार्क गोल्ड एपिक प्रा इंडिया टैडपोल के गहरे सुनहरे रंगों के बराबर है। यह एक हल्का भूरा रंग था जो व्हाइट रंग की तरफ़ झुका हुआ है। जब राजवीर ने इसे देखा तो उसने पहले ही इलेक्ट्रिक ईल की खोज कर ली है। अपनी पूंछ के एक झटके के साथ यह एक टारपीडो की तरह लहरों के माध्यम से फट गया और तेज़ी से इलेक्ट्रिक ईल में पटक दिया। इलेक्ट्रिक ईल ने इलेक्ट्रिक कर्ट का हमला किया, लेकिन जब इलेक्ट्रिक कर्ट विशाल टैडपोल से टकराया तो इससे उसमें विस्फोट नहीं हुआ। बूम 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 विशाल टैडपोल इलेक्ट्रिक प्रवाह के उछाल के विरुद्ध इलेक्ट्रिक ईल में पटक दिया। फिर राजवीर ने घाटी में प्रा इंडिया टैडपोल में एक भयानक विस्फोट देखा। विशाल टैडपोल का विस्फोट पहले से ही भयानक है और विस्फोट से क्रिएट छोटे टैडपोल अन्य एपिक और लेजेंडरी टैडपोल में फंस गए, जिससे एक चेन रिएक्शन हुआ। राजवीर को फील हुआ कि कुछ गड़बड़ है। उन्होंने विस्फोट का विरोध करने के लिए एक सुरक्षात्मक सार ऊर्जा स्किल की निंदा की, लेकिन भयानक विस्फोट ने खून से रंगे अवतार के सुरक्षात्मक सार ऊर्जा को अलग कर दिया। आमा भी घुस गया था क्योंकि उसके बॉडी में दबे हुए टैडपोल फिर से फट गए थे। विस्फोटों की एक श्रृंखला के बाद खून से रंगे अवतार की मरे हुए ही हो गई।
क्या यह विस्फोट कुछ ज़्यादा पावर्ड नहीं है? राजवीर कुछ घबराया हुआ है। टेडपोल ठीक तरह से एक पौराणिक एग्जिस्टेंस है। विस्फोट के कारण यह विभाजित हो गया और फिर से फट गया, जिससे घाटी के सभी प्रा इंडिया टेडपोल फट गए। जब तक यह अत्यंत पावर्ड रक्षा के साथ एक पौराणिक एलियम नहीं है, तब तक विस्फोट का सामना करना इम्पॉसिबल है। जन्म देने के बाद राजवीर बेहतर जानती है, उसने स्वयं घाटी में प्रवेश नहीं किया और अत्याचारी बेगेमोत को उस घाटी में आक्रमण करने के लिए बुलाया जहाँ पौराणिक मेक है। जल्द ही राजवीर ने घाटी के बाहर विस्फोटों की एक श्रृंखला सुनी। विस्फोट से हर जगह पानी फैल गया और बाहर घाटी में पानी का लेवल काफ़ी बढ़ गया। विस्फोट काफ़ी देर तक चला और एंड में रुक गया। राजवीर ने मोटे तौर पर गिना कि नौ अत्यधिक तीव्र विस्फोट थे। यह पॉसिबिलिटी थी कि पौराणिक टेडपोल ने नौ विभाजन और विस्फोटों का अनुभव किया है। विभिन्न प्रा इंडिया टेडपोलों की मौतों की सूचना पहले ही गेम स्क्रीन पर आ चुकी है। लास्ट संदेश विशेष रूप से ध्यान आकर्षित करने वाला है। मारे गए पौराणिक एलियम प्रा इंडिया बंटवारे वाले टेडपोल सहयोगी अंडे की खोज की। राजवीर ने घाटी में प्रवेश किया और अत्याचारी बेगेमोत को पानी में खड़ा देखा, घावों से भरा हुआ। वह कुछ चौंके। पूर्ण पावर का यूज़ करने के बावजूद अत्याचारी बेगेमोत अभी भी विस्फोट से घायल हो गया है। हालाँकि यह केवल थोड़ा सा घायल है। प्रा इंडिया विखंडन टेडपोल की आत्मा विनाश पावर अत्यंत भयानक है। साथी का अंडा पानी में गिर गया है। पौराणिक सहयोगी अंडे के अलावा पानी में हर जगह बिखरे हुए कई डायमेंशन क्रिस्टल और छोटे साथी अंडे थे। पौराणिक और महाकाव्य टेडपोल से पॉसिबल तह उन्हें पीछे छोड़ दिया गया है। राजवीर ने पौराणिक सहयोगी अंडे को उठाया और उसे हैचने के लिए चुना। जल्द ही पौराणिक प्रा इंडिया स्प्लिटिंग टेडपोल उनके पालतू स्तंभ में दिखाई दिया। यह पहले से अलग नहीं दिख रहा है। प्रा इंडिया विभाजन टेडपोल, पौराणिक life providence, split, life soul, गठबंधन wheel of destiny, parasitizing death, power 81 speed, 76 संविधान, 77 सार ऊर्जा, इक्यासी। टैलेंट स्किल, आत्म विस्फोट सहयोगी रूप, ग्रेनेड। प्रा इंडिया विखंडन टेडपोल की विशेषताएँ पहले से ही भयानक है। दो विशेषताएँ शीर्ष 81 पॉइंट तक पहुँच गई थी, लेकिन उन्हें यह नहीं पता था कि परजीवीकरण मरे हुए यू किस प्रकार की कैपेसिटी है। हालाँकि सिर्फ़ नौ विभाजन और आत्मविनाश की कैपेसिटी ए बल्कि भयानक है अत्याचारी बेहेमोत को घायल करने में एबल होने के लिए, जबकि इसमें पूर्ण पावर सक्रिय है जिसका अर्थ था अत्यधिक सामर्थ्य। यह अफसोस की बात है कि एक बार जब प्रा इंडिया स्प्लिटिंग टेडपोल नौ बार आत्मविनाश कर लेता है तो यह सा सी एच एच में मर जाएगा। इसे खेल के बाहर बेतरतीब ढंग से इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है, लेकिन मुझे खेल में इस तरह की योग्यता की ज़रूरत नहीं है। राजवीर ने एक्सप्लोसिव फींड मैन के बारे में सोचा, जिसके पास आत्मविनाश की कैपेसिटी भी है। उनका आत्मविनाश और भी निर्मम है। मरने से पहले वह केवल एक बार आत्मविनाश कर सकता है, उनके पास दूसरा मौका भी नहीं है। स्प्लिटिंग टेडपोल कम से कम नौ बार आत्मविनाश कर सकता है।
जब तक यह लगातार नौ बार आत्मा विनाश नहीं करता, तब तक यह सांस सी एच एच में नहीं मरेगा। इसे नियंत्रित करने से उसे सच में इसका यूज़ करने की अनुमति मिली। मुझे शौक है कि क्या मैं स्प्लिटिंग टेडपोल को एक्सप्लोसिव फील्ड मैन के साथ फ्यूज कर सकता हूँ। अगर एक्सप्लोसिव फेन मैन में भी ऐसी फूटने की कैपेसिटी है। राजवीर ने सोचने की हिम्मत नहीं की। बस एक्सप्लोसिव फाइंड मैन के आत्मा विनाश के बारे में सोचा, छोटे एक्सप्लोसिव फाइंड मैन में विभाजित हो गया, और फिर हर जगह विस्फोट ने उसकी खोपड़ी को झकझोर कर रख दिया। एक्सप्लोसिव फील्ड मैन और स्प्लिटिंग टेडपोल के बीच संगतता को देखते हुए, उन्होंने महसूस किया कि यह केवल 24 प्रतिशत दयनीय है, अगर यह एक सम्मिलन है तो विफलता की पॉसिबिलिटी अप्रॉक्स 80 परसेंट है। हालाँकि उन दोनों में बराबर आत्मा विनाश कैपेसिटी है, ऐसा लगता है कि दोनों एक ही प्रकार के नहीं हैं। राजवीर के पास फ्यूजन के विचार को खारिज करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। वह नो रिटर्न की घाटी में एक मरे हुए अंत तक पहुँच गया और आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है, इसलिए राजवीर के पास दोराहे पर पीछे हटने और अंदर क्या है यह देखने के लिए दाईं ओर घाटी की ओर चलने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। दाईं ओर की घाटी बाईं ओर की घाटी से बिल्कुल अलग है। दाहिनी ओर की घाटी में प्रवेश करने के बाद टेम्परेचर अचानक गिर गया। कुछ कदम चलने के बाद ज़मीन पर ठंड और बर्फ़ दिखाई दी। दाहिनी ओर की घाटी एक बर्फ़ की घाटी है, वह जितना गहरा गया, बर्फ़ उतनी ही मोटी होती गई। कुछ कदम चलने के बाद फ़ोन की स्क्रीन अचानक काली हो गई। रक्तरंजित अवतार की किसी कारणवश मरे हुए यू हो गई है। इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि बर्फ़ की प्रॉब्लम है। राजवीर ने प्रॉब्लम को मोटे तौर पर अंडरस्टैंडिंग, लेकिन अपने हेल किंग लाइफ सोल को प्रॉब्लम की खोज करने में एबल बनाने में एबल होने के लिए बर्फ़ में चीज़ों को बेहद अप्राइमरी जीनो होना है। जैसे ही वह नो रिटर्न की घाटी में ज़िंदा होने और पीसना कंटिन्यू रखने के लिए अपना खून टपकाने वाला है, उसने अचानक गो शानशुई को यह कहते हुए सुना, हम फूल रिवर के अंत तक पहुँच गए हैं। हम और 10 किलोमीटर में चांग राय की परिधि तक पहुँचेंगे। डायमेंशन तूफानों से पहले यह एरिया तीन देशों की लिमिट्स पर स्थित था, प्रसिद्ध स्वर्ण त्रिभुज। पास्ट में यह अराजक है और अब यह बेहतर नहीं है। न केवल कई डायमेंशन एरिया हैं, बल्कि सभी प्रकार के ईविल एसेंस एनर्जी आर्ट्स भी हैं। गु, कुमन थोंग, जादू टोना जादू टोना, बौद्ध धर्मग्रंथ और अन्य जिलों की सार ऊर्जा कलाएँ जिन्हें यहाँ देखा जा सकता है। यह गंदा है। इसके अलावा यहाँ हर तरह के लोग हैं। कुछ होना बहुत आसान है। आपको यहाँ सावधान रहना होगा। यह सबसे अच्छा है कि आप बिना सोचे अंडरस्टैंडिंग कुछ भी न खाएँ या दूसरों से कुछ भी न लें। गो शानशुई एक पल के लिए रुके और फिर आगे बोले, चांग राय इस एरिया में है। अब चांग राय में तीन सबसे प्रसिद्ध परिवार हैं। सबसे बड़ा जियो परिवार है। जियो परिवार न केवल बुद्ध पट्टिकाओं और कुमन थोंग में कुशल है, बल्कि उनके पास गु और वूडू जादू में भी गहरी उपलब्धियाँ हैं। अफवाह यह है कि उनके पास एक पौराणिक कुमन थोंग है जो बेहद पावर्ड है। जो कोई भी इस परिवार का अपमान करता है, उसका अंत भयानक स्टेटस में होता है। राजवीर शौक था और उसने पूछा, क्या कुमन थोंग एक लाइफ सोल नहीं है?
गो शानशुई ने अंडरस्टैंडिंग कुमान थोन पूरी तरह से जादू टोना था जो सोल वाले बच्चों का पालन पोषण करता है, हेवन बेबीज, अर्थ बेबीज और मैन बेबीज थे। डायमेंशन तूफानों के बाद किसी ने त्वरित लाइफ सोल हासिल करने के लिए कुमन थोन को उठाने की विधि का यूज़ किया। उन्होंने कुमन थोन का इस्तेमाल किया जिसे उन्होंने अपनी लाइफ सोल के रूप में पाला। चैप्टर 788 अप्रत्याशित रियूनियन गु शानशुई का नेतृत्व करते हुए वे जल्दी से चांग राय पहुँचे। गु शानशुई ने उन्हें रहने के लिए एक जगह ढूंढ दी। वह जिस प्लेस पर जाना चाहता है वह चांग राय के पास है। चांग राय और मोन हसत थोड़े अलग थे। गु शानशुई जैसे कई लोग थे जिनके टैटू और बुद्ध पट्टिकाएँ हैं। रात के खाने के बाद ली मोबाई, बटरफ्लाई और कंपनी चियांग राय के आसपास टहलने के लिए निकली। राजवीर रुके रहे, उनका बाहर जाने का कोई इरादा नहीं है। चूंकि चांग राय के डायमेंशनल जोन सिटी में नहीं थे, वह बाहर जाने पर भी उन्हें नहीं देख पाएगा। गो शानशुई राजवीर के कमरे में आए और कहा, मी झो, हम कल लाश कीट को पकड़ने जा रहे हैं। फ्यूचर में किसी भी परेशानी को रोकने के लिए कुछ चीजें हैं जिन्हें हमें आज स्पष्ट करने की जरूरत है। मास्टर गु, कृपया बोले, राजवीर ने उसे अंदर जाने दिया। जिस प्लेस पर मैं लाश के कीड़े को पकड़ने जा रहा हूं उसे ड्रैगन लाश रिवर कहा जाता है। सेलिब्रिटी है कि एक अजगर वहां मर गया, इसको सत्यता अज्ञात है। हालांकि ड्रैगन कॉप्स वैली बेहद खतरनाक है। अंदर के गू कम से कम एपिक स्टेज पर है। कभी कभी मिथिकल गू दिखाई देगा। यहां तक डुगू परिवार को भी ड्रैगन कॉप्स वैली में प्रवेश करते टाइम सावधान रहना पड़ता है। एक पल के लिए रुकने के बाद गो शानशुई ने आगे कहा, मैं जिस लाश बग को पकड़ना चाहता हूं वह ड्रैगन कॉपस रिवर के सबसे खतरनाक इलाके में है। अंदर कई वर्जन आए हैं। इसके अलावा वह कॉपसे बग बहुत खास है। मुझे संदेह है कि लाश का कीड़ा ड्रैगन लाश के अंदर पैदा हुआ एक पौराणिक गू है। टाइम आने पर फीनिक्स दिव्य पक्षी की मदद से भी मुझे डर है कि हमारे लिए इसे वश में करना आसान नहीं होगा। अलबेले नहीं होना है। उसके बाद गो शानशुई ने एक स्वनिर्मित नक्शा निकाला और राजवीर को विवरण अंडरस्टैंडिंग। ऐसे बहुत से लोग नहीं थे जिन्हें लाश बग के एग्जिस्टेंस के बारे में पता है। इसके अलावा इसे लुभाना कोई आसान काम नहीं है, इसके लिए कुछ खास तरीकों की जरूरत है। गो शानशुई ने अपनी योजना और साधनों के बारे में एक्सपेंशन से बताया ताकि राजवीर टाइम आने पर उसकी मदद कर सके। श्री झो, केवल हम दोनों ही लाश बग का रहस्य जानते हैं। आपको इसे लीक नहीं करना चाहिए। अन्य है दूसरे निश्चित रूप से इसके लिए होड़ करेंगे, गो शानशुई ने कहा। मास्टर गु, चिंता मत करो, मेरा मुंह बंद है, राजवीर ने कहा। अच्छी बात है मिस्टर झो, मैं अब आपके आराम में खलल नहीं डालूंगा। गो शानशुई ने विदा ली और चला गया। राजवीर ने जोलू अंडरग्राउंड समुद्र में नौ काले ड्रैगन के रूप में पीसना कंटिन्यू रखा। राजवीर ने नौ ड्रैगन को फिर से तैयार किया। उनके पिछले अनुभव के कारण ऑपरेशन बहुत सुचारू रूप से चला। वो ड्रैगन मोती के साथ काले ड्रैगन को मारने के बाद अन्य आठ काले ड्रैगन तुरंत अलग हो गए, जिससे राजवीर के साथी जानवरों को मारने की अनुमति मिली। जब वह छठे काले अजगर का वध कर रहा है, राजवीर ने एक झनकार सुनी जब एक काले साथी का अंडा गिरा।
एक साथी अंडा। राजवीर बहुत खुश था क्योंकि वह सीन हो गया और उसने इसके आंकड़े जांचने के लिए इसे उठाया। डेमन ब्लड ट्रू ड्रैगन कुन पौराणिक life providence, demon dragon bloodline अपूर्ण। लाइफ सोल कुन ड्रैगन अपूर्ण भाग्य का पहिया, ड्रैगन डोमेन अपूर्ण। पावर 80 स्पीड 80 संविधान 80 सार ऊर्जा 80 talent skill dragon breath demon dragon transformation demon dragon true body dragon wrath. सहयोगी रूप ड्रैगन स्केल आर्मर अपूर्ण इतने सारे अधूरे लक्षण क्यों है? जब राजवीर ने डेमन ब्लड ट्रू ड्रैगन को देखा तो वह निराश हुए बिना नहीं रह सका। इसका लाइफ प्रोविडेंस, लाइफ सोल, भाग्य का पहिया और सहयोगी रूप सभी अधूरे थे। इसके आंकड़े केवल अस्सी थे। क्या ऐसा हो सकता है कि मुझे दानव रक्त ट्रू ड्रैगन की पावर दिलाने के लिए सभी नौ ब्लैक ड्रैगन्स को इकट्ठा करना पड़े? राजवीर ने डेमन ब्लड ट्रू ड्रैगन को रचा और उसे उसके साथी के रूप में बुलाया। हालाँकि ड्रैगन स्केल आर्मर अधूरा है, इसने रक्त के रंग के अवतार के पूरे बॉडी को ढक लिया। क्या कमी रह गई यह बता पाना पॉसिबल नहीं है। भले ही मेरे पास एंड मी एक पौराणिक आर्मर है। राजवीर ने खून से सने अवतार में काले ड्रैगन स्केल आर्मर को देखा। ऐसा लग रहा था कि इसका डिफेंस काफ़ी अच्छा है। जैसे ही राजवीर ड्रैगन स्केल आर्मर को शेप दे रहा है, उसने अचानक पास के गलियारे से एक परिचित आवाज़ सुनी। ओल्ड वम, क्या आप सुनिश्चित हैं कि आप कार्य के लिए तैयार हैं? बेशक, यह एक एक्सीडेंट है। अगली बार जब मैं तुम्हें वहाँ ले जाऊँगा तो मैं निश्चित रूप से उस पौराणिक गू को पकड़ने में एबल हो जाऊँगा। मुझे नहीं पता कि मैंने कितनी बार यह सुना है। क्या आप कुछ नया नहीं कह सकते? चिंता मत करो, मेरी अपनी योजनाएँ हैं। आपको अपने स्वामी पर भरोसा रखना चाहिए। ऐसा मत कहो, आप अभी तक मेरे स्वामी नहीं हैं। यह केवल टाइम की बात है। मुझे सा सी एच एच में शौक है कि क्या आप डुगू परिवार से हैं। एक पौराणिक गु को पकड़ने में क्या मुश्किल है? अगर यह मियर के इतने सुंदर होने और बुरे व्यक्ति की तरह न दिखने के लिए नहीं होता तो मुझे शक होता कि तुम एक धोखेबाज हो। वम डुगू और ली हुआन। राजवीर ने ध्यान से सुना और तुरंत जान गया कि दो लोग कौन थे। राजवीर ने जल्दी से दरवाज़ा खोला और बाहर चला गया। सच में, उन्होंने वम डुगू और ली जुवान को बात करते हुए देखा, जब वे कमरे में प्रवेश करने की तैयारी कर रहे थे। ली जुवान, राजवीर ने जल्दी से उसे पुकारा। राजवीर, तुम यहाँ क्यों हो? राजवीर को देखकर ली जुवान शौक और प्रसन्न हुआ। वह भागा और राजवीर के कंधे पर हाथ फेरा। जैसा मेरे अच्छे भाई से उम्मीद है, तुम मेरे पास इसलिए आए थे क्योंकि तुम यह सुनकर चिंतित थे कि मैं दक्षिण ज़िले में आ गया हूँ, है ना? तुम एक लड़की नहीं हो। मुझे चिंता क्यों होगी? मैं यहाँ इसलिए आया क्योंकि मुझे चियांग राय में कुछ करना है, मुझे नहीं पता था कि तुम यहाँ हो, राजवीर ने कहा।
भाई, आपको अपने शब्दों पर काम करने की ज़रूरत है। उन्होंने मेरे युवा दिल को चोट पहुंचाई, क्या आप अंडरस्टैंडिंग गए? ली हुआन ने अपने सीने को अपने हाथ से पकड़ रखा था क्योंकि उसने दिल के दर्द की एक दबी हुई एक्सप्रेशन पहन रखी है। राजवीर ने उसे अनदेखा किया और कंटिन्यू रखा, तुम्हारा भाई यहाँ है। राजवीर के यह कहने के बाद वह अचंभित हुए बिना नहीं रह सका। पूरी तरह से ली मोबाई को चियांग राय के पास आने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उन्होंने उसका फॉलो किया है। राजवीर को शौक हुआ कि क्या वह जानता था कि ली जुवान वहाँ है। हालाँकि कुछ विचार के बाद इसको पॉसिबिलिटी नहीं लगती है, कोई नहीं जानता था कि ली जुवान वमडुगु के साथ कहाँ गई है। जब ली हुआन ने सुना कि ली मोबाई आ गए हैं तो उनके चेहरे पर मुस्कान गायब हो गई और उनकी एक्सप्रेशन गंभीर हो गई। वह यहाँ क्या कर रहा है? ली हुआन ने पूछा। राजवीर ने बताया कि कैसे ली मोबाई ने उसे गार्डियन कोकून खोजने के लिए नो रिटर्न की घाटी में आमंत्रित किया है। जब ली जुवान ने सुना कि ली मोबाई अनुबंध करने में विफल रही है तो उसकी एक्सप्रेशन गहरी हो गई। ऐसा लगता है कि वह अभी भी ली मोबाई से अपनी लाइफ सोल को उसके पास प्लेस करने के बारे में बहुत चिंतित है। वैसे, मुझे आपको कुछ और बताना है। राजवीर ली हुआन को जिया जियुहुआन के बारे में बताना चाहता है। इस बात की बहुत पॉसिबिलिटी थी कि ली जुवान का सबसे बड़ा भाई जिया जियुहुआन का हंट है। अब जबकि जिया जियुहुआंग मर चुका है, इस मामले का जिया परिवार से कोई लेना देना नहीं है। ली जुवान को जिया परिवार के खिलाफ अपनी जान जोखिम में डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे बड़े शिष्य, क्या आपने इसके बारे में सोचा है और विशेष रूप से मुझे अपने गुरु के रूप में लेने आए हैं? वाम डुगू पास आया और मुस्कराते हुए राजवीर के कंधे पर बिछे चूजे का शेप लेते हुए बोला, नहीं, राजवीर ने आंसर दिया। अहम, शर्माओ मत। ली हुआन पहले ही मेरा शिष्य बनने के लिए तैयार हो गया है। हालाँकि, मैं मामलों को बहुत स्पष्ट तरीके से हैंडल करता हूँ। मैंने सबसे पहले आपको पसंद किया। आप मेरे सबसे बड़े शिष्य हैं। इस वरिष्ठता के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा सकता है, वमडुगु ने एक्सप्रेशन में बदलाव के बिना कहा। राजवीर कुछ शौक है कीड़ा दुगु, जो उसे अपने स्वामी के रूप में एक्सेप्ट करना चाहता है, ने अचानक अपना रवैया बदल दिया और शत्रुतापूर्ण हो गया। बकवास मत करो, मुझे आपका शिष्य बनना मंजूर नहीं है, आपको मुझे एक शर्त में हराना होगा। शायद अगर आप शर्त हार जाते हैं तो फ्यूचर में आपको मुझे अपना स्वामी मानना। जब ऐसा होता है तो आपको ओल्ड झो पॉइंट ल मास्टर को फ़ोन करना होगा, ली जुबान ने अपने होठों को हिलाते हुए कहा। क्या चल रहा है? राजवीर शौक है चैप्टर 789 गुजरात गॉड का पुनर्जन्म। ट्रांसलेटर सीके टैलन वम डुगू ने उसे हरा दिया और कहा, मुझे लगता है कि ली हुआन की टैलेंट पास करने योग्य है, इसलिए मैं उसे एक शिष्य के रूप में लेने की योजना बना रहा हूँ। आपको भी इस पर विचार करना चाहिए। मेरे सबसे बड़े शिष्य होने पर पछतावा करने में अभी भी देर नहीं हुई है।
राजवीर तुरंत अंडरस्टैंडिंग गया कि क्या हो रहा है। ली हुआन की लाइफ सोल ली मोबाई के ईवल किंग गू के साथ मिल गई है, इसलिए उसमें कुछ गू विशेषताएँ हैं। वाम डुगो को इस बिंदु पर एक कल्पना हुई होगी, इसलिए वह ली हुआन को अपने शिष्य के रूप में लेना चाहता है। हालाँकि ली हुआन और राजवीर अच्छे दोस्त थे। वाम डुगो को डर था कि ली हुआन को यह शर्मनाक लगेगा अगर वह जानता है कि वह राजवीर को अपने गुरु के रूप में एक्सेप्ट करना चाहता है। इसलिए उन्होंने उसे आगे एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। इसे काट दें। मुझे शौक है कि राजवीर के हॉस्टल के सामने कौन खड़ा है जो अपने मालिक की तलाश करने का दावा कर रहा है। ली जुवान ने अपने होठों पर हाथ फेरा और कहा, चिंता मत करो। मैं, ली जुवान, अपने वचन का पक्का हूँ। जब तक तुम मुझे बाजी में हरा सकते हो, तब तक मैं निश्चय ही तुम्हें अपना स्वामी मानूँगा। हालाँकि, अगर आप हार जाते हैं। राजवीर के शौक के लिए ली जुवान को पहले से ही पता था कि वम डुगु उसे अपने गुरु के रूप में एक्सेप्ट करना चाहता है। विराम, मेरे लिए हारना इम्पॉसिबल है, वम डुगु ने तुरंत कहा। राजवीर ने ली हुआन से पूछा कि क्या हो रहा है और ली हुआन ने एक्सपेंशन से स्टेटस के बारे में बताया। तभी राजवीर को पता चला कि वम डुगु ने ली हुआन को दक्षिण ज़िले में आने के लिए क्यों राज़ी किया है। राजवीर के चले जाने के बाद वम डुगु ली हुआन से टकरा गया, जो राजवीर की जगह से कुछ ले रहा है। दोनों पक्षों में कहा सुनी हो गई। वम डुगु ली हुआन से निपटने के लिए अपने गु का यूज़ करना चाहता है, लेकिन उसके गु ने ली हुआन से संपर्क करने की हिम्मत नहीं की। इससे वम डुगु घबरा गया। कई परीक्षणों के बाद वम डुगु ने महसूस किया कि ली हुआन की लाइफ सोल गु की दास्ता है। फीनिक्स को पालना भी गु को रोकने के लिए है। जहाँ तक हुआन की बात है तो वह सभी प्रकार के गु पर लगाम लगा सकता है। ऐसी टैलेंट के साथ वम डुगुली जुवान को अपना शिष्य बनाने और उससे गु को पालने का तरीका सीखने के लिए ललचाया। ली जुवान ठीक तरह से तैयार नहीं था, लेकिन वम डुगु ने हार नहीं मानी। उसने ली हुआन को कई फू के जादुई इफ़ेक्ट दिखाए और यहाँ तक कि वह ली हुआन को मिथिकल गु को पकड़ने में मदद करना चाहता है। जब ली हुआन ने गु की अजीब और जादुई कैपेसिटियों को देखा तो वह सा सी एच एच में ललचा गया। हालाँकि, क्योंकि वम डुगु राजवीर को अपने गुरु के रूप में लेना चाहता है, इसलिए ली हुआन वम डुगु का शिष्य बनने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए उन्होंने वम डुगु के साथ शर्त लगाई। अगर वम डुगु प्रसिद्ध बर्फ़ रेशम कीट गु किंग को पकड़ सकता है तो ली जुवान उसका शिष्य बनने के लिए सहमत हो जाएगा और उससे गु को पालना सीखेगा। हिम रेशम कीट गु किंग वम डुगु का अपने शिष्य को शुभकामना गिफ्ट होगा। अगर वम डुगु आइस सिल्कवर्म गु किंग को नहीं पकड़ सका तो उसे ली हुआन को अपना गुरु बनाना होगा और उसे सिखाना होगा कि गु को कैसे पालना है। परिणाम चाहे जो भी हो, ली जुवान को कोई नुकसान नहीं होगा। वम डुगो के लिए इतना बड़ा नुकसान सहने के लिए तैयार होने के लिए क्या वह सा सी एच एच में ली हुआन के बारे में बहुत सोचता है, या उसके पास अन्य उद्देश्य है? राजवीर ने मन ही मन सोचा, क्षण भर के लिए अनिश्चित।
वाम डुगू ने कहा, अगर कोई परेशानी का कारण नहीं होता तो मैं लंबे टाइम तक बर्फ़ के रेशम की गू किंग को पकड़ लेता और उसे एक शिष्य के रूप में ले लेता। ली हुआन ने अपने होठों पर हाथ फेरा और इंसल्ट के साथ कहा, अगर किसी ने अंदर आकर बर्फ़ के रेशम की गू किंग का ध्यान नहीं खींचा होता तो हम शायद वहीं मर जाते। यह सोचने के लिए कि आप अपने आप को दक्षिण ज़िले में गु पालन में नंबर एक विशेषज्ञ कहते हैं। कितना शर्मनाक है। ली हुआन ने बताया कि क्या हुआ है पूरी तरह से। वमडुगु ने आइस रेशम की गुकिंग को रोकने के लिए ली जुवान की लाइफ सोल का यूज़ करने के इरादे से आइस सिल्कवर्म गुकिंग को पकड़ने के लिए ली हुआन को लिया है अपनी कैपेसिटियों के साथ, वह इसे एक झटके में पकड़ सकता है। हालाँकि, उनके शौक के लिए बर्फ़ रेशम कीट किंग गु सिर्फ़ एक नहीं, बल्कि दो थे। जैसे ही वे एक बर्फ़ रेशमकीट किंग गु को पकड़ने में सफल होने वाले थे, एक और बर्फ़ रेशमकीट किंग गु अचानक दिखाई दिया, जिसने कीड़ा डुगु को अचानक पकड़ लिया। उन दोनों की वहीं अप्रॉक्स मरे हुए यू हो गई। शुक्र है कि उस टाइम ऐसे लोगों का एक समूह था जो आइस सिल्कवर्म गु किंग को भी पकड़ना चाहते थे। उन्होंने बर्फ़ के रेशमकीट गु किंग्स में से एक का ध्यान आकर्षित किया, जिससे वे बच निकले। अब, लोगों का वह समूह अभी भी आइस सिल्कवर्म गु किंग्स को पकड़ने के लिए जाल बिछा रहा है। मुझे लगता है कि उनके पास इस बूढ़े व्यक्ति की तुलना में अधिक तरकीबें हैं। मुझे लगता है कि वे सबसे अधिक सफल हुए हैं, ली जुवान ने कहा। बकवास ती, क्या आपको लगता है कि बर्फ़ के रेशम कीट किंगू को पकड़ना इतना आसान है? जियो परिवार के उन कुछ बेकार चूतड़ों के साथ वे आइस सिल्कवर्म किंगू को पकड़ने में एबल नहीं होंगे, भले ही उन्हें और दस साल दिए गए हों। ऐसा लगता है कि वे सब वहीं मर जाएँगे, वमडुगु कूदते ही चिल्लाया। जियो परिवार, कौन सा जियो परिवार? वमडुगु से पूछते ही राजवीर का दिल हिल गया। कौन सा जियो परिवार हो सकता है? चियांग राय जैसी छोटी सी जगह में ही जियो परिवार मजबूती से खड़ा हो सकता है, वमडुगु ने इंसल्ट के साथ कहा। मैंने सुना है कि जियो परिवार बहुत पावर्ड है। न केवल वे गु का पालन पोषण करने में अच्छे हैं, बल्कि वे काले जादू और कुमन थोंग का भी यूज़ करते हैं। जियो परिवार के पास एक पौराणिक लेवल का कुमान थोंग भी है, राजवीर ने कहा। वाम डुगु जियो परिवार को बड़ी अवमानना साथ देखता है। जब उसने यह सुना तो उसने अपनी दाढ़ी खींची और कहा, कई बड़े लोग हैं जो काला जादू जानते हैं, कुमाथोंग और दक्षिण ज़िले में बुद्ध पट्टिकाएँ हैं। जियो परिवार उच्च रैंक भी नहीं रखता है। वे अपनी उत्कृष्ट टेक्नोलॉजी के कारण नहीं, बल्कि इसलिए कि वे नियमों का पालन नहीं करते हैं और निर्दयी हैं, कंपेनियन बीस्ट में पैर जमाने में एबल थे। क्या आप जानते हैं कि जियो परिवार के पौराणिक सहयोगी जानवर कैसे आए? यह कैसे घटित हुआ? राजवीर और ली जुवान ने वम डुगू को उत्सुकता से देखा। बीस साल से भी पहले चियांग राय में एक परिवार है, इस जोड़े ने गु को पाला और वे दक्षिण ज़िले में काफ़ी प्रसिद्ध थे। उन्होंने गु को बड़ा किया, लेकिन उन्होंने अपने साथ दूसरों को कभी नुकसान नहीं पहुँचाया।
बाद में पत्नी गर्भवती हो गई। जब से वह गर्भवती हुई, जंगली गु अक्सर उसके घर के आसपास दिखाई देने लगा। वे गु केवल उसके घर के बाहर पहरा दे रहे थे, लेकिन एक भी गु ने प्रवेश नहीं किया। यह ऐसा था जैसे वे किसी चीज़ की रखवाली कर रहे हों। पत्नी की डिलीवरी की तारीख जितनी करीब आ रही है, उतना ही गु उसके घर के आसपास दिखाई देने लगा। यहाँ तक पौराणिक गु भी थे। एक गहरी सांस लेने के बाद वॉम डुगू ने आगे कहा, फिर सभी ने कहा कि पत्नी जिस बच्चे को ले जा रही है वह गु गॉड का पुनर्जन्म है। इसलिए उसने अपनी रक्षा के लिए सभी गु को आकर्षित किया। हालाँकि गु ने उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाया, लेकिन उन्होंने आसपास के पड़ोसियों के लिए बहुत परेशानी खड़ी कर दी। इसलिए दंपति के पास रहने के लिए एक दूरस्थ प्लेस पर जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। कुछ देर बाद ही किसी को पता चला कि दंपति की घर में दर्दनाक मौत हो गई है। पत्नी का पेट कटा हुआ था और बच्चा कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। जब उन्होंने यह सुना तो राजवीर और ली जुवान को लगा कि उनका खून ठंडा हो गया है। उन्होंने वम डुगू को अपनी बात कहते हुए सुना, ज़्यादातर लोगों का मानना कि गु ने दंपति को नुकसान पहुँचाया और उनके बच्चे को ले गए। हालाँकि, हमारे डुगू परिवार के एक सदस्य के इस जोड़े के साथ अच्छे संबंध थे। उनके मुताबिक, जियो परिवार के मुखिया के दंपति के साथ अच्छे संबंध थे। जब वह दंपति से मिलने गए तो उन्होंने जियो परिवार के मुखिया से भी मुलाकात की। इसके अलावा, दंपति की मरे हुए यू के एक साल से अधिक टाइम बाद, जियो परिवार ने एक पावर्ड कुमनथोन का उत्पादन किया। इसके अलावा, तब से, जियो परिवार, जो पूरी ट्रहन से केवल कुमनथोंग और काला जादू जानता है, ने गु को पालना शुरू किया। क्या आपको नहीं लगता कि यह बहुत अधिक संयोग है? यह एक संयोग की तरह लगता है, लेकिन यह संबंधित नहीं हो सकता है। क्या आपके दुगु परिवार के पास कोई सबूत है? ली हुआन ने पूछा। अगर सबूत होते तो हम बहुत पहले जियो परिवार का सफाया कर देते। हम उन्हें अब तक कैसे जीने दे सकते थे? हालाँकि, मुझे लगता है कि यह मामला जियो परिवार से किया गया है, वमडुगु ने कहा। राजवीर ने महसूस किया कि वमडुगु के शब्द सही थे। हालाँकि वह जियो परिवार के बारे में ज़्यादा नहीं जानता है, उसने जियोसी को पहले देखा था और जानता था कि वह कितना निर्दयी है। वह निश्चित रूप से ऐसा करने में एबल है। एक मिनट रुकिए। जियो परिवार वांग चान चाहता है। मुझे यह मत बताओ कि वे कुमा थोन की कल्टिवेशन के लिए उसका यूज़ करना चाहते हैं। राजवीर ने जल्दी से वम डुगू से पूछा, क्या आपको कुमन थोन को निखारने के लिए एक बच्चे की ज़रूरत है? क्या वृद्ध लोगों को कुमान थोंग में परिष्कृत किया जा सकता है? आमतौर पर शून्य और ट्वेल्व ईयर की आयु के बच्चों का यूज़ अर्थ शिशुओं और इंसान शिशुओं को बनाने के लिए किया जा सकता है। यह पास्ट का तरीका है, लेकिन अब यह तरीका और भी क्रूर है, वम डुगू ने एक्सपेंशन से नहीं बताया। शून्य से बारह साल की उम्र तक, राजवीर ने एक पल के लिए सोचा। वांग चान अप्रॉक्स इलेवन या बारह साल के लग रहे थे। इसके अलावा, उसके पास दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस की देवी है जिसने उसे अ प्राइमरी जीनो बना दिया। Chapter 790 dragon Lash river translator CK Talon. अगर एक 11 या 12 साल का बच्चा पहले से ही एक लाइफ प्रोविडेंस को संघनित कर चुका है और यह बहुत खास है तो क्या यह कुमाथॉन को परिष्कृत करने में सहायक होगा? राजवीर ने फिर पूछा।
मैं इस बारे में बहुत निश्चित नहीं हूँ। फाइनली मैं गु का पालन पोषण करने में माहिर हूँ और मैं केवल कुमन थॉन के बारे में मूल बातें जानता हूँ। आपको एक पेशेवर से पूछना चाहिए, वम डुगो ने कहा। राजवीर ने उन्हें विदा करने से पहले कुछ देर उनसे बातचीत की। वह यह पता लगाना चाहते थे कि क्या वांग चान का लाइफ प्रोविडेंस कुमन थॉन को अफेक्ट करेगा। गो शानशुई के दरवाजे पर दस्तक देने के बाद राजवीर ने मोटे तौर पर मामले को सुनाया, लेकिन उन्होंने जियो परिवार या वांग चान का उल्लेख नहीं किया। हेवन बेबीज के अलावा अर्थ बेबीज और मैन बेबीज सा सी एच एच में अपरंपरागत हैं। आमतौर पर भ्रूण जो जल्दी मर जाते हैं या गर्भपात कर दिए जाते हैं, उनका यूज़ अर्थ शिशुओं और इंसान शिशुओं को बनाने के लिए किया जाता है। इस तरह आक्रोश अधिक होगा और आध्यात्मिकता मज़बूत होगी। जो बच्चे पैदा होते हैं उनमें उम्र बढ़ने के साथ कमज़ोर आध्यात्मिकता होगी। वे जितने पुराने हैं, कुमान थॉन के रूप में उतने ही अनुपयुक्त हैं। बारह साल की उम्र सैद्धांतिक सीमा है, लेकिन बहुत कम लोग सा सी एच एच में कुमन पेटी बनाने के लिए इतने पुराने बच्चे का इस्तेमाल करेंगे। जब तक बच्चा बहुत खास न हो और उसके पास एक विशेष लाइफ प्रोविडेंस न हो, तब तक इसका यूज़ कुछ विशेष बुराई कुमनथोंग या कुमन्नी बनाने के लिए किया जा सकता है। गो शानहे के एक्सप्लेनेशन को सुनने के बाद राजवीर और भी निश्चित था कि जियो परिवार वांग चान को जिस कारण से चाहता है वह पॉसिबल तह कुमन थोन के शोधन से संबंधित है। अगर ऐसा है तो यह जियो परिवार सा सी एच एच में मौत का हकदार है। राजवीर कुछ गुस्से में है। राजवीर ने ड्रैगन कॉपस रिवर से लौटने के बाद जियो परिवार का दौरा करने की योजना बनाई, यह देखने के लिए कि क्या सा सी एच एच में उनकी ऐसी कोई योजना है। अगर उनके पास सा सी एच एच में ऐसी योजनाएँ थीं, तो राजवीर ने फ्यूचर की परेशानियों को दूर करने के लिए वांग चान की मदद करने में कोई आपत्ति नहीं की। इसे वांग लू को एहसान लौटाने पर भी विचार किया गया। जब ली मोबाई वापस लौटे तो राजवीर ने उन्हें बताया कि ली हुआन भी यहाँ थे। ली मोबाई ने अपने कमरे में लौटने से पहले उदासीनता से कहा कि इसका उससे कोई लेना देना नहीं है। अगली सुबह राजवीर, गु शानशुई, ली मोबाई और कंपनी ड्रैगन कॉप्स रिवर की ओर चल पड़े। ली जुवान और वम डुगू के लिए उन्हें आइस सिल्कवर्म गु किंग को पकड़ने से पहले कुछ तैयारी करनी है। बिना कैपेसिटी वाले लोगों को बस घर पर रहना चाहिए और मौत का इंतज़ार करना चाहिए। तुम्हें बाहर आकर मरे हुए यू का न्याय क्यों करना पड़ता है? राजवीर और कंपनी के लिए हुआन से अलग होने पर ली मोबाई ने ठंडेपन से कहा। वाम डुगू के साथ जाते टाइम ली जुवान ने एक शब्द भी नहीं कहा। राजवीर को नहीं पता था कि क्या कहना है। वो गु शानशुई के साथ आगे बढ़ते हुए न सुनने का नाटक कर सकता है। रिवर में एक अजगर के मरने के कारण ड्रैगन कॉप रिवर को इसका नाम मिला। डायमेंशन तूफानों से पहले यह केवल एक सेलिब्रिटी है, सच में किसी ने भी अजगर की लाश या अजगर की हड्डियाँ नहीं देखी है। हालाँकि डायमेंशन तूफानों के बाद ड्रैगन कॉप रिवर कई वर्जनाओं के साथ एक डायमेंशन एरिया बन गई। उदाहरण के लिए, ड्रैगन कॉप रिवर में प्रवेश करने के बाद कोई ड्रैगन कॉप रिवर के पानी को बिल्कुल नहीं छू सकता है, नहीं तो ह्यूमन जॉम्बी बन जाएगा।
ड्रैगन कॉप रिवर के ऊपर से उड़ान न भर पाने और उसमें खून न टपकने की भी वर्जना है। साथ ही, जिन महिलाओं के पीरियड्स चल रहे थे, वे ड्रैगन कॉप्स रिवर में प्रवेश नहीं कर सकती है। इसलिए राजवीर एंड कंपनी केवल नाव से ड्रैगन कॉप रिवर में प्रवेश कर सकती है। जिस नाव पर वे सवार थे, उसे गु शानशुई ने पास के एक परिवार से खरीदा है। गु शानशुई के अनुसार नाव पर सामग्री को विशेष रूप से संसाधित किया गया है। गु को नाव पर लकड़ी की गंध पसंद नहीं थी और आमतौर पर वह उसके पास नहीं जाता है। ली, ड्रैगन लाश रिवर बहुत खतरनाक है। क्या आप सुनिश्चित हैं कि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं? जहाज़ पर चढ़ने से पहले गु शानशुई ने ली मोबाई से फिर पूछा। राजवीर के साथ यह बहुत खतरनाक नहीं होगा। बस इसे मेरे लिमिट को विस्तृत करने के रूप में माने, ली मोबाई ने मुस्कराते हुए कहा। गु शानशुई ने और कुछ नहीं कहा और सभी को नाव पर चढ़ा दिया। उन्होंने रिवर के किनारे को छोड़ दिया और ड्रैगन कॉप रिवर के ऊपर की ओर चले गए। ड्रैगन कॉप रिवर बहुत बड़ी नहीं है, लेकिन जिस क्षण जहाज़ रिवर के किनारे से निकला, वह बहुत चौड़ा महसूस हुआ। इसके अलावा रिवर की सतह पर क्यूब कोहरा है। अगर गो शानशुई जैसा अनुभवी व्यक्ति नहीं होता तो कोहरे में रास्ता भटकना बहुत आसान होता। राजवीर पूरी तरह से नाव चलाने में गो शानशुई की मदद करना चाहते थे, लेकिन गो शानशुई ने उन्हें बताया कि ड्रैगन लाश रिवर पर आँखों को मूर्ख बनाया जा सकता है। उसे यह अंडरस्टैंडिंग ने की ज़रूरत थी कि लाश बग कहाँ है, इसलिए केवल वही नाव चला सकता है। नाव के कोहरे में घुसने के बाद गो शानशुई ने मिट्टी से बना एक कंटेनर निकाला। कंटेनर को धनुष पर रखने से पहले उसने कंटेनर को रिवर के पानी से भर दिया। एंड मी, उसने एक गु निकाला जो एक लोच जैसा दिख रहा था और उसे अंदर रख दिया। राजवीर ऐसी जगह खेलने के मूड में नहीं थे। उन्होंने अपने दिमाग को केंद्रित रखा क्योंकि सत्य श्रोता ने किसी भी संभावित खतरे को रोकने के लिए लगातार अपने परिवेश को स्कैन किया। राजवीर ने ट्रूथ लिसनर का इस्तेमाल यह महसूस करने के लिए किया कि आसपास के पानी में कई डायमेंशन जीव तैर रहे थे। हालाँकि वे लकड़ी की नाव के पास नहीं गए। यह अज्ञात था अगर यह लकड़ी की नाव या मिट्टी के घड़े में रखे गू के लिए धन्यवाद है। लकड़ी की नाव धीरे धीरे अंधेरी रिवर के पार चली गई। राजवीर और कंपनी ने ड्रैगन कॉप्स रिवर की वर्जनाओं का पालन किया, इसलिए कोई खतरा नहीं है। जैसे ही लकड़ी की नाव धीरे धीरे रवाना हुई, राजवीर को अचानक लगा कि उसकी पीठ से ठंडा पसीना टपक रहा है। एक भयानक धड़कन ने उसके दिल को तेज कर दिया। ट्रुथ लिसनर की कैपेसिटी के साथ राजवीर ने महसूस किया कि ड्रैगन कॉपस रिवर के तल पर ऐसा लग रहा था कि एक बड़ी छाया उन्हें घूर रही है। प्लॉप प्लॉप, मिट्टी के घड़े में गू अचानक उछल पड़ा जैसे कि चौंका दिया गया हो, जिससे गो शानशुई की एक्सप्रेशन गंभीर हो गई। गो शानशुई ने मिट्टी के बर्तन से गू को पकड़ा और उसे रिवर में डाल दिया। गू दूर तक तैरने के लिए बेताब है, लेकिन इससे पहले कि वह दूर तक तैर पाता, वह अचानक गायब हो गया। रिवर की सतह पर केवल लहरें रह गईं।
जब गु गायब हो गया तो गु शानशुई ने राहत की सांस ली। लकड़ी की नाव धीरे धीरे चल रही है, लेकिन रिवर के तल पर छाया बहुत बड़ी है। दस मिनट से अधिक टाइम तक नाव चलाने के बाद लकड़ी की नाव अभी भी छाया के ऊपर बनी हुई है, इससे दूर जाने में असमर्थ है। राजवीर का मन तनावग्रस्त है। उसने छाया को स्कैन करने के लिए ट्रूथ लिसनर का यूज करने की हिम्मत नहीं की। उसे डर था कि वह उसे सचेत कर देगा। अगर लकड़ी की नाव पलट जाती तो राजवीर को अपनी सुरक्षा का डर नहीं है, लेकिन नाव पर सवार अन्य लोग शायद मर जाते। शुक्र है कि छाया नहीं चली। जब से इसने गु को खाया है, यह केवल उन्हें रिवर के तल से देख रहा है। आधे घंटे से अधिक टाइम तक नाव चलाने के बाद लकड़ी की नाव फाइनली छाया की सीमा से बाहर निकल गई। जब देखे जाने का एहसास गायब हो गया तो राजवीर ने चुपके से राहत की सांस ली। मुझे शौक है कि रिवर के तल पर क्या है। क्या यह सा सी एच एच में ड्रैगन हो सकता है? हालाँकि यह पास्ट में देखे गए ड्रैगन से अलग लगता है। इसको और बिल्कुल अलग है। राजवीर ऐसी जगह पर कोई परेशानी पैदा नहीं करना चाहता है। यह स्वाभाविक रूप से सबसे अच्छा था अगर उसे लड़ने की जरूरत नहीं है। करीब चार पांच घंटे नाव चलाने के बाद उनके सामने रिवर पर एक छोटा सा टापू दिखाई दिया। यह द्वीप अधिक से अधिक एक सौ का मैदान के शेप का है। उस पर एक छोटा पहाड़ था जो सौ मीटर से भी कम ऊंचा है। यह एक सामान्य ज्वालामुखी है। इसके अलावा ज्वालामुखी क्रेटर से बड़ी मात्रा में क्यूब कोहरा निकला, शायद रिवर के ऊपर घने कोहरे का स्रोत वहां है। लाश बग ज्वालामुखी में है। जब हम पहाड़ पर पहुंचेंगे तो मैं मुर्दे को बाहर निकालने का लालच दूंगा। मिस्टर झो, कृपया योजना का पालन करें। गो शानशुई ने लकड़ी की नाव को किनारे तक पहुंचाया और सभी को किनारे पर पहुंचा दिया। राजवीर को गो शानशुई की योजना के बारे में पहले से ही पता है और उसे बस इतना करना था कि वह बगल में प्रतीक्षा करे। गो शानशुई से शव बग को बाहर निकालने के बाद वह कार्रवाई करेगा। गो शानशुई ने सभी को पहाड़ की तलहटी में रहने को कहा। वह केवल गुल्लू और गुहे को पहाड़ पर ले गया। वे व्यवहारिक रूप से रेंगते हुए आगे बढ़े। जब वे ज्वालामुखी के क्रेटर पर पहुंचे तो उन्होंने कुछ छोटी बोतलें निकाली जो उन्होंने तैयार की है। टाइम टाइम पर वे ज्वालामुखी क्रेटर में पीले लिक्विड की एक बोतल डालते थे। राजवीर ने गो शानशुई से सुना था कि लिक्विड को लाश का तेल कहा जाता है। इसे लाशों से निकाला गया है। केवल इसका यूज करके ज्वालामुखी से लाश बग को आकर्षित किया जा सकता है। यह कुछ ऐसा था जिसके लिए अत्यधिक धैर्य की जरूरत है। सात से आठ घंटे के बाद और लाश के तेल की सौ से अधिक बोतलें डालने के बाद फाइनली ज्वालामुखी के अंदर हलचल हुई। युक्ति आप चैप्टर 791 लाश बग से जूझना one translator C K Talon. Rajveer and company ने ज्वालामुखी क्रेटर से छींटे की आवाजें सुनी। गो शानशुई और कंपनी ने आवाज सुनने के बाद वे धीरे धीरे ज्वालामुखी क्रेटर से पीछे हट गए। जैसे ही वे पीछे हटे, उन्होंने एक पतली रेखा बनाते हुए जमीन पर लाश का तेल डाला।
जल्द ही तिकड़ी पीछे हट गई और राजवीर और कंपनी के साथ रॉक्स के पीछे छिप गई। जैसे ही एक बग रेंगता हुआ निकला, ज्वालामुखी क्रेटर में हलचल मच गई। क्या यह सींग वाला भरिंग नहीं है? राजवीर ने दूर से बग का शेप लिया और देखा कि यह एक सींग वाले भरिंग की तरह लग रहा है। इसके सिर पर एक काला आमा और एक विभाजित सींग है। कीड़ा थोड़ा थोड़ा रेंगता हुआ बाहर आया और लाश के तेल को चाटते हुए नीचे की ओर चला गया। कीड़े को धीरे धीरे नीचे उतरते देखकर गो शानशुई की एक्सप्रेशन गंभीर हो गई। गु लू और गुहे भी बहुत घबराए हुए लग रहे थे। गो शानशुई ने राजवीर को देखा जिसने थोड़ा सा सिर हिलाया। जवाब में गो शानशुई ने एक धातु का कंटेनर निकाला। यह भट्टी की तरह दिखता था और तिपाई की तरह भी। यह एक अज्ञात वस्तु है। जबकि लाश का कीड़ा अभी भी शव के तेल को चाट रहा है, गु शानशुई ने धातु के कंटेनर को रॉक्स में एक दरार में रख दिया। फिर उसने लाश के तेल की दर्जनों बोतलें डाली, अप्रॉक्स धातु के कंटेनर को भर दिया। लाश के तेल की गंध ने तुरंत कीट का ध्यान आकर्षित किया। इसने अपने पारभासी पंख फैलाए और धातु के कंटेनर की ओर उड़ गया। यह धातु के कंटेनर के किनारे पर उतरा और लाश के तेल को अंदर खींचने के लिए अपना सिर बढ़ाया। डिब्बा थोड़ा गहरा है, खटमल के आधे फिनिश हो जाने के बाद वह नीचे शव के तेल तक नहीं पहुँच सका। यह सब कर सकता था, कंटेनर में क्रॉल किया गया है। अभी गो शानशुई ने तुरंत राजवीर को कार्रवाई करने का इशारा किया और वह धातु के कंटेनर की ओर भागा। राजवीर ने चूजे को उड़कर कंटेनर के किनारे पर गिरा दिया। जब मुर्गे ने चूजे को देखा तो वह प्राइमरी जीनोगू की तरह डरा हुआ नहीं है। इसने तुरंत अपने दांत खोल दिए और चूजे का सामना करने के लिए अपने पंजों को लहराया। हालाँकि यह देखा जा सकता है कि यह अभी भी चूजे से कुछ डर रहा था और तुरंत अंदर से चार्ज नहीं हुआ। जबकि वह हिचकिचा रहा है, गु शानशुई पहले ही धातु के कंटेनर की ओर भाग चुका है। उसने एक हाथ में ढक्कन पकड़ा और दूसरे हाथ से कंटेनर में कुछ अज्ञात पाउडर छिड़क दिया। फिर उसने एक क्लिक से कंटेनर को ढक दिया। गो शानशुई ने एक हाथ से धातु के कंटेनर को दबाया और दूसरे हाथ से उसके चारों ओर एक लाल रस्सी लपेट दी, उसे बांधने की कोशिश कर रहा है। धातु का कंटेनर अचानक हिंसक रूप से हिल गया। राजवीर ने अत्याचारी बेहेमोथ को बुलाया और उसे ढक्कन को पकड़ने में मदद करने के लिए कहा। अत्याचारी बेहेमोथ की मदद से धातु के कंटेनर ने तुरंत हिलना बंद कर दिया। हालाँकि अंदर से लगातार झनकार आ रही है। गो शानशुई ने ज़्यादा परवाह नहीं की। उसने धातु के पात्र के चारों ओर कई बार एक लाल रस्सी लपेटी। गो शानशुई की योजना के अनुसार उसने पहले ही लाश के कीड़े को फंसा लिया है। उसे बस इतना करना था कि उसे वापस लाया जाए और धीरे धीरे उसे वश में किया जाए। हालाँकि उसके शौक के लिए धातु के कंटेनर से एक कर्कश आवाज़ आ रही है। गु शानशुई के हाव भाव काफ़ी बदल गए क्योंकि उन्हें पता था कि कुछ गड़बड़ है। वह तुरंत रुक गया और धातु के कंटेनर को बाहर फेंक दिया। धातु का कंटेनर बीच हवा में फट गया और लाल धागा इंच दर इंच टूट गया। मुर्दा बग उड़ गया और अपने नुकीले नुकीले और अपने पंजों को लहराया। इसने अपना मुँह खोला और गु शानशुई की ओर घने कोहरे का एक कौर उगल दिया।
जल्दी पीछे हटो, वो लाश का कोहरा है, गु शानशुई चिल्लाया और जल्दी से पीछे हट गया। उसी टाइम उसने दर्जनों अजीब गु को तलब किया। गु के बाहर आने के बाद उन्होंने लाश के कोहरे को अवशोषित करने की पूरी कोशिश की, लेकिन थोड़ा सा भीगने के बाद वे मर गए। चूजे ने एक अजीब सी चीख निकाली और मुँह से सुनहरी लपटें उगल दी। जब सुनहरी लपटें लाश के कोहरे से मिली तो लाश का कोहरा तुरंत जल गया और जीरो हो गया। चूजे ने लाश के कीट पर भी आरोप लगाया और उसे चोंच मारी। हालाँकि सभी को शौक हुआ, लाश कीट चूजे से भी तेज है। अपने पंखों के फड़फड़ाने के साथ इसका सींग चूजे पर पटक दिया, जिससे वह उड़ गया। चूजा जमीन पर गिरा और रुकने से पहले काफी दूर लुढ़क गया। जब से यह पैदा हुआ है, चूजे को इतना बड़ा नुकसान कभी नहीं हुआ है। यह उड़ गया जैसे कि यह गुस्से में है। इसने लाश बग पर बड़ी मात्रा में सुनहरी लपटें उगल दी, इसे जलाकर मार डालना चाहा। लाश का कीड़ा सुनहरी लपटों से थोड़ा डरा हुआ लग रहा है। इसने उन्हें छूने की हिम्मत नहीं की क्योंकि इसने सुनहरी लपटों को चकमा देने के लिए अपने पंख फड़फड़ाए और पीछे हटते गु शानशुई की ओर उड़ गया। ऐसा लगता है कि लाश बग की बुद्धि कम नहीं है, यह कमजोरों को धमकाने और मजबूतों से डरने का सिद्धांत जानता है। गु शानशुई ने जल्दी से अपने गु को लाश के कीड़े का सामना करने के लिए बुलाया, लेकिन जब उसके गु ने लाश के कोहरे को छुआ तो वे तुरंत जमीन पर गिर गए और मरोड़ते हुए मर गए। उनके कोसेस टाइम वेस्ट थे। राजवीर ने बगल से देखा और महसूस किया कि कॉपस बग से निकला लाश का कोहरा जहरीला कोहरा नहीं है, बल्कि बैक्टीरिया या वायरस का एक समूह है। एक बार जब बैक्टीरिया और वायरस गू के बॉडी में प्रवेश कर गए तो गू भी इसे नहीं ले सका और जल्दी ही मर गया। उन जीवाणु विषाणुओं को भी गू ही मानना। यह कॉप्सेबर पूरी तरह से गू का पैतृक बॉडी है। इसमें से बस एक मुट्ठी धुंध में भारी मात्रा में गू होता है। चिक की लपटों के अलावा जो इसे रोक सकती है, दूसरों के लिए इससे निपटना वाकई मुश्किल है। राजवीर ने चूजे को उड़ते हुए और सुनहरी लपटें उगलते हुए देखा, जिससे लाश कोहरा दूर हो गया। राजवीर ने अत्याचारी बेगेमोत को आगे बढ़ने नहीं दिया। यद्यपि अत्याचारी बेगेमोत बहुत पावर्ड है, यह बहुत बड़ा है, किसी को नहीं पता था कि अगर यह लाश के कोहरे में बैक्टीरिया को अंदर ले जाए तो क्या होगा। मुर्दा बग पहला गू था जिसने चूजे से लड़ने की हिम्मत की, लेकिन फिर भी वह चूजे की सुनहरी लपटों से बहुत डरता है। यह सुनहरी लपटों से छूने की हिम्मत नहीं करता है। इसने अपनी स्पीड का यूज अपनी स्टेटस को लगातार बदलने के लिए किया। वह भागकर चूजे को काटना चाहता है। चूजा उतना तेज तो नहीं है, लेकिन उसकी उड़ान का रास्ता बहुत अजीब है। राजवीर ने अपनी आई चौड़ी होने से पहले कुछ देर तक देखा। इस साथी की उड़ान प्रक्षेपवक्र उसकी ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल की तरह लग रही है। लानत है, एक पक्षी ने सा सी एच एच में मेरी transcendent flying immortal movement technology सीखी। राजवीर हक्का बक्का रह गया। चूजे ने ट्रांसेंडेंट फ्लाइंग इमोर्टल का इस्तेमाल किया और सा सी एच एच में कॉपस बग के बराबर है। इसको सुनहरी लपटें मुर्दे कीट से टकराने में विफल रही और लाश कीट इसे छूने में विफल रही। मास्टर गु, क्या आपके पास कोई प्लान बी है? राजवीर ने गु शानशुई से पूछा जब लाश बग चूजे से लड़ रहा है।
उसके पास कई साथी जानवर थे, इसलिए लाश बग को मारना उनके लिए इम्पॉसिबल नहीं है। हालाँकि, उसके लिए उसे मारना टाइम वेस्ट था क्योंकि गो शानशुई उसे ज़िंदा रखना चाहते थे। यहाँ तक प्योर एसेंस गोल्ड से बना गू फ्लास्क और ब्लड थ्रेड गू से बना ब्लड थ्रेड रोप भी इसे नहीं फंसा सकता। अगर मेरे पास इसे लुभाने का कोई तरीका है तो भी यह बेकार है। गो शानशुई ने अपना सिर हिलाया और कड़वाहट से मुस्कुराया। उन शब्दों को सुनकर राजवीर को कुछ याद आया। उसने कैलाश निकाला और गो शानशुई को सौंप दिया। कोशिश करें और देखें कि क्या आप लाश बग को फंसाने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गो शानशुई कैलाश की उत्पत्ति को जानते थे और जब उन्होंने इसे देखा तो वे बहुत खुश हुए। हालाँकि कैलाश को चारों ओर घुमाने के बावजूद उसे कोई छेद नहीं मिला। युक्ति, आप चैप्टर के बीच ब्राउज करने के लिए बाएँ, दाएँ और डी कीबोर्ड कुंजियों का यूज़ कर सकते हैं। रेडनोवल फल कॉम लाइट उपन्यास, वेब उपन्यास, कोरियाई उपन्यास और इंडिया उपन्यास मुफ़्त में ऑनलाइन पढ़ें। आप सैकड़ों अंग्रेज़ी अनुवादित लाइट उपन्यास, वेब उपन्यास, कोरियाई उपन्यास और इंडिया उपन्यास पा सकते हैं जो डेली अद्यतन होते हैं। ऑनलाइन उपन्यास पढ़ें, ऑनलाइन हल्का उपन्यास पढ़ें, ऑनलाइन मुफ़्त पढ़ें, मुफ़्त लाइट उपन्यास ऑनलाइन पढ़ें। संपर्क टॉस साइट मैप चैप्टर 792 खतरे का सामना करना। ट्रांसलेटर सीके टैलेंट अपनी सार ऊर्जा को इसमें इंजेक्ट करें और यह स्वचालित रूप से एक छेद खोल देगा। हालाँकि ऐसा नहीं लगता कि इसमें गू को नियंत्रित करने की कैपेसिटी है। आपको गू को अंदर लाने का एक तरीका सोचना चाहिए, राजवीर ने कहा। गु शानशुई ने इसे आजमाया। दरअसल, जब तक वह एसेंस एनर्जी इंजेक्ट करता, तब तक कैलाश के शीर्ष पर एक ग्रे कोहरा दिखाई देता, जिससे वह ग्रे फॉग के माध्यम से चीज़ों को रख पाता। कैलाश को पकड़ते हुए, गु शानशुई ने अपने दांत पीसते हुए कहा, फिर हम केवल जोखिम उठा सकते हैं। गु शानशुई ने अपने गोल्डन चाइल्ड लाइफ सोल को बुलवाया और उसे कैलाश के साथ लाश के बग तक पहुँचाया। जब लाश के कीड़े ने सुनहरे बच्चे को देखा तो वह शहद देखकर मधुमक्खी की तरह हैरिस ने चूजे को छोड़ दिया और गोल्डन चाइल्ड की ओर इस तरह दौड़ा जैसे वह उसे खाना चाहता हो। राजवीर को बहुत शौक हुआ। वह नहीं जानता था कि golden child life soul corpse bug के लिए इतना आकर्षक है। गोल्डन चाइल्ड भी सार ऊर्जा का यूज़ कर सकता है। इसने अपनी सार ऊर्जा को कैलाश में इंजेक्ट किया और चांस लिया जब कॉपस बग इसे कैलाश के अंदर स्टोर करने के लिए दौड़ा। दुर्भाग्य से, गोल्डन चाइल्ड केवल एक एपिक लाइफ सोल है, इसको स्पीड लाश कीट की तुलना में बहुत स्लो है। जैसे ही मुर्गे की आकृति चमकी, उसने हुक्म के चारों ओर चक्कर लगाया और गोल्डन चाइल्ड के सिर पर वार किया। अच्छा नहीं, गु शानशुई के हाव भाव में भारी बदलाव आया। अगर उसकी लाइफ सोल नष्ट हो जाती है तो किसी अन्य लाइफ सोल को संघनित करना आसान नहीं होगा। विशेष रूप से, उनका गोल्डन चाइल्ड लाइफ सोल भी एक प्रकार का कुमाथोंग है। हालाँकि, उनका एक हेवन बेबी था, न कि एक अपरंपरागत अर्थ बेबी या मैन बेबी। यह बहुत दुर्लभ है। जैसे ही लाश का कीड़ा गोल्डन चाइल्ड के सिर में घुसने वाला है, एक बाँस अचानक कैलाश में पटक दिया, जिससे कैलाश का मुँह फट गया। यह कॉपस बग से टकराने के कारण हुआ, जिससे यह गायब हो गया और कैलाश में जमा हो गया। राजवीर ने अपना हाथ बढ़ाया और बाँस के आवरण वाले ब्लेड को वापस ले लिया।
गो शानशुई बहुत खुश हुए क्योंकि उन्होंने जल्दबाजी में अपनी सार ऊर्जा वापस लेने के लिए गोल्डन चाइल्ड हासिल कर लिया। कैलाश पर ग्रे कोहरा बिना किसी निशान के गायब हो गया। कैलाश से टकराने की हल्की आवाज़ आई। यह पॉसिबिलिटी थी कि कीड़ा हुकुम में फंस गया था और बाहर निकलना चाहता है, हालाँकि यह कैलाश के खिलाफ कोई इफ़ेक्ट नहीं दिखा रहा है। श्री झो, यह सब आपके लिए धन्यवाद है कि मैं लाश बग को पकड़ने में एबल है। मैं सा सी एच एच में नहीं जानता कि आपको कैसे धन्यवाद दूँ, गो शानशुई ने उत्साह से कहा। मैं बस अपना पिछला वादा पूरा कर रहा हूँ। मास्टर गो, इसे दिल पर मत लो। हालाँकि जब हम लौटेंगे तो आपको अभी भी एक कंटेनर खोजने का तरीका सोचना होगा। मेरे पास अभी भी इस कैलाश के अन्य यूज़ हैं, राजवीर ने कहा। जब हम वापस आएँगे तो मैं इसे हल करने के तरीके के बारे में सोचूँगा, गो शानशुई ने हड़बड़ी में कहा। आपकी इच्छा पूरी करने के लिए बधाई, मास्टर गो ली मोबाइल बटरफ्लाई और म्यूट के साथ चली गई। गो शानशुई को फाइनली लाश बग पकड़ने पर बधाई दी। यह सब आपके और श्री झोऊ के लिए धन्यवाद है। गो शानशुई बहुत खुश है, लेकिन वह अपनी भावनाओं से अंधा नहीं हुआ है। अब ड्रैगन कॉप रिवर को छोड़ दें, यह यहाँ सुरक्षित नहीं है। सभी ने लकड़ी की नाव को रिवर में धकेल दिया और जिस रास्ते से आए थे उसी रास्ते से वापस चले गए। कुछ ही टाइम बाद राजवीर को लगा कि कुछ गड़बड़ है। इससे पहले जब वे आए थे, ड्रैगन कॉप रिवर में गू लकड़ी के जहाज़ के बहुत करीब नहीं आया है। हालाँकि जब वे वापस लौटे तो पास का गू धीरे धीरे लकड़ी की नाव के पास पहुँचा। इसके अलावा उनमें से अधिक से अधिक थे। अगर चूजा नाव पर नहीं होता तो वे काफी देर तक आगे बढ़ते। मास्टर गु, कुछ गड़बड़ लग रहा है, राजवीर ने गु शानशुई से कहा। गु शानशुई ने भी असामान्यता पर ध्यान दिया है। उसने एक भारी एक्सप्रेशन के साथ सिर हिलाया और कहा, ऐसा लग रहा है कि ड्रैगन कॉप्स रिवर में गुलाश बग के कारण इकट्ठा हो रहे हैं। हालाँकि वे दिव्य पक्षी की वजह से संपर्क करने की हिम्मत नहीं करते। परंतु इतना कहने के बाद गु शानशुई ने आगे बढ़ने से पहले रुक गए। हालाँकि ड्रैगन कॉर्पस रिवर में एक भयानक एलियम हो सकता है। अगर इन गु की तरह अफेक्ट हो जाए तो दिव्य पक्षी की और अभी शायद उसे भयभीत न कर पाए। जब ऐसा होता है तो हम बड़ी मुसीबत में पड़ जाएँगे। राजवीर ने तुरंत रिवर के तल पर विशाल छाया के बारे में सोचा जब वे आए। क्या कोई और उपाय है? राजवीर ने पूछा। गो शानशुई ने अपना सिर थोड़ा हिलाया। यहाँ तक हुक्म और लकड़ी की नाव भी लाश बग से उत्सर्जित सिग्नल को ब्लॉक नहीं कर सकते। मुझे डर है कि कोई अच्छा समाधान नहीं है। कुछ हिचकिचाहट के बाद गो शानशुई ने कहा, अगर यह सा सी एच एच में काम नहीं करता है तो मैं लाश का कीड़ा वापस कर दूँगा। गो लो और गो वह घबरा गए और उन्होंने जल्दी से कहा, मास्टर गो, आप नहीं कर सकते। आखिर इतनी मशक्कत के बाद आपने लाश के कीड़े को पकड़ ही लिया। यह लाश कीट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको इसे इतनी आसानी से जाने नहीं देना चाहिए। शायद ड्रैगन कॉप रिवर में वह भयानक एलियम नहीं है, या शायद वह एलियम कॉप बग से बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं है।
गु शानशुई ने अपना सिर हिलाया और आह भरी। मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि corpse bug dragon corpse river में गु को ट्रिगर करने में एबल होगा। लाश का कीड़ा पालना सा सी एच एच में मेरी इच्छा है, लेकिन मैं हम में से बहुत से लोगों के लाइफ को दांव पर नहीं लगा सकता। अगर हम ज़मीन पर होते तो हम अभी भी एक समाधान के बारे में सोच सकते थे, लेकिन अब हम ड्रैगन कॉप रिवर पर हैं। यहाँ बहुत सारी वर्जनाएँ हैं। एक बार वह एलियम एक्सप्रेस हो गया तो हम निश्चित रूप से मर जाएँगे। इतना कहकर गु शानशुई ने हुक्म खोलने और लाश के कीड़े को छोड़ने की तैयारी की। राजवीर ने अचानक कहा, मास्टर गु, भले ही आप लाश बग को अभी कंटिन्यू करते हैं, मुझे डर है कि यह ड्रैगन लाश रिवर में गु के आंदोलन को शांत करने में एबल नहीं होगा। हम लाश बग को पहले ही पकड़ चुके हैं। अपनी बुद्धिमत्ता और व्यक्तित्व के साथ, क्या आपको लगता है कि अगर हम इसे छोड़ देते हैं तो भी यह हमें ड्रैगन कॉप रिवर को सुरक्षित रूप से छोड़ने देगा? गु शानशुई ने कड़वी मुस्कान के साथ कहा, मैं यह भी जानता हूँ कि गु सबसे तामसिक है, लेकिन हम और क्या कर सकते हैं? ली मोबाई ने कहा, मास्टर गु, मुझे लगता है कि राजवीर सही है। चूँकि गु भालू शिकायत करता है, उसके प्रतिशोध से बचना इम्पॉसिबल है चाहे हम उसे रिहा करें या न करें। हम इसे एक बंधक के रूप में क्यों नहीं छोड़ देते? शायद ड्रैगन कॉप्स रिवर को छोड़ने का एक मौका है। गु शानशुई ने अपने दांत पीस लिए। अब जब चीज़ें इस पर आ गई हैं तो मैं केवल एक जुआ खेल सकता हूँ। मैंने इस बार चीज़ों को ठीक से नहीं सोचा है, इसलिए मैंने अपने साथ सभी को परेशान किया। अगर मैं आज नहीं मरा तो मैं फ्यूचर में सभी के लिए प्रायश्चित करूँगा। हम फ्यूचर में उन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। चलिए पहले कुछ तैयारी करते हैं। यहाँ तक अगर ड्रैगन कॉप्स रिवर में ऐसे जीव हैं जिन्हें दिव्य पक्षी भी नहीं रोक सकता है तो हम पीछे नहीं बैठे रहेंगे और कुछ भी नहीं करेंगे, लीमोबाई ने कहा। उन्होंने कुछ देर तक चीज़ों पर चर्चा की और तैयारी करने लगे। दुर्भाग्य से, उनकी स्पीड विधि की सीमा लकड़ी की नाव तक ही सीमित है। वे लकड़ी की नाव को छोड़कर न तो आकाश में उड़ सकते थे और न ही जल को छू सकते थे। वे चोटिल भी नहीं हो सकते थे। यह उनके लिए बहुत अधिक प्रतिबंधात्मक है। राजवीर ने एक पल के लिए सोचा और प्रिमोर्डियल स्पो को बुलवाया। उन्होंने स्टेटस की जाँच करने के लिए इसे पानी में प्रवेश कराया। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पानी में गो कितने पाउट थे, ऐसे सूक्ष्म साथी जानवरों को खोजना मुश्किल है। प्रिमोर्डियल स्पो के पानी में प्रवेश करने के बाद, उसने राजवीर के निर्देशों का पालन किया और आगे बढ़ गया। सभी ने यह सुनिश्चित करने के लिए सब कुछ किया कि लकड़ी की नाव आगे बढ़ती रहे। अधिक से अधिक गो आसपास के पानी में इकट्ठा हो गए, और वे लकड़ी की नाव के और करीब आ रहे थे। वे अपनी नंगी आँखों से दूर से बहते पानी को देख सकते थे। उनके चारों ओर हर तरह के गू थे, एक साथ दबे हुए। यह अजीब और उबकाई देने वाला है। और राजवीर के अवलोकन के तहत लकड़ी की नाव के पास रिवर के तल पर एक बड़ी छाया है। Chapter 793 Dragon King Gu Translator C K Talon.
गु शानशुई का डर सच हो गया। विशाल छाया धीरे धीरे रिवर के तल से उठी। इसके आने के कारण लकड़ी की नाव के चारों ओर भीड़ लगा रहे गु भागने के लिए छटपटाए और जल्दी से गायब हो गए। पूरी तरह से शांत रिवर की सतह में भी लहरों की बढ़ती परतें दिखाई देती है। ऐसे स्पष्ट संकेतों के साथ ली मोबाई, गु शानशुई और कंपनी को ठीक तरह से प्रॉब्लम की गंभीरता का फील हुआ। वे भारी भाव से रिवर को घूर रहे थे। छप छप, एक बड़ी लहर ने लकड़ी की नाव को किनारे कर दिया। अगर गु शानशुई ने इसे नियंत्रित करने की पूरी कोशिश नहीं की होती तो लकड़ी की नाव पलट जाती। ली मोबाई, बटरफ्लाई और कंपनी ने लकड़ी की नाव में गिरने वाले रिवर के पानी को रोकने के लिए अपने साथी जानवरों का इस्तेमाल किया। उन्होंने यह सुनिश्चित किया कि लकड़ी की नाव पर सवार लोग रिवर के पानी से भीग न जाएँ या रिवर का पानी नाव में भर न जाए। लेकिन देखते ही देखते सामने का नज़ारा सबकी निगाहों में आ गया। उन्होंने देखा कि एक विशाल बॉडी रिवर से बाहर निकला हुआ है, जो उन्हें गॉड की तरह घूर रहा है। उसके सामने ह्यूमन और यहाँ तक कि लकड़ी की नाव भी चींटियों की तरह छोटी है। हालाँकि इसका ज़्यादातर बॉडी अभी भी रिवर में है, जिससे कोई भी इसके पूर्ण रूप को देखने से रोक रहा है, बस इसके खुले हुए हिस्से काफ़ी चौंकाने वाले थे। यह एक अजगर है, लेकिन यह पूरी तरह से एक नहीं है, इसमें एक अजगर का रूप है, लेकिन इसका बॉडी मीट और खून से नहीं बना है, इसमें ड्रैगन स्केल या मीट नहीं है, यह मूँगे से संघनित एक ड्रैगन जैसा दिखता है जो इसे चमकदार और अजीब बनाता है। राजवीर ने कई ड्रैगन देखे थे, ओल्ड ड्रैगन गुफा में व्हाइट ड्रैगन, अंडरग्राउंड समुद्र में काला ड्रैगन, टॉर्च ड्रैगन मंदिर में टॉर्च ड्रैगन और यहाँ तक पश्चिमी ड्रैगन भी। हालाँकि कोई भी अजगर उसके सामने जितना अजीब और सुंदर नहीं हो सकता है। मूँगा जैसे बॉडी के रंग उसकी भावनाओं के अनुसार बदल गए। यह कभी जेड की तरह व्हाइट, कभी खून की तरह लाल और कभी इंद्रधनुषी रंग का होता है। यह कला के एक विशाल टुकड़े की तरह है। हो सकता है, क्या यह लेजेंडरी ड्रैगन किंग गु हो सकता है? हेवंस। ड्रैगन कॉप्स रिवर में कोई ड्रैगन लाश नहीं है। सच में एक ड्रैगन किंग गु है। गु शानशुई की आँखें चौड़ी हो गईं क्योंकि वह अपने सामने भव्य और भयानक एलियम को घूर रहा था और अनैच्छिक रूप से चिल्लाया। गु लू और गु हे की स्टेटस और भी खराब है, वे नाव पर गिर गए और यहाँ तक ड्रैगन किंग गु के सामने दंडवत कर दिया। राजवीर जैसा व्यक्ति जिसने गु का पालन नहीं किया, वह यह नहीं अंडरस्टैंडिंग सकता कि ड्रैगन किंग गु उन लोगों के लिए क्या मायने रखता है जिन्होंने उन्हें पाला है, लेकिन गु शानशुई और कंपनी ने पहले ही डर से अपनी लड़ाई की भावना खो दी है, वे वध होने की प्रतीक्षा कर रहे मेमनों के बराबर थे। सेलिब्रिटी यह थी कि फीनिक्स गु की दास्ता है, जबकि ड्रैगन ने दुनिया में सभी गु का उत्पादन किया। कुछ एरिया में ड्रैगन को देवता माना जाता है। अगर इंसान देवताओं को क्रोधित करते तो वे बीमारियों, विपत्तियों और अन्य विपत्तियों से दंड देते। ये आपदाएँ सा सी एच एच में गु के कारण हुई थीं और गु जिंदा एलियम थे जिन्होंने ड्रैगन गॉड को पर जिंदा किया है। वे उन ह्यूमन को सजा देंगे जिन्होंने ड्रैगन गॉड की जगह गलत काम किया है। मॉडर्न इंसान के दृष्टिकोण से गु ड्रैगन गॉड पर परजीवी थे।
बेशक, यह एक निश्चित एरिया में केवल एक सेलिब्रिटी है, यह सच था तो अज्ञात है। हालाँकि, इन एरिया की किंवदंतियों में, अगर ड्रैगन गॉड के बॉडी पर परजीवी बेहद पावर थे तो वे स्टेटस को बदल सकते थे, ड्रैगन गॉड को गू में बदल सकते थे, फिर यह गू के महान किंग, ड्रैगन किंग गू का निर्माण करेगा। यह सा सी एच एच में सिर्फ़ एक प्लेस सेलिब्रिटी है, ड्रैगन किंग गू को पहले किसी ने नहीं देखा है। इस युग में भी किसी को बिलीव नहीं था कि गू सा सी एच एच में स्टेटस को बदल सकता है और ड्रैगन गॉड को गू में बदल सकता है। हालाँकि, उनके सामने इस लाइफ रूप में निस्संदेह ड्रैगन और गू की विशेषताएँ हैं। यह एक दिव्य अजगर की तरह दिखता था और इसमें एक भयानक अजगर हो सकता है, लेकिन इसका बॉडी मूँगा की संरचना के बराबर है। प्रवाल के रूप में ही यह कई प्रवाल कृमियों से संघनित है। उनके सामने का जीव भी अनगिनत गुओं के सम्मिलन के रूप में देखा जा सकता है। ये विशेषताएँ पौराणिक ड्रैगन किंग गू के बराबर है। इसके अलावा, जब से यह जीव ड्रैगन किंग गू होने का संदेह एक्सप्रेस हुआ, तब से गू शानशुई पर गू, गू लू और गू हे के बॉडी कांपने लगे। वे अब चल फिर नहीं सकते थे। यह चूजे के दमन से भी भयानक है। गु को पालने वाले लोगों के लिए यह निस्संदेह घातक है। चूजा धनुष पर खड़ा हो गया और ड्रैगन किंग गू पर चहकने लगा। यह बेहद खूंखार लग रहा है, लेकिन राजवीर, जो चूजे को अच्छी तरह से जानता है, बता सकता था कि उसमें आत्मा बिलीव की कमी है। अन्य है चूजे के व्यक्तित्व के साथ, इसने फीनिक्स की लपटों को उगल दिया होता और जीव को अपने सामने जला दिया होता। ड्रैगन किंग गू ने चिक और राजवीर को ठंडेपन से देखा। यह ठीक तरह से दूसरे गू की तरह चिक से नहीं डरता है, इसने चूजे को खतरे के रूप में भी नहीं लिया। हालाँकि चूजे का रक्त फीनिक्स जैसा है, फिर भी उसे पूरी तरह से परिपक्व होना बाकी है। यह प्राइमरी जीनोगो को नियंत्रित कर सकता है, लेकिन ड्रैगन किंग गू जैसा एग्जिस्टेंस कुछ ऐसा नहीं था जो चिक से मेल खा सके। राजवीर ने देखा कि ड्रैगन किंग गू की निगाहें लगातार उस कैलाश को घूर रही थी जिसमें लाश बग है। ज़ाहिर है, यह लाश कीट से आकर्षित किया गया है। गु शानशुई ने कांपते हाथों से कैलाश उठाया और ड्रैगन किंग गू को पेश किया। एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसने गू का पालन पोषण किया, किसी ने भी ड्रैगन किंग गू का विरोध करने की हिम्मत नहीं की क्योंकि वह उसके दिल में साउथ बीडीए देवता है। एक फ्लैश के साथ राजवीर धनुष पर पहुँचे और गु शानशुई से कैलाश ले लिया। उसने उसे अपने हाथ में पकड़ लिया और ड्रैगन किंग गू को देखा। चूँकि वह गू पालने वाला पेशेवर नहीं है, इसलिए उसे ड्रैगन किंग गू से डर नहीं लगता है। इसके अलावा, भले ही उसने कैलाश में शव बग को सौंप दिया हो, ड्रैगन किंग गू उन्हें जाने नहीं दे सकता। गर्जन। ऐसा लग रहा था कि ड्रैगन किंग गू राजवीर की हरकतों से नाराज़ हो गया और उसने एक अजीब सी गर्जना की। ड्रैगन की दहाड़ के विपरीत जो राजवीर ने पहले सुनी है, ड्रैगन किंग गू की आवाज़ बहुत अजीब है और उसमें एक अजीब सी प्रतिध्वनि है। ड्रैगन किंग गू की दहाड़ के बीच गु शानशुई और कंपनी ने दर्द की झलक दिखाई। उन्होंने अपने सिर को अपने हाथों से लपेट लिया जैसे कि उनके दिमाग में कीड़े काट रहे हों।
राजवीर को भी ऐसा लगा जैसे कोई बहुत छोटा जीव उसके कानों में घुस गया हो और उसके मस्तिष्क पर आक्रमण करने वाला हो। यह एक ध्वनि गु है जो ध्वनि का यूज़ करता है, जल्दी से अपने कान बंद करो। उस ध्वनि को मत सुनो। गु शानशुई दर्द में चिल्लाया। सच में, सत्य श्रोता और supreme hell king life soul के इफ़ेक्ट में, राजवीर ने ध्वनि तरंगों में छिपे ध्वनि गु को पहले ही खोज लिया है और उसने अपनी सुनवाई को सील करने और साउंड गु को प्रवेश से रोकने के लिए अपने बॉडी पर supreme hell king life soul के कंट्रोल का इस्तेमाल किया। मुझे पता है कि तुम मुझे अंडरस्टैंडिंग सकते हो। आइए हम ड्रैगन कॉप रिवर को छोड़ दें और हम लाश बग को आपके अंदर वापस कर देंगे। अगर हम में से एक की मरे हुए यू हो जाती है तो मैं इसे राख में बदल दूँगा, राजवीर ने ड्रैगन किंग गु से कहा और उसने अपने हाथ में कैलाश उठाया। राजवीर पर अजगर की सांस उगलते ही ड्रैगन किंग गु को गुस्सा आ गया। ड्रैगन की सांस एक ज्वारीय लहर की तरह थी जो बेहद भयानक लग रही है। चूजे ने अपना मुँह खोला और सुनहरी लपटें उगल दी। जब सुनहरी लपटें ड्रैगन की सांस के संपर्क में आई, हालाँकि ड्रैगन की सांस का एक हिस्सा जल गया, लेकिन ड्रैगन की सांस ने इसे दबा दिया। ड्रैगन की सांस लकड़ी की नाव को कंबल देने वाली है। गो शानशुई, गुल्लू और गुही के चेहरे राख जैसे हो गए थे। उन्होंने विरोध करने का तनिक भी साहस नहीं किया। हालाँकि ली मोबाई, बटरफ्लाई और म्यूट ने ड्रैगन की सांस को रोकने की पूरी कोशिश की है, लेकिन उनके कोशिश टाइम वेस्ट रहे। उनके भाव भद्दे हो गए। चैप्टर 794 ताइसुई की पावर ट्रांसलेटर सीके टैलन। अचानक राजवीर के कंधे पर व्हाइट चूजे ने अपने पंख फड़फड़ाए और अजगर की सांस के सामने उड़ गया। इसने अपना मुँह खोला और अजगर की सांस ली। आकाश को भरने वाली अजगर की सांस व्हाइट चूजे के मुँह में खींच ली गई और कुछ भी पीछे नहीं छोड़ा। गो शानशुई, बटरफ्लाई और कंपनी ने व्हाइट चूजे को अचंभे में देखा। वे जानते थे कि चूजा कितना पावर था और अनुमान लगाया कि यह फीनिक्स का वंशज है। हालाँकि ताइसुई ने जो व्हाइट चिक रूप धारण किया है वह बहुत स्पष्ट नहीं है। इसके अलावा यह एक अग्नि तत्व एलियम की तरह नहीं दिखता है, यह फीनिक्स का वंशज नहीं हो सकता। इसके अलावा फीनिक्स दुर्लभ थे। एक के लिए एक बेहद भाग्य एड है। यह कल्पना करना हार्ड था कि एक व्यक्ति के पास दो फीनिक्स हो सकते हैं। इसके अलावा ताई सुई आमतौर पर अचंभे में लगती थी और ज़्यादा हिलती नहीं है। ज़्यादातर टाइम यह राजवीर के कंधे पर बिना रुके खड़ा रहा। उन्होंने मूर्खतापूर्ण व्हाइट चूजे पर अधिक ध्यान नहीं दिया, यह मानते हुए कि यह महाकाव्य मंच पर केवल एक प्राइमरी जीनो साथी जानवर है। हालाँकि उनके शौक के लिए ताई सुई ने अपना मुँह खोला और ड्रैगन किंग गु की ड्रैगन सांस को निगल लिया, जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ हो। उन्हें सुखद शौक हुआ। हालाँकि ताइसुई पावर्ड है, यह सा सी एच एच में अजेय नहीं है। मुख्य बात यह थी कि ड्रैगन किंग गु की ड्रैगन सांस असली ड्रैगन सांस से अलग है।
ड्रैगन किंग गु की ड्रैगन सांस कुछ हद तक कॉपस बग के कोहरे के बराबर है। यह बड़ी अमाउंट में लघु गु से बना है और ताइसुई इन चीज़ों की दास्ता है। सच में, यह सिर्फ़ ड्रैगन की सांस नहीं है, यहाँ तक ड्रैगन किंग गु स्वयं एक जटिल सूक्ष्म समूह है। ताइसुई के लिए ड्रैगन किंग गु का बॉडी एक दावत है। ताइसुई ने अपने पंख फड़फड़ाए और ड्रैगन किंग गु पर हमला कर दिया। ड्रैगन किंग गु ठीक तरह से नहीं जानता था कि ताइसुई कितनी पावर्ड है। इसने अपना मुँह खोला और ताइसुई को निगल लिया जो उसकी ओर उड़ रही है। सब घबरा गए। उन्होंने पूरी ट्राहन से सोचा था कि व्हाइट पक्षी ड्रैगन किंग गु से लड़ सकता है, लेकिन उनके शौक के लिए यह एक कौर में निगल लिया गया है। ड्रैगन किंग गु सभी गु का किंग है, इसके बॉडी में सभी प्रकार के सूक्ष्म गु होते हैं। अगर कोई इसे निगल जाता है तो वे बड़ी अमाउंट में गु से आक्रमण कर देंगे। यहाँ तक एक पौराणिक एलियम भी इसका सामना नहीं कर पाएगा। लेकिन उस टाइम गु शानशुई और कंपनी ने अचानक ड्रैगन किंग गु को आबराबर में ऐसे दहाड़ते देखा जैसे कि वह अत्यधिक दर्द में हो। फिर उन्होंने देखा कि उसके पेट में एक छोटा सा छेद दिखाई दे रहा है। ताइसुई रेंग कर बाहर निकली और ड्रैगन किंग गु के बॉडी को चोंच मारी। ड्रैगन किंग गु का बॉडी गु से भर गया है इस तथ्य को अनदेखा करते हुए कि इसे अभी अभी खाया गया है, प्राइमरी जीनो जीव इसे छूकर ही गु से पर ज़िंदा हो जाएँगे। यहाँ तक कि पौराणिक जीव भी शायद दुखद रूप से मरेंगे। व्हाइट पक्षी का ड्रैगन किंग गु के बॉडी पर आकस्मिक चोंच मारना अनबिलीवेबल है। क्या वह सा सी एच एच में ड्रैगन किंग गु है? यह नकली नहीं हो सकता, है ना? गु लू को संदेह की नज़र से देखा। असंख्य गु के पौराणिक किंग, ड्रैगन किंग गु को एक छोटे से व्हाइट चूजे से लापरवाही से कैसे खाया जा सकता है? ताइसुई ने ड्रैगन किंग गु के चारों ओर चक्कर लगाया और उसके बॉडी में छेद छोड़ते हुए उसे चोंच मारी। ड्रैगन किंग गु ने भयानक ड्रैगन साँसें और पावर कंटिन्यू की, लेकिन वे ताइसुई के खिलाफ बेकार थे। ताइसुई सूक्ष्म जीवों की दास्ता है, यहाँ तक अत्याचारी बेहेमोत को ड्रैगन किंग गु पर गु से पर ज़िंदा किया जा सकता है। यहाँ तक टॉर्च ड्रैगन को भी ड्रैगन किंग गु की पावर का सामना करना मुश्किल लगा। फाइनली ड्रैगन किंग गु एक गु से रूपांतरित हो गया जिसने एक सच्चे अजगर को खा लिया। यह ड्रैगन के खिलाफ स्वाभाविक रूप से इफ़ेक्ट है। ताइसुई ड्रैगन किंग गु की दास्ता बन गई। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ड्रैगन किंग गु कितना पावर्ड है, फिर भी उसे ताइसुई ने चोंच मारी है। गु शानशुई और बाकी लोग अचंभित होकर देख रहे थे क्योंकि ड्रैगन किंग गु को छोटे व्हाइट चूजे ने खा लिया है। एंड मी, यह पानी में भाग गया और रिवर के तल से निकल गया। असंख्य गु के प्रसिद्ध किंग सच में ऐसे ही बच निकले थे। ताइसुई का बॉडी सूज गया क्योंकि वह अब और नहीं खा सकती है। इसके अलावा, यह तेज नहीं है, इसलिए यह पानी के नीचे ड्रैगन किंग गु तक नहीं पहुँच सका। यह वापस उड़ गया और राजवीर के कंधे पर जा गिरा। गु शानशुई और कंपनी ने राजवीर के कंधे पर ताइसुई को शौक से देखा। उन्होंने पूरी ट्राहन से कल्पना की थी कि फीनिक्स रक्त रेखा वाला चूजा पहले से ही एक ईश्वर जैसा एग्जिस्टेंस है, लेकिन उन्होंने कभी भी अज्ञात व्हाइट चूजे की उम्मीद नहीं की थी जो निश्चित रूप से फीनिक्स नहीं था और भी अधिक भयानक है। यहाँ तक ड्रैगन किंग गु को भी केवल इससे कुचला जा सकता है, यहाँ तक वह इतनी दयनीय स्टेटस में भाग गया।
यह अनबिलीवेबल है। चिक के विपरीत, हालाँकि ताइसुई चिक के बराबर दिखती है, इसमें फीनिक्स की और या कैपेसिटी नहीं है। गु शानशुई और ली मोबाई इसको उत्पत्ति का अनुमान नहीं लगा सके। राजवीर ने गु शानशुई को कैलाश वापस सौंप दिया। मास्टर गु, चलो अब इस जगह को छोड़ दें। गु शानशुई कैलाश लेने नहीं पहुँचे। श्री झो, अगर यह तुम नहीं होते तो हम ज़िंदा भी नहीं होते। इस मुर्दे कीट को लेने की मेरी हिम्मत कैसे होगी? अच्छा होगा कि तुम इसे रख लो। राजवीर ने मुस्कराते हुए कहा, मुझे नहीं पता कि गु को कैसे वश में किया जाए। इसे रखने की क्या बात है? मास्टर गु, अगर आपको खेद है तो जब हम लौटेंगे तो मुझे कुछ गु पालन पोषण की टेक्नोलॉजी सिखाएँ। श्री झो, यह मेरे लिए सम्मान की बात है कि आप मुझसे गु को पालने का तरीका सीखने को तैयार हैं। मैं निश्चित रूप से तुम्हें सब कुछ सिखाऊँगा और कुछ भी नहीं छिपाऊँगा, गु शानशुई ने गंभीरता से कहा। वापस आने पर बात करते हैं। यह बात करने की जगह नहीं है, राजवीर ने गु शानशुई को कैलाश सौंपते हुए कहा। गु शानशुई ने मना नहीं किया। सावधानी से कैलाश को दूर रखने के बाद उसने नाव को ड्रैगन कॉपस रिवर के बाहर निकलने की ओर बढ़ाया। राजवीर ने उस दिशा में देखा जहाँ ड्रैगन किंग गु गायब हो गया है। उसकी आँखों में एक अजीब सी नज़र है। अगर ताइसुई नहीं होती तो एक पौराणिक साथी जानवर के साथ भी ड्रैगन किंग गु को हराना आसान नहीं होता। इसके अलावा यह बहुत पॉसिबिलिटी थी कि लड़ाई शुरू होने से पहले वे गु से पर ज़िंदा हो जाएँगे। हालाँकि यहाँ तक ताइसुई भी केवल ड्रैगन किंग गु को घायल करने में कामयाब रही। इसके बॉडी में निहित ऊर्जा बहुत अधिक है, ताइसुई यह सब पचा नहीं पाई। राजवीर का ध्यान इस बात पर गया कि उसने रिवर में जो प्राइमोर्डियल स्पोर रखा है उसने ड्रैगन किंग गु के बॉडी में प्रवेश करने का चांस ले लिया है, जैसे कि वह इसे पर ज़िंदा करना चाहता है। हालाँकि राजवीर अंडरस्टैंडिंग सकते थे कि प्रिमोर्डियल स्पो को अभी सफल होना बाकी है। अब जब इसे ड्रैगन किंग गु से ले लिया गया है, राजवीर केवल यह महसूस कर सकता था कि दूरी के कारण प्रिमोर्डियल स्पो अभी भी ज़िंदा है, उनके बीच का रिश्ता काफी कमजोर हो गया है। वह नहीं जानता था कि ड्रैगन किंग गु के बॉडी में आदिम बीजाणु कैसे कर रहा है। राजवीर ने सोचा, अगर मैं इसे सफलतापूर्वक पर जिंदा कर सकता हूं और ड्रैगन किंग गु को अपने लिए ले सकता हूं, तो मुझे दक्षिण जिले में डरने की कोई बात नहीं होगी। राजवीर आदिम बीजाणु की सुरक्षा को लेकर बहुत चिंतित नहीं थे। इसमें शाश्वत इमॉर्टलता का लाइफ है, इसलिए इसे मारना आसान काम नहीं है। हालाँकि एक पौराणिक एलियम को पर जिंदा करने में काफी टाइम लगेगा। राजवीर ड्रैगन कॉप रिवर में इसके लिए इंतजार नहीं कर सकता है, इसलिए वह केवल जा सकता है। ड्रैगन किंग गु की धमकी के बिना दूसरे गु चूजे से डरते थे, इसलिए उनमें से किसी ने भी वहाँ से भागने की हिम्मत नहीं की। समूह ने ड्रैगन कॉप रिवर को सफलतापूर्वक छोड़ दिया। राजवीर ड्रैगन कॉपस रिवर के बाहर प्रिमोर्डियल स्पो के एग्जिस्टेंस को भी अंडरस्टैंडिंग सकते थे। हालाँकि कनेक्शन बहुत कमजोर है, यह निर्धारित करने के लिए पूरी ट्राहन था कि प्राइमोर्डियल स्पो अभी भी जिंदा था और उसका प्लेस।
राजवीर ने रास्ते में हथेली के छोटे छोटे चिन्ह नहीं देखे और उसे अफसोस हुआ। ड्रैगन कॉप रिवर में नो रिटर्न की घाटी से कम गु नहीं है, अगर वह इसे गेम कालकोठरी में डाउनलोड कर सकता है तो यह पीसने के लिए एक अच्छी जगह होगी। दुर्भाग्य से उन्हें हथेली का छोटा चिन्ह नहीं मिला। चैप्टर 795 खोजा गया ट्रांसलेटर सीके टैलन चांग राय के पास लौटने के बाद उन्होंने ली हुआन और वम डुगू को नहीं देखा। पॉसिबल था उन दोनों को अभी तक बर्फ़ रेशम की गु किंग के घर से वापस नहीं आना है। गु शानशुई लाश बग को पालने के लिए एक कंटेनर लाने का तरीका सोचना चाहता है, इसलिए वह रातों रात मोंग हसत लौट आया। राजवीर ने मोंग हसत के लिए गु शानशुई का फॉलो नहीं किया। उसने कुछ दिनों में मोंग हसत में कैलाश वापस लेने का फैसला किया। उसने रहने का फैसला किया क्योंकि वह जियो परिवार का दौरा करना चाहता था और जियोसी और वांग चान के बीच के मामले को सुलझाना चाहता है। ली मोबाई ने राजवीर के साथ मोंग हसत जाने से पहले कुछ और दिनों के लिए चियांग राय में रहने की योजना बनाई। उस रात राजवीर ने असीमता के लबादे का इस्तेमाल किया और जियो परिवार की ओर चल दिया। उसने यह देखने के लिए परिवार में घुसपैठ करने की योजना बनाई कि क्या उसे कुछ पता चल सकता है। जियो परिवार एक बाहरी जागीर में रहता है उनके आने से पहले राजवीर को एक प्रॉब्लम का फील हुआ। सड़क के दोनों ओर घास में कई गो दुबके हुए थे। अगर यह राजवीर के supreme hell king life soul और सत्य श्रोता की कैपेसिटी के लिए नहीं है तो राजवीर की इंद्रियों को बढ़ाना आम लोगों के लिए गु को खोजना मुश्किल होगा। जियो परिवार निश्चित रूप से सावधान है। उन्होंने जागीर के बाहर गु भी लगाया। राजवीर गु के बारे में ज़्यादा नहीं जानता है, इसलिए वह नहीं जानता था कि दुश्मन या ध्वनि को पहचानने के लिए कौन सा गुगंध पर निर्भर है। इसलिए गु को सचेत करने से बचने के लिए वह बराबर से जागीर में उड़ गया। हालाँकि, जागीर में प्रवेश करने के बाद, राजवीर ने महसूस किया कि हालाँकि जागीर का लेआउट बहुत क्यूब है, यह केवल जियो परिवार की परिधि है। मनो के पीछे एक घाटी थी जो एक डायमेंशन एरिया है। जियो परिवार का असली मुख्यालय एक डायमेंशनल जोन में बनाया गया है। ट्रुथ लिसनर की लगातार एरिया को स्कैन करने की कैपेसिटी का यूज़ करते हुए, उन्होंने जियो परिवार के विभिन्न छिपे हुए तंत्र और जाल का पता लगाया। डायमेंशनल जोन के एंट्री गेट की रखवाली करने वाले जियो परिवार के गार्ड के साथ, वह गौण है राजवीर की असीमता के माध्यम से देखना चार पौराणिक इंसान के लिए इम्पॉसिबल है। राजवीर का ध्यान आकर्षित करने वाली बात यह थी कि डायमेंशनल जोन के एंट्री गेट पर एक मूर्ति है। मूर्ति बड़ी विचित्र लग रही है। यह एक बुद्ध प्रतिमा है, लेकिन यह उस बुद्ध प्रतिमा से अलग थी जिसे राजवीर ने ड्रैगन गेट ग्रोटो में देखा है। वह न केवल खूंखार और भयानक दिखता है, बल्कि उसकी ग्लेबेला पर एक सीधी नज़र थी और उसके हाथ में एक अजीब सा कांटा है। राजवीर ने ऐसी बुद्ध प्रतिमा पहले कभी नहीं देखी है, लेकिन मूर्ति की नक्काशी बौद्ध धर्म में इस्तेमाल की गई नक्काशी के बराबर है। इसको पीठ पर एक बौद्ध चमक उकेरी गई है। राजवीर ठीक तरह से बुद्ध की प्रतिमा से गु माटों के बराबर औरा को महसूस कर सकता है। सोल बॉडी की दृष्टि इंसान से कुछ भिन्न है। बात सिर्फ़ फॉर्म की नहीं है। उस बुद्ध प्रतिमा को प्राइमरी जीनो असीमता से मूर्ख बनाना शायद इम्पॉसिबल है। राजवीर ने असीमता के लबादे के भाग्य के पहिए को सक्रिय करने और डायमेंशन एरिया में प्रवेश करने से पहले अपने बॉडी को पूरी तरह से छुपाने का फैसला किया।
जैसा कि अपेक्षित है, पहरेदारों और बुद्ध की मूर्तियों ने उस पर ध्यान नहीं दिया और राजवीर घाटी में सफलतापूर्वक प्रवेश कर गया। जिस क्षण उन्होंने प्रवेश किया, उन्होंने सांस लेना मुश्किल पाया जैसे कि घाटी में ऑक्सीजन ही नहीं है। राजवीर ने किसी भी गू की खोज नहीं की और तुरंत जान गए कि यह इस डायमेंशन एरिया की वर्जित पावर है। उसे साउथ बीडीए बुज़ुर्ग के स्वर्ग उद्घाटन शास्त्र पर स्विच करना पड़ा और तुरंत घुटन की भावना गायब हो गई। हालाँकि उसके पास साउथ बीडीए नर्क के किंग की तीव्र इंद्रियाँ नहीं थी, लेकिन इससे आसपास के सत्य श्रोता पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। राजवीर ने जल्दी से अंदर जाने से पहले पूरी घाटी को स्कैन करने के लिए ट्रुथ लिसनर का इस्तेमाल किया। जैसा कि अदृश्यता लबादे के भाग्य के पहिए में केवल तीन मिनट थे, उसे उन तीन मिनटों में डायमेंशन एरिया में स्टेटस का पता लगाना है। राजवीर ने पूरी ट्राहन से कल्पना की थी कि ऐसी घाटी में सभी प्रकार के गु होंगे, लेकिन सा सी एच एच में वहाँ कोई नहीं है। घाटी में केवल एक मंदिर है, लेकिन शैली लुआंग के मंदिर से बहुत अलग है। यह स्पष्ट था कि यह चांग राय की प्लेस शैली है। मंदिर के बाहर कोई नहीं है, लेकिन अंदर बहुत से लोग थे। वे संभावित रूप से जियो परिवार के सदस्य थे। कुछ अपनी टेक्नोलॉजी का अभ्यास कर रहे थे, जबकि अन्य गु को निर्देशित कर रहे थे। यह बल्कि जीवंत है। जब राजवीर ने मंदिर के प्रांगण में प्रवेश किया तो उसने महसूस किया कि साउथ बीडीए बुज़ुर्ग के स्वर्ग उद्घाटन धर्मरथ से कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। वह जानता था कि यहाँ कोई वर्जित पावर नहीं है। जैसा कि वे जागीर के बाहर पहरेदारों और घाटी में वर्जित पावर पर भरोसा करते थे, मंदिर की आंतरिक सुरक्षा उतनी सख्त नहीं है। राजवीर ने अंदर देखा और महसूस किया कि मंदिर के हॉल में देवता बहुत प्रख्यात नहीं थे जिनसे वह परिचित है। इसके बजाय, वे सभी शेप और शेप की गुड़िया है। क्या यहाँ सभी कुमन थोंग और कुमन्नी की प्राण प्रतिष्ठा की गई है? राजवीर ने एरिया को स्कैन किया और लड़कों और लड़कियों के शेप में कई गुड़िया देखी। वह मोटे तौर पर जानता था कि वे क्या थे। राजवीर को उनमें कोई इंटरेस्ट नहीं थी और वह सीधे पिछवाड़े की ओर भागा। उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, हालाँकि वह रेवल होने से नहीं डरता है, लेकिन अगर वह ऐसा करता तो उसके लिए छिपकर सुनना इम्पॉसिबल होता। मंदिर काफ़ी बड़ा था और अंदर काफ़ी संख्या में प्रांगण थे। प्रत्येक आँगन में अलग अलग कुमा थोंग थे, जिससे यह भयावह और भयानक लग रहा है। राजवीर ने हमेशा महसूस किया था कि ये धार्मिक इमारतें सौंदर्य की दृष्टि से मनभावन नहीं है। धर्म के बावजूद उन्होंने उससे एक अनकंफर्टेबल भावना दी। रास्ते में जियो परिवार के कई लोगों से उनका सामना हुआ, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा जिससे राजवीर की इंटरेस्ट बढ़ी हो। यह देखते हुए कि तीन मिनट हो चुके थे, राजवीर को फील हुआ कि पास के यार्ड में कोई नहीं है, इसलिए उसने पहले यार्ड में प्रवेश करने का फैसला किया। प्रांगण में प्रवेश करने के बाद तीन मिनट की असीमता फिनिश हो गई। राजवीर ने असीमता का लबादा पहना और केवल सीन असीमता के इफ़ेक्ट को हासिल कर सका। उनका बॉडी पूरी तरह से गायब नहीं हुआ है। गनीमत रही कि यहाँ ज़्यादा लोग नहीं थे। अहाता बड़ा नहीं है और अंदर केवल एक मंदिर का हॉल है, दरवाज़ा खुला है और अजीब तरह से दरवाजे के सामने एक काला कपड़ा लटका हुआ है। राजवीर ने इंटीरियर को स्कैन करने के लिए ट्रुथ लिसनर का इस्तेमाल किया और महसूस किया कि छोटा मंदिर हॉल भयानक और भयानक है। अंदर की सजावट बेहद प्राइमरी जीनो है। वहाँ एक लकड़ी की मेज थी जिस पर एक कुमा पेटी है।
कुमन थोंग जेड जैसा था और एक गेंद में मुड़ा हुआ है, बाहर एक क्रिस्टल कंटेनर है और अंदर पीला लिक्विड कुमा थोंग के चारों ओर लिपटा हुआ है। राजवीर को अब एक अस्पष्ट विचार था कि यह लाश का तेल है। यह देखकर कि अंदर कुछ नहीं है, राजवीर ने प्रवेश नहीं किया। जैसे ही वह मंदिर की खोज कंटिन्यू रखने वाला है, उसने अचानक एक लड़की को अपने सामने खड़ा देखा। लड़की ज़्यादा बुरी नहीं लग रही है, वह ज़्यादा से ज़्यादा अठारह या उन्नीस साल की है। उसने अजीब कपड़े पहने थे और काफ़ी नाजुक दिखती है, लेकिन किसी कारण से राजवीर को घूरते हुए वह एक भयावह नज़र आ रही है। जब लड़की ने उसे देखा तो राजवीर के रोंगटे खड़े हो गए। वह मुझे देख सकती है, राजवीर सोच रहा था कि ऐसी स्टेटस से कैसे निपटा जाए। दूसरी पार्टी केवल एक लड़की थी जिससे उसे कोई शिकायत नहीं है। राजवीर उसे मारने के लिए कृपाण खींचने के लिए खुद को तैयार नहीं कर सका। हालाँकि, लड़की अजीब है, वह बिना चिल्लाए या चिल्लाए केवल राजवीर को चुपचाप देखती रही। क्या ऐसा हो सकता है कि उसने मुझे नहीं देखा? राजवीर को संदेह हुआ क्योंकि उसने बाईं ओर दो कदम उठाने का कोशिश किया। उसके चलते ही लड़की की रेटिना बाईं ओर चली गई। राजवीर ने दाईं ओर कुछ कदम उठाए और लड़की की पुतलियाँ फिर से दाईं ओर चली गईं। वह उसे घूरती रही, ठीक तरह से असीन राजवीर को देख पा रही है। चैप्टर 796 अजीब लड़की ट्रांसलेटर सीके टैलन लड़की राजवीर को देखती रही, लेकिन वह चिल्लाई या चिल्लाई नहीं। न ही वह हड़बड़ी में दिखी। इसने राजवीर को दुविधा में डाल दिया। अगर लड़की ने शत्रुतापूर्ण रुख दिखाया होता या चिल्लाया होता तो वह उसे नीचे गिराने के लिए लंबे टाइम तक कार्रवाई करता। हालाँकि, जब वह बिना किसी शोर शराबे के उसे देख रही है तो राजवीर के लिए हमला करना उचित नहीं है। जियो परिवार में इतने सारे लोग हैं कि लड़की शायद उन सभी को पहचान नहीं पाएगी। क्या ऐसा हो सकता है कि वह नहीं जानती कि मैं जियो परिवार से नहीं हूँ? कुछ विचार के बाद राजवीर को फील हुआ कि यह बहुत पॉसिबल है, अन्य है लड़की के पास मदद के लिए न बुलाने का कोई कारण नहीं है। अगर वह कोई ऐसा व्यक्ति होता जिसकी ज़ुबान चंचल होती तो वह शायद लड़की को बेवकूफ़ बना सकता था और उससे कुछ जानकारी हासिल कर सकता है। दुर्भाग्य से राजवीर वाक्पटु नहीं है, इसलिए उसने लड़की को केवल एक दोस्ताना मुस्कान दी। उसने घूमने का नाटक किया और याद छोड़ना चाहता है। राजवीर ने लड़की के चारों ओर चक्कर लगाने की उम्मीद में कुछ कदम उठाए, लेकिन उसने उसका रास्ता रोकने के लिए दो कदम उठाए। ज़ाहिर है, वह उसे जाने देने को तैयार नहीं है। अहम, क्षमा करें, मैं खो गया। आपको परेशान करने के लिए क्षमा करें, राजवीर ने लड़की के चारों ओर चक्कर लगाने की उम्मीद में दूसरी तरफ़ कुछ कदम चलते हुए कहा। लड़की ने फिर से उसका रास्ता रोक लिया, लेकिन उसका हमला करने का कोई इरादा नहीं है, ऐसा नहीं लग रहा था कि उसका चिल्लाने का कोई इरादा है। तुम मुझे क्यों रोक रहे हो? क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ? राजवीर ने अपनी खराब वाक्पटुता से लड़की को अंडरस्टैंडिंग की कोशिश करने की योजना बनाई। लड़की चुप रही और उसकी ओर देखती रही, उसे बड़े शेप में लेती रही। क्या जियो परिवार इतना अजीब है? राजवीर को लड़की अजीब लगी।
इस तथ्य को नजरअंदाज करते हुए कि उसकी हरकतें अंडरस्टैंडिंग से बाहर थीं, राजवीर ने जब यार्ड में प्रवेश किया तो उसने उसे नहीं देखा है। सत्य श्रोता की कैपेसिटी के साथ राजवीर के लिए यह ध्यान नहीं देना इम्पॉसिबल था कि यार्ड में कोई है। हालाँकि जब लड़की उसके पीछे खड़ी हुई तो राजवीर सच में यह पता नहीं लगा सका कि वह कहाँ से आई है। क्या ऐसा हो सकता है कि यह लड़की ह्यूमन नहीं बल्कि गोस्ट है? राजवीर ने सावधानी से लड़की की जाँच की, लेकिन उसे उसमें कुछ भी गलत नहीं लगा। वह एक आम ह्यूमन लड़की की तरह लग रही है। लड़की चुप रही। जैसे ही राजवीर कुछ कहने वाला है, उसने महसूस किया कि कोई यार्ड की ओर चल रहा है। राजवीर ने यार्ड में देखा। मंदिर के हॉल के अलावा कोई अन्य बाधा नहीं है। लड़की पर नजर डालने के बाद राजवीर ने उसे मंदिर के हॉल में गहराई तक जाने से पहले चुप रहने का इशारा किया। लड़की उसे देखने में एबल होने का मतलब यह नहीं था कि दूसरे उसे देख सकते थे। राजवीर ने छिपने और कोशिश करने की योजना बनाई। चूँकि वह पहले ही बेनकाब हो चुका है, इसलिए स्टेटस और खराब नहीं हो सकती है। मंदिर के हॉल में बिना किसी जेडर से ज्यादा सजावट के एक भेंट की मेज है। राजवीर सोच ही रहा था कि कहाँ छिपना है, उसने देखा कि लड़की अंदर आ रही है। राजवीर का पीछा करने वाली लड़की के साथ भले ही अन्य असीन राजवीर को न देख सके, वे उसकी वजह से उसके एग्जिस्टेंस का पता लगा लेंगे। जैसे ही राजवीर कार्रवाई करने और लड़की को नीचे गिराने ही वाला है, उसने मंदिर के हॉल के कोने में एक कपड़े के पर्दे पर उसकी बात देखी, जो उसके पीछे छिपने का संकेत दे रहा है। दो लोग पहले ही यार्ड के एंट्री गेट पर आ चुके थे। राजवीर ने एक और शब्द कहने की हिम्मत नहीं की, डर था कि वे उसे सुन लेंगे। वह केवल इतना ही कर सकता था कि पर्दे की ओर इशारा करने से पहले वह लड़की को देखे और अपनी ओर इशारा करे। लड़की अंडरस्टैंडिंग गई कि उसका क्या मतलब है और सिर हिलाया। राजवीर पंजों के बल पर्दे के पीछे गया। जैसे ही राजवीर ने खुद को स्थिर किया, उसने यार्ड का दरवाजा खुला हुआ सुना। दो लोग अंदर चले गए और तेजी से मंदिर के हॉल में दाखिल हुए। राजवीर खोजे जाने से नहीं डरते थे। अगर उसे खोज लिया जाता तो वह बस अपना रास्ता निकाल सकता है। हालाँकि इसका अर्थ होगा किसी भी जानकारी को हासिल करने में विफलता। वे दोनों कमरे में चले गए और पर्दे के पीछे की ओर ध्यान नहीं दिया। जाहिर है उन्होंने किसी के यहाँ छिपे होने की उम्मीद नहीं की है। इसके अलावा राजवीर असीन थे, उसे नंगी आंखों से पहचान पाना मुश्किल है। हालांकि राजवीर को जो शौक हुआ वह यह था कि उन्होंने लड़की को इस तरह नजरअंदाज कर दिया जैसे कि वह वहां नहीं है। मंदिर के हॉल में प्रवेश करने वाले दो लोग अब युवा नहीं थे। वे शायद कम से कम पचास साल के थे। मंदिर के हॉल में प्रवेश करने के बाद पुरुषों में से एक ने भेंट की मेज पर कुछ रखा। यह एक छोटी धातु की भट्टी थी जिसमें कई छोटे छेद थे। छोटे छोटे छिद्रों से निकलने वाले धुएं के गुच्छे। धुआं लंबवत नहीं उठा। ऐसा लग रहा था कि वह किसी बल से आकर्षित हो गया है और भेंट की मेज पर कुमाथॉन की ओर तैरने लगा। किनारे पर चलने से पहले उस आदमी ने कुमाथॉन को प्रणाम किया।
लियुकी, क्या आपने सीर के मामले की जाँच की है? जिस व्यक्ति ने धूप रखी है उसने पूछा। इंपीरियल कैपिटल में जासूसों से भेजी गई खुफिया जानकारी के अनुसार जीओसी वांग चान के साथ महान दीवार पर गया। उनके साथ कोई और व्यक्ति होने की पॉसिबिलिटी है। इस व्यक्ति के वांग चान के साथ अच्छे संबंध हैं, इसलिए हमें अभी तक पता नहीं चला है कि यह कौन है, जियो लियुकी ने आंसर दिया। आपकी राय में क्या ऐसा हो सकता है कि वांग परिवार ने हमारे लक्ष्य की खोज की और जानबूझकर सीर को खत्म कर दिया? जियो तियानफेंग ने भौहें चढ़ाते हुए कहा, ऐसा लगता है यह नहीं होना चाहिए। अगर वांग परिवार ने सा सी एच एच में हमारे लक्ष्य की खोज की तो वे निश्चित रूप से अकेले जीओसी को लक्षित नहीं करेंगे। वे हमें जीओसी के बारे में कोई एक्सप्लेनेशन भी नहीं देंगे और हो सकता है कि उन्होंने हमारे जियो परिवार के साथ संबंध भी तोड़ दिए हो। लेकिन इसका कोई संकेत नहीं है, जियो लियुकी ने कहा। जियो तियानफेंग ने आह भरते हुए कहा, वेंग परिवार फाइनली पूर्वी ज़िले में एक पारिवारिक कबीला है। भले ही वे हमारे जियो परिवार से ज़्यादा मज़बूत हों, लेकिन हमारे जियो परिवार को छूने के लिए उनके लिए दक्षिण ज़िले में आना आसान नहीं होगा। मुझे डर नहीं है कि वे हमारे साथ गिर जाएँगे। दुर्भाग्य से, सीर की मरे हुए यू के साथ, मुझे डर है कि हमारी योजना को कोई मौका नहीं मिलेगा। तियानफेंग, किया और कुछ नहीं है जो वांग चान के लाइफ प्रोविडेंस की जगह ले सकता है, जियोलियुकी ने पूछा। अगर कोई प्रतिस्थापन होता तो हम वांग परिवार को निशाना बनाने के लिए इतना बड़ा जोखिम नहीं उठाते, जियो तियानफेंग ने अंडरस्टैंडिंग, हमने इतने सालों तक गुलेडी कुमन्नी का स्टडी किया है। हालाँकि वह पौराणिक लेवल तक सफलतापूर्वक आगे बढ़ी, फिर भी उसे स्वतंत्र रूप से नियंत्रित नहीं किया जा सकता। हाल के ईयर में उस पर हमारा कंट्रोल कमज़ोर और कमज़ोर हो गया है। उसे एक लाइफ सोल में परिशोधित करना तो और भी इम्पॉसिबल है। अब जब वह पहले से ही पौराणिक लेवल पर है तो उसे एक लाइफ सोल में परिष्कृत करना इम्पॉसिबल है। हालाँकि वेन चान की दुर्भाग्य लाइफ प्रोविडेंस की देवी का यूज़ करके हम एक दुर्भाग्य कुमन्नी बना सकते हैं और उसे गो लेडी कुमन्नी को दबाने और अफेक्ट करने दे सकते हैं। इस तरह हम उन दोनों को मजबूती से पकड़ने का चांस ले सकते हैं, जियो तियानफेंग ने कहा। क्या स्वर्ग का बच्चा दुर्भाग्य कुमन्नी की जगह ले सकता है? जियोलियुकी ने पूछा। यह इतना आसान नहीं है। गु लेडी कुमन्नी एक गु गॉड का पुनर्जन्म है। उसके पैदा होने से पहले हमने उसे ज़बरदस्ती एक कुमन्नी में परिष्कृत किया। हालाँकि वह सच गॉड नहीं है, लेकिन वह कोई प्राइमरी जीनो कुमाथोंग नहीं है जिसकी तुलना की जा सकती है। केवल कुछ विशेष रूप से पावर्ड कुमन थोंग ही उसे अफेक्ट कर सकते हैं। वर्तमान में हमारे पास सबसे अच्छा मौका वांग चान को एक दुर्भाग्य कुमन्नी में परिष्कृत करने का है। अन्य तरीके और भी हार्ड और इम्पॉसिबल हैं, जियो तियानफेंग ने कहा। Chapter 797 Gu lady translator CK Talon उनकी बातचीत सुनने के बाद राजवीर कैसे अंडरस्टैंडिंग नहीं पाया कि क्या हो रहा है। दुगो परिवार का अनुमान सही निकला। उस टाइम जिन्होंने मां को मार डाला और भ्रूण को खोदकर बाहर निकाला, वे गु नहीं थे, बल्कि जियो परिवार के सदस्य थे। उन्होंने भ्रूण को एक कुमन्नी में संवर्धित किया और इसे पौराणिक लेवल तक बढ़ाया।
कुमन्नी के बारे में राजवीर की अंडरस्टैंडिंग बहुत सीमित है, वह नहीं जानता था कि कुमन्नी कैसे परिपक्व हुआ, लेकिन उसका मानना कि जियो परिवार ने अपनी पूरी कोशिश की है। अब जब वे कुमन्नी को नियंत्रित नहीं कर सकते थे तो वे गु लेडी कुमन्नी को नियंत्रित करने के लिए वांग चान को एक और कुमन्नी में परिष्कृत करना चाहते थे। क्या शैतानी जियो परिवार है? ऐसे दौर में मज़बूत बनने की इच्छा करना गलत नहीं है। हर तरह के हथकंडे अपनाना गलत नहीं है, लेकिन इतना शातिर होने के लिए दूसरों के साथ वैसा ही बिहेव करने के लिए तैयार रहना होगा। राजवीर का दिल मारने के इरादे से भर गया है। राजवीर लाइट कंसीलमेंट तलवार को बुलाना चाहता था और पहले जियो लियुकी और जियो तियानफेंग को मारना चाहता है, उनमें से दो निश्चित रूप से निर्दोष नहीं थे। टाइम आने पर वह जियो परिवार के अन्य सदस्यों पर निर्णय ले सकता है। जैसे ही वह एक चाल चलने वाला है, उसने अचानक महसूस किया कि लड़की उसके सामने खड़ी है। ऐसा प्रतीत होता है कि वह उसे जियो लियुकी और जियो तियानफेंग पर एक चाल चलने से रोकने की कोशिश कर रही है। राजवीर ने अपने सामने लड़की को देखा और अचानक कुछ अंडरस्टैंडिंग गया। उसने मन ही मन सोचा, क्या यह लड़की गु लेडी हो सकती है जिसे उन्होंने कुमन्नी में परिष्कृत किया है? जितना अधिक राजवीर ने इसके बारे में सोचा, उतना ही उसे लगा कि यह पॉसिबल है। मंदिर के हॉल में प्रतिष्ठित व्यक्ति पॉसिबल तह गु लेडी कुमन्नी है, फिर यह अजीब लड़की बड़ी होने के बाद गु लेडी हो सकती है। आमतौर पर कुमन्नी इवॉल्व नहीं होता, लेकिन कुमन्नी और एक एसेंस एनर्जी आर्ट के संयोजन के बाद कुछ भी पॉसिबल है। वह अब जियो परिवार के कंट्रोल में है। अगर मैं जियो परिवार को मार देता हूँ तो वह निश्चित रूप से मेरी दुश्मन बन जाएगी। इसे ध्यान में रखते हुए राजवीर ने अस्थायी रूप से कोई कार्रवाई नहीं की। गु लेडी एक दयनीय व्यक्ति है, अगर वह जादुई पैदा नहीं हुई होती तो उसे जियो परिवार से नुकसान नहीं पहुँचाया जाता। यहाँ तक उसके मॉम डैड की भी दर्दनाक मौत हो गई। पैदा होने से पहले उसे कुमन्नी में परिष्कृत किया गया है, यह कहा जा सकता है कि वह बेहद दुखद है। राजवीर को यकीन नहीं था कि अगर उसने अपने मालिक को मार डाला तो वह बच सकती है, इसलिए उसने कार्रवाई नहीं करने का फैसला किया। जियो तियानफेंग ने एक पल के लिए सोचा और कंटिन्यू रखा, भले ही वांग परिवार ने इस पर ध्यान दिया हो या नहीं, चलो वांग चान के मामले को अभी के लिए अलग रख दें। आइए आइस सिल्कवर्म गु किंग को पकड़ने की पूरी कोशिश करें। अगर हमारे पास बर्फ़ रेशम की गु किंग है तो हमें गु लेडी की पावर पर ज़्यादा भरोसा नहीं करना पड़ेगा। बर्फ़ के रेशम की गु किंग को पकड़ना आसान नहीं है। मैंने पूरी ट्राहन से सोचा था कि गु लेडी की मदद से हम आइस सिल्कवर्म गु किंग को पकड़ने में एबल होंगे। यह जानने के बाद कि आइस सिल्कवर्म गु किंग सिर्फ़ एक नहीं, बल्कि एक जोड़ी है, गु लेडी शायद आइस सिल्कवर्म गु किंग्स की जोड़ी के लिए भी मैच नहीं है। मुझे अभी भी कुछ और सोचने की ज़रूरत है, जियो लियुकी ने कहा। पौराणिक रक्त बिच्छू गु को पालतू बनाने का काम कैसा चल रहा है? क्या इसका यूज़ किया जा सकता है? जियो तियानफेंग ने कुछ सोचने के बाद पूछा।
जियो लियुकी ने कड़वी मुस्कान के साथ कहा, पता नहीं क्यों, लेकिन जिस मिथिकल गु को पकड़ने के लिए हमने गु लेडी का इस्तेमाल किया, उसे वश में करना विशेष रूप से मुश्किल है। पहले के तीनों को इतने लंबे टाइम तक पालतू बनाया गया है, लेकिन उन्होंने कोई बात नहीं मानने से इनकार कर दिया। यह थोड़ा बेहतर है, लेकिन यह बमुश्किल हमारे कंट्रोल में है। इसे स्वतंत्र रूप से नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। बस काफ़ी है। आइस सिल्कवर्म गू किंग्स को विचलित करने के लिए इसे अपने साथ ले जाएँ। जब तक आइस सिल्कवर्म गू किंग्स की जोड़ी अलग हो जाती है, तब तक गू लेडी एक से निपटने के लिए पूरी ट्रहन से अधिक होनी चाहिए। जियो तियानफेंग ने भेंट की मेज पर कुमन्नी को देखा और कंटिन्यू रखा, रक्त बिच्छू गू तैयार करो। हम किसी भी देरी को रोकने के लिए कल जाएँगे। कीड़ा डुगू की नज़र बर्फ़ के रेशम के कीड़ों के जोड़े पर भी है। हम उसे अपने आगे सफल नहीं होने दे सकते। मैं अंडरस्टैंडिंग ता हूँ। मैं अभी तैयारी करता हूँ, जियो लियुकी ने आंसर दिया। अच्छा कार्य करना। फ्यूचर में परिवार के मुखिया का पद आपके से प्लैनेट अना किया जाएगा। हालाँकि, परिवार के मुखिया के रूप में आपके पास ऐसी पावर होनी चाहिए जो सभी को मना सके। अगर आप आइस सिल्कवॉर्म गू किंग्स की जोड़ी को सफलतापूर्वक पकड़ सकते हैं तो आप उनमें से एक को वश में और नियंत्रित कर सकते हैं, जियो तियानफेंग ने कहा। तियानफेंग, आप अभी भी अपने चरम पर हैं। जियो लियुकी को तुरंत बहुत खुशी हुई, लेकिन उन्होंने इसे दिखाने की हिम्मत नहीं की। जियो तियानफेंग ने अपना हाथ हिलाया। मैं अपने आप को जानता हूँ। इन सभी ईयर में गुलेडी को दबाने के लिए मेरा बॉडी दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा है। मेरा दिमाग भी फेल हो रहा है। फ्यूचर में जियो परिवार को आप पर भरोसा करना होगा। आपको भी ज़िम्मेदारी उठानी चाहिए। तियानफेंग, चिंता मत करो। मैं निश्चित रूप से आपको निराश नहीं करूँगा, जियो लियुकी ने झट से कहा। ठीक है, तैयारी कर लो। मुझे उम्मीद है कि आइस सिल्कवॉर्म गू किंग को पकड़ना आसान होगा, जियो तियानफेंग ने जियो लियुकी को छोड़ने का इशारा किया। जियो लियुकी के चले जाने के बाद जियो तियानफेंग कुमन्नी के सामने खड़ा हो गया। वह बाहर क्रिस्टल बैरियर को छूने के लिए बढ़ा और एक अजीब भाव के साथ कहा, इतने साल हो गए हैं, लेकिन मैं अभी भी तुम्हें पूरी तरह से वश में नहीं कर पाया हूँ। अब वांग चान को पकड़ने और उसे दुर्भाग्य कुमन्नी में बदलने की मेरी योजना भी विफल हो गई है। अगर आप अभी भी सबमिट नहीं करते हैं तो मैं केवल लास्ट कदम उठा सकता हूँ। मेरा बॉडी सच में इसे अब और नहीं ले सकता। बर्फ़ के रेशम की गू किंग को हासिल करने के बाद मैं आपकी चेतना को पूरी तरह से मिटा दूँगा। हालाँकि इससे कुमन्नी की आध्यात्मिकता और कैपेसिटी में बहुत कमी आएगी, आपने मुझे एक कोने में धकेल दिया है। मैं केवल ऐसे उपाय कर सकता हूँ। जियो तियानफेंग ने याद छोड़ने से पहले कुमानी को कुछ देर तक देखा। शुरू से अंत तक लड़की राजवीर के सामने खड़ी रही, उसे जियो तियानफेंग को नुकसान पहुँचाने से रोका।
जब उसने तुम्हें इस अवस्था में पहुँचाया तो तुम उसकी रक्षा क्यों कर रहे हो? राजवीर ने पूछा। लड़की चुप रही, लेकिन राजवीर ने एक कारण सोचा। उसने पूछा, क्या इसलिए कि वह तुम्हारा स्वामी है? अगर वह मर गया तो क्या तुम घायल हो जाओगे? शॉकिंग रूप से लड़की ने सिर हिलाया, जैसे राजवीर की बातों की पुष्टि कर रही हो। जब राजवीर ने लड़की को फाइनली प्रतिक्रिया करते देखा तो वह बहुत खुश हुआ। उसने पूछा, फिर क्या कोई उपाय है जिससे तुम घायल होने से बच सकते हो? लड़की बिना जवाब दिए बस उसकी तरफ़ देखती रही। राजवीर अपने होश में आया और जानता था कि लड़की बोल नहीं सकती। इसलिए उन्होंने भेंट की मेज पर कुमन्नी की ओर इशारा किया और कहा, अगर वह मुझे प्लेस कर देता है तो क्या तुम उसके मरने के बाद ठीक हो जाओगे? लड़की ने इस बार प्रतिक्रिया दी और फिर सिर हिलाया। ठीक है, मुझे पता है कि क्या करना है। कुछ दिन प्रतीक्षा करें, मैं तुम्हें जल्दी से बचा लूँगा, राजवीर ने मंदिर के हॉल से निकलने के लिए मुड़ने से पहले लड़की से कहा। लड़की अंडरस्टैंडिंग गई कि उसका क्या मतलब है और उसने उसे नहीं रोका। राजवीर के यार्ड छोड़ने के बाद उन्होंने अस्थायी रूप से जियो परिवार को छोड़ दिया। गो लेडी बहुत जादुई है, इसलिए राजवीर जियो तियानफेंग के साथ उसे मरते हुए नहीं देखना चाहती है। उसने जियो परिवार के साथ वांग चान के मामले को निपटाने से पहले उसे प्लेस करने की योजना बनाई। राजवीर के जियो परिवार को छोड़ने के बाद वह अपने निवास पर लौट आया और गो शानशुई को फोन किया। शुक्र है कि वह पहले ही मोन हसत पहुँच चुका था और उसके पास फोन का सिग्नल है। उसने जल्दी से कॉल का जवाब दिया। राजवीर ने कुमन थोंग और कुमन नी के बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछे और पुष्टि की कि उनकी योजना बहेव है। उस रात वम डुगू और ली जुवान एक साथ लौटे। स्टेटस अच्छी नहीं लग रही है, वम डुगू की एक्सप्रेशन विशेष रूप से खराब है। ली हुआन ने भी उपहास नहीं किया। राजवीर को पता था कि वम डुगू की असफलता दुखद रही होगी, इसलिए ली जुवान ने एक शब्द भी नहीं कहा। चैप्टर 798 बर्फ रेशम की ट्रांसलेटर सीके टैलन, हम अपनी शर्त क्यों नहीं भूल जाते? यह शुरुआत में सिर्फ एक मजाक है, ली हुआन ने वम डुगू से कहा। क्या मजाक? मैं, वम डुगू, अपने वचन का पक्का हूं। अगर मैं आपके लिए बर्फ रेशम की गू किंग को नहीं पकड़ सका तो मैं आपका शिष्य बनूंगा, वम डुगू ने गुस्से में कहा। ली हुआन ने मुस्कराते हुए कहा, मैंने तुम्हारी कैपेसिटियों को देखा है। अगर केवल एक बर्फ रेशम कीट गू किंग होता तो आप निश्चित रूप से इसे पकड़ने में एबल होते, लेकिन अब दो हो गए हैं। यह अप्रत्याशित है। बस खुद को भी गिने, कोई किसी से हार नहीं रहा है। क्या यह उचित नहीं है? नहीं, एक आदमी का शब्द सोने में उसके वजन के लायक है। अगर मैं बर्फ के रेशम कीट को नहीं पकड़ सका तो मैं आपको अपना स्वामी मान लूंगा। मैं अपनी बात से पीछे नहीं हटूंगा। इतना कहने के साथ वम डुगू राजवीर की ओर मुड़ा और बोला, अगर ली जुवान मेरे गुरु हैं तो राजवीर आप मेरे पॉइंट ल मास्टर होंगे। पॉइंट ल मास्टर के लिए मुझे कुछ स्किल सिखाने के लिए यह बहुत ज्यादा नहीं है, है ना?
राजवीर ने अपने मुँह से वम डुगू को देखा। उसे यह अनबिलीवेबल लगा कि यह व्यक्ति डुगू परिवार से था, छह नायक परिवारों में से एक। वह बहुत बेशर्म है। अच्छा, क्या यह आपकी योजना शुरू से थी? यह सुनकर ली जुबान अचंभित रह गया। तभी उसे फील हुआ कि उसे बेवकूफ़ बनाया गया है। वम डुगो हंसा और बोला, एक ह्यूमन के रूप में मेरा मकसद व्यवहारिक होना है। तो क्या हुआ अगर मैं आपको अपना स्वामी मानता हूँ? आपको अभी भी मुझे यह सिखाने की ज़रूरत है कि गू का पालन पोषण कैसे करें। ऊपर से तो तुम मेरे मालिक हो, लेकिन असल में मैं अब भी तुम्हारा मालिक हूँ। यह सिर्फ़ एक शीर्षक है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगर राजवीर मुझे फीनिक्स पालना सिखा सकता है तो मुझे उसे पॉइंट ल मास्टर कहने की बात मत करना, मैं उसे ग्रैंड मास्टर भी कह सकता हूँ। राजवीर और ली हुआन अवाक रह गए। यह पहली बार था जब उन्होंने वम डुगू जैसे किसी व्यक्ति को देखा है, यह एक आँख खोलने वाला है। मैं सा सी एच एच में नहीं जानता कि फीनिक्स का पालन पोषण कैसे किया जाता है। इस ना अंडरस्टैंडिंग चिड़िया ने मेरे पीछे चलने की जिद पकड़ ली। मैं आमतौर पर इसको परवाह नहीं करता। जो मिलता है खा लेता है। मैं तुम्हें नहीं सिखा सकता, राजवीर ने कहा। वाम डुगू ने तुरंत अपना सिर हिलाया और कहा, नहीं नहीं। मैंने प्रा इंडिया पुस्तकों में फीनिक्स की आदतों और खाने की आदतों के बारे में लंबे टाइम से पढ़ा है। अगर मेरे पास फीनिक्स दिव्य पक्षी होता तो मुझे खुद पता होता कि उसे कैसे खिलाना है। आपको मुझे सिखाने की ज़रूरत नहीं है। फिर तुम मुझसे क्या सीख सकते हो? मुझे यह मत बताओ कि तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें एक और फीनिक्स खोजने में मदद करूँ। मेरे पास वह कैपेसिटी नहीं है, राजवीर ने शौक होकर कहा। मुझे पता है कि किसी को कैसे खिलाना है, लेकिन मेरे पास फीनिक्स नहीं है। मैं सिर्फ़ आपसे सीखना चाहता हूँ। मैं एक फीनिक्स को अपने पीछे चलने के लिए कैसे तैयार कर सकता हूँ? वाम डुगो ने कहा। मैंने पहले ही कहा है कि यह मूर्ख पक्षी स्वाभाविक रूप से मेरा फॉलो करने को तैयार है। इसमें कोई चाल नहीं है। शायद यह मेरे एक्सपेक्टेशन कृत अच्छे चरित्र के कारण है, राजवीर ने कहा। पुराना झोऊ सही है। जब हम तीनों ने चूजे का सामना किया तो केवल ओल्ड झोऊ को चुना गया, ली हुआन ने कहा। इस दुनिया में सब कुछ कारण और अफेक्ट का फॉलो करता है। कोई कारण नहीं होना इम्पॉसिबल है। अगर कोई कारण नहीं है तो इसका अर्थ है कि आपने कारण की खोज नहीं की है। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि आप जिस सार ऊर्जा कला की कल्टिवेशन करते हैं, वह विशेष है, या ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि आपके पास एक छिपी हुई विशेष अवतार है। यह इसलिए भी हो सकता है क्योंकि आपकी किसी चीज़ ने उसे आकर्षित किया। संक्षेप में, कोई कारण होना चाहिए। यही कारण है कि मुझे जानने की ज़रूरत है। वाम डुगो लंबे टाइम तक गंभीर नहीं है, इससे पहले उसने एक चुटीली मुस्कान के साथ राजवीर से कहा, वैसे भी, यह अत्यधिक पॉसिबिलिटी है कि मैं इस बार एक बर्फ़ रेशम कीट को पकड़ने में एबल नहीं हो पाऊँगा। फ्यूचर में तुम मेरे पॉइंट ल मास्टर झो बनोगे। अगर आपको पढ़ाना पसंद है तो पढ़ाएँ। अगर आपको पढ़ाना पसंद नहीं है तो मुझे स्वाध्याय करते टाइम आपके साथ चलने दें।
राजवीर वम डुगू से दोबारा बात नहीं करना चाहते थे। वह ली हुआन की ओर मुड़ा और कहा, मैं कल बर्फ़ रेशम की गु किंग को पकड़ने में आपकी मदद करूँगा। हालाँकि, इसे लेने के बाद, इसे दो दिनों के लिए मुझे उधार दे दो। उधार देना कैसे? कीड़ा डुगू ने अपने होठों को सिकोड़ लिया और कहा, गु को एक बार अपने मालिक को पहचानने के बाद प्लेस नहीं किया जा सकता है। तुम इसे उधार लेकर कैसे लौटा सकते हो? मैं नहीं चाहता कि बर्फ़ रेशम की गु किंग मुझे अपने मालिक के रूप में पहचाने। मुझे बस कुछ करने के लिए इसे उधार लेने की ज़रूरत है। जब मेरा काम पूरा हो जाएगा तो मैं इसे आपको वापस कर दूँगा, राजवीर ने कहा। बिल्कुल भी परेशानी नहीं है। आप इसे ले भी सकते हैं, उधार लेना तो दूर की बात है, ली हुआन ने मुस्कराते हुए कहा। यह सुनकर वम डुगू थोड़ा नाराज़ हुआ। अगर आप आइस सिल्कवर्म गू किंग को पकड़ने के लिए फीनिक्स का यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको सलाह देता हूँ कि आप न जाएँ। हालाँकि फीनिक्स पाउड है, यह केवल एक बच्चा है। बर्फ़ का रेशम कीट गू किंग इससे नहीं डरेगा। अगर आप सावधान नहीं हैं तो आप फीनिक्स को मार भी सकते हैं। यह बहुत बड़ा नुकसान होगा। हम देखेंगे कि यह कैसे करना है जब हम कल वहाँ होंगे। राजवीर को भी पता था कि आइस सिल्कवर्म गू किंग को पकड़ना आसान नहीं होगा। हालाँकि जियो परिवार कल इस पर कब्जा करने वाला है, वह यही चांस चाहता है। वह गु लेडी के बदले में आइस सिल्कवॉर्म गु किंग को जियो परिवार से छीनना चाहता है। एक कुमन्नी के लिए दो बर्फ़ रेशम की गु किंग्स के बदले की पेशकश करना जो जियो तियानफेंग को मार सकता है। जियो तियानफेंग निश्चित रूप से ऐसा तब तक करेगा जब तक कि वह मूर्ख नहीं है। फाइनली उसने पहले ही गु लेडी की आध्यात्मिक चेतना को मिटा देने की योजना बना ली है। जब ऐसा हुआ तो कुमन्नी की कैपेसिटी बहुत कम हो जाएगी। वह शायद एक बर्फ़ के रेशम कीट से हीन होगी। इस तरह की तुलना से किसी को भी पता चल जाएगा कि क्या चुनना है। ठीक है, मैं देखूँगी कि तुम कल बर्फ़ रेशम की गु किंग को कैसे पकड़ते हो। अगर आप इसे पकड़ सकते हैं तो मैं, वम डुगू, आप दोनों को मास्टर और पॉइंट ल मास्टर के रूप में तुरंत एक्सेप्ट कर लूँगा, वम डुगू ने कहा। ठीक तरह से, वह राजवीर की पॉसिबिलिटी के बारे में आशावादी नहीं थे। रहने भी दो, आपके गुरु होने का कोई अर्थ नहीं है, ली जुबान ने कहा। आप ऐसा नहीं कह सकते। हो सकता है कि अब आपको उपलब्धि का एहसास न हो, लेकिन अगर आप दक्षिण ज़िले में ट्रैवल करते हैं और डुगू परिवार के किसी व्यक्ति से मिलते हैं और कहते हैं कि आप वमडुगु के मास्टर हैं, तो यह कितना शानदार होगा। आपको ज़ीरो उपलब्धि का एहसास नहीं होगा, वमडुगु ने मुस्कराते हुए कहा। राजवीर और ली हुआन ने उसे तिरस्कार से देखा। उनके व्यक्तित्व के साथ यह अज्ञात था कि उन्होंने कितने स्वामी और चाचा स्वामी को बाहर एक्सेप्ट किया है। यह अजीब होगा अगर डुगू परिवार इसे ध्यान में रखने को तैयार हो। अगले दिन भोर होने से पहले राजवीर ने ली हुआन और वम डुगू को जगाया और उन्हें उस प्लेस पर ले जाने के लिए कहा जहाँ बर्फ़ रेशम की गु किंग्स थे। उसने जियो तियानफेंग और जियो लियुकी की बातचीत सुनी थी और जानता था कि इस टाइम जियो परिवार जा रहा है। अगर वह देर से जाता तो शायद जियो परिवार पहले ही सफल हो जाता।
जल्दी जाना भी अच्छा नहीं है। अगर उन्होंने जियो परिवार के आने से पहले आइस सिल्कवर्म गुकिंग को पकड़ लिया तो जियो परिवार को यह नहीं पता होगा कि आइस सिल्कवर्म गुकिंग राजवीर के हाथों में थे। हालाँकि वम डुगो कुछ शौक था कि राजवीर को इतनी जल्दी क्यों जाना पड़ा, फिर भी वह उन दोनों को यिन विंड रिज ले गया। जब वे पहुँचे तो उन्होंने महसूस किया कि कोई पहले से ही आइस सिल्कवर्म गुकिंग से लड़ रहा है। हमले की अगुवाई करने वाले दो लोग कोई और नहीं बल्कि जियोलियुकी और जियो तियानफेंग थे। जियो तियानफेंग के सामने एक बर्फ़ नीला रेशम का कीड़ा एक फुटबॉल के शेप का है। यह जहाँ भी रेंगता है, ज़मीन तुरंत ठंड से ढक जाती है। यह स्पष्ट था कि टेम्परेचर कितना कम है। इसमें कोई शौक की बात नहीं है कि वम डुगू ने कहा कि चूजे शायद बर्फ़ के रेशम कीट को रोक नहीं सकते। राजवीर ने सोचा कि इस तरह की बर्फ़ मूल पाओयों के साथ चिक्की फीनिक्स लपटें निश्चित रूप से इसके खिलाफ बहुत कम इफ़ेक्ट होंगी। जियो लियुकी ने राजवीर एंड कंपनी पर ध्यान दिया। जब उसने वम डुगू को देखा तो उसके हाव भाव थोड़े बदल गए। ठीक तरह से, उन्हें डर था कि वम डुगू आइस सिल्कवर्म गु किंग्स को छीन लेगा। Chapter 799 Gu lady in battle translator C K Talon. अजीब बात है, केवल एक ही बर्फ़ रेशम कीट क्यों है? दूसरा बर्फ़ का रेशम कीट कहाँ गया? कीड़ा दुगु सिकोड़ी। क्या ऐसा हो सकता है कि जियो परिवार ने दो बर्फ़ रेशम के कीड़ों को अलग किया हो? ली हुआन ने पूछा। कीड़ा डुगू ने अपना सिर हिलाया और कहा, ये दो बर्फीले रेशम कीट एक जोड़ी है। उनके पास टेलीपैथी कैपेसिटी और जैसा कुछ है। इन्हें अलग करना इतना आसान नहीं है। अगर मैं उन्हें अलग कर पाता तो मैं बहुत पहले ही कर चुका होता। जियो परिवार को एक मौका भी नहीं मिलेगा। शायद आपके पास ऐसा करने की कैपेसिटी नहीं है। सिर्फ़ इसलिए कि आप उन्हें अलग नहीं कर सकते, इसका मतलब यह नहीं है कि वे भी नहीं कर सकते, ली यू ने जानबूझकर कहा। शौक की बात है कि वम डुगू इस बार नाराज़ नहीं है, उसने एक पल के लिए सोचा और कहा, यह बहुत पॉसिबल है। ली हुआन ने वम डुगू को शौक से देखा। हर बार जब वह गु का ज़िक्र करता, वम डुगू गर्व से ऐसा जताता जैसे वह दुनिया में नंबर एक हो। यह अनबिलीवेबल था कि वह एक्सेप्ट करेगा कि वह जियो परिवार से नीचा है। आपको मुझे इस तरह देखने की ज़रूरत नहीं है। क्या तुम भूल गए हो कि मैंने तुमसे क्या कहा था? अगर जियो परिवार के पौराणिक लेवल के कुमन थोंग को सा सी एच एच में एक गु गॉड से पुनर्जन्म लेने वाले बच्चे से परिष्कृत किया जाता है तो यह शौक की बात नहीं है कि वे बर्फ़ रेशम कीट को दूर कर सकते हैं, वमडुगु ने कहा। राजवीर को पता था कि वमडुगु ने जो कहा वह सही है, यह पॉसिबिलिटी थी कि गु लेडी ने बर्फ़ के रेशम कीट को बहला फुसलाकर दूर कर दिया है। जियो तियानफेंग ने कुमानी को पकड़ रखा था जिसे मंदिर के हॉल में रखा गया है, लेकिन गु लेडी कहीं दिखाई नहीं दे रही है और उसने अवश्य ही दूसरे बर्फ़ के रेशम कीट को बहला फुसलाकर भगा दिया होगा। यह बर्फ़ का रेशम का कीड़ा जियो परिवार से यहाँ फंसा हुआ था और खून के रंग के बिच्छू से लड़ रहा है। रक्त बिच्छू ठीक तरह से बर्फ़ रेशम कीट के लिए कोई मुकाबला नहीं है। बर्फ़ की धुंध से इसका बॉडी अप्रॉक्स जम गया था, जिसे बर्फ़ रेशम कीट ने उगल दिया है। यह जियो परिवार के लोगों के लिए सभी प्रकार के गु और साथी जानवरों का यूज़ करने के लिए धन्यवाद है, जो बर्फ़ रेशम कीट को बमुश्किल वापस पकड़ते हैं।
नतीजतन, जियो परिवार ने बड़ी अमाउंट में गु और साथी जानवरों की बलि दी। इसके अलावा, जियो परिवार अभी भी रक्त बिच्छू को बढ़ाने के लिए कुमान थोन का यूज़ कर रहा है, इसने ही उन्हें बर्फ़ के रेशम कीट को रोकने की अनुमति दी। हिम रेशम कीट का हिम प्रभामंडल अत्यंत पावर्ड है। राजवीर ने पहले कुछ बर्फ़ तत्वीय साथी जानवरों को देखा है, लेकिन यह पहली बार था जब उसने किसी को बर्फ़ रेशम कीट के रूप में पावर्ड देखा है। जब तक कोई इसको बर्फीली और को छूता है, चाहे वह गु हो या कुमनथोंग, उनके बॉडी धीरे धीरे जम जाएँगे। बर्फ़ के प्रभामंडल में फैलने वाला गुण प्रतीत होता है, जब तक कोई उसे छूता, उसका बॉडी ठंडा हो जाता। कई गु ने बर्फ़ के प्रभामंडल के केवल एक छोटे से हिस्से को छुआ। शुरुआत में यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थोड़ी देर बाद वे बर्फ़ में जम जाते और फाइनली बिखर जाते। क्या हमें कार्रवाई करनी चाहिए? अब जबकि दो बर्फ़ के रेशम के कीड़ों को अलग कर दिया गया है, यह एक महान चांस है, ली हुआन ने वम डुगू से पूछा। वहाँ भीड़ नहीं है। चलो इंतज़ार करके देखते हैं। वे बर्फ़ के रेशम कीट का मुकाबला नहीं कर सकते, वम डुगू कहने से पहले रुक गया। फाइनली, हमारा डुगू परिवार दक्षिण ज़िले का किंग है। हम ज़रूरत से ज़्यादा बहेव नहीं कर सकते। नहीं तो घर के लोग मुझे डांटेंगे। यह सिरदर्द होगा। जब जियो परिवार ने देखा कि वम डुगू और कंपनी केवल दूरी पर ही रुके हुए हैं और उनका आगे जाने का कोई इरादा नहीं है तो वे राहत की सांस लेने से खुद को रोक नहीं पाए। तियानफेंग, क्या आपको लगता है कि वमडुगु हमारे बर्फ़ के रेशम कीट को छीन लेगा? जियो लियुकी ने जियो तियानफेंग से फुसफुसाया। जियो तियानफेंग ने भारी एक्सप्रेशन के साथ कहा, डुगू परिवार दक्षिण ज़िले को नियंत्रित करता है। साथ ही तौर पर, वे चीज़ों को निष्पक्ष रूप से करते हैं, इसलिए हो सकता है कि वे खुले तौर पर इसे न छीने। हालाँकि, हमें अभी भी सतर्क रहना होगा। मुझे उम्मीद है कि गू लेडी जल्दी से दूसरे बर्फ़ रेशम कीट को पकड़ सकती है। गू लेडी की स्टेटस कैसी है? जियो लियुकी ने पूछा। यह बहुत अस्पष्ट है। मैं केवल इतना जानता हूँ कि वे लड़ रहे हैं, जियो तियानफेंग ने कहा। तियानफेंग, गू लेडी के बारे में आपकी धारणा कमज़ोर और कमज़ोर होती जा रही है। क्या कोई प्रॉब्लम होगी? जियो लियुकी ने चिंतित होकर पूछा। जब तक उसका मुख्य बॉडी मेरे हाथों में है, वह मेरा विरोध नहीं कर पाएगी। अगर मैं उसे मरने देता हूँ तो वह केवल मर सकती है, जियो तियानफेंग ने ठंडेपन से कहा। जियो लियुकी ने आह भरी और कहा, गू लेडी सा सी एच एच में बहुत खास है। हम इतने सालों से उसका पालन पोषण कर रहे हैं, लेकिन हम उसके आत्मिक बॉडी को देख भी नहीं सकते। यहाँ तक उसने आपको फंसाया और आपको कुमन से प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ा। अगर हम सा सी एच एच में उसे अपना बना सकते हैं तो हमारा जियो परिवार चांग राय जैसे एक छोटे से एरिया तक सीमित नहीं रहेगा। जब तक हम बर्फ़ के रेशम के कीड़ों की इस जोड़ी को पकड़ सकते हैं और उन्हें वश में कर सकते हैं, हमारा जियो परिवार भी ऊँची उड़ान भरने में एबल होगा, जियो तियानफेंग ने कहा। जियो लियुकी ने सिर हिलाया और कहा, शुक्र है, मैंने युगल से हासिल की गई गु पोषण टेक्नोलॉजी में आइस सिल्कवर्म गु किंग के विस्तृत रिकॉर्ड है। अन्य है गु लेडी की मदद से भी हमारे लिए दो बर्फीले रेशम कीटों को अलग करना मुश्किल होगा।
जियो तियानफेंग की एक्सप्रेशन ठंडी हो गई। क्या मैंने आपको उस मामले का फिर से उल्लेख नहीं करने के लिए कहा था? जियो लियुकी ने झट से कहा, क्षमा करें, मैं चूक गया। राजवीर जियो तियानफेंग से बहुत दूर है, लेकिन सत्य श्रोता की कैपेसिटी ने उसे उनकी बातचीत को ठीक तरह से सुनने की अनुमति दी। मुझे पहले गू लेडी और दूसरे आइस सिल्कवर्म को ढूंढना चाहिए। राजवीर ने बड़े पैमाने पर खोज करने के लिए ट्रुथ लिसनर का इस्तेमाल किया और जल्द ही एक दूर दलदल में एक बर्फ़ का रेशम का कीड़ा मिला, लेकिन उसे गू लेडी नहीं मिली। अभी के लिए उस बर्फ़ के रेशम कीट पर नज़र रखें। मैं दूसरे बर्फ़ के रेशम कीट को खोज लूँगा, राजवीर ने चुपके से पीछे हटने से पहले ली हुआन से कहा। जल्द ही, जियो परिवार को फील हुआ कि वमडुगु के समूह से एक व्यक्ति गायब है। हालाँकि, वमडुगु अभी भी आसपास है, केवल एक नौजवान लापता है, इसलिए वे ज़्यादा चिंतित नहीं थे। फाइनली, कीड़ा डुगू भी बर्फ़ के रेशम कीट को पकड़ने में एबल नहीं है। यहाँ तक अगर वह डुगू परिवार का सदस्य है तो उसके लिए अकेले बर्फ़ के रेशम कीट को पकड़ना इम्पॉसिबल है। इसके अलावा, उन्होंने तंत्र स्थापित किया था जो जियो तियानफेंग और अन्य लोगों को सूचित करेगा अगर कोई संपर्क करता है। राजवीर के चले जाने के बाद, उसने असीमता का लबादा पहन लिया और जल्दी से दूसरे बर्फ़ रेशम कीट के पास गया। आइस सिल्कवर्म के निकटतम एरिया में, उसने कुछ गू की खोज की जिसे दलदल में रखा गया है। राजवीर ने उन्हें बिना बताए गू के ऊपर से उड़ान भरी। जब वह बर्फ़ के रेशम के कीड़ों के पास पहुँचा तो उसने बर्फ़ के नीले बर्फ़ के रेशम के कीड़े को देखा। यह बर्फ़ का रेशम का कीड़ा पिछले वाले से थोड़ा बड़ा है। अजीब तरह से, राजवीर को गू लेडी विद ट्रूथ लिसनर का कोई निशान नहीं मिला, लेकिन जब उसने अपनी आँखों से देखा तो उसे फील हुआ कि वह आइस सिल्कवर्म का सामना कर रही है। यह वाकई अजीब है। सत्य श्रोता की कैपेसिटी गू लेडी की खोज नहीं कर सकती। लेडी गू के मालिक जियोतियान भी उसे नहीं देख सकते। मैं उसे क्यों देख सकता हूँ? राजवीर कुछ शौक है। अगर उसने साउथ बीडीए नर्क किंग लाइफ सोल का यूज़ किया होता तो उसके लिए सोल बॉडी को देखना अजीब नहीं होता। हालाँकि, राजवीर इसका यूज़ नहीं कर रहा है, उसने गो लेडी को देखने के लिए किसी विशेष पावर का यूज़ भी नहीं किया जिसे दूसरे नहीं देख सकते थे। इससे वह बहुत शौक रह गया। राजवीर ने जो कल्पना की है, यह उससे थोड़ा अलग है। जियो तियानफेंग ने कहा कि गु लेडी आइस सिल्कवॉर्म से लड़ रही है, लेकिन उसने जो सीन देखा वह बिल्कुल अलग है। गु लेडी ज़मीन पर उकड़ू बैठी थी और अपनी उंगलियों से बर्फ़ के रेशम कीट को चिढ़ा रही है। भयानक बर्फ़ रेशम कीट एक पालतू कुत्ते की तरह है जो उसके चारों ओर चक्कर लगा रहा था, जैसे गु लेडी उसके साथ खेलती है। हालाँकि, उसका उस पर हमला करने का कोई इरादा नहीं है। राजवीर ने देखा कि बर्फ़ का रेशम का कीड़ा मनोरंजन के लिए ज़मीन पर लुढ़क रहा है। उसने मन ही मन सोचा, इस तरह के भयानक बर्फ़ रेशम कीट के लिए गु लेडी से निभाई जाने वाली भूमिका काफ़ी भयानक है। शुक्र है, जियो परिवार सा सी एच एच में गु लेडी को नियंत्रित नहीं करता है। अन्य है उसकी कैपेसिटियों के साथ, जियो परिवार की पाव लंबे टाइम तक उनकी वर्तमान लिमिट्स को पार कर जाती।
राजवीर को पास आते देख गु लेडी ने खड़े होकर उसकी ओर देखा। उसकी असीमता उसके खिलाफ ठीक तरह से बेकार है। चैप्टर 800 एक रेशम कीट को एक हाथ से पकड़ना ट्रांसलेटर सी के टैलन। मुझे आपकी स्वतंत्रता के बदले में इस बर्फ़ रेशम कीट गुकिंग की ज़रूरत है, राजवीर ने ज़मीन पर बर्फ़ रेशम कीट की ओर इशारा करते हुए कहा। गु लेडी ने बर्फ़ के रेशम कीट को मारने से पहले सिर हिलाया। क्रूर और दबंग आइस सिल्कवर्म आज्ञाकारी रूप से राजवीर की ओर रेंगता हुआ आया और उसके पैरों के पास रुक गया, लेकिन उसका उस पर हमला करने का कोई इरादा नहीं है। ऐसा लगता है कि जियो परिवार ने सा सी एच एच में गू लेडी की पावर को कम करके आंका है। अगर उन्हें पता होता कि गू लेडी आसानी से एक उच्च श्रेणी का गू बना सकती है, जैसे कि बर्फ़ रेशम का कीड़ा उसके ऑर्डर का पालन करता है तो मुझे शौक है कि उनकी क्या एक्सप्रेशन होगी। राजवीर ने एसेंस गोल्ड पॉट निकाला जिसे वमडुगु ने तैयार किया था और उसे ज़मीन पर रख दिया। बर्फ़ का रेशम का कीड़ा एक पालतू पालतू जानवर की तरह कूद गया। गु लेडी को देखते ही राजवीर का दिल हिल गया और उसने पूछा, क्या आप चुपके से दूसरे बर्फ़ रेशम की गु को नियंत्रित कर सकते हैं और इसे ऐसा बना सकते हैं जैसे मैंने इसे पकड़ लिया है? गु लेडी ने फिर सिर हिलाया। ऐसा लग रहा था कि वह कर सकती है। फिर बाद में बर्फ़ के रेशम की गु को नियंत्रित करें और इसे यह दिखावा करने दे कि मैंने इसे पकड़ लिया है, राजवीर ने गु लेडी को अपनी योजना के बारे में बताया। यह पुष्टि करने के बाद कि वह अंडरस्टैंडिंग सकती है, राजवीर ने एसेंस गोल्ड पॉट में आइस गु लिया और चुपके से ली जुवान और कंपनी में वापस आ गई। अरे नहीं, गु लेडी फेल हो गई। किसी ने बर्फ़ का रेशम कीट चुरा लिया। जियो तियानफेन की एक्सप्रेशन अचानक बदल गई। वह कैसे पॉसिबल है? कौन बिना किसी को देखे गु लेडी से बर्फ़ के रेशम के कीड़ों को छीन सकता है? जियो लियुकी ने जैसे ही अबिलीव से कहा, डर के मारे उछल पड़ा। मुझे नहीं पता। जिस गु को हमने लगाया है उसने बिल्कुल भी प्रतिक्रिया नहीं दी और गु लेडी को उसका कोई निशान नहीं मिला। जियो तियानफेन की एक्सप्रेशन बदसूरत थी क्योंकि उन्होंने कंटिन्यू रखा, मैंने पहले ही गु लेडी को वापस बुला लिया है। अब हम केवल इस बर्फ़ के रेशम कीट को पकड़ने के लिए अपनी पूरी पावर का यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि जियो तियानफेंग ने कहा कि उसने राजवीर को वम डुगू की तरफ़ लौटते देखा। बर्फ़ के रेशम कीट की ओर चलने से पहले उसने वम डुगू के साथ कुछ शब्दों का आदान प्रदान किया। क्या वह दूसरे बर्फ़ के रेशम कीट को छीन सकता था? जियो तियानफेन के दिल की धड़कन रुक गई। जियो लियुकी ने पहले ही अपने आदमियों को राजवीर को ब्लॉक करने के लिए नेतृत्व किया है जिससे उन्हें युद्ध के मैदान में आने से रोका जा सके। उसी टाइम वह कीड़ा डुगू पर चिल्लाया, ओल्ड मास्टर डुगू, हम इस बर्फ़ रेशम कीट को पकड़ रहे हैं। क्या आपके लिए हस्तक्षेप करना अनुचित नहीं है? वाम डुगू ने मुस्कराते हुए कहा, मैं अभी भी यहीं हूँ। मैं हिली भी नहीं। मैंने तुम्हारे मामलों में कब दखल दिया? डुगू परिवार हमेशा खुला और ऊपर वाला रहा है। ओल्ड मास्टर डुगू, क्या आप यह कहने की कोशिश कर रहे हैं कि यह दोस्त डुगू परिवार का सदस्य नहीं है? जियो लियुकी ने राजवीर की ओर इशारा किया।
मैं सा सी एच एच में चाहता हूँ कि वह हमारे डुगू परिवार का सदस्य हो, लेकिन दुर्भाग्य से वह नहीं है। वम डुगू ने कंटिन्यू रखने से पहले जियो लियुकी के कुछ कहने का इंतज़ार नहीं किया, लेकिन आप यह नहीं कह सकते कि उसका हमारे डुगू परिवार से कोई लेना देना नहीं है। हालाँकि वह हमारे डुगू परिवार का सदस्य नहीं है, लेकिन वह मेरे पॉइंट ल मास्टर है। जियो लियुकी, जियो तियानफेंग और कंपनी चिंतित थे। हालाँकि वम डुगू डुगू परिवार में एक आधिकारिक व्यक्ति नहीं है, लेकिन उसकी वरिष्ठता काफ़ी अधिक है। इसके अलावा, वह गु को पालने के लिए बहुत प्रसिद्ध है। वह दक्षिण ज़िले में एक प्रसिद्ध मास्टर थे। फिर भी वाम डुगू ने कहा कि उनके सामने जो नौजवान है, वह उसका मामा मालिक है। यह कुछ हद तक अनबिलीवेबल है, लेकिन वाम डुगू जैसी हस्ती ठीक तरह से ऐसे मामलों का मज़ाक नहीं उड़ाएगी। क्या ऐसा हो सकता है कि यह व्यक्ति अपनी जवानी में लौटने की स्टेटस तक साधना कर चुका हो? वह जवान दिखता है, लेकिन वह सा सी एच एच में एक बूढ़ा मॉन्स्टर है। जियो तियानफेंग ने मन ही मन सोचा। चूँकि वह आपके पॉइंट ल मास्टर हैं तो क्या आपको लगता है कि उनके लिए ऐसा कुछ करना उचित है? जियोलियुकी ने कहा। वाम डुगू मुस्कुराता रहा और उसने कहा, मुझसे ऐसा कहना बेकार है। मामा स्वामी ही अपने शिष्यों को अनुशासित करते हैं। तुमने कब किसी शिष्य को मामा गुरु को संभालते देखा है? सर, जियो लियुकी ने राजवीर को देखा और कुछ कहने ही वाला था कि अचानक उसने देखा कि राजवीर ने अपना हाथ बढ़ाया और पकड़ लिया। एक रक्त लाल भंवर उसकी हथेली में दिखाई दिया और रक्त बिच्छू से लड़ रहे बर्फ़ रेशम कीट को चूस लिया। राजसी बर्फ़ रेशम कीट खून के रंग के भंवर के चूषण बल का सामना नहीं कर सका और सार गोल्ड पॉट में चूसा गया। वह कैसे पॉसिबल है? यह सिर्फ़ जियो परिवार नहीं है, यहाँ तक कि कृमि डुगू ने भी अपनी आई चौड़ी कर ली जैसे उसने कोई गोश्त देखा हो। हालाँकि उन्होंने सोचा था कि यह बहुत पॉसिबिलिटी है कि राजवीर बर्फ़ रेशमकीट को वश में कर लेगा, उसने कभी भी उससे इस तरह की विधि का यूज़ करने की उम्मीद नहीं की है। वाम डुगू ने पूरी तरह से कल्पना की थी कि राजवीर बर्फ़ रेशम कीट से लड़ने के लिए विभिन्न तरीकों और पौराणिक साथी जानवरों का यूज़ करने से पहले चिक के निरोधक इफ़ेक्ट का यूज़ करेगा और एंड में इसे वश में कर लेगा। हालाँकि, अपने शौक के लिए, राजवीर ने अपना हाथ बढ़ाया और आइस सिल्कवर्म को एसेंस गोल्ड पॉट में चूस लिया जैसे कि वह एक गू किंग नहीं बल्कि एक प्राइमरी जीनो कीड़ा ले रहा हो। जियो परिवार के सदस्यों की आँखें अप्रॉक्स बाहर निकल आई है उन्होंने बर्फ़ के रेशम कीट से इतने लंबे टाइम तक संघर्ष किया है, इसलिए वे स्वाभाविक रूप से जानते थे कि यह कितना भयानक है। अब तक, वे सैकड़ों गु और कुमनथॉन खो चुके थे, लेकिन वे अभी भी बर्फ़ के रेशम कीट के सामने बेबस थे। यहाँ तक पौराणिक रक्त बिच्छू गु भी मारा जाने वाला है। फिर भी, राजवीर एक हाथ से बर्फ़ के रेशम कीट को पकड़ने में कामयाब हो गया है, यह पावर कितनी भयानक थी। यह अनबिलीवेबल है। जैसा वम डुगू के पॉइंट ल मास्टर से अपेक्षित है, वह सा सी एच एच में एक पुराना मॉन्स्टर है। जियो तियानफेंग चुपके से घबरा गया क्योंकि उसकी एक्सप्रेशन बेहद बदसूरत हो गई है।
इतनी मेहनत खर्च करने और इतनी बड़ी कीमत चुकाने के बाद, बर्फ़ रेशम कीट सा सी एच एच में किसी और किससे पकड़ा गया है। जियोतियान फैन को यह जानने के लिए अनुमान लगाने की भी ज़रूरत नहीं थी कि अन्य बर्फ़ रेशम कीट निश्चित रूप से वम डुगू के पॉइंट मास्टर से ले लिए गए थे। वह इसे छीनना चाहता है, लेकिन वम डुगू पहले से ही ऐसा व्यक्ति था जिस पर हमला करने की उसकी हिम्मत नहीं है। इसके अलावा, उसके सामने वाला व्यक्ति वम डुगू का पॉइंट ल मास्टर है, एक ऐसा एग्जिस्टेंस जिसने एक हाथ से बर्फ़ के रेशम कीट को वश में कर लिया है। तभी जियो तियानफेंग ने एक भयावह ऑरा को वापस महसूस किया और अपने हाथ में कुमन्नी में प्रवेश किया। आप बहुत देर से वापस आए, जियो तियानफेंग कुछ हताश है। आपके हाथ में कुमान्नी काफ़ी दिलचस्प है, राजवीर ने जियो तियानफेंग के हाथों में कुमानी को देखते हुए कहा। जियो परिवार के सदस्यों के भाव बदल गए। अगर एक एग्जिस्टेंस जो एक हाथ से बर्फ़ के रेशम कीट को पकड़ सकता है, उनके कुमन्नी को छीनना चाहता है तो शायद उनके पास विरोध करने का मौका नहीं होगा। यहाँ तक एक काल्पनिक कुमन्नी भी ऐसे एग्जिस्टेंस के खिलाफ लड़ने में एबल नहीं होगा। ओल्ड मास्टर डुगू डुगू परिवार दक्षिण ज़िले का प्रमुख है। आप अपने मामा मालिक को हमारी कुमानी छीनते हुए नहीं देखने जा रहे हैं ना? जियो लियुकी घबरा गया था क्योंकि उसने वम डुगू को देखा और दांत पीसते हुए कहा। इससे पहले कि वम डुगू कुछ कह पाता, राजवीर ने कहा, किसने कहा कि मैं तुम्हारा कुछ छीनना चाहता हूँ? मेरे जैसा एक बूढ़ा आदमी इसे थोड़ा खास पाता है और लापरवाही से पूछता है। मैं चाहता भी तो तुम जैसे जूनियर से कुछ नहीं छीनता। अधिक से अधिक, मैं आपका कुमन्नी खरीद लूँगा। मुझे इसे क्यों छीनना है? यह कुमन्नी हमारे जियो परिवार की विरासत है। यह बिक्री के लिए नहीं है, जियो लियुकी ने कहा। क्या आप इसे बेचने के लिए तैयार नहीं हैं अगर मैं एक एक्सचेंज के रूप में आइस सिल्कवॉर्म का यूज़ करता हूँ? राजवीर ने उदासीनता से कहा। आप कुमन्नी के लिए बर्फ़ रेशम कीट का आदान प्रदान करना चाहते हैं। जियो तियानफेंग और जियो लियू की दंग रह गए। क्यों? क्या बर्फ़ का रेशम का कीड़ा काफ़ी नहीं है? दो बर्फ़ रेशम के कीड़ों के बारे में क्या? राजवीर ने कंटिन्यू रखा। बूढ़े साहब, क्या आप सा सी एच एच में कुमन्नी के लिए दो बर्फ़ रेशम कीटों का आदान प्रदान करने जा रहे हैं? जियो तियानफेंग और जियो लियुकी ने एक दूसरे को देखा और एक दूसरे की आँखों में सुखद शौक देखा। उनकी राय में कुमन्नी सा सी एच एच में बहुत मज़बूत है, लेकिन वह बर्फ़ के रेशम कीट से केवल थोड़ी ही मज़बूत है। गु लेडी कुमन्नी की तुलना में दो बर्फ़ रेशम के कीड़े बहुत अधिक व्यवहारिक थे। इसके अलावा, गु लेडी कुमन्नी अपने मालिक को काटती है। जियो तियानफेंग दो से भी कम, एक बर्फ़ रेशम कीट के लिए उसे दूर करने पर विचार करेगा। पॉइंट ल मास्टर, आप ऐसा नहीं कर सकते, कीड़ा दुगु चौंक गया। कुमन्नी के बदले में दो बर्फ़ रेशम के कीड़ों का यूज़ करना एक घाटे का सौदा है। हालाँकि, वे यह नहीं जानते थे कि बर्फ़ के दो रेशम के कीड़े गु लेडी से बहुत हीन थे। वे बिल्कुल बराबर लेवल पर नहीं थे। भले ही विनिमय सा सी एच एच में किया गया हो, राजवीर का पलड़ा भारी रहेगा। इसके अलावा, जियो परिवार को सा सी एच एच में बर्फ़ रेशम के कीड़ों को देने का उनका कोई इरादा नहीं है।